एक वंकार सत्त नाम करता पुर्ख निर्पाओ निर्वैर अकाल मूरत अजुनी सैंपंगुर प्रसाद सब तो पहला अखर जो गुरु ग्राइन सैब जी दिशर्वाद है ओ है एक गिनती वाला एक उस तो बाद है ओंग जिस दार्थ केता कहा है ब्रह्म पाव ओ हस्ती ओ शक्ती जो एक है जो हर पासे है जिस एक तो सब कुछ बणिया है अति तीसरा अखर जो ओंग दे उपर है उ इस विचे तबदीली ना वे सो पूरे शबदार्थ है कि एक अकाल पुर्ख जो एक रस व्यापक है पाव जो हर जगा है सदा तो सी अति सदा रहेगा गुरु प्यारियों अकाल पुर्ख कौन है कि इस ता नाम है उस ती अंदर केड़े गुन हन वो करदा की है इन सारे सव पूलानों मौल मंतर अंदर गुरु सहीब ने समझाया है अते एक गलहोर के जो एक उवंकार है इसनों बीज मंतर भी किया जानता है कैन तो पाव जमें बीज तो रुक बढ़दा है इन जही एक उवंकार बीज है इस बीज तो ही अगे मौल मंतर बढ़े मौल मंतर तो फिर और सारी बानिया बढ़िया पाव ऐस तरह इस ताविस्थार होया अते इस बीज तो ना सिर्फ गुरू गरान सेब जी दी शरुवात होई भलके सारे जगद दी शरुवात भी एक तो ही होई है अते उस एक तो ही असी सारे बढ़िया अते ओ एक अकाल पुर्क जिसनों गुरू सेब नाम दे रहन सत नाम गुरू प्यारे ज़िदो नाम लैन जब पंदी का लावधी है तो क्या जंद है के पाई नाम जब पर केड़ा नाम जब गुरू सेब आते फरमान दे हन के सत नाम पाव ओ नाम जो सत है जो सच्चा है जो सदा रहन वाला है सिर्फ उस नाम नल जोड जो पहलना में सी होन भी है ते सदा रहेगा जमें अकालपुर कले बहुत सारे नाम लई जानते हन अत जिनने भी नाम लई जानते हन उस सारे ही नाम प्यारे हन सच्ची हन, सत हन, सत, नाम हन गुर्बानी में कई जिगां अकालपुर कले वक्ष वक्ष नाम वरती गई हन जमें करतार, गोबिंद, राम, हरी, निरंकार, खुदाद पर कई जगाते सिर्फ नाम लिख देता गया है इसलिए नाम कोई भी लिया जाए, कोई गाल ने पर नाम उस सच्चेदा ही लिया जाना चाहिदा है जो सदारेन वाला है, जो एक है जो इस तरह दनाम लेंदा है, जबता है, वही सईरस्ते दे जारे है उस देनाल ही गुरे से फरमा दिहान कि वह उकाल पुर्क करता की है करता ओ, करता है पाव जो भी को जस जगत अंदर दिखाई जिन्दा है, उस दा करता अकाल पुर्क ही है अते इस सारा जगत उसने अपने आपतों ही पैदा कीता है इसलिए गुरु साहब करता दिनाल एक होर शब्द जोड़ देहन पुर्ख पाव के करता पुर्ख ने आप ही सारी जगत नों बनाया है इस विच किसे होर दा कोई हत ने वो एक पुर्ख ही इस सब्दा करता है अते उस सब कुछ बना के सब देंदर वस्या भी होया है वो इस तों बाहर नहीं है अते अकाल पुर्ख निर पावी है पाव के उसनों किसे दा पै नहीं वो हर एक पैतों डरतों रैत है अते उस दे पै विच रहना ही सानु फबदा है कें तो पाव रबी हुकम विच रहना ही सानु सोबदा है सारे जगत विच उस एक दा ही पै चलता है पर ओ आप पै तो रहत हैं उसनों किसे दा डरने उस दे किसे दा हुकम नी चलता अते अकालपुर्ख निर्वेर भी है पाम उस था किसे नल कोई वेर नहीं वेर करे भी था किसे नल करे सारे था उस थे अपने हन हर एक अंदर हुआ आप है इसलिए जो एक है के डरांदिहन के प्रमात्मा वेरी है मारदा है तो असनों केरना पएगा नहीं पएगा वो था निर्वेर है किसे नल कोई वेर नहीं रखदा अते सिर्फ निर्वेर ही नहीं करता अरता अकाल मूरत भी है पाम उस थे किसे कालदा असर नहीं जिस्ता सुरूब कालतों परे है जिस ता श्रीर नास रहता है वो अकाल मूरत है जो काल अंदर अंदर है वो अकाल नहीं हो सकता अकाल नू ना ता काल अंदर है अते ना ही उसी कोई मूरत बनाई जाए सकती है पर फिर भी वो हरे एक दे अंदर है असी सारे सारे काल दे अंदर आंदे हैं पर जो साडे अंदर है ओ अकाल है ओ किसे काल विच नहीं आंदे हैं इसलिए इसी तांद विच आंदे रेंदे हैं पर ओ सदा रेंदा है क्योंके ओ अकाल है काल तो रहता है अते अजूनी वी है अकाल पूर किसे जून विच नहीं आं जे कोई कहे कि वो जनम लेंदा है तो ये भी बनना पहेगा कि वो मरेगा भी वो काल विच चाएगा जो किसे जून विच आगया फिर ओ ना अकाल रहा ना अजूनी इसलिए गुरु सेफरमान दिहान के निरंगकार अजूनी है किसी जून विच नहीं आन्दा अते सिर्फ कोई ही नहीं हो अपने आप तो बने आ है उस दा प्रकाश अपने आप तो हो կह है और ऊसी कुई माह ना प्यूवग है पर उ सब ता मावी है प्योवई है तो उस एक ही सारा जहान रोशन है हर पासी चन्ड है हर एक जीव दी जिन्दगी था ओ एक ही कारण है अकालपुर्क अतिक गुरु से हमने निरंग कारबारे सब कुछ दासके अन्त वे चेवी दे सिया के जो एक है जो खुद तो बनया है जो सदा रहन वाला है जिसता कोई आद अन्त नहीं उसनों पाउन लई गुरु दी करपा चाईदी है इसलिए मूल मंतर दे अन्त वेचे दर्ज कीता है गोर परसाद गुरु ओ है जो हनेरे तो चानन वाल लेके ज चानिया है उसनाल एक होंदा विसीला सिर्फ ते सिर्फ गुरु है एक गुरु ही है जो सानों साथे अंदर बस्ती जो उतनाल मिला देंदा है अकाल पर खनाल एक कार देंदा है ता इस तो बाद है जप जप एबाणिधा नाम है जिसनों असी जप जी साहिवी कहने है जे सा दी है कि जब किंज करना है अते इस सब दी शरुवात हों दी है शलोकतों जिस वच गुरु पाशा फरमांदे हन के आद सच जुगाद सच हैपी सच नानक होसी पी सच पाव जिसनल जुड़ने गुरु सेब ने अनमुली बानी जब उचारी है उस बाश बारी सब गुरु जी फरमांदेहन के अकाल पूर्क आद पाव मुड़ तो हों द वाला है जुगाद पाव जुगादे मुड़ तों मजूद है पाव जुगादी शिरुवात तों भी पहला है अते हैपी इस वेले भी मजूद है अते होसी भी अगांतों भी होंद वाला रहेगा सदा रहेगा गुरु सेब ने समझाए कि जिस एक दाजप करना है ओ निरंगकार अकाल पुर्क उदोंवी सी जदो कुजने सी अते होंवी है अते सदा ही ओ रहेगा ये जगत आउंदे जानते रहेगे पर वो सदासी है ते रहेगा इस तो बाद गुरु सेब समझाए दे हन के अकाल पुर्क नल जुडन लई मानने बहुत यतन कीते पर सारे ही ले बेकार के केड़े केड़े तरीके वरते उना भारी गुरु सेब फरमादे हन के सोचें सोच ना होवई जे सोची लख वार सोचें पाव सोच रखनाल पवितरता कायम रखनाल भी सोच नहीं रह सकते जमें अज भी तांदी पवितरतानों लेके बहुत कुछ हुनता है बहुत विवाद भी हो जानती हन पर गुरु सेब समझानती हन के पाई शरीरतों हेठामी कदे जा माननों ही सब को समझ के बैटा है माननों ही पवित्र करन्दे यतन करी जानता है पवित्र ता मान दिविकार जे माननों पवित्र ना की था जे उसता इश्नान जापना ना करवाया ता ताननों पामे किन्ने योग पवित्र करी जाओ कदे पव कमता नहीं आ सकती हां मानन पवितर गितियां जरूर पवितर दा सकती है इसलिए इस वाल त्यान देंदी लोड़ है उस दो बाद गुरु से फरमा दे हन के चुप है चुप ना होई जे लाए रहा लिवतार गुरु प्यारे गुरु से हर गल अपने उते टुका के समझा रहे हन किसीनों निशाना बना के कोई गाल नहीं की ती जारी गुरु से फरमा रहे हन के जे मैं शरीर दी लिवतार लिवतार पाव लगातार एकतार समाधी लाई रखां चुप तारी रखां पर इंज कीत्यावी मान पवितर नहीं हुंदा इंज कीत्यावी मान चुप नहीं हु पुक्हियां पोक्ह नए उत्री जे बनना पुरियां पार ज़त तक मान चोपना है उदो तक मान वी कारा कारण कुछ न कुछ अंदर बोलदा ही रहेगा कुछ न कुछ मंगदा ही रहेगा अधि जो होर होर मंगण दी आदत है इसनों तृष्णा कहन दी हम जवें के गुर सेफर मारे हम के जदमान पुखा हुंदा है पाव मान अंदर लालच होए तृष्णा होए फिर इस अगनू लखा पदारत दे के भी बुजाया नहीं जा सकता इस अगे पामे सारे नगरते पदारत टेरियां लाके राक देओ फिर भी पुखे दी पुख दूर नहीं हुंदी मान दी पुख दूर हुंदी है जदमान नू सबर संतो कवर के गुण मिलते हैं इस तो पहला मान उस बलदिया कवर का हुंदा है जैसे वेच जिनना मर्जी कुछ पाई जाओ ये साड़ी जाएगा इसलिए गुरू सहीफ समझां दी हन के पोक पदार था दे टेर नल नहीं बलके गुरू दे परसाद नल जप नल दूर हुं दूर दी है जद मान अंदर गोना लड़ी हन ताम अंतरिप्ट हुंदा है मान रचदा है इस तो इलावा एक हौ़र विकार है जिस तो गुरु सयफ वरिस दिहन हो है चलाकी सहस स्यानपा लक् Фोर तां एक न चलना है नाल गुरु सय फिर्मा रहे हन कि जी मेरे विछ लक चुतराईया होण स्यानपा होण ता' एक भी चुत्राई वसगे नहीं चल दी क्योंके साधियां, चत्राइयां, सियानपा लोकानों ता मूर्क बना सकती हैं पर उसनों नहीं जो माननती हर एक गालनों जानता है उसनों ना ता मूर्क बनाया जा सकता है ना ही अपनियां सियानपा नहीं पाया जा सकता है उसनाल एक हो लाईता सारी हैं सियान पा त्याकनिया पैंदिया हैं जद तक 80 हाँ उद्वं तक ओ नहीं है जद 80 मुक जाँदे हैं पाब जद वो अंदरो मैं मेरी अहंकार आती मुक जांदे उद्वं अकाल पुर्क मन अंदर अपने याँ परकट हो जांदे सो लोड है ता अपनी चुत्राई छट्डंदी जे एंजी ही चलाक बने रहे हंकारी बने रहे तक कुछ भी हासन ना कर पावाँगे जद कदे मन इस हालात तक पहुँच दे के मेरी स्यान पनल चोपनल पोकनल जे मन सुच्चा नहीं बनदा तक किंज बनदा है किंज सच्चा बनेगा किंज इस दे अंदरो विकार दूर हनके इस सवान नो गुरु से फरमान दे हनके किव सच्चे आरा होई है किव कूड तुटें पाल पाव किमें सच्चे आरा बनी है किमें सच्चे दा हिसा बनी है किमें अपने अंदरो विकारा दिकांतनो टा के एक नाल एक हो जाएगे इस सवाल अपने आविच बहुत वड़ा सवाल है कि कदो मन ठीक होएगा कदों सच्चे दे रस्तित तोरेगा कदों अंदर जगदी जो उतनों देखेगा एह होजे बहुत सारे सवाला दा एक बड़ा ही सोना जवाब गुरु सेब पहली पोड़ी दी आखरी पंक्ति अंद अंदर फर्मादेहन के हुकम रजाई चलना नानिक लिखया नाल सवाल दा जवाब गुरु सेब दिंदेहन के एपाल, कंद, परदा, मानवेच दूर करनदा अक ही तरीका है विदी है ऊह है अकाल पुरु क देखेग दे दिख तूरना एही एक एसी विदी है तरीका है जो तोर तों ही जद तो जगत बने हैं, उदों तो लिख्या होया है, यह हर एक दे तोर अंदर लिख्या होया है, कि रभी हुकम विच तोर के ही, कूड दी पाल दूर हुंदी है, मन द पर्दा, मन दी कंद, दूर हुंदी है हुक, गुरु प्यारे जद तक अपने हुकम विच, म जीवर मनौरत पालाँगे, अकाल पुरकनों हैं पालाँगे, सच्चे बन जावाँगे। हुकमी होवन आकार, हुकम ना कहया जाई। पाव के निरंगार जिसता कोई अकार ने उसने अपने आपतों कई अकार बना देते, कई जक्त बना देते, कई शरीर बना देते, कई जीव बना देते, कई तरह दिया गैसा, हवावां दे पताने की कुछ बना देता इनसान अजे सिर्फ उनना ही जान सके है जिनना उसने देखिया है पर जो अखा तो दूर है उते की कुछ है उनना बारे अजे कोई ग्यानी इसलिए गुरु से फर्मान देहन के अकाल पुर्क दे हुकम अनुसार ही सारे शरीर बन देहन पर हुकम दस्या नहीं जा सकता कहना भी चाहिए तक या नहीं जा सकता क्योंकि हुकम दा कोई अन्तने गुरु से फर्मान देहन के हुकम है ता हर जगा पर उस्तान तनी पहाँ जा सकता इस तो बात गुरु पाश्या फर्मान देहन के गुरु प्यारों ए दुनिया अकाल पुर्ग दीर चाई हुई है अधि इसनों चलाओन लई इस जगत अंदर हुकम रूपी नियम ला देता है ना सिर्फ ए तर्ती बल्के हर एक तर्ती ग्रै सारे जीव इसते अंदर आंदे हन कोई इस तुंभार नहीं है इसलिए रब दे हुकम अनुसार ही सारे जीव पैदा हो रहे हन अधि हुकम अनुसार ही वडियाई भी मिल रही है कैन तो पाव के जी किसे दी वडियाई हो रही है ता ये भी उस दे हुकम दे अंदर ही है पर जद साड़े पले समझना हुए होकम दे सोजी न हुए तब सानो इंज लग दे हैं, कि मैंनू जो वड्याई मिली है, ए इह मेरे कारण मिली है अते ए ना समझी है, होकम नो ना समझना है दुकांडा, कारण बनदा है, मान नो विकारा अंदर ए फसा दिनदा है इस तो बाद गुरुपाश्या फरमान देहन के खुकमी उत्तम नीच खुकम लेख दोख सोक पाई है पाव के रबी हुकम उनसार ही कोई चंगा बन जानदा है तो कोई नीज पाव बन दा अते हुकम उनसार ही दोख सोक जीव पोगता है गुरु प्यारी उज़द साडे कोल समझ ना हुवे तो सानू लगदा है कि चंगा होना ता ठीक है पर रब नीच क्यों बनाते है सुख मिलेने ये ता ठीक है पर दुख क्यों मिल रहेने सो इते गाल ए नहीं कि जीवनू इते किस तरह दे हालात मिले गाल एए है कि असी इना हालात अंदर कि में विचे रहे हैं जवें कि असी पक्त सहबान देते हास पड़े हैं उना नू जगत ने बहुत छोटे थे नीच किया अते जे दुखा दी गाल करी थे दुखता पताने किन ने उनाते आए पर उना दुखा नू दुख ने जाने हैं बलके उस ता हुकम जाने हैं अचे जेसने हुकम न बोज लया फिर उसनू दुख पोख जात पाथ आधी कुछ ने दिसता हैं सिर्फ अकाल पर रख दिसता है जिसना लग के उहर तरह दे हालात अंदर खड़या रहनता है अजिदे दुज्य पासे 80 हा, जे ना कोल ना ग्यान है, ना हुकम दे समझ है, इसलिए खानदे पिन दे भी रबनो अलाम में दिदे रहनदे हां, किसा नो किते रखे हैं, पर जे गौर ना देखिये, ता जे थे रखे हो ते होनदा भी कोई ना कोई कारण होनदा ही है, जे माल कि आप ही उतों ओ थानू छटके चले जांदे हां हालाता ना लड़न दी बजाए कि ते सकून दी था पाल दे हां पर सकून सेवा की ते ही मिलता है हुकम विच तुर्या ही मिलता है उस तो पज्या ने काश अस ये जान सके किसे जगत अंदर अकाल पुर्खदा हुकम कम कर रह है जे सानों के ते रख्या है उच्छे पूरे मान ना रहे ऐसे ही आइगान के गुर्ञा प्लते के एक होकम सदा पवाई यह है गुरू पाशा फरमादी हैं कि कई जियानों होकम अनुसार बक्षिश पराप्त होंदी है अधे कई जीव होकम अनुसार सदा आवा गाउंटे चक्कर विच फराई जांदी हैं सो जीव के गुरू से हमने पहला ही फरमाया है कि जीव दा जनम उसते होकम अंदर है होकम होंदा है ता जनम होंदा है होकम होंदा है ता अपने नाल में लावी लेंदा है होकम होंदा है ता वक्षिश हो रही है हुकम अंदर ही पवाई जा रहे हैं तो जो हुकम नो नहीं समझदा उसले ता सुखवी दोक है तो दोक भी दोक है पर जो हुकम नो गुर पर साथ द्वारा जान लेंदा है उस सुख दोकुतों उपर हो जानता है उसनों किते रखे हैं कोई परवाने बस रब नाल है ऐना ही कावी है जो जब एक ऐसी गुरू सहबान दे जीवन भी पड़े हैं अदे जाने है कि गुरू सहबाना ने किन्ने किन्ने तसीह सही हैं पर उना कदे रब दे हुकम दे शक नहीं कीता बलकि हुकम नो मिठा करके मन्या है गुरू साइब इस तो बाद एगल पके तो उरते सानों समझा रहे हैं कि हुक्में अंदर सब को बाहर हुक्म ना कोई पाव के हरे एक जीव रावदे हुकम विछ ही है कोई जीव हुकम तो बार पाव हुकम तो अक्की नहीं हो सकता जी कोई ये सोची कि मैं होकम नो नहीं जाना दा मैं नहीं मन दा इस अनल ये साबत नहीं हो जाना कि होकम तो बार हो गया होकम ता सारे संसार अंदर चली रहा है ये जगदा नेम है इस तो बार कोई जाए नहीं सकता फर्क सिर्फ एना है कि जो हुकम दे नाल चल्द है जो समझ दे है उस जिन्दगी नू अनन्द विच गुजारता है पामे जिन्दगी किन्नी वी ओके क्यों न होए असी जे दे हां के कई तरह दे अपाहजवी दुनिया दे अंदर बड़ा नाम खटते हैं क्योंके उना ने अपने कमजोरी नू कमजोरी ने समझया बलके उसनू अपनी ताकत बनाया अतिया इस तो उल्ट जो हुकम तो उल्ट चलन दी कोशिश कर दे हां वो अपने आप ही दोक सहीड लेंदे हां गुरु प्यारो ये ना समझना के गुरु सेब सानू कोई सजा सुना रहां के तानू हुकम मनना ही पहना है ये मनन तो वद समझन वाली गाल है जवें किसी देशता कनून है नियम है जैसी उस अंसार चल दे हां ता ना सिर्फ अपना पला कर दे हां बलके दूज्यां दी जिंदगी नूवी सोख्या कर दे हां पर रब्भी हुकम ता इस तो वी वदिया है सुख्या है प्यारा है जो सारे अली बराबर है इसलिए ज़्यादा सी हुकम नो समझ के चल दे हां ता अपना जीवन ता सुधार दे ही हां नाल दे नाल दूज्या दी जिंदगी नूवी अते इस कुदरत नूवी सवार दे हां उना नूवी इस ता लाप होंदा है अते गुरु सहब इस पौड़ी दी अखीरत दे फरमां दे हां के नानक हुकम जे बुज्या ता हुम में कहे ना कोई हेनानक जे कोई मनुख अकाल पुर्ग दे हुकम नो समझ ले ता फिरो स्वार्त दियां गल्ला नहीं करदा पाप फिरो स्वार्ते जीवन चट देंदा है उस दा जीवन सदाली बदल जानदा है उस दा जीवन एंज हो जानदा जमें पानी विच आप महारे चल दी होई बे सर हो जानदी है मन अपने आप मन जलवल तुरिया जाता है गावें को तान हो वै किस है तान तान पावबल ताकत सो इत्थे दो वर तान है पहला अकाल पुर्ग दी ताकत नो ले के आए है दूजा जीव ले तान गुरु से फरमा देहन के कोई जीवता ऐसा है जो अकाल औलव तान आंदा है पावजद उस्कोल गान दी समझन दी ताकत अंदी है उद्यों ही रभी तान देगन गौन्दा है गुरु प्यारो अकाल पुर्ग अंदर किन्नी ताकत है किन्ना तान है यह आपा सारी ही जानते हैं जिसने बिना किसी सहारे जिए हावा देश्म जिज पर जो उस दी इस अपार तागत नों बन करके देखता है वो उस दी ताकत दे गुन गउंदा है कि वाह सर्व शक्तिशाली पार ब्रह्म त्वाडेवर का कोई नहीं इस तो इलावा होर कोई कि में गुन गारिया है गावें को दात जाने नीसान गुरु पाशा परवांदियान के कोई जानते ऐसा है जो मालक दी दात नों निशान समझ के गुन गाउंदा है केन तो पाव के जो वी मिलिया है पावियों जीवन है जीन ले साहन, खान ले पोजन है, रेन ले तरती, सहारे ले परवार आधि जो वी कुछ मिलता है उसनों दात समझता है अते जानता है कि ए मेरे मालक दी निशानी है इस जगत अंदर कोई खोर ऐसा नहीं जो ऐसे या दातां दे सके सिर्फ ओ एक ही ऐसा है जो ए सब दातां दिन दा है तां ए निशानी है दाते दे के ओ दातां देने वाला है इस तरह कोई जान रबदियां दाता नू निशान जान के उस दे गुन गान करता है तनवाद करता है वार वार नमसकार करता है स्वास्वास तनवाद करता है इस तो उलावा गावें को गुन वड़े आईया चार गुरुसया फ्रमांदेहन के कोई मन ऐसा भी है जो रब दे गुणा दी विचार करता है चारदा इत्य आरता है सुन्दर, सोना पाव ऐसा पगत जो रब दे गुणा नू गाउंदा है के वा रब जी आप जी वच कैसे कैसे प्यारे गुण हन अधे किनिया सुनिया सुनिया तो अटे अंदर वडियाग्या हन ओ गुणा नू वडियाग्या नू विचारता है गाउंदा है, गाण तो पाव सिर्व साज करके ही गाणा नहीं हुंदा जो कोज रब दे रहा है, उसनू जान के उस दे विचार करना भी गाणा है मन अकाल पुर्ग दे गुनानों जिउंदा है ये वी गाना है आओ असी सारे वी रब्भी गुनानों गई ये गुनानों विचार ये इस विलावा गुरु से फर्मान देहन के गावें को विद्या विक्म वीचार कोई मनुख ऐसा वी है जो रब्भी लो मिली बुधनान विख्म पाव उक्की तो उक्की विद्यादी विचार करदा है तार्मिक गरंतानों खूजदा है उना अंदर दर्ज सचनू पालदा है जिन न अकाल के रब्भी बारे लिखे आए उसनों समझनदा यतन करता है ओके विशानदी विचार करता है अते करता पूरे माननाल है खोशो के करता है जम्यासी खोशो के सिवा करते हैं इन जही जो विचारवान है और अबदे ओके शब्दान विचारता है गुरु सफर्मान देहन के इस जगत अंदर कई तरह दे पक्तान कोई बल नो देखके गा रहे है कोई दात नो देखके गा रहे है कोई गुना नो देखके गा रहे है अते कोई गावें को साज करे तन खे अते कोई मन इंज गंदा है कि अकालपुर्क शरीरा नो साज विरे है अते फिर खे पाव स्वावी का रहा है केंतो पाव के मन देखदा है कि जीव दा जमना मरना अकाल पुर्ग दे हुकम अंदर ही हो रहा है ना सिर्फ मनोक दा जनम फुलना दे जनम हो रहा हैं जीवा दे हो रहा हैं एतोदा के नम्यातर तियां के रहाँ देवी जनम हो रहे हैं हर रोज किन्ने ही जीव जनम ले रहे हैं अते किन्ने ही खे हो रहे हैं ए सारा सिलसना हुकम दे अंदर ओ आप करवा रहा है अते मन उसनों देख देख के विसमाद हो रहा है किन्नी वड़ी खेड़नों ओ कल्ला ही खड़ा रहा है इस तो बाद गुरु सैब एक होर बड़े ही प्यारे मंदी विचार नाल जोड़ते हैं के गावें को जी लें फिर दे कोई मन देखता है के निरंकार जी पाव जी वात्मा दे के फिर उसनों होर दे पाव शरीर दे दे देंदा है केंट तो पाव के जिन्दनों कड़ भी लेंदा है अते फिर दूजे शरीर अंदर पाव भी देंदा है गुरबाणी अंदर एक दूजगा गुरु सैब फरमांदे हैं पर आते गुरु साहट है कि कोई मनुक देखदा है काड़ा हुआ लो दुजे जंद्र पाव है यह यह कई सा थाझ प्रमात्मा ओड़ी कैसी औरड ताकत है haiuёт है, यह हुआ यह आनुद। लावा कुछ होर मनुण है जो कुछ वक्रे तरी किनल मालक दे गोंगां दे हन जमे के गावें को जापें दिस थ हैं दूर कोई मन ऐसे है जो देख दा है कि अकालपुर किते दूर दिसता है इस जगत अंदर काफी सारे ऐसे मन हन जो इज़े ही सोच धे हन कि परमात्मा साडिकों नहीं है ओकिसी हो और अबर ते जा की बैटा है अते जाद असी एजीवन पूरा करके जा मांगे ते उते जाखे असी उसनों मिलागे अते उसनों मिलन लई अइठे पलेकं करने पैने हन तां जो उते जाखे उसने अखानल अखां मिला सके ता कोई मन इंज भी रप दी गणगा गानदा है इसनों दूर जानके उस वल हथ चुक के अरदासाформी करदा है याद भी करदा है, गुनकान भी करदा है अते इस तों उल्ट कोई ऐसा भी है गावें को विक हैं हादरा हदूर गावें पाप गाओंदा है गावे को कोई गौंदा है की गौंदा है कि ओ मालक हर था है हादरा हदूर है पाव हर जगे ओही है उस तो इलावा इते कोई भी नहीं है ता इंज कोई मन उसनों हर पासे देख के उस देख गौन गौंदा है कि ओ नेड़े है हर पासे है अंदर बार उत्टे सज्य खबी हर पासे हो ही ता है उसके लावाई ते कोई नहीं है तब गुरु पाशा फर्मान देखन कि कोई मन ऐसा है जो दूर रहन दे अते कोई मन ऐसा है जो कहने दा कोल रहन दे पर नालही गुरु सहीब इस सारी विचारदा निचोड करती हैं कि जे इंज गिनन लगी है कि केड़े केड़े पगद उस दे किस किस तरह दे गुण गांदी हैं ता रबी पगदान दा कोई अंत नहीं किन्ने सारी पगदान इस जगद अंदर अते होर जगद अंदर भी अते सारी वको वक द्रिकनल रबनु जाद कर दे हन शायद इसे ले ही रब देनने सारी नाम हान जमें जिसनों कोई गुण नजराउंदा है उद्णा दा नाम मालक दा रखलेंदा पर कथना कथी ना आमे तोट पाव बहुत सारी बना ने बहुत सारी त्रिकनल कथन था कीती नामा दे वक वक घुरा करके याद करते था जिसे ना कोई यतन नहीं गुरु स्भिजन समझाना करते हन के अकाल पुरिक ती जिनने सिफ्त कीती जाए वड़ियाई कीती जाए उन्नी थोड़ी लगती है क्योंकि जिन्ना जान पान दी हैं उन्ना होर बाकी रहे जंद है उस अंदर एन्ने गोन हन जो कदे खतम नहीं हो सकते हैं इसलिए गुरु से फरमान दी हन के काथ काथ कथी कोटने कोट कोट के पावे क्रोडा जीव क्रोडा वारी कतन करने किन्ना वी वर्नन कीता जाये उस दा होकम नाम गोन कदे खतम होन वाले नहीं हैं गुरु प्यारों असी जादुवी कदे प्रमात्मा दी गुना दी विचार करते हैं तो गुन गिनती विच्ची होनते हैं दासे गुन विचार लमागे वी विचार लमागे सो विचार लमागे लाक पर उस अंदर आन गिनत गुनहन जो सारे दे सारे गिने नहीं जा सकते असी इस ब्रहमान अ अंदर बड़े ही छोटे जे हैं जिन्ना काले दोडे देखते हैं महसूस कर देहां उन्ना ही जान पांदे हैं पर ओ इना ग्रहां तो परे भी है जिते साड़ी पहुंचने उत्ते वी रबते पकत होणगे उस्ते गुनानों किसी और रूप वजगारे होणगे किन्ने जीव कि गुणा ऐ हन्ट के उस्थी गुरु सफ्द्र्मां देहन के ऍ útil नहीं जा सकती क्योंकि उस ते गुणा दा कोई अंत नहीं यह दसना होई कि गुणा हन तो घुरु सफ्द्र्माण कि देंदा दे लेन दे ठख़ु का आएं ऐन्य जादा गुनहर्ग की दतार प्रभू जंदा जा रहा हैं परकुन्न लेटाने धी थक जानदे हbelsाओं पाव मुक जानदे हैं खत्म हो जान्दी हैं पर गुण कदे खत्म नी हुन्दे अकान पर्ग जिते मान लई गुना रूपी खुराग दिन्दा है उते ताननों भी खुराग दिन्दा है सदियां तो जीव उस्तियां दातानू रिजिकनू खारे हन वो दिंदा चा रहे हैं अते जीव दातां लेला के ठक जन्दे हैं पाव मुक जन्दे हैं दातां लेन वाले मुक जन्दे हैं दातां देन वाला कदेनी मुक दा गुरु से फर्माने हैं के जुगां जुगांतर काही काही पाव जुगां जुगांतरा तो रब दे दित्ते होई पदारत पावे मानली हन जातानली जीव खांदे चले आरे हन एक कदे नहीं मुक्य इसलिए गुरु सेब ने फुर्माया है कि जिनने भी गुण गालो उनने ही कट लगते हन क्योंके रबी गुण खत्म होनवारे ने जिनने वरतले उनने ही थोड़े हन अते रब दे गुण गाने उसनों याद करना इस सब कुछ रबी हुकम दे अंदर हो रहे हैं जिस बारे गुरु से फर्मा रहे हन के हुकमी हुकम चलाए राह पाव पहला जिनने वी पक जनादी विचार गुरु सेब ने की थी इस सारे ही उसते हुकमन सार चल रहे हन गुरु प्यारो कदे कदे ऐसी दूजे तरम वाले नों किसे दी कल विचा के पंडल लग पेंदी हन जद के हर एक तरम अंदर जेश अंदर राज अंदर किसे वी संस्ता अंदर चंगे लोक वी हुंदे हन राबन मनन वाले वी हुंदे हन अज कल हर तरम वेच सच्चे वी हन अते विकारी तरमी वी हन पाव वेश तरमी है पर मन अतरमी ओ अतर्मी मन जिनना अपने फैदली तर्मनों वरत्या है पर किसे एक कारण सारे नों माड़ा नहीं कहना चाहिएदा हर कोई अपने तर्म, देश, कार, परिवार अंदर रहे के रबनों पा सकता है गुरु सेब एही सुने हा एही रस्ता तला के आये हन गुरु सेब फर्मान दिहान के रबने एक रस्ता त्यार किता है ओ है हुकमदा रस्ता जवें किसे ने पुछो कि मैं इस मंजलते जाना है कि तुसे रस्ता दा सकते हो तागला कहिन दा कि एह रस्ता फार्लो मंजलते पहुच जाओगे इन जी ही गुरु से फर्मान दिहान के मनजल ते पहुंच चल लए रस्ता है होकम दा जे इस रस्ते दे तो रिये तरब तक पहुंच सक दे हाँ इस तो उल्ट चल लियां सिर्फ दुख है गुरु से फर्मान दिहान के होकम वाले रब्दा होकम ही संसार दी कार वाला रस्ता चला रहा है पावसारा संसार होकम अंदर है कोई किमेमी नाम जप रहा है यह उस दा होकम है अते होकम बारे एक होर विचार कुरु से अब अंतली पंक्ति अंदर दिन दिहान के नानक विगस है वे परवा पाव हे नानक उ अकालपुर्ख सदा विक्स रहा है, पाव खड़ रहा है, खुश है, वे परवा है क्यों वे परवा है क्योंकि उससने जगद नो बना के जगद वेच इक नियम फिर दिता है, उ है हुकम इसलिए अकालपुर के भी परवा है क्योंकि जगदी कार चला रहा है हुकम अते सब उनों हुकम तेला देता है सारा कुझ जीव उते चाड़ता है जीता नियम वे चलेगा तो सुकी रहेगा जी ना चलिया ते जय हो जे बीज बोई जाएगा ओह जय फाल खाई जाएगा इह हुकम दा रस्ता है बड़ा ही सिद्धा ते मिठा गुरु सहीब ने इसनों जी के भी दिखाया पर सानों एक ओड़ा इसलिए लगदा क्योंकि सानों दूजे रास मिठे लगदे हैं पाव विकार चंगी कर सकते हैं हुकम नों समझ के मालक देतर तक पहुंच सकते हैं साचचा साहिबस य॥ सा भे साच ब्यारी लए आप कि किनी वार कहन दे हां कि वो साहिब सच्चा है वहाई गुरु सच्चा है पर कदे मन करके नहीं कहन दे पर जिमे जिमे असी इस पौड़ी दी टुंगाई विचे जावांगे ता अंतली पंक्तितक चांदे चांदे असी उस सच्चे साहिब नो मन करके सच्चा पशान लमांगे तो गुरू सहा फ़र्मान देहन के उस साहिब सच्चा है अति उस सिर्फ आप सच्चा ने उसने जो बनाया ओभी सच्चा है उसने जो नाए पाव जो हुकम नियम इस जगत अंदर लाया ओभी सच्चा है जमें कैसी पिछली पोड़ी अंदर हुकम बारी जाने से कि हुकम नाल ही संसार दी कार चल रही है हुकम एक बड़ा पका नियम है जो संसार अंदर लगा अतार चलता ही रहन दह है इसलिए गुरु साफ फर्मान दे हन कि व आप सच्चा है उसता नाय सच्चा है अते उस दे पाख्या पाव है पाव उस दी बोली प्यार दी बोली है जे असी उस नाल गला करनी हैं ता साड़े अंदर भी पाव पाव प्यार होना बहुत जरूरी है सिर्फ ग्यान जा त्यान दियां गला दे नाल नहीं बलके प्यार नाल भी जे सिर्फ असी ग्यानते अंदियां बाता ही पांदे रहे अंदर ग्यान ना पाया विश्वाश ना पाया ता ओ ग्यान साड़ी मान तक नहीं पहुंचेगा अते ना ही असी रभी जो तक पहुंच पाऊंगे क्योंकि अकाल पर साड़े बोलने साड़े गुण देखता है साड़ा किरदार देखता है अते जी असी प्यार दी मूरत नाम बने रभी गुना दी मूरत नाम बने ता उसनों कदे भी समझना पावाँगे मिलना पावाँगे गूरू सह फर्मादि हन की बोली है प्यार, किन ना प्यार? अपार पाव जेशे दे पार ना जाये जा सके केंट तो पाव उस दा प्यार बहुत ही अपार है जेशें दर सारा जगत आजनादा है, उस दे प्रेम अदर कोई वालेशल नहीं है कोई सिमा नहीं है वो असीम है अपार है तो गुरु प्यारू एता गाल रही कि अकाल पूर कमेदा कमियो जगतिकार चलन दा है कमियो जीवानाल गाल बात करता है परहोन, गुरु सेarken असी कमेदे है इस पारे गुरु सेarken अख्य हैं मंग hèं दे दे दात करे दातार साड़ी हालत बारी गुरु से ब्यान कर देहन के अकाल पुर्ख दा अपने जिया नल नाता प्यार दानाता है पर इनसान दा अकाल पुर्ख नल नाता सिर्फ दाता दा है हर रोज मंगता ही है अतियागता है कि मैंनो ऐ चीज दे दे मैंनों और चीटे दे हर रोज कोई ना कोई मंग होंदी है एक पूरी होंदी है तो दूजी शुरू हो जान दी है गुरू प्यारो की साड़ा एनना कोई प्यार है अकाल पुरकनल एक गली याद रखनी चाहिए है कि ओ ता ऐसा द्यान दातार है कि जो नहीं मंग दा उसनों दाता है एक तो ताक कि जो रबनों मंदे ही नहीं उना नहीं सब कुछ बिना मंग गया ही मिल रहा है अते असी उस दे पगत हो के भी उस दे प्यारे बन के भी जे असी सिर्फ पदारत ही मंग दे हा कदी उसनों नहीं मंग गया कदे रब नो नहीं मंगया, कदे उसता प्यार नाम नहीं मंगया, ता फिर असी की मंगया गुरु प्यारों जवे असी अपने माबाप को रोच कुछ न कुछ मंगये, ता उसी बोल दे भी नहीं सी, नियाने सी, उद्वी उसानों सब कुछ लिया के दिन दे सन भी न मंगया, पर जद असी जवान होई, कारोबार लगे, जद साड़े अपने बच्चे होई, ता असी ओखो जए ना रहे, अपने माबाप तो दूर होगे, पाब माबाप दे मन अंदर वी एक चार्ज जरूर रहनदा है, मांग जरूर होंदी है, ओक इस चेज़ दी मांग होंदी है, एक निग दी, के मेरा बच्चा मेरे कोल दो पल बैठे, कुछ गल्ला करे, काश असी परवा आत्मा है, ओ रभी नाम मंग दी है, ओ उस दी खुराक है, एक गुर्बानी विचार ही रूदी पोकर नो दूर कर दी है, अच्छ जरूर जरूर समझ जान लाग चांदे हैं, ओमान सूचता है, कि मैरोज किनना कोश जोस्तों मंग दा है, पर बदले चे कुछ भी नहीं देन चाईदा है, पर एथे एक होर स्वाल खड़ा हो जाना है, कि उसनों दित्ता की जाए, सारा कोज़ता उस दा बनाया हुए है, जवे के गुरु सब फर्मा देहन के, फिर कैं अग्यें रखिये, जित जिस दरबार, पावज़त सारा कुछ ओदातार दे रहा है, ता फिर मैं क केड़ी पेटा उस अकाल पर कगे रखाँ जैसे दे सद के मैंनो उस दा द्रबार देस पहेm, यह मंघ बहुत ही सई मंघ है, कि मैंनो रपता दर्शन चाहिता है, उस दा द्रबार चाहिता है, सो जो मन उस दे प्रेम में चरंग रया है, उस अंदर यह सवाल पैदा हुदा किड़ी पेटा उस अगे रखे की ऐसा जिता जाए जिसना लुस्ता दरवार्द से की कोई ऐसा पदार्द है भी जा नहीं ता इस सवाल दे नाल ही एक होर सवाल भी पैदा होंदा जैसे बारे को रिसाफ फरमान देहन के मोहों के बोलन बोली है जित सुन तरे प्यार जोजा सवाल है कि ऐसी मोहों केड़े बोल बोलिये कहो जी अरदास करिये जिसनों सुन के अकाल पुर्ग सानों प्यार करे गुरु प्यार इस पौड़ी दी शुरुआत वची गुरु सहब ने सानों अकाल पुर्ग बारे बहुत ही प्यारा समझा ऐसी कि उस सच्चा है उस ता नाम, होकम, नियाए सच्चा है उस दी बोली प्यार है एते एक गल होर कहना चांदा कि एदाने कि अकाल पुर्ग किसी बोली जा कोई अकर नहीं समझता उस दी समझता साड़ी समझतों ही किते अगां है साड़ा ए दुनिया दा जिन्नावी ग्यान है जा साड़ी को जिन्नावी ग्यान है इस सारा तो उससे तो ही आ रहा है तब प्यार बोली तो पाव है कि अखरा तो वे अगां चली जाना जिते शब्दा दे लोड ही नारे पर उते तक जान लेई गुरु चाहिदा है गुर्बानी चाहिदी है ज़त तक मान गुर्बानी दे शब्दानों विचारानों जियोंदानी उतों तक मान उस पार नहीं जा सकता गुरु प्यारों शब्द दे राहें ही उस तक पहुंचना है इसलिए जो शब्द होंदे हैं उना अंदर भी वह सारी हैं पढ़ता हुंदे हैं पाव शब्द नो गाना पढ़ना एक गाल है पर शब्द नो समझना उस तो अग्य दी पोड़ी है पाव उस दी हो रड़ोंगा पाई विच चले जाना है अत फिर उस शब्द नो जो विचार समझी है उसनों जीना इस अब तो महान पोड़ी है जदो तक गुरु दे शब्द रभी ग्यान साड़ा सुभा साड़ा गुण ना बढ़ जाए उधों तक पसानों रुखनानी चाहिए दा एक गुण ही उस त उस दा दरवार मिले उस दा प्यार मिले इस दे जवाब अंदर गुरु से फरमा देहन के अम्रित वेला सच नाओ वड़ियाई वीचार जवाब बढ़ा ही साफ है के जवे माबाप समा मंगता है इजी ही सानुवी परम पिताली अकालपुर कले समा कटना है अधे एस सब तो वड़िया पेटा है अकालपुर कगे रखन लई समा अधे समा में बहुत ही कीमती ओ समा जिसनों असी अम्रित वेला केंदे है गुरु से फरमा देहन के अपाई अम्रित वेले नो ओठके उस दे नाम नो सिमर ए ऐसा वेला है जद मन शान्त होंदा है इस वेले जो कजवी प पचाल है इसने गुरु से फरमा देहन के ओठके नाम चप उस दे वड़ियाई दी विचार कार पाव गुर्वानी नो पड़ समझ गुर्वानी दी विचार रही उसदी विचार है इस नाल रब्दी गौण मिलते हन अते इसे जवाव बंतर गुरु से एक होर पंक्ती गुर्वाणी रहें अकाल पर्कह नोग चल्ड कितियों वर्ढय विचार कितियों उसी पीटा कबूल हों दिया एकोन अनु एक होर दात कराप्त हों दिया प्यार, उसने गुन बता है है उसरा दोप्यार मयं ऒब capita Quaph portechen और गुरूमध है , बताम प्रूवर शांक добав 0 दूर करन लेवी गुणा रूपी कपड़ा होंदा है जो के उस दे करम नल मिलदा है मिहर नल मिलदा है जद उस दे नदर होई ता विकारा तो मुक्ती मिलदी है मुक्त पावे मुक्ष मुक्ती विकारा तो मुक्ती जद माननों पर रबी प्यारदा कपड़ा होई उस दे गुनादी शात होई फिर इस चात थले सिर्फ ते सिर्फ गुनही तिस्तिहान चंगियाई ही वस्ती है अधे जैसे मानन कुल एसब होई और फिर दरबार वी प्राप्त कर ही लेंदा है पावसनों राबदा दर प्राप्त होई जानदा है दर है किते दर है अंदर अधे माननों अपने अंदर ही सब कुछ प्राप्त होई जानदा है ता इन जी गुरु प्यारे हो जद मन कुल गुण होवन महर होवे प्यार होवे ता फिर ओ मन सब कुछ पराप्त कर लेंदा है प्यार भी दरबार भी अते फिर जद मन इस संसार नो देखता है ता नमे तरी किनाल देखता है होन इना अखा अंदर मान अंदर कोई मैल नहीं बिना मेंदी जहान नों देखता है तो की देखता है? सच हर पास ये कदाब पसारा देखता है जवे के शुरुआती पंक्ति वेजे गुरु सेफ ने फरमाया सी कि वो साहिब सच है अते होन मन उसनों देख भी रहा है गुरु सेफ फरमान देहान के नानक एमें जानी है सब आपे सच्यार पावहे नानक इस तरह नल समझा जानी है कि ओ सच्चा सिर्फ कैन मातर ही सच्चा नहीं ओ सच्मुच ही सच्चा है ओ ही एक हर पासे है सब नी थाई है इस पूरे जगत अंदर सब आप ही आप है हर पासे एक है इक दा पसारा है अगाल पुरक दा वास है अते ए सब देखना ओदो मननू है जद मानने सही मंगनू जानिया अते फिर सुनो मंग गया अपने समेता सही अपयोग कीता जद कुरुबारी नाल जोड़के अपने अंदर रभी नाम कोण पैदा कीते ता मानन अदरोग विकार दूर होए ये विकार ही सान जो माननों N Auto देरी सान जो असन बेच इस जगत अंदर है जो साथे अंदर हैं पर होन जद मान रभी प्यार नाल रंग है जद मान उती उस्ती मेहर होई है तो होन हर पास से सच ही सच दिस्ता है और मानते कूड दा असर नहीं होंदा जमें दा अकालपुर्ख है उमें दा उसनों दिखाई दे रहा है हर पासे वस्या होया, रम्या होया अते गुरु प्यार जमें अकालपुर्ख सच्यार है जमान भी इसे राते चल्दा होया सच्यार बनजानदा है सच्चा बनजानदा है घापपया ना झाए कीता ना हुए गुरू से बड़ा ही सोना सिनहा दे रहा न की आए पाई जिसने सारी दुनियानों बनाया जिसने वड़े तो वड़े ग्रै, सुर्ज अते चोटे तो छोटे जीव अते कन बनाए जिसने सारा कुछ बनाया उसनों कोई इनसान किमें बना सकता है उसनों बनाया नहीं जा सकता पाव कि उसनों ना किसे रूप विच अस्थापित किता जा सकता है अतना ही किसी तरह नल बनाया जा सकता है जे बनावना भी चाहिए तक किमे बनावांगे ओता निरंकार है उसनो किमे कोई अकार दे पावांगे ओ अजोनी है उसनो किमे किसे जोन विच पावांगे जे कोई कहे के रब नू बनाया जा सकता है ता फिर एवी मनना पेएगा कि उसनों मटाया भी जा सकता है जे कोई कहे कि स्थापित कीता जा सकता है ता फिर एवी कहना पाएगा कि उसनों नाश भी कीता जा सकता है पर अकाल पुरकनों ना थापिया जा सकता है ना किता पाप बनाया जा सकता है हाँ जे सिर्फ ये जानना होए कि जे उसनों किसे ने नहीं बनाया तो ओ आप केंज बनिया तो उसे बारी गुरसाः बकली पंक्ति अंदर फर्मान देहां के आप आप निरंजन सोई पाव ओ आप आप बनिया है उसनों कोई बनान वाला नहीं है उसना प्रकाश अपने आप तो होया है ओ सैंभंग पाव स्वै प्रकाशवान है ओ निरोल आप ही आप है हर पासे उसने आप ही अपना पसारा कीता होया है अते सब कुछ बना के उस अंदर जित्थे हुकम रुपी नियम पाया है ओते ही माया नों भी पादेता है माया पाव ओ विचार जो माननों राब वाले पासे जानतों रुक देहन जदमान इना विकारा अंदर फासता है ता ओ अपनी मंजल तो कोहां दूर चला जानता है पर पावे माया सानू पठकांदी है पर एवी रभी हुकम दे अंदर उन्दी है माया अपना काम रब दे हुकम अनुसार ही कर दी है इसना सब ते असर उन्दा है पर रब ते इसना असर नहीं है एता ओसे दे वी दासी है इसलिए गुरु सेफर मंदहन के आप पे आप निरंजन सोईज निरंजन तो पाव है अंजन रैत, माया रैत जिस दे किसे विकारदा असर ना होगी अते जे मन ने भी इना विकारा तो मुक्त होना है माया दे प्रवापतों दूर आना है ते उस नाल जुड़ना पहेगा जिस उत्ते माया असर नहीं कर दे पाव अकाल पुर्ख दे नाल पर अकाल पुर्ख नल एक होन ले की करना पहेगा गुरू सहब उस पारे फरमान देहन के जिन सेविया तिन पाया मान की करना पहेगा सेवा करनी पहेगी सेविया दा पाव है सेवा अते सिमरन गुरू से फर्मादेहन के जिसने अकाल पर्खनों सिम्रिया है उसने ही बढ़ियाई पाई है दूजे शब्दा मुझ कहिए तो जिसने अकाल पर्खती सेवा कीती है उसने मान इज़ित प्राप्त कीती है पर उसती सेवा किमें हो सकती है उता सबना दाता है सबनों दाता दिन्दा है गुरू प्यारो सेवा सेवा विच भी फर्क होंदा है एक है तानधी सेवा जो आसी गोड़दरा सहब कर दे हां उत्थों सेवा सिक दे हां अते फिर समाज विच सेवा ले उतर दे हां करीबा मजल मान दी सेवा कर दी हैं अते जिस भी सेवा विच कोई लालच ना होए ओही सची सुची सेवा होंदी है अते एक सेवा होंदी है मान दी सेवा इस बारी गुर्बानी विच बहुत वारा है कि हर की सेवा जग गुर्गी सेवा है शब्द विचार नाम दी विचार सो मान दी असल सेवा ही यह है कि वो शब्जदी विचार करे इसनल की होंदा है इसनल साथी हरे एक इंधरी अज़े साथी सोच ठीक होंदी है साथी सुर्थ उच्ची होंदी है अते जी में ताननल सेवा कितना लोका दी शाबाशी मिलती है वडियाई मिलती है इंज मान रही शब्जदी गुणानों विचारिये गुरु से फरमांदेहन के नानक गाविये गुणी निदान हे नानक गुरु से फरमांदेहन के आओ अकालपुर्क जोके गुणादा निदान है खजाना है उस्ते गुण गाविये उस्ते शिफ्त सला करिये उस्ते कुन गाया ही मान उस्ते रंग वे चरंगता है मान बदलता है पर गुरु प्यारियों साड़े विच्चों कई सोचते होनके के असे वीता रोज गुरु बानी पढ़ दे, सुन दे, दे विचार दे हैं पर साड़े विच्चों क्यों बदलाव नहीं है उस पर ये गुरु से बगली पंक्ति अंदर फर्मान दे हैं के गावी हैं, सुनी हैं, मान रखी हैं, पाव पाव गुण गावने हैं, सुनने हैं पर पाव करके, प्रेम करके जो कुछ वेसी कर दे हैं, पावे पाठ कर रहे हैं, सुन रहे हैं जब विचार करें हैं तो उस अंदर प्यार दा होना बहुत ही लाजमी है यह प्यार ही नहीं तो फिर साड़ी अवाज उस तक तक की साड़ी अपने अंदर तक भी नहीं पहुंच पाएगी जिस ग्यान अंदर, जिस पांठ अंदर, जिस सेवा अंदर प्यार न होए, ओ ग्यान भी सिर्थे पार बन जानदा, इसलिए गुरुपाशा फर्मान देहन के आओ, अकान पुरक दे गुणगावी है, सुनिए, अत्य अपने मन अंदर, उस दा प्रेम टकाई है, जो मन इज कर देहन, उस देदेदेदेदेदेदेदेदेदेदेदेदेदेदेदेदेदेदेदेदेदेदेदेदेदेदेदेदेदेदेदेदेदेदेदेदेदेदेदेदेदेदेदेदेदेदेदेदेदेदेदेदेदेदेदेदेदेदेदेदेदेदेदेदेदेदेदेदेदेद प्रटेबर है माने देदो की हैन विकार माया इसानों मुह लालज कामा दिविच पाई रख देऊ जे कुछ मिल जाए तो मन विकारा कारण खोश हो जाए जे कुछ खोश जाए तो दुखी हो जाए पर ए दुख दूर हो सकते हैं जे मन गुरुसभाजी सिख्यानों सुनें समझें तो रभी गुणानाल अपने आपनों शिंगारे तो मन अपने दोख विकार दूर करलाना है जद दोख दूर हो जान तो फिर मन अंदर सिर्फ सोक ही बच देहान मन सुखान अपने करले आउंदा है जेसे दा मन सुखानल पर गया उस दा संसार नो friendly गुरु सहीब देखना नजरिया है भी बदल जातें आते बदलया होया मन अगली पंकती अंदर संमझतें गुर्मक नादंग गुर्मक वेदंग गुर्मक रहया समय वे गुरु दा प्यारा गुर्मक मानकी देखता है के मेरा प्यारा गुरु ही मेरा सब कुझ है गुरु ही नादंग है गुरु ही वेदंग है पाव गुरु दे मुक तो निकले शब्द ही नाद है नाद दा पाव है आवाज शब्द गुरु राही ही शब्द दी प्राप्ति हों दी है अते गुरु ही वेदंग पाव गुरु ही ग्यान है वेदंग दे अरत है ग्यान गुरु दे मुक तो निकले बोल वेदंग हन पाव ग्यान पर पूर हन अते गुरु सहब दे बोला विच अकाल पुर्क आप समाया होया है इसलिए गुरु सहब दे बोल ताजा हुंदे हन पर पूर हो दिखना अधे एक बोल नाम शब्द कदे ना खटम होन वालिए हन अधे एक कदे पुराने भी नहीं हो दे क्योंकि जमें अकाल पुर कहर पन नमा थे ताजा है इन जी ही कुरूदा शब्द है अधे इस तो इलावा गुरमकमान गुरुनु होर कि में देगता है इ गुर 12 पारवकलिध माई गुर्मकलिदे प्यारे लेड गुरूु ही इसर है पाव शिव है गुरू ही गुरू ही ब्रमा है अते गुरू ही पारवधी माई है पाव जो भी दुन्या दा ग्यान चाहना चाहँ दे उसनों होर किते जान दी कोई लोड़नी पेंदिया थी इस तों एकगल होर समझदी है कि दार सिर्फ एक ही रखना है गुरू दार जिस दार तो सारे पदार तमान नो मिल दे हन गुरू रभी रूप है गुरू ग्यान दा पंडार है गुरू रभी गुणा दा खजाना है गुरू एक ऐसा सूरज है जिस दा चानन लखा कुरोडा सूरजा तो भी जादा है क्योंके बारला सूरज मन दे हनेरे नो दूर नहीं कर सकता पर गुरू दा ग्यान इस हनेर कर सकता है पर मन पुराप्ट दे ग्यान लगे तर जान सकता है कहई घरव ले नाल है हर पासे है पर घजान ही किते किते फैल्या क्योंकि वह असीम है गुरु से फरमा देहन के उस्था फेला एन जादा है कि जिनना उसनोंосनों कोईदा है наж network रवद पाईदा है जमें आज थी सीरे विग्यानी देखदी हैं कि योकिना वड़ा है पर जादो दुछा स advisor देखदी हैं तो ओ ऐसनों वड़ा लगदे हैं अधेजी आगले सीरेस देखदी हैं तो ओ पिछले स जाए ताम याख्या नहीं जा सकता कतन ने कीता जा सकता पर एक समझता है मेरे प्यारे गुरु महराज जरूर पूरी कर दियो ओकेड़ी समझ गुरु से फर्मा दिहन के गुरा एक देह बुजाई हे मेरे गुरा हे मेरे सत्गुरु जी मैंनू एस समझ दियो पाव मैंनू एहोजे इस समझ बूच जरूर दियो कैहोजे इस समझ जेस्ता जिकर अगली पंक्ति अंदर है सबना जियां का एक दाता सो मैं विसर ना चाहे बड़ी ही प्यारी समझ गुरुपा सुमन मंगदा है के ओ एह है के हे मेरे गुरुपाच्छा जो सबना जियांदा एक दाता है जो एक दातार है जो एक अकाल प्रक सबनो दाता दे रहा है कोई होर उस वरगा होर दाता नहीं है सिर्फ एक ही है जो सबनानों सब को जिंदा है उस दातार नो मैं कदे भी नप पुला ओ हमेशा मैंनों याद रे एहो जई सूज सत्गुरु जीओ मैंनों बख्ष देओ क्योंकि याद की इतने रिष्टा बन्दा है सादे सारे रिष्टे याद नल जोड़ी हन जिस रिष्टे रिष्टे विचे जाद नहीं प्यार नहीं और रिष्टा कमजोर पैजन दा इसलिए मन अरदास करता है कि मेरे गुरु मैंनों इस सूज बूझ दे कि मैं एक दाता नों कदे भी न पुला कदे भी न विसरा तीरत नावा जे तिस पावा विन पाने कैनाए करी पाव मैं तीरत उते जाके तद इश्णान करां जे यों करनाल उस परमात्मानों खुश कर सकां पर जे इस तरह परमात्मा कुछ नहीं होंदा ता मैं तीरत उते श्नान करके की खटांगा कैंतो पाव के जड़ा कम मेरे प्यारे नों पावे ही न ओ करके की लाब गुरू प्यारे ओ तीरत बारे गुर्बाणी अंदर बहुत कुछ दर्ज है जमें तीरत नाम है तीरत शब्द बीचार अंतर ग्यान है जे सब्ट गुरु से फिर्मान देहन के असल तीरत ऐ मना तेरे अंदर है जे अंदर दे तीरत होते गुरु दे ग्यान नाल इशनान ना किता तब शरीर तो तो की भी कोई लापनी मिलेगा मन साफ होना बहुत चुरूरी है अते गल होर के तीरत तान उते जाके शनान कीतियां हो सकता है शरीर ठीक भी हो जाए उस मालक दी किरपा है पर गल गुरु प्यार यो पूरी दी पूरी मन उते खड़ी है तान उते नहीं शरीर नु साफ कीतियां मन साफ नी हुंदा मन अरोग नी हुंदा पर हाँ मन नु साफ किते हैं तन जरूर साफ हो जंदा है मान दे जरो खान ओ जरूर दूर हो जंदा है इसलिए गुरू सब फरमा धहन के ऐ मना ओ इशनान कर जो मालक नू पा जाए जिस इशनान नल तेरा अंदर पेज़ जाए तेनो रब दी याद आ जाए तेरी लिए एक नल जुट जाए ऐ हो जाए मना इशनान कर क्योंकि इशनान ओही पला जो उसनू पा जाए इस तो बाद गुरू साहब एक हो और बड़ा ही केमती विचार दिन देहन के जेती सिर्ठ उपाई वेखा विण कर्मा कै मिले लई जेती पावजिन्नी वी सिर्ठ सिरिष्टी मालक दी उपाई होई देख दहां इस सिरिष्टी अंदर जे किसे नो कुछ मिलिया है ता ओ उस दे करम नल मिलिया है एक करम सब उते होंदा है पर इंसान जो भी कुछ मिलिय यहां उसनों पान के कोई खुश है तो कोई दुख्युं खोश ओहण जो रब्र करमवल देख दिहां जो मल्यां है उस दनवाद कर दिए हनु काट मिल्याइक वद्र हमया इस्ति प्रवानी जिन्ना मिल्यां उसती रह्मत हैं उस्ता कर्म है अधे दूसरे पास से एक ओहन जिसनों पामे काट मिले जवाद हर वेले नराज की है हर वेले रोणा है कि मैंनों ओ क्यों नहीं मिलिया जो दूज्जे कोल है पाविकारां दे कारण ओ ना उस्ते करमन जान पान दे हन अतिना ही अकाल परकनू इस तो इलावा इस पंक्ति अंदर एक हो और बहुत कीमती विचार है ओ एक के गाल पामे इस तरती दी कीती जाई जहां साड़े मान दी दो हां अंदर बहुत कीमती खजाने वस्से होई हन जमें तरती अंदर सोना है हीरे हन पर हर कोई उसनों लब नी सकता सिर्फ ओही इसनों लब पान दे हन जेना नो लब बंदा होनर होवे एंज जही मान दी तरती उत्ते वी उस दे करम नल बड़े सारे खजाने हन बहुत कीमती गुण होंदी हन पर साड़े विच्छुं बहुत है ऐसे हन जो इस खजाने नो कदे पशानी ने पांदे क्योंके अपने आपने आपनो कदे खोजे लाइज इनि अपने आप बारे कदे जने अहीं नहीं त्यान हमेशा दूज्वत गुण लेख जे में तरती अंद्रों कीम्ती बघार्थ होनर दी लोड रए इंज मन अंद्रों गुण आ रूपी खोजाने नो कदने लही वी गुरु दी लोड रहा है गुरु से फर्वान भी मन करके सोन ले जाए ता मनोक दी बोध दी अंदर रतन जवाहर ते मोती उपज पेंदे हन पाव परमात्मा दे गोण जो मन अंदर हन ओ नजरी पैजन दे हम गुरू से अपने बहुत वार गुरबानी अंदर फरमाया है के नाम होवे गोण होवन तीर थोवे दुनिया दा पावे कोई भी केमती तो केमती गोण होवे उस दाड़े अपने अंदर परमात्मा ने पाया होया है पर उजागर ओही कर पांदा है जो गुरू दी सिख्या नों सुनना समझना एसे लई बहुत जरूरी है तांचो असी अपने अंदरों ही उसा पास किये जिसनल मन आनंद विच्च रहे निडर रहे साचनल जुड़या रहे गुरू प्यारों आसी बहुत वार देखें ते सोनिया है कि जो सेरे दा पापी ते निशाई सी अज वो गुरू दे लड़ लगा है उस दे विचार बदल गे हान वो इनसान की में बदलिया जो दो उस दे मानने गुरू सिख्यानों सुनिया ता उसनों पता लगा कि मेरे अंदर भी कोज है जो मैंनों जंगे पास से तोर सकता है जो मैंनों मेरे दुखा तो दूर कर सकता है पाव गुरू सानों साड़ी अंदर लिजोद नाल रभी नाम नल जोड़ देंदा है सो जो भी मन इस पास से पाव गु वार वार एक अर्दास करना है केड़ी अर्दास गुरा इक देह बुजाई के हे मेरे गुरा हे मेरे सत्गुरु जी मैंनू ये समझ दियो पाव मैंनू एहोजे सूज बूज जरूर दियो केहोजी समझ उस दा जिकर अगली पंक्ति अंदर गुरु से फरमा देहन के सबना जियां का एक दाता सो मैं विसरना जाई बड़ी ही प्यारी समझ गुरुपासों मन मंगता है ओ ए के हे मेरे गुरुपाशा जी जो सबना जियां दा एक दाता है दातार है जो सब नो दातां देने वाला है जिस वरगा हो और दाता कोई नहीं उस दातार नो मैं कदे भी न पुला ओ हमेशा मैंनो जाद रहे ऐ हो जैसूज सत्गुरु जी ओ बख्ष देओ क्योंकि याद की त्या रिष्टा बनता है यादना प्यार वद्दा है जिनना मिलांगे उनना ही रिष्टा गुड़ा होएगा साड़े सारे रिष्टे याद नल चुड़े हैं जिसे रिष्टे विच याद नहीं प्यार नहीं और रिष्टा कमजोर हो जान दाए इसलिए मन अरदास करदा है के हे मेरे गुरू मैंनो ए सूज बूझ दे के मैं एक दातानू कदे वी ना पुलां कदे वी ना विसरां उसी याद ही मनदा आसरा है मनदा सकून है अनंद है उ जिन्दगी दुखानल पर जांदी है इसलिए मैंनो ए सूज देवो के मैं अकाल पुर्क नू सदा याद रखां सदा चेते रखां जे जुग चारे आरजा होर दसोनी होए आरजा पाव उमर दसोनी पाव दसकूना इस पौड़ी दी शिर्वाद अंदर साड़े मन दी इच्छा बारे गुरु से फरमान दे हनके बहुत सारे मन इस सूज दे हनके जिन्दगी दे सारे चा पूरे करन ली ए उमर बड़ी ही छ जोटी है इसलिए जे एक तो उमर बहुत जादा होंदी जहां उमर दे कुछ साल जादा होंदी ता सारे काम पूरे की दे जा सकते सन्द इसे ही गालनों त्यान विच रखते हैं गुरु से फरमान दे हनके आए मना थोड़ी क्यों जे तेरी उमर सौ साल होए सो ही नहीं इस ज़ादा हजार साल होए अटि एणी ही नहीं जे चार जुगा जनी तेरी उमर हो जाए पाव लखा साल दी वीच उमर हो जाए अटि यह बहनें जे इस तो वी दस गुना जादा उमर तेरी हो जाए अते सिर्फ उमर ही नहीं गुरु से फरमान देहन के नमा, खड़ना विच जानी है नाल, चला है, सब कोई सिर्फ उमर नहीं जे सारे संसार अंदर तेरा चर्चा हो जाए तेहनू सारे जानन लग जान, जित्थों में तो लंगे उत्थों दे लोग तेरे पिच्छे तोर पर गुरु प्यारे ओ, साड़ी पिशान जाता तर साड़ी कारता की उन्दी है पर साड़ी विच बहुत जानों कदे कदा ही लग दाए काश मेरा वे क्यों नाम हो जाए पावे किसे भी किते विच हो वे सारी दुनिया में नू जाने मेरे अगे पिच्छे लोग तोरण गुरु सह फरमान देहान के ऐ मना जे दरी ए इच्छा भी पूरी हो जाये तेरी उमर वड़ी हो जाए तेनू सारा संसार जानन लाग पई अते इत्या ही बास नहीं गुरु सह फरमान देहान के तेरा नाम चंगा करके मनना जाए, तेरे नाम ते बहुत सारे वपार चल पन, हर पास ये तेरा नाम शा जाए, सारे संसार अंदर तेरे नाम ते कीरती हों लग पए, जस गाय जान जे ऐम मना तो एन्ना महान बन जाए, ताक की तेनों लगदा है के सब कुछ पान नाल तेरा जीवन सफल हो जाएगा, की तेनों लगदा है के एन्ना कुछ पान लैन नाल तेरे सारे सपने पूरे हो जानगे, की तेरी अंदर दी पोकदूर हो जाएगी, की तेरा जन्म सफल हो जाएगा, गुरू से फरमान दे हन के हमरेंवार वड़ियां कर लेन नाल नाम वड़ा कर लेन नाल कोई वड़ा नियांगा नीए हो जाना joyful है तो इस से बाई वड़िया वड़ियां जाने जारी है पर गुरु साह फर्मा देहान के जे अकान पुरगदी नजर विठिन जाना यह बहुत जरूरी है जेकर अकान पुरगदी मेर दी नजर विठिन नजर विठिन नहीं आसके जाता उस्ति हालत उस इनसान वर की है जिस्ति कोई ख़बर भी ने पुछता जिसता कोई हाल चाल ने पुछता पर अन्नी मान बढ़ियाई वाला हुंदिया मी असल वे चो मान नियास राहे अंदरो खाली अति बहचान है जो उस्ति नदर वेच नहीं आया गुरू प्यारियो दुनिया अंदर जे नाम बनावना है तो बहुत कुछ करना पेंदा है। चंगे कामभी, माडे कामभी, हर तरीका पनावना पेंदा कई वार मेर होई, तां सिद्धे रस्ते दे थोरके भी कामजाबी मिल जांती है। पर असल कामजाबी है उसनों पाजाना, उसनों चंगा नदर विच आउना है, तां सिर्फ गुरू दे दस्यरात तुरना पेगा, हुकम नों गुरू दे शब्द राही समझ के चलना पेगा, जिंदगी नों उन जी ही जीना पेगा जमें हुकम विच लिखिया है, सो गुरू सब्साइब फरमादे हान के जे वड़ी उमर वाला ज रंगे नाम वाला हो के भी उस प्रमात्मा द्रिश्टी विच नहीं आउंदा पाव किर्पा द्रिश्टी दा पातर नहीं बंदा था उस मनोख दे कोई खाबर सार नहीं पुछदा और दे कोड़ सब कुछ हो के भी वो बियासरा जियाए कलना ते निरास्ता नल परिया है तो गुरु सेब नाल ही फरमा देहन के कीटां अंदर कीट कर दोसी दोस तरह पाव दुनिया दी नजरा वे चंगा खवान वाला जरूरी नहीं के चंगा ही होए उस ते मान अंदर की है यह सब तो जरूरी है जो बारों सोना है ते अंदर कालक नल परिया है और कदे भी उस ती नदर अंदर नहीं आ सकता गुरु सेब फरमा देहन के नदर वी होना मनोक केडिया पाव नीचा विच्चों वी सब तो नीच कीट पाव कटिया मन गिने जानता है कटिया इसली क्योंके उसने मान दी चलाकी न लोकान मूर्क बनाया लोकान उत बहुत दूर देगाल है अप से मानते दोश थाप देंदा है केंड़ तो पाव क्यों लोकान दिया नजरा विच्चते बहुत अमीर है पर उस दी हालत एन्नी नेवी हो जान दी है के पापी मनोक कभी कह देंदा है कि तूं कादा वड़ा इनसान बनिया फिरत है तेरे अंदर ता रब नाम दी कोई शाई नहीं नहीं है तेरे अंदर ना दियाई ना प्यारे सिर्फ बनावटी शान उशोक तनाल खोदनों वड़ा जान रहे है पर असल विच्च तेरे पले कुछ भी नहीं है तू सिर्फ तूर्दी फिरती एक लाश आया तो गुरू प्यारे हो जो अपरादी है दोशी है वो भी थले थर्चिता है तांगरू प्यार गुरू सह समझाना कर दे हैं के मन नदे अमीर बनिये मन अंदर उसे नावनों वसाइए दुन्या दे कार विहार कर दें कि न जुड़िये जे ना जुड़िता सब कुछ पाउंड दे बात सोचांगे कि जो जरूरी सी वो पाया ही नहीं जे एस विलेवी यसी गुरू सहब दे दरते आब बैठिये तक गुरू सानु चंगे चंगे गुन बक्ष के साठा जीवन सुदार दिन्दा है गुरू सहब बहुत द्याल हान गुरू सहब फर्मादे हान के नानक नेर गुन करे गुन वंते आ गुन दे हे नानक पाव गुरू सह फर्मादे हान के जे रबी नाम नल जुड़िया जाए जे सच्ची दौलत नो मन अंदरो शब्द रही खोजिया जाए ता अकाल पुरुक साठे वर गे गुन हीन इनसानानों वे गुन बक्ष देंदा है जे गुन नहीं हान ता गुन पैदा भी कर पामे कोई किन्ना भी पैड़ा क्यों नहोए जे कोई मन माडा रात आके रब वाले पासे परतावे ता मालक उसनों गाला लांग दा है उसनों गुन बक्ष दा है ता जो बाक्के जीवन अनंद विच गुजारिया जासके जनम नों सफल किता जासके अते नाल ही गुरू सह फरमा देहन के गुन सिर्फ उनानों ही नहीं मिल दे जो गुन ही नहान उनानों भी मिल देहन जिना को पैलना तो रबी गुन हन पाव उनानों होर गुनानल माला मालक कर देंदा है क्योंकि अकाल पुर्क गुनी निधान है गुनादा खजाना है उता हर वेले गुन बक्ष है सानों सिर्फ त्यार होंटी लोड है मन दे पांडे नू साफ करंदी लोड है गुरू दे दसे रात तुरंदी लोड है ता अंतली पंक्ति के अंदर गुरू से फर्मा देहन के तेहा कोई नसुझे जी तिस गुण कोई करें पाव के जैहु जया अकालपुर्क दतार है जो निर गुण जीवनों गुण दे सकता होई ऐसा द्याल अते दातार प्रभू सिर्फ दे सिर्फ एक ही है कोई हो और नहीं है पर उस एक दी पशानवी गुरू रही ही हुंदी है ता इस पंक्ति दा पाव है के प्रभू दी मेहर दी नजर ही माननों उच्चा कर सकती है ल उस दा साथ ही लखा फोजां जी है उस दा एक एक गुण तिक के हत्यारा जी है जो विकारा नूं मार में काउंदा है इसलिए आओ गुरू प्यारे ओ गुरू दी बानी नूं पढ़िये उसनू समझिये आते इस अंदरों रभी गुणा नूं पाल के अपने जिंदगी उच्ची हो ये चंगियाई करकी उच्ची हो ये किसे होर शैकर करके निया सुआओ अपने जिंदगी ने सोना बनाई या जमान न दे सोन्या दी इसे जाकते बहुत लोड़ है तनवाद सोनेये शिद पीर सुर नाथ सुनेये पाव सुनया जा शुनन नाल की सुनन नल गुरू दा शब्द जे संदर रभी नाम है उसते गुण्ण हन जिसनू आप पड़के आप ही सुनना है अते सुनना ओ नहीं जिस विच कन अक्खा थे बोल पाव शरीर हजर हो वे ते मन कि त ते तनवी होई ते मन वी जद इस तरह नल त्यान जुड़ता है तो गुरुप आशा फर्मान दिहान के मन विच नाम दे टिकन दी बरकत वाला सदारन तो सदारन मनुख भी सिद्धां पीरां देवतां ते नात्थां दी पदवी पालें दे गुरुप यारू सिद्ध जोगी पीर देवते इना देखे क्या जानता सी कि बहुत करनी वाले ने इनाउकल बड़ाई कि आने बड़ी गालवाते पर होन लगदा है एक गाल बहुत पुराणी हो गई है क्योंकि जद्ध पीर आदी देखते है ये सिर्फ नाम देही सिद्धां इनाउकल सवाई शलावे दे कुछ भी नहीं है कर रंतार में ग्रण्त नहीं पड़े इपर इना की टीजिसी जिनानी उचाइगानों हता लाया सी उना दीवढ़ी आइप इस और में कर सकता है यह सोच-कसाध्यान सब्सक्राइब कर नहीं हो सकता है इस बारे गुरूसे में फ skeми सब हो सकता है जो उना ने पाया उस तो में वद हर कोई पा सकता है पर एक आम इनसान सोचता है कि मैं किते एना वड़ा कोई पाद पराप्त कर सकता है पर गुरु से अफरमा देहां कि सब तो उत्तम पद ही पग्दता है जो रब दा पग्द बन गया उस सब तो महान है जे रबी नाम नाल माननों जोड दिया जाए जे उस ता नाम जे तला के सुनिया जाए तक की सिद्ध की जोगी देव देत की पीर मन इनसान या जिन्ना ग्यान रबी नाम अंदरो ही पालन दै उसनों कोई होर तरीका अपनाओं दि लोड नहीं ना कई वाखवाख आसन जा श्रीर नों कष्ट देन दि लोड पेंदी है बस गुरू दी बानी राही गुरू दे शब्द राही नाम जपन दि लोड है नाम नों सब जम दि लोड है पाव गुरु दी बानी नू विचारन दी लोड है इस नाम अंदर ही सब कोछ आजनता है सारा ग्यान इस अंदर ही आजनता है इस तुम बाद गुरु साहब फर्मान दियान के सोने आएं तरत तवल आकास असरी बच्पन विच तरती थे आकास बारे बहुत कुछ सुन दे सी के तरती लगदा है किसी दे आसरी खड़ी है रब पाव अकास देखे भी हैं जी ही लगदा सी कि उसनों किसे ने खला रहा होया है किसे ने आसर दिता है पर जीओं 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 वटे होई पता लगा कि ए तवा विच बळड़ी किसी सहरे दे खड़ी हैं फिर सवाल पैदा हुनदा है कि इनला सहरा किसने है कि मैं अपने आप हवा दे विच मिलना मेल चलते ही जा रही हैं आते साननों इस ता जरा भी अंताजा नहीं लगता कि ऐसी किसी जहाज नुमा तरती थे बैके ब्रहमंटा दी सेयर कर रहे हाँ पर जद गुरु सहब दे शब्दनों सुन दे हाँ गुरु राही नाम नुमानना दर टिकाउन दे हाँ तमाननों इस दा ग्यान होंदा है समझ आंदी है कि जिमें मेरी जिन्ज दा सहारा अकालपुर्ग है जिमें तरती थे एक एक जीव दा सहारा वो आप अकालपुर्ग है इंज ए जिस दे हजारा क्रोडा तारियां ग्रहां दा सहारा भी एक अकालपुर्ग ही है होर किसी दा? कोई होर सहारा नहीं है सब दा एक ही सहारा है एक अकालपुर गुरु ब्यारु नाम, रबी, हुकम गोन, सुनन, सम्जनन सिर्फ ग्यान दा पता ही निलगदा क्योंकि ग्यान दा इस जग अंदर बहुत है पर नाम, सुनन दा ग्यान विच त्यान लगता है ग्यान नू जान लेना वाक कल है ग्यान नू जी लेना बहुत वटी कल है जब आसी रोज बानी पढ़ देया सुन देया पर कदे उससे चल दे नहीं क्योंकि आसी उस विच अपना मान नी लाया त्यान नी लाया जड़ सुनन विछ दियान लगदा है तब पता लगदा है कि तर्थी दे अकाश दा सहारा वो आप ही है इस तो बाद गुरु से हाफरमा देहां कि सुने दीप, लो, पाताल दीप, पाव, सातदीप, लो, पाव, होर, लो, पवन पाताल पावतरती दे हिटले पासे वाले लोग ग्रैज में उत्ते नो देखी दे अकाश है इमें ही जे पैरा वाले पासे हूं पावतरती दे दुझे पासे वाले नो पाताल किया जान तक कुझ केंदी हन के पताल तर्फिदें अंदर हन, अदे पताल दी अग्गेवी सत हिस्से हन, जिते वाक्वा के तरा दे जीव रेंदी हन, पर गुरुसेहम ने अग्गेजहा की फरमाया, के पताल एक जांसत ने, लखा ही पताल हन, लखा ही आकाशन इना दी कोई गिंती नहीं, पर एक गल बहुत ही स्पस्ट है कि जिन्नेवी दीप हन, होरलोक हन, पाताल हन, आकाश हन, तर्पियां हन, इना सारे अंदर उस एक दी ही चोत है उस एक करके ही सारा संसार चलने है, अति ये सामझ, गुरू रही, शब्द सुननाल, रबी गुर्ण समझनाल ही माननू पेंदी है, सुनन द्वारा ही माननू विश्वाश होन्दा है Será ने ने विश्वाश होन्दा है कि ओ है, अति उ हर जगी है ऐसे कोई थानी जित्यों नहीं है एक ओही थां हर जगे है उस तो सिवायते होर कुण है अति जिस मन अंदर एक ग्यान पका हो जाए के ओह हर जगे है अति उस एकदा ही हर जगे पसा रहा है फिर उसनों कोई काल दा डर नहीं रहेंदा जम्हें के गुरु से फरमादे हैं के सुने है पोह ना सका है काल काल दे बहुत सारे अर्थ हैं काल नो समा भी कहन दे हैं काल नो मोत भी यते जाम भी गुरु से फरमादे हैं के जो सच्चे नाम दी सिफ्त सलाह करता है जो शब्द नू त्यान लाके सुन्दा है उस माननू काल पो नहीं सकता केडा काल मौत दा मौत ता शरीर नू एक दन आउनी ही आनी है पर मौत दा डर एक ऐसा डर है जो सारे नुस्तान दा है ये डर सिर्फ उस माननू सता नी पांदा जो मन रबी नामना जड़े है अथे कोई काल कोई पेड़ा विचार जो जम बान के मन अंदर आंदा है और माननों कदे सता नी सगदा कदे प्रमानी सगदा कदे डरानी सगदा अतिना ही मानदा उना विकारनों अंदर लेन बारे कोई ख्याल पैदा हुंदा है जद मान अंदर रभी नामदा वास हुंदा है फिर संनों काल सतानि पंदाइस लिए गुरु साफर मांदेहन के सोने काल क्षोव ने सकता अजय ज्यसनों कोई बंदा ख्याल कोई काल रूपी विकार चो ना सके उस मांद अंदर फिर विगास हे विगास है जिस बारे गुरु से फ़र मांदेहन के नानक पगता सदा विगास लोग खुशियानू बार लब देहन। पर जिस्दा मन गुरु दी बानी नो सुन सुन के निर्मल हो गया है जिसमान अंदर होन सिर्फ गुरु दी बानी है रभी नाम दा खजाना है ओही मन विगास अंदर है आनन अंदर है सची खुशी अंदर है एक खुशी पाल दो पाल वाले नहीं है एक खुशी सदा रहन वाली है ए उदों भी रहन दी है जदों कौल कुछ जना हुवे ए उदों भी रहन दी है जद कोई मुश्कल बाना वे एक कुशी आनंद बारे गुरु से फर्मान देहान के है नानक ए आनंद रबी पगतांदे हिर दे अंदर सदाही बने आ रेंदा है सदाही मान विक्सिया रेंदा है आनंद विचे रेंदा है क्यों क्योंके मान ने शब्द राही सची नाम नो सुन लिया है अठीजेसने सुनले अउस अंदर सिर्फ नाम है रभी गोन हन उसना हुक्म है उन उत्ते विकार ने रहे ए विकार ही दुक सन्प ए माडी सोच ही पाप सन्प जो हन दूर होगे हन् गुरू से फरमाने हन के सोने हैं दूख पाप का नास पावरभी पकता दे मन विजवगास इसलिए है क्योंकि उना ने सोनन नाल अपने दुखा दे पापा दा नाश कर लिया है गुरू प्यार उसाधे अंदर जो विकार है माड़ी विचार माड़ी सोचनी देखनी आद जो भी है ये मान अंदर बुरा ही पैदा करती है दूझे बारे माड़ा सोचन लादे दी है ये सोचनी ही पाप है अदे इना दे आखे लाके जो करम करते हैं वो ही साधे लिदो दोखता कारण बंदे हैं पर जद गुरू सहब दे लड़ा लग जाईए गुरू दी बानी नूँ चित अंदर वसा लिये गुरू सहब दी बानी नूँ जद आप पढ़िये जद पढ़िया होया आप सुनिये समझिये ता मान अंदर रभी गोणा होंदी हैं उस दा नाम होंदा है चंगी समझ जानती है एक उन जद मान अंदर कटे होंदी हैं ता पैड़ी विचार, विकार, जो दुख ते पाप्दा कारण सानों, ओ होली होली, दूर हुन्दे चले जान दे हना, इसलिए आओ, गुरु से अब दे शब्दानों माला के सुनिये, ता जो असी भी दुखां पापां तो बस सके, अते जिन्दगी अंदर विगास पैदा कर सके सुने हैं, इसर, बर्मा, इंद, बर्मा, पाव, बर्मा, जिसनों रचनहारा भी किया जानता है, इसर, पाव, शिव, जिसनों नाशकर्न वाला भी किया जानता है, इंद, पाव, इंदर, जिसनों बद्दलान्दा देवता किया जानता है, यह देवते, जाहोर देवते, इन बारी गुरू सहीब ने पहले वी जिकर कीता है जमें के गुर ईसर गुर गोरक बर्मा पाव गुरू ही साड़ली सब कुछ है हर एक ग्जान हर एक गुन हर एक ताकत माननू गुरू को लुप राप्त हो जांदी है इसले माननू जगा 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 जाना नहीं पहिंता उस्दे आ पशान आठी इस अकाल पुरकाणन लें अपने ही अंध्र खोजन ल्ए एसदे नाम नु सुनौ। है रभी नामनों सुन रभी गुरानों याद कर अते माननों उस ते नाम वेच रंग लहां है इस्ष्यर ब्राम. म NICK अपने मन वीं में Cory मिल जाएगी या उस्ते नाम अंदर उस भी याद अंदर उसтоे प्यार अंदर ही सब कुछ है जो उसदा हो गया समझो उस अंदर ही सब को जा गया याद रहे कि इस दुनिया ते जो वी रबदा पगत बनेया है उसनों ही याद करके बनेया है उसनाल एक होके बनेया है इसलिए मना तो वी उसनों ही सुन सुन मान अंदर जगदी जो दे बोलानू गुरु प्यारो पेलना पैल ए सुनना बड़ा उखाल लग दै पर जियों जों गुर्भाणे ने सुन दे रहिये गुर्भाणी दे विचार कर दे रहिये तो गुर्भाणी पढ़ देया गउं देया, सुन देया समझ देया मन अपने आप उस दे गुनानों अपने अंदर वसा लेंदा है अते ए गोण, ग्यान, नाम, हुकम ही मानदी सब तौं वड़ी दोलत है यही मानदा खसाना है इना नल जीना ही असल जीना है इसलिए गुरु साहब इस पंक्ति अंदर फरमा देहन के सदारन तो सदारन मनोक्वी जे नाम नल जोड़ जायता अकाल पुरुक दे ना विच्च सुर्त जोड़ नल ओ मन शेव ब्रह्मा ते इंदर वर्गी पद्वी ते अब पड़ जानदा है इस तो बाद गुरु साहब इसाह फरमा देहन के सोने हैं मुख सालाहण मंद अकाल पुरुक दे नाम नू सुनन नाल मंदा मनोक्वी मुखों रबदियां सिफ्ता करन लग पेंदा है गुरु प्यारु चंगे बनन दी इच्च सब बंदर होंती है पर चंगे बन नहीं पांदे इस ता कारण ए नहीं के असी कोछ जान दे नहीं के चंगे के में बनना है सब नू पता है चंगे के में बनना है चंगे कम करने हन मिठा बोलना है प्यार बंदना है पाही चारा देया तरम सबराद गुना नल जीना है पलाई दे कार्ज करदे होई जीना है पर सब को ज़ जान के भी असी चंगे बन नहीं बन दे मन्दे दे मन्दे ही रेंदे है क्योंके ग्यान ता बहुत है पर ग्यान अंदर त्यान नहीं है गुर्बानी नो सुनेया ता बहुत है पर गुरुबानी नो कदे मान अंदर लेके नेगे गुरु प्यारो असी मन दे इसलिए बन गे क्योंकि साथी अंदर गुरु दा ग्यान ने बलकि ओ ग्यान है जो सानुक पैड़ा बना दे जो को जैसी मन लाके देख दे, सुन दे हां जो असी अपने मन दे अंदर ओ पैड़ कोई विकार लेके जान दे हां फिर ओ ही साथी अंदर बार अंद है जमें निंदा, गुसा, पैड़े, बोल, इरकाया हो जी ओगन जो अंदर पर इहन ओ ही बार अंदे हन पर गुरु प्यारो को इस ता मतलब ए नहीं, के चंगा बणया नहीं जा सकता जमें के गुरु से फर्मारे हन के जे गुरु दे शब्दना ही नाम नो सुन्या जाए जे गुरुवानी दे नाम रास नमन अंदर तक लाई जाया जाए जह नाम नू प्यार किता जाए ता मन अंदर उस दे गुण आवस दी हन। दिहान के नाम सुनननल मंदा मनुक्वी अपने मोह तों परमात्मा दी शलागा सिफता करण वाला बन जानदा है यह हो जहे असी भी बनना है इस तो बाद गुरु से फर्मान दिहान के सोने जोग जुकत तानपेद पाव नाम सुनननल प्रभू मिलाब दी जुकती यते शरीर अंदर ले कुप्त पे दांबारे चानना हो जानदा है गुरु प्यार पिशली पंक्ति वे जिवे के गुरु से अबने समझाया के मन्दा मनोख भी चंगा बन सकता है जा दो बाड़े नू पाव नाम नू अपने अंदर ले जावे जिसता अंदर जंगा हो गया, सुधर गया, साफ हो गया, निर्मल हो गया ओ मन फिर अपने आप विच एन डूंगा उतर जानदा है कि उसनों अपने एक एक अंग दी एक-एक सोच दी उसनों खबर हो जानी है की देखना है, की सुनना है, की बोलना है एक-एक इंदरी दी उसनों समझ है अथे उसनों अपना कंट्रॉल भी उसना हो जाना है अथे फिर मन अपनी मरजी नालनी चलता बलके गुरू दी मरजी नाल चलता है उस दी अपनी मर्जी खत्म हो जान दी है जमें साड़े वे जो माड़ी बोल बोल दी हन गाना दें दी हन अधे अन्य बे सूर्ते हो कि दें दी हन के जी कुई पुछे के प्रा तो हर वेले गाल क्यों कड़ता रही दे ताउं कहेगा कि नहीं मैं ताउं कोई गाल नहीं करदा उसनों पता ही नहीं कि वो बोल की रहे है उस सुन की रहे है वो क्या की रहे है बस जो देख दे है वो बोल ली जान दे है पर जद मन गुरू दी करपा नाल चंगा बन जान दा है जाग जान दा है ता जाग गया होया मन एक वी माड़ा बोल नहीं बोल दा अच्छे जी कोई शब्द माड़ा बोल लिया वी जाए जाँ ख्याल आ वी जाए ता बोल दे सार ही जान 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 दा है कि मैं इत्थे गल्ती किती है उसनों उसे वेरे सुधार दा है ता मान ना सिर्फ तन दी बलके मन दी एक एक हरकत नो जानन वाला बन जान दा है तन पेद पाव तन दे पेद जान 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 दा है ओ पोल के भी माड़ा काम नी करदा है ता गुरु सेफर मन दिहान के सुनन नाल जोग दिया पाव मिलाप दिया जोग दिया पता लगता है के अकाल पुरकनाल किंज मिलाप करना है अते सधारन बुद्धी वाला वी जे रभी नाम नू मला के सुने ताउ सरीर दियां गुजियां गलना पाव अकांकान नजीव आदिक इंधियां दे चालियां दे विकार आदिक वल दोड़ पाज दे पैद दा पता लग जन्द है उसनो समझ आ जन्दे है के एरान नो मैं के में सुदारन है गुरु प्यारो जादा सी मंदे होने है ताद दूज्या दे गलतियां लबते है अते जद चंगे बढ़ दे है ताद अपने गलतियां नो लबते है खुद नो इसकाबल बनादे हैं कि ऐसी गुरुनो मो दिखान चोगी हो जाई है इस तो बाद गुरु से फरमादे हैं के सुने आएं सासत सिम्रित वेद पाव सुननाल शास्त्रा सिम्रितिया ते वेदां दा ग्यान हो जाना है इस बारे प्रवैसर साफ सिंग जी लिखते हैं के तार में गरंता दा असल निशाना ताद समझ बेंदा है जाद नाम नल चुड़िये पाव जिन्नेवी तार में गरंता हैं जी उननों सिर्फ पढ़ते ही रही है उस्ती सिर्फ पूजा ही करते ही है जे मान उसनों विचारी ही ना, जे मान उसनी कोज ही ना करे ता उना अंदर जड़ा खा जाना है, उसनों मान बेखबर ही रह जाना है, अते उसता पड़या होया भी सारा व्यार्थ चला जाना है, जो पड़या है, जो मान अंदर नहीं लेके गए ता उसता असर मानती नहीं और नहीं आज रशीव प्यार्यों पहलना जिननें भी गरन्त लिखे गई हां, उना धा कोई ना कोई कारण सी अधे गुरु सहीब नहीं जो आज घरण्त लिखे जिसनौ असी होन शिरी गुरु गराणसाइब जी मन्दे हां उसती सिर्जना करन धांभी बहुत वड़ा कारण सी उकारण सी चंगे मान दी सिर्जना क्योंकि उपरो उपरो ता मलोक बहुत काम यप हो गया पर अंदर बहुत ही कंगालते नाकाम है इसलिए अंदरों वी गुरु सहीब सानू अमीर मानतों अमीर बनन दे गुण समझांदे हन अते नाल ही सानू सारनों एक होन दा गुण भी समझांदे हन सब एक हन अते एक नाल जूड़न बारे ग्यानवी गुरु सहीब जी दिन दी हन ताईसे पंक्ति अंदर गुरु सहीब एही सुनेहा दे रहे हन कि सिर्फ पड़न नाल नहीं बलके सुनन नाल, समझन नाल ही शास्त्रा, सिमर्तियां, अतिवेद्धा दी समझ पैचान दी है, जाद सी गुरु से अब दी बाणी नो मान लाके सुनागे, ता सुनी होई बाणी माननू सेध दिन्दी है, समझ दिन्दी है, माननू सिहना कर दी है, ता इस तो बाद गुरु जर्णा दे मान अंदर सदा विगास बने आ रहेंता है सदा खेडा बने आ रहेंता है गुरु प्यारो जिस मान अंदर इसर ब्रह्माः अंदर आधि वरगी देवत्यावरा की गोना जावन जेडा मंदा मन नाम नूँ सुन-शुन के स्याना हूज़ाए रब्दे सोले गानवाला हो जाये जो मन अपने मानते तर्म दे हरेक इंदरे नू समझन लगपए अते जिना नू ग्रंता अंदर लिख्या हुया ग्यान समझान लगपए उस मन अंदर फिर सदा ले खेड़ा बन जानदा है वो माने फिर सदा विगास विच रेंदा है सदा अनंद विच रेंदा है उना दे अंदरो सारे पैड, सारे विकार, सारे दुख, सारे पाप दूर हो जान दे हन जिस बारे अंतली पंगती अंदर गुर से फरमान दे हन के सोने आएं दुख पाप का नास पावर अब्दी सिफ्त सला गुर्बानी राही पढ़न सुननते समझनल मन दे दुखा दे पापादा नाश हो जानता है ये ओही मन है जो रोज बाणी नू पढ़दा सी पर समझ दाने सी बाणी नू प्यार नीजी करदा जिस कारण गुरू नू शाटकी होर होर दराते जाके महिंदा सी पर उते जाके भी ताननू कुछ पल रामता मिलिया पर मन होर उलजना अंदर उलज गिया जो मन बाणी नो समझन दी था काविजा दिले के मंतरा नो सच समझन लग जाए उसलिए सोख भी दोखान उसलिए चूठ भी सच है उसने एक पामे थोड़ा बोध कुछ ना कुछ पाया है पर गुरू तो दूर होके बोध कुछ गवा आंदा है इसलिए गुरू दादर एक ऐसा दर है जिट्टे सब मिलदा है पर मिलदा है परोसा कीतियां मिलदा है गुरू दी बाणी नो पढ़ियां सुनियां समझियां गुरू से अब तो जो अनंद विगास पैदा होंद है वो ऐसा अनंद है जो कदे नहीं मुकदा जो कदे गवाजदा नी, जो कदे सानुशाड़ की नी जानदा, इसले गुरु से फर्मादिहन के आपाई, रभी नाम नो सुनो, होर को जो सुनना चाड़ की, उस दे नाम नल जुड़ो, उस दे नाम नल जुड़या ही, मन दे अंदरो, दुखा, तिपापा दा, नाश हो जा जानदा है, मन अंदरो, विकारा दा, नाश हो जानदा है, फिर मन सदाही, विगास अंदर, केड़े अंदर, आनद अंदर एंदे, सोने आए, सात्थ संतोख ज्यान, पाव रभ दे नाम विच जुड़नाल हिर्दे विच दान दीन दा सुबा, संतोख अते प्रकाश परकट हो जानदा है, इते सात्थ दा पाव दान है, दाननी सुबा, पर दाननी वही वान सकता है, जेसे दे मन अंदर संतोख होए, संतोख तो बिना इंसान दान भी नहीं कर सकता, अते संतोख के में प्राप्त होंदा है, ग्यान नाल, जे मन अंदर ग्यान होएगा, ता संतोख वा हन अंदर आखाल पूर्ख दे गुणावी हन् ऐ गुण ही मान दी सची दोलत हन् ए गुण ही माननो संतोकी बनाऊंद यहन् दयालू बनावी हन् दान्यी बनावी हन् अते इन्ज़ बौथ सारे गुणाव न मान परदा थ κάνे इस लिए इंज ग्यान मान देहने रियान दूर करके मन अंदर खोशी खेड़ा विगास पैदा करता है जीवन विच आनंद पैदा करता है आते इस तो बाद गुरु से फर्मान देहन के सोने आठ सठ का इशनान पाव जे सुनिया जाए जे उसे नाम नल जुड़िया जाए गुरु प्यारु इस जगत अंदर कई हजार तीर थन पर अठाठ तीर थन दा इशनान सब तो महान बनने जान दा है जो के देशते कोने कोने वेचे तीरत वसे होई हन पर जदसी गुरुबानी पढ़ देहां ता जान देहां के असल तीरत ता साड़े अंदर है आपाई कदे ओथे वी तारीला कदे ओथे वी मानदा इशनान करा बारों बारों तानों इशनान करवान नलतन साफ होंदा है हो सकदा है बारी इशनान नलतन दा रोक भी ठीक हो जाए क्योंके पानी में जिन्दा जीव है उसने जो सुनया है वो उसता असर प्रवान करदा है गुरू प्यारियो शाधे ना नोता पानी भी चंगा है जो सुनदा है उचेते रखता है शाधे कार्णता रोज किना कुछ सुन दे हैं पर इजाद सिर्फ कूड का वाड़ा ही रखते हैं गुरू सहवदी बाणी नो तासी एक पासो सोन दे हां ते दूजी पासो कर देंदे हां पर जो इनसान गुरू सहवदी बाणी नो बाणी अंदर ले तातनो मान अंदर ले जानदा है उस नाल प्यार करदा है पाव जो मान नो नाम सनोंदा है उपने अंदर ही मान नो तीरत द पूजनिक था हो जानदा है अते जो माननों मन्दर वांग साफ रगता है विकारा तो दूर अटा है उस संदर हमेशा मालक दी जो जग्दे नजरां दी है पावस्ता जीवन रपी कौणा नल परजानदा है ओ फर तुर्दा फिर्दा तीरत बन जानदा है जोसनों सुनके होु दे मानवी साफ होंदे हन, पवित्र होंदे हन, तक गुरु से फरमादे हन के अकाल पुर्क दे नामन सुनन नाल अठाट तीर था दा इशनान हो जानदा है पाव सब कुछ एसे अंदर ही आजनदा है, तेस्तो बाद गुरु से फरमादे हन के सुने हैं, पढ़, पढ़, पाव हैं, मान पाव नाम सुनननल जीवरूप जग्यासु विद्या ग्यान पढ़ पढ़ के मान पाउंदे हन गुरु प्यार वासी अक्सर देग दे हन के जो गुरंती सहब होंदे हन, उना दा सी कन्ना सतकार कर दे हन केसले क्योंके ओ गुरु से अब दी पावन बाणी नो सुनाओं दे हन बड़े ही साफ ते शुद उचार नल सानो सर्वन कराओं दे हन उना वन लो पड़ी होई बाणी ही उना दा मान इज़ित वदाओं दी है अधे असी साब ने अपने स्कूल जा कालज वेच वी जो देबक सानों बड़ी प्यार नाल ते सोनी तरीक नल समझादे रहे हन सानों प्यार कर दे रहे हन उना दा सितकार साथे मन विच सारी उमर बन्या रहेंदा है ये सितकार उना ने पढ़ान रही जो उना ने पढ़ के सुनाया उस रही बढ़ना एजही जे असेवी बाण सतकार दे तारनी बढ़ना है तब पढ़ना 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 पढ़ कि ओ ना सिर्फ दुनिया अंदर बलके मानदे अंदर भी मान प्राप्त कर लेंदा है जैसनु दरगा के दिहा ही हन ओ तेवी मान इस सफर्मांदे हान के सुनें लागे सहज नाम्याम मन दा सहज था पाव डोलता अंदर ट््यान लग जानदा है गुरुप यहनों रुख एक दमज हो कोई फाल नहीं दिंदा सहजी सहजी रोकन्हों फोल वी लगदे हन अते सैज तानल पके होया फल बहुत मिठा हुंदा है इन जी ही जिसमान अंदर सैज आ जाजाए अते इस सैज नो मन होर पका करे गुरबानी रही रोज इसनो जल देवे उस वर त्यान लाइता हो बहुत मिठे फल पाव बहुत सारे रपी गौन पराप्त करता ह इस दा फल ना सिर्फ श्रीर नो ना सिर्फ मन नो बलके खुरा नो भी प्राप्त होंदा है पाव सारे इस तो लाब लेंदे हन इस फल रूपी गौन नाल कार अंदर समाज अंदर प्यार वद्दा है अक्सर ऐसी देख देहा के करावचन के निकी निकी गालते लड़ाइग इस देख संदर मान दा पूरा त्यान है बेतयाने जयते बेसर्त्य मन नो बहुत वर काम नो दुबारा करना पया पावजे शंदर सहे आई उहर कम बड़े त्यान नल कर दा है अते इस तो एलावा जद सहे नल सी पाठ न थे है तो वी बड़ा अनन्द निदा है से लई सहज पाठनू सब्तु उत्तम पाठ मनें जन्दा पाव सहज जे सहज जे प्यार नाल समझ समझ के पाठ करना ते इस पक्तियत गुरु से फर्मादी हैं के अधि नाम समझ नाल गुरु दे शब्द रही नाम पढ़्न समझ नाल मन दा सहज अंदर त्यान लाग जन्दा है मन अंदर सहज ता Quan दे सहज बहुत वणदा गुन है इस दे मन अंदर आउनर सारे कम सुखाली हो जन्दे हैं काला पान मन अंदर उ मुक जन्दाए विगास पाव हे नानक अकाल पुरुक दे नाम वचसुर्थ जोड़न वाले पक्त जनादे मान अंदर सदा विगास पाव खड़ाओ खुशी बनी रेंदी है गुरु प्यार्यों जरूरी ने पक्त किसे तार्मिक जगाती हो वना पगत तां कर भी हो सकते हन दफ्तरे भी केतन वेच्वी ओ किते भी हो सकते हन उसता पहरावा के हो जया भी हो सकता है पर मन एको जया होंदा है रऑ भी नाम नल रंगया होया जिस अंदर सद्ध है, संतोंख है ग्यान है ओ मान जो जो रभी गुणा नल परिया है अठाट तीर था दे बराबर है अते ऐह हो जह पक्त मान जाद भी बानी पढ़ता है ता पूरा इकाकर होके पढ़ता है उस दा पढ़िया ही उसनों गुरु सेब ते नजरा विच इज़त दवांदा है अते जिस मान अंदर सैज होई शैज अनदर त्यान होई ओ पक्त जानता फिर सदा ही अनंद अन्द अन्दर है इसलिए गुरु सेब फर्मांदे हनके पक्त दे मन अंदर सदा विखास है सदा खेडा है, सदा अनंद है गुरु प्यारों जिस मन अंदर ऐसी ऐसे केम्धी गुण होवन ओते कोई विकार रहे ही नी जानदा कोई दुख रहे ही नी जानदा जैमे के गुरु सब अंतली पंक्ति अंदर फर्मादे हैं के सुने आएं दुख पाप का नास पाव पगता दे मान अंदर विगास है ही इसलिए क्योंके उना अकाल पुर्ख दी सिफ्ट सलाह नू सुनेया है उना नाम नू ही अपना सब कुछ मन्या है जिसकार के उना दे सुनन नाल ही दुखा दे पापादा नाश हो जानदा है गुरु प्यार यो दुख सन साटे विकार जद मान अंदर संतोक ना होवे, सैज ना होवे, त्यान ना होवे ता एहो जे विकार ही मान नू दुखी कर दे हन इसान नू पैड़े विचारा नल पर दे हन अधे जो कर्म इना विकारा दे आके लागके हो दे हन ओ पाप हन जो दिलान नू जखमी कर दे हन गुरु से फर्मान दिहन कि जो मान सुनननों राजी हो जाए जो मान गुरु दे शब्दनों मान करके सुन ले समझ ले उस दे मान दे सारे दुख सारे पाप सारे विकार दूर हो जान दिहन नाश हो जान दिहन ओ मान फिर विगास नल पर जान दा है अनांदनन पर जान्दा है सुने है सरा गुना के गाह सर पाव सुरोवर जमें अमरिस सर, संतोक सर, राम सर सर तो पाव सुरोवर है सरा पाव बहुत सारे सुरोवर जहां समंदर गाह तो पाव गान वाला जहां सूज वाला जो समुंदरा दे टूंगाई नू समझन वाला बाण जाए पर समझन वाला होवेगा कि में सोनन नाल जे सुनिया जाए गुरू से अब दे शब्दा अंदर जो रभी नाम है जो सनो पढ़िया जाए माननों सुनाया जाए ताएं समुंदरा नू मी गाह लेंदा है पाव अकाल पुरुक दे नाविच सुर्थी जोड़नाल ब्यांत गुनानों मान समझन वाला हो जानदा है गुरू प्यारियों गुनानों समझ लेना पढ़ देना ही काफी नहीं जमें अच सानों हर एक गल्दा ग्यान है जो गल्दा पुछो साड़ी कोल हर गल्दा जवाब है एत्तों दा के पामे कोई नशाई है जचोर है जखिन्ना भी पापी है जे रब दी गालो स्कोलों में पुछो ता ओ भी था नू बहुत सारा ग्यान दे दे विगा पर ग्यान होन दे बावजूद भी और अपना आपनों कदे सुधार नी पान दे क्यों क्योंके ग्यान ता है सुरोवर दा ता पता है पर कदे इस ग्यान सुरोवर अंदर आप तारी नहीं लै कदे उसनों जी वानी पर जो गुरू ना ही मिली ग्यान números जी लनदा है जो स्विच मानदा इशनान करवा लंदा है उस दा रोम रोम खिड़ उड़दा है उस दी एक एक इंदरी सुधर जानदी है ता ए जो सारे गुन हन ए मिल दे हन सुनननल गुरु से फरमा दे हन के अकाल पुरक दे ना विच सुर्थ जोड़नल सदारिन मनुकवी बयंत गुना दे सूज़ वाले हो जानदे हन समझ वाले हो जान दे हन वो अपने अंदर ही बहुत सारे गुन नाम राही प्राप्त कर लें दे हन इस तो बाद गुरु से फरमा दियान के सुने हैं सेख पीर पात साह पाव नाम सुननल शेखा पीरा पात्शाह जनता ते राज अधकारियां ते हुकम चलाउन वाली अधियात में कमारिक दे डुंगाई वाली ग्यान पद्वी सह जेही मन पालेंदा है गुरु प्यारों शेख खानदा नाम आदे ही हमेशा अर्ब देशते लोकांदी तस्वीर रखा समने आचांदी हैं जमें दुबाई देशेख जां होर देशां दे पर मैं एदसना चांदा है कि तुस्सी सारे एक होर शेख नों भी बड़ी चंगी तरह जांदे हो जिसनों असी सारे बड़ी प्यार नल बाबा शेख फरीज जी कहनदे हो ता शेख सिर्फ दौलत नालने तान नालने बलके ग्यान नल भी चोड़े गया है शेख दार थे हैं सरदार सरदार जे करदा होई ता करदा मुकी जे पिंडदा होई ता सरपंच जे तरमदा होई ता जटेदार परहैन सारे सरदार इन जी ही शेख जे करविच वड़ा है ता शेख इनजी ही जे किसे इलाके जा तरमने खेतर वगे किसे मुकामते है तो उसने वBeES शेख कहा जानदा है शेख ओ है जिस कोल ग्यान है, अकल है, समझ है इस तों इलावा पीर अते पातिशा 다양한 एतने मीं जादवी कर देट चुने जान दे हाँ ता समझ करके चुने जान जे उना को ग्यान है किसे खेतन नो चलान दी महारत रखळे हूं तां उना नो इस अवदा दीता जान ना है तागरू साहफ फिर्मांदी हान के ग्यान, जो परवान नो चलान लएँ, तरम नो चलान लएँ, देश नो चलान लएँ है, शेख पीर रत बादशापाव अध्यादमक ते राजनी तिक दा जो भी ग्यान है ये नाम राही परापत हो जाना है गुरू प्यारो रभी नाम होकम जेसे उनों समझ आ जाजाएं और जाज किसे भी पादते होंदा है चाहिए उतार्मिक है समाजिक है राजनी तिक है उस ते बैठके सही फ कोई भी मन सधारन मनुख भी जे गुरू दे शब्दनल जुड़े है रभी नाम नल जुड़े शेखां पीराथे बादशाहां जही ग्यान दी प्राप्ती कर लेंदा है वो बहुत सारे गुरानों नाम राहिए प्राप्त कर लेंदा है इस तो बाद गुरू से फरमा देहन के सुने आए अन्दे पाम राह पावे नाम सुनन दी ही बरकत है के अन्ने ग्यान हिन मनोखवी अकाल पुरुखनो मिलन्दा राल अब लेंदेहन गुरू प्यारी वाजिकल अन्ने दी परमार है इस विच पड़या लिक्या मनोखवी शामल है अन्ने तो पाव है जेस मानकूल समझ नहीं बस जो जिवे केंदा है जान जिवे दास्ता अपना मन सुनदा देखदा है उस दी नगल करी जान्दा है जा कहलो उस पिच्छे लगतुरी जान्दा है ऐसे अन्ने मान लई सिकर दुपेरा भी हनेरे वरगा है अते राद दा चानन भी हनेरा ही है केंद तो पाव के बार पावें किन्ना भी ग्यान है किन्नी भी रोशनी है किन्ना भी नाम है पर अंदर कुप हनेरा अग्यानता दुविदा तेर मेर हंकार होंदा करके ए हनेरा ही ओदेली पारी दोख़ बन जदा है मन ने अपने अंदर ऐसा हनेरा पार किया है जिते हतनो हतनी ज़ेता सो इस हनेरे करके ही पाव अग्यानता करके ही मन पटगदा है मन रब तो दूर होंदा है पर जद कोई मन गुरू दे शब्द रही पाब अक्ख औहल ओंदा है ता इस नूँ पता लगना शुरू होंदा है कि मैं की की गल्द करदा जारी है मेरा जीवन किना मैला सी, किना हनेर परे सी, गुरू दा ग्यान सुर्मा, जग गुरू दे ग्यान दी एनक चद माननों लग दी है, फिर ए अपने आपनों अते इस संसार नों एक नवे रूप विच देखता है, पाव जिवें दा ए है, उवें देखकर वाला हो चांदा है, प ये नाम सुनन दी ही बरकता है, कि अन्ने पाव ज्यान ही इन मनुखवी अकाल पुरुखन मिलन दा रा लब लेंदे हैं, इस तो वाद गुरू से फरमा देहन कि सोने हैं, हाथ होएं, असगाह, असगाह पाव डुंगा, हाथ दा पाव है, हाथ हाथ होवे पाव डुंगाही दा पता लग जाना जा असले दी समझा जानी ता गुरू से फरमा देहन कि अकाल पुरुख दे ना विच जुडंदा सत्काइस डुंगे संसार समंदर दी असलियत समझा जानी है, गुरू प्यारो समंदर दी डुंगाही दा अंदाजा ला पाना अज थोड़ा बहुत सोख है, पर अजे भी उस दे तल तक आप जाना य बहुत होख है, ओ थे की को जह है, अजे भी इनसान जानी सकया, केड़े जीवन, कोई पता ने, गुरू प्यारो साड़ी जिंदगी भी किसे समंदर तो काट नहीं, असी जो बारों देखते हैं, ओ सिर्फ दखाई देने वाला छोटा जा समंदर दा एक हिस्से पर हकीकत समं अंदर दे हेठा होंदी है, इन जी ही साड़े शरीर दे अंदर जो मान है, साड़ी हकीकत तो है, जे ओ माड़े विचारा नल जुड़े है, ताओ कदे भी अपने जिंदगी नो पार नहीं लाब पांदा, आते जी ओ रभी विचारा नल नाम नल जुड़े है, ताओ जिंद गुरू से अब दी किरपानाल संबभ होंदा है जादमान गुरू दी बाले नो पढ़दा समझदा है तब नो अपने आप दी समझ आउंदी है जिन्दगी दी एक एक असलियत नो जान पादा है जाद तक नाम नाल नहीं जुड़ दे सनु जिन्दगी ओही लगदी है जो सनु होर लोग दिखान दी हान के तू ऐस तरह करला तू एदा कमाला तू एदा करला ओ बढ़ जाँ पर जद अपने अंदर दी गहराई चे जाओ ताँ पता लगदा है के जिन्दगी ताँ प्यार, द्या, सबर, संतोग, निर्वैरत, हलिमी, साच, तरमादी गुणा उत्ते खड़ी है जे साधे कोल रभी गुणी नहीं हन तासी जिन्दगी दा असल आनंद नई लह पामागे जीवन होरा दी आसरी नहीं रभी गुणा दे आसरी खड़ा है जद एथा मना होण ताँ जिन्दगी वी टेरी हो जांदी है तो गुरु से अब इस पंक्ती रहीं फरमादी हैं के अकाल पुर्क दे नाम विच सुर्थ जोडन दा सतका डूंगे संसार समंदर दी असलित समझ आजां दी है इस जीवन दी समझ पैंदी है पल ही आनंद है पहेड़ा है ज में के गुरु से फरमा देहन के नानक पगता सदा विगास पाव हे नानक अकाल पुर्ग दे नावच सुर्थ जोड़न वाले पगद जनादे हिर्द वेच सदा खड़ाओ बने अरेद है गुरु प्यारे जो मन गुरु से अब दी बाणी नाल गुणा दे सुरोवर नू लब ले जो मन तारमिक दे हरठरा दी ग्यान नूसम्झ ले जो मन अपने महन दे अन्य पाननू रबी नाम नल दूर करले अते जो मन अपने आप दी असलियत नूसमझ जाए उमान फिर सदा विगास अंदर रेंदे सदा खेड़ी अंदर रेंदे तक गुरु सहा फिर्मान देहन के ये नानक अकाल पुर्क दे नाम वेज़ सुर्थ जोडन वाले पक्त जना देहर देविज़ सदा खिडाओ बने आ रहेंदे तक आओ गुरु प्यारु असी भी सची पक्त बनियें सची बाणी नल जुड़िये सची नाम नो सुनिया थे अपने मन अंदले दुखानू पापानू दूर करिये जमें के गुरु सहा बाखरी पंक्ति अंदर फर्मान देहन के सुनिया हैं दुख पाप का नास पाव अकाल पुर्क दा नाम सुनन नल मलोक दे दुखा दे पापा दा नास हो जाना है गुरु प्यारो मान दा दुख सी आउगन पाव ओ विकारा नल परया सुरोवर जेसे विचे सवाई आउगना दे सवाई विकारा दे कोज नहीं पर जद नाम सुनिया तमन अंदरो वे पैडा सुरोवर दूर होया एस अंदर वी चंगे चंगे गुण उगन लगे फिरता साफ पाणी दे पाप पाव गुरुबानी दे प्रवाव एं लगे अते ए दुख दूर होया इजही होर दुख दे पाप जिवे हुंदे जलम नो वेके चुप हो जाना जा अपने आप दे अन्ने पनल जिंदगे नो डूंगे खुव विचे सोट लेना जा अपनी ही जिंदगी दी असलियत नो ना समझ पाना ए मान दे दुख सान पाप सान जिसनो गुरु सहब दे चाहँ तग्ब है उसनो भी मानबड़ी ही सोनी तरणनल समझ पांदा है अते जढ मन सब कुछ سमझ दा है ग्याननु जीनदा है ता उस्ती जिंदगी सोनी बंच जानदी है फिर मन सदा केड़े अंदर, सदा विगास अंदर रहनदा है सदा पाणे अंदर रहनदा है, गुरु सेफरमांदियान के काल पुरक दा, नाम सुनननल मनोकदे दुखाते पापादा नाश को जानदा है, मन अंदरो विकारादा नाश को जानदा है माड़ी सोच, माड़ी फुरने, माया दा मो अंदरो दूर हो जानदा है ते इस ते जांदिया ही मन अनद नन पर जानदा है विगास नन पर जानदा है मनने की गत कही ना जाए पाव के जिसने अकाल पुर्ख नो मन करके अपना मन लिया है जिसने मन ही लिया है कि ओ है ओ ही सब कुछ है उस दा ही दित्ता खांदा हां पांदा हां जिसने मन ही लिया है कि इस जगदा ओ ही दाता है जिसने गुरु शब्द रहें अकाल पुरुख दे नाम नो सुनके मन लिया है उस दे गुनानो अपना लिया है जिसने अपनी जिन्दगी विच नाम नो वसाल लिया है उस दी गात पाव अवस्ता बहुत उच्ची हो जान्दी है उच्छी हो दो पाव कोई उच्छी तख ती जहाँ कोई उच्छा ओदा नइं ये मां दिए वस्ता है पाव मन विकारा तो बहुत उपर उठ जानदा है जिवे पाणीं अंदर कमल दफुल जिमें प्रमात्मा सब विच हुंदा होया, सब तो वक्रा है, इंज ही मन हो जानदा है, इंज ही मन माया तो विकारा तो उपर उठ जानदा है, ता इंज सोन के मनन वाली दी जो अवस्ता है, मान दी अवस्ता है, बड़ी उच्छी हो जानदी है, जिस बारे जो भी बोलिया ज जाए उस जिब दिफ्ट कीती जाए था ओर क्या हुए शब्द उसके बाउंत चोटा है जो सब्सक्राइब क्षंद यह हों तक हो चकेहन जो जिन्ना कडूंगा गुरुबानी अंदर गया है उनने के वचारों कर पया है पर पूरी पूरी वचार कर पाना ये अजेवी बढ़ावक है क्योंकि गुरु सहीब ने जिस अवस्ता अंदर जाके बानी लिखी उस अवस्ता तक का जेसा डिक्वी जो इन जो मन गुरुबानी नो कोईशोने बानी कोई ठोड़ा खोज़दा तो अथो सोने वरके गोड़ लाब लेंदा है कोई होर धोड़ा पाव जे को इमान ने दसना भी चाहिए कि यो किना महान है जो किन्ञे उच्ची होस्तिया वासता है आ ता ओब कह नहीं सकता जो कहने ऐंदेटा बाद विछ बऌत पुष्ट ży्टा रदा है कि मैं जो क्या हूँ बईध स्थोड़ा है नहीं कोई विचारंदी लोड नहीं है नहीं इन जी घदे भी नहीं हो सकता क्योंकि जी एवे हुन्दा था होन कोई गुरु से बारे किताब जा भूल ना भूल पांदा पर गुरु सहब दी अवास्ता एनी उच्छी है कि उना बारे आजे भी पूरा पूरा नहीं दस्या जा सकता क्योंकि दास ओही सकता है जो इस अवास्ता तक पुजिया होए क्योंकि वह आप उसते रंग वेचे रंगया है इसलिए गुरु सहब फर्मान देहान के जिसने नाम नो सब कुछ मान लिया है जिसने परमात्मानों सब कुछ मान लिया है उस बारे कहना भी कोई चावे तक कह नहीं सकता जिक कैवी दविता बाद विच पश्तांदा है कि मैं उन्ना नहीं जान सके जिन्नी होस्ती अवस्ता है एना ही नहीं इस तो बाद गुरु सहब फर्मान देहान के कागद कलम ना लिखन हार पाव के सिर्फ बोल बोल के विचार करन वाले विचारवान ही नहीं बलके जो लिखन वाले लिखारी है उवी इस अवस्ता बारे पूर पूरा नहीं लिख पांदे, गुरु confront आरे हैं कि कि लीच पती जो हे मानदी अवास्ता नो किसे काग जोत्वी कलम ने लेकना भी लिंखानी पहँदा गुरु प्यारियों जे लिख्यानी न जा सकतास्ताई, अब यहिं नहीं हुदा कि जे लिख्यानी जा सकताते लिखना नी हैं बोलना नहीं है इसनो थोड़ा इस तरीक के नड़ सम्झ देहां जब आ ने कोई चीज बड़ी प्यारी लगती है तो उसे बड़ी ज़दा से अपनी दोस्ता मित्रा नो दस्ति हां ता एंज दस्ति हां के पाई यह ज़ी चीज है ना यह जही उच्ची आदमिक अवस्ता वाले मानबारे इस कार के लिखिया जब भोलिया नहीं जा सेदा क्योंकि वह बहुत ही उच्ची अवस्ता है उस दे बराबर दी कोई होर अवस्ता ने बड़ी ही प्यारी यह अवस्ता है बहुत आनन्द वाली है बेयंत गुना वाली है जिनने भी शब्द कईये काटहन जम है अकालपुर्ख बारे गुर्बाने अंदर दर्ज है कि जिसारे समंद्रा दी स्यायी लिया के तर तीनों कागज बनाके सारे रुखानों कلم बना के विज़े उस दी सिफ्ट लिखी जाए प्रमात्माधी अकाल पूर Juda दी सिफ्ट लिखी जाए तब फिर भी लिखी नहीं जासकती क्योंकि उस ले बराबर था कोई ऐसा महान है अकाल पूरक निरंकार अते जो उस से नाल रंग जा गया है जिसने उस नो अपने मान अंदर वसा लिया है वो भी बहुत महान हो जाना है उच्चा हो जाना है इसलिए गुरु सहथ फ़रमा देहन के नाम वेच पतीजे होई दिया आत्मिक अवस्तव काग जुते कलम नाल कोई मनोक लिखन दे समरात नहीं है इस तों बाद गुरु साहभ फरमा देहन के मन्ने का बहकर्ण वीचार गुरु साहभ ने पहले बोल के विचार करन वाले आपारे फरमाया उस तों बाद जो लेख देहन उना बारे फरमाया कि उना ने भी बड़ा लेख के विचार की थी आते होन गुरु साहभ फरमान देहन के जो विचारवान संगती रूप बैठ के विचार करते हन ओपावे बहुत सारे विद्वान राल के बैठ जान अते उस ती आत्मिक अवस्ता ता अंदाजा लाउन बाबत विचारा करन पर फिर भी उना कोल ओ समरत्ता नहीं ओ अवस्ता नहीं जिसनल ओस मान तक अपड़ सकन जिते नाम नो मनन वाला मन अपड़या होया है गुरू प्यारो सच्चा विचारक भी ओही होन दा है जो इक आलम मान ले के मैं जाने आता है पर अजे बहुत जारना बागी है अजे खोजियाता है पर अजे बहुत खोजना बागी है पर नाल ही दसा है कि एन्ने सारे ब्रहमंडा नो जो आसी देख रहे हैं इसनो जगत ना समझ लेना पूरा जगत ना समझ लेना जैसे पूरे जगत नो मिला के इस तस्वीर नो देखे ता इस सारे ब्रहमंड जो होन देख रहे हैं ए रेत दे एक कण जिन्ने हैं पाव जिनने तारी ऐसी देख दे हैं इस तो कई करोड तारी होर भी हन जो साथे तो बहुत दूर हन पर इस ता अर्थ ए नहीं हुनदा कि जी असी होना तक पहुँच नहीं सकते ता खोज बांद कर देती जाए नहीं इनसान जिनना खोजदा है उस तो बहुत कुझ सकता है जद उसनो होर खोजदा है तो होर बहुत कुझ सकता है इन जी ही जादा से गुरबाने नो खोजदे हां ता बहुत कुझ पांदे हां जद होर कोज़ते हैं तो होर बहुत सारे कुन पदारत पांदे हैं तक गुरू पाशा इस पंक्ति अंदर फर्मान देहां के विचारता करनी है पर जो विचारवान कहे के मैं अकाल पुरक बारे जा उस दे सेवक बारे जा उस अवस्ता बारे पुरा पुरा जान लिया है ताँ ये साच नहीं है उस बारे पुरा उही जान सकता है जो उस जिन्ना उच्चा हुए इसलिए कोज़ता करनी है लिखना है विचारना है ताके अ असी भी उस अवस्ता तक पहुंच चकिये, असी भी उस भारी उन्ना जान सकिये, असी भी उस भारी उन्ना अनंदल सकिये, इसलिए गुरु सहब इस पंकती रही उपदेश करती हैं के, पावे बहुत सारे विद्वान राल के बैठन, पर फिर भी पूरी तरह नल उस मानदी अवस्तान विचार नहीं पांदे, जो राब नल जोड़या है, इस तो बाद गुरु सहब फरमांदे हैं के, ऐसा नाम निरंजन होए, पाव अकाल परुकदा नाम बहुत उच्छा है, ते निरंजन है, निरंजन पाव जो माया दे पर बाव तो परे है, आते इस नाम नल जोड़न वाला मानवी माया दे पर बाव तो परे हो जानता है, जिस कारण मानदी उच्छी आत्मिक अवस्ता बन जान दी है, यही कारण है कि यह कोई कहना भी चाहे, लिखना भी चाहे, विचारना भी चाहे था, वो उस अवस्ता बारे नहीं लिख पादा जिते मन पहुंच चुकिया है, वो मन परमात्मा नाल एक हो चुकिया है, जिमें परमात्मा बड़ा उच्चा है, यह जही मानती अवस्ता चाहिए कि इस अवस्ता बारे कोई लेक सकदा है जा कह सकदा है इस बारे गुरु सह फरमा देहर के जे को मन जाने मन कोई पाव के हे पाई रब्धा हुकम नाम एह हो जा उच्छा सुचा थे निरलेप है कि जे इस नो कोई मान लवे पाव अपने सोच मंडल वेच वसाल अवे ता नाम वेच जुड़न वाले मान दी अवस्ता उच्छी हो जान दी है नाम, परमात्मा, अकाल पुर्क उस्ता हुकम जो के बहुत ही उच्चा ते सुच्चा है तो मायद परवापतों परे है अधे जो मान इस नल जुड़िया है वो भी बड़ा महान हो जान दा है मायद परवापतों परे हो जान दा है अधे गुरू प्यारों जे असे भी इस अवस्ता तक जाना है जे असे भी मायद परवापतों दूर होना है तक गुरू सहब दी बाणी नल चुड़ना होएगा इस अंदरो रास पींदा है अते बाणी नू पढ़ देयां सुन देयां होया जद मन नाम नू मनन लाग जानदा है एक एक शब्द नू मन करके मन लवे ता मन अंदरो विकार पाब माया अपने आप दूर हो जानदी है क्योंकि जित्ते रब नाम आवसे जित्ते प्रमात्मा दी समझ आजाए जित्ते उस दे गुण आजान उस दी सिख्या आजाए फिर उत्ते विकार रह नहीं जानदे वो अपने आप चले जानदे हैं इसलही नाम वाले बनन लई रब वाले बनन लई नाम अंदर मान लाणा पन्दा है जो इस अवस्ता तक पहुँचता है वो ही जान पन्दा है कि उस मान दी गात की है अवस्ता की है तो गुरू सह फरमान दिहन के रब दा हुकम नाम एहो जया उच्चा सुच्चा दे नलेप है कि जे कोई इसनो मान लवे पाव अपनी सोच मंडल विच वसाल लवे ताही उसनो मान वे चेश्दी समझ पह सकती है वो इस आत्मिक अवस्ता तक पहुँच सकता है मन्य सुर्थ होवे मन बुद गुरू प्यार योग मान दी सुर्थ जिस पासी लाली जावी उस पासी लग जान्दी है चंगे पासे लाव उताओ दर्वी लग जान्दी है मन्य पासे लाव उताओ दर्वी असी अपनी सुर्थ के थे लानी है इस बारे गुरू सैब साफ कर देहन के नाम वाले पासे पाव रब वाले पासे जो मन अकाल पुर्ख नों एक करके मान लेंदा है जो समझन लग पेंदा है कि एस संसार अंदर उस दा ही हुकम चल रहा है उस दा ही हर पासे टिकाना है वासैता उस मान दी सुर्थ हर एक अंदर वस्तेरा बनाल लगनी शुरू हो जादी है अते सुर्थ जद एक विच लग दी है ता मत अंदर बुद अंदर रतन जवाहर जहे कीमती गोना देहन ता सब तो पहला कार्ज होंदा है सुर्थ दा पाव गुरबानी नूँ सुर्थ अंदर टिकावना त्यान अंदर टिकावना पाव पढ़ के मन अंदर बिठाना है चेता करना है चेती अंदर वसाना है क्योंके सुर्थ तों मातबंदी है ति मातबंदी बाद एही ग्यान साड़ी बुद्ध कोल जादा है बुद्ध कम होंदा है साड़ी हरे एक फैंसली तो निरना करना जे साड़ी को लगुरु से अब नी बानी है ता इसलिए क्योंके साधी सुर्थ माड़ी पासे लगी है ओसानू ऐहो जाही सोचना सिखानदी है ऐहो जाही फैंसला करना सिखानदी है कि ओ माड़ा है ओ चंगा है ओ निंदक ओ पापी है ता गुरू सहब इस पंक्ती रही समझा रहा हैं कि गए मन विछ प्रभू दे नाम दी लगन लग जाए ता उस दी सुर्थ उची हो जानदी है उस दे मन विछ जाग रद्या जानदी है पाव माया विछ सुता मन जाग पेंदा है वो होश विछ जानदा है अते जाग गया मन ही रभी गुनानों अपने मत अंदर ठिकोन वाला हो जानता है अते चंगी मत बोद ही चंगी फैसले लेन वाली बन दी है इस तो बाद मन खोर की कोजे नाम नो मनननल प्राप्त करदा है उस बारे गुरु सहाब किरपा कर दे हां के मनने सगल पवन की सुद्ध पवन भी कई तरह दे हों दे हां अ आइथों तक के राजनीतिक पवन भी हान जमें राश्टरपती पवन इस तो इलावा यह जो तारे जंग्रे हान इनानुमी पवन मंडल लोहकादी कहा चांद है पवन प्रमन्नों भी कहन देने जमें कुम्णा फिरना ता गुरु सहाब कर दे हां के चाहे किसे भी तरह दा पवन हैं जाहिए मान दे अंदर दे बारे हैं जा तन दे अंदर दे बारे जहोर किसे विशे बारे जैसे भी विशे बारे मान जानना चांद है उना सारे पवनां दी बोद्ध पावस हो जी माननों नाम रही हो जांद है गुरु प्यारों जदों साड़ी सोर्त सही हो जाए सु अर्त टेकन लग जाए ता जिस पास से भी मान लाईये उस बारे पूरा चानन हो लग पेंदा है इजही चे मान रबनु मन लग पे नाम नु खकम नु मन लग पे ता उ मान मी अपने अंदर दे सारे पवना दी सोजी पान वाला हो जाँदा है मानदी अंदर जिन्ने हो और पवन हन लोग हन, मंडल हन परता हन, उन्हा सब दी समझ जाओं लग पेंदी है तक गुरु से फरमादी हन के जिस मानदी रभी नामच लगन लग जाए सारे पवनादी उसनों सोजी हो जाँदी है अधि वो जान अंदर है, ता सब दी अंदर है पाव हर पास से हर एक अंदर वस्यावाए है, उस दा ही हो कम हर जाग अंदर चल रहा है अतेस तो बाद, जो मन नाम नल चुड़ता है, ओहो और किड़कुन पराप्त करता है, उस बारे गुरु से किरपा कर दे हन के मनने मह चोटाना खाए चोटा पाव सटा जे कोई साट शरीरते हुए ता उन नजरी पहजनती है, पर जे कोई साट मानते हुए, ता उस नो बारो नहीं देख सकते, मान दे साट की हुंदी है, किसी दी गालनों मानते ला लेना, गुरु प्यारो जद तक मन विकारी हुदा है, ता उस नो हर छोटी वड़ी कालते साट लग दी है चोट लग दी है, मान साट खांदा ही इसलिए है, क्योंके मन अजी कमजूर है, इसकोल ओ गुन नहीं ने, जिना नाल ये विकारां दा सामना कर सके, अतिना ही मन कोल ऐसा संजोवा, पाव कवज है जैसनाल ओ आउंदे विकारां नो रोक सके, पर गुरु प्यारो साटी कोल गुरुबानी एक ऐसा वड मुल्ला कवज है, ऐसा रख्या करना वाला शब्द है, जो मन नो हर विकार तुम बचा लेंदा है पाव जैसनाल गुरुबानी नो समझन लग पेंदा है, ता मन नाम नो अंदर वसाओंदा है जैसनाल अंदर उसता नाम गुण आवन ता फिर मन खुशी, गमी, दुख, सोक उच नीच, पेद, पाव, निंदा उसता आदि तुम उपर उट जन्द है जद मान इना तुम उता हो जाए ता फिर कोई चाह के भी ऐसे मन नो दुखी नहीं कर पन्दा, फिर कोई साथ मान नो नहीं लग दी मन साथ खांदा ही उदों तक है जद तक इसको नाम नहीं होंदा ता गुरू सहब इस पंक्ति नाहीं फिरमान देहान के जेसे मान न दी रबी नाम विच लगन लग जाए उस अंसार ते विकारा दिया सटा मुवते नहीं खांदा पावसंसार एक विकार उस उते दबा नहीं पा सकते ता ये बड़ा ही प्यारा ते ताक्तवर गुन हासल करता है अते इस तो बाद होर की कुछ पहुंदा है उस पारी गुरू सह फरमान देहन के मन्ने जम के साथ ना चाए जम जिनानू जमदूत भी किया जान दे मन्ने जान दे के मरंते जम दूत होंदे नी मारे करम कीती हो बनता मार कोट भी पहन दी है नरक आंदर भी लह जान दी हनी ताँ गुरू सह फरमारी हनके मनन जिंदा ही जमादी वास से है रोज पैड करता है रोज पाप करता है तो बाव नरक अंदर सुट्टी रखती है इस सलसला रोज चलता है अज इनसान अंदरों हर पड़ दुखी ही इसलिए है क्योंकि अंदर बहुत पैड़ हन बहुत विकार हन पर जद मन गुरु से अब दी बाणी अंदर चित लऊंदा है ता ए रोज दा जमना मरना रुक जानता है पाव जमना वाला राही छोट जानता है जद विकार ही ना होन ता जमने फिर लैन की ओन ता गुरु से अब इस पंक्ती रही फिर मांदे हन के जी मन अंदर रभी नाम दी लगन लग जाए ता जमना नाल उसनो वान ही पेंदा पाव जनम बरन दे गेड विच्चों बच जानता है ओ जमातों विकारातों अथे विकारातों पैदा होन वाली दुखातों बच जानता है इस तो बाद गुरु से अब किरपा कर देहन के ऐसा नाम निरंजन होए ऐसा नाम पाव अकालपुर्ख ऐसा है कैसा निरंजन पाव कालक तो रहत माया तो रहत पावे के माया रबदी पैदा कीती होई है परे रबदी धासी है अथे इस ता रब दे कोई असर नहीं माया दासर होते है जित्थे मान रब नाल टुट्या होया है जो जुड़िया है उसनो ता माया भी कुछ नहीं कह सकती इस पगती रही सिख्या दे रहन की अकाल पुर्खता नाम माया दे प्रभावतों परे है एह एना उच्चा ते सुच्चा है के इस वेच जुड़न वाला भी उच्चा हो जांदा है वो उच्ची आत्मिक अवस्ता वाला हो जान्द है पर एकल ता ही समझ वचाउंदी है जे उसनों मान करके मान लिया जाए जमेके गेगुरु सहब फरमान देहन के जे को मन जान मन कोई पाव के इस विच कोई शक नहीं कि वो मालक सब तो चाहे महान माया रहत है उसनों जोड़या मान भी माया रहत हो जान्द है पर एकल वो ही समझ पाँद है जे को पाव जे कोई मन जान मन जे कोई मन करके मन लवे केड़ी गल के नाम अकाल पर उस दे कुन उस दा होकम बड़ा ही उच्चा ते महान है उसनल जुडन वाला भी उच्चा हो जानदा है पर मनन तो बिड़ा एक आल समझ नहीं आधी इस दा रास उदों ही आधा है इस दी उदों ही समझ पैंदी है जद मन लवे के ओ है हर पास से है मेरे अंदर है उसनों ही मरना है उस दी रात ही चलना है पर मन जाने मन कोई पर इसनों समझ दा कोई कोई ही है मन मारग ठाक न पाए गुरू से फिरमान दिहार के जिमनोक दा मन ना मंदर पतीज जाए मन जाए ता जिन्दगी दे सफर वेच कोई रुकावट नहीं हांदी मन ने दा पाव है जो मनन वाला हो जाए जे मन मन जाए अजे ता गुरू प्यारो साड़े मन मनने नहीं है पर जे गुरू से अब दे लड़ लगे रहे ता एक दिन मन जिरूर मनने गावी तेखिडे गावी अधे ठाक शब्दार्त है रोक जे में व्याद तो पहला ठाक का किता जानद है उसनों रोका किया जानद पावर रोक लेना ता एक थे ठाक दारत है रोक जान रुकावट ठाक ना पाई पावर रुकावट नहीं पैंदे रुकावट किते नहीं पैंदी मार्ग वेच केस दे मार्ग वेच साड़ी जिन्दगी दे मार्ग वेच रस्ते बीच, केड़े रस्ते बीच, साधी जिन्दगी अंदर बहुत सारी रस्ते हैं, पर साधा ये मन मुक्खी पाके के सदु ओर रस्ता बड़ा सोखा लगां जिसे रस्ते दे कोई होर चल रह रहा हो जैसे जब जी शैब दी दूजी पॉड़ी नो समझीए था पता लगदा है कि जिन्दगी मिली है तो दुख भी मिलनगे, सुख भी मिलनगे, कदे बक्षिश होएगी, कदे बहुत कुछ सेना पेगा, इस जिन्दगी इंदर चलदा ही रहनदा है, सब नल होंदा है पर इसकिप नुझें हिसे अखिधी किवें पुराईजर निन्दा थी विच्छ जा माडे सोनन पड़न आदी विच्छ लगई रहेंदे हां अधे इज़ी ही अपने समय नुँ असी बरवाद करते चली जान दे हां ते जद बहुत अके जाके अपनी जिंदगी नुदे देख दे हां तक की पानदे हां कब बढ़ें इक गुंजलाने हैं जिंदगी उलजी पईया सोच देया कि कहो जी जिंदगी है पर ये सारे खलारे ये सारे गुंजला साधिया पईया हो याने ए गुंजला पईया ही एसे लिए क्योंकि असी नाल लाल इराणू हल ने कीता अपने केमती समय नो होर कमा विचलाई रखे आते जिंदगी देया रुकावटा गेंजहाल करना है ये गुण कदे सिख़ई ने कदे इस बारे सोचे ने पर गुरु से फर्मांदियान के जे मान नाम नू मान ले जे गुरु शब्द रही अपने मान देर रभी गुण पारले ता मान फेर जिंदगी दे रस्ते नू बड़े सोने टांगना लगे लेके जा देने के इप बंदा इन तगलाए के कोई रिकावट दे गे रोकने सकती फिकार्चा ौ झालु सागे ज्यादे जो मन नो रोक नहीं पानदा, इस तो बाद गूरु स्या, फिरमा देहन के मन नैं पात सियौढ पंगट जाए पात पाव इज्जद पर परतक जाप पृसिद्द भी तता, गूरु स्या फिरमां देहन के के लोग दूजिया नो डरा के इज़त वाला बनना चांदेने के लोग मेरी इज़त करना जा कई लोग दिखावा करके इज़त वाले बनना चांदेने पर असल विच इज़त वाला उई है जो अपनिया नज़रा में इज़त वाला हो जाए जो जिन्दगी मिली है जो उसनो रब दे हुकम अनसार जी रहे है ता है इज़त वाला है गुरु प्यार पत वाले नो पत वन्ता भी कहन दी हैं जमें के गुरु से फर्मा दी हैं के सोई सियाना सो पत वन्ता हुकम लगा है जिस मिठा जी हो हुकम जिसनों मिठ्धा लगदा है वो ही पतवाला है इज्जत वाला है जमें पक्त से बानू लोग छोटी जातवाला केंदे सान बे इज्जत करते सान पर उना दे मन बड़े ही उच्चे सुच्चे सान उना ने अपने अंदर असल इज्जत पाई हुई सी उपतवन दे सान हुकम जिस चलन वाले इसलिए आज उना दी सोबा सिफ्ट गुनगान सारे पासे है क्यों? क्योंके उना मन अंदर नाम नू उसाया हुकम नू उसाया इसलिए गुरु साहब इस पंक्तिना समझा ले है पही जो मन नाम नू मन ले अकाल पुरक अंदर अपना मन जोड ले उ इज़त खाट के परतक हो के जान दा गुरु प्यारो इस जगत तो ता हरे एक ने जाना है पर फोक की वावा खाट के ना जाए बलके इज़त वाले हो के जाए पत वाले हो के जाए ये गुरु परमात में दिया नज़रा है विच इज़त वाले बने है इस तो बाद गुरु सहाफ फरमा देहन के मन्ने मग ना चलना है पन्त पाव जो ना मननू अकाल पुरक नू उस दे हुकम नू मनन लाग पए ओ फिर वाकवाकर रस्तेया नहीं चलता मंग पाव मार्ग पंत पाव पत ना विकारा वाले मारग टे़े चलता है आते ना ही पखांद जा दूवाले पाथे त कुरता है ये लग भग दोमदार्त रस्ता ही है गुरु प्यारों इस दुनिया ते कन्ने ही मजब हन अते नाल ही बहुत सारे बापे संत महात्मा भी हन ता मान इना विच्छु केड़े रस्ते ते तोरे ते केड़े रस्ते न शड़े वाके ही बड़ी दूबतादा मसला है अते जे देखे जाए ता पामे कोई भ पीड़े है संगत हुंदी है है अन्य सारी पीड़े विच्छों ओही मन बार आपन दा जैसे दा मन रब नड़ चोड़ जावे पाव जैसे मान वेचे यह चाह पैदा हो जावे कि मैं रबनों मिलना है मैं ओ बनना है जो तार में गरंता अंदर लिखिया है पाव जो खोजन हां कि तार मिकसताना थी असी बहुत सारी एं होड होर मंगाता लेकर जांदे हैं और रब में वाला उसना सारी फ्रकेशन वाला कोई एक अध्याई होदा है आते जो एक मन इन सारीं तो बार है जो अकाल परक्शन अल जोडन वाला होंदा है ओ ना मग ना पंत पाव ओ सारी रस्तियां तो बार निकल जानदा है और ना फिर पखांड वाला रस्ता चुनदा है अधि ना हुआ कोई चमतकारा वाला ना हुआ कोई विकारी रस्ता चुनदा है ना हुआ कोई वडियाई वाला ओ सिर्फ एक ही रस्ता चुनदा है सच वाला सच दा हिस्सा होन वाला एक ना रहते चलता है उस बारे अगली पंक्ति अंदर गुरु सहाथ फर्मादे हैं के मन्य तर्म सेती सनबंद पाव जो नाम नो मननवाला हो जाए जो अकाल पुर्ख अंदर मन जोड़न लाग जाए ओ फिर बाकी सारे रस्ते शाट के सिर्फ तरम नाल सनबंद पावर इसता स्रेष्ट तरम हर को नाम जब निर्मल कर्म सारी तरमा विच्छो स्रेष्ट तरम बारे गुरु से फर्मादे हैं के सब तो स्रेष्ट तरम हैं हर को नाम जब नाम कोई भी होए केड़ा भी तुसी तो नाम लेंदे हो कोई फरक नहीं पेंदा बस जो मालक दा नाम है जो उस ज़ाद साथी बुद्धी चंगी होवे ता फिर करम वी चंगे ही हो जांदी हां, निर्मल हो जांदी हां, ता साबुतों वधियत तर्म हैं, रबनों मान अंदर वसाना, उस ते नाम नो जाना होकम नो समझना, आते निर्मल करम करने, साफ करम, सची करम करने हां, ता गुरु स जो नाम नो मनन लग जाए उस दा सबंद सिद्धा तर्मनल जोड़ जानदा है तर्मी है ही ओही जो एक दी गल करें सर्मनल प्यार करें ते हुकम विच रह किजिए इस दो बाद गुरु से फर्मन देहन के ऐसा नाम निरंजन होए पाव अकाल भुर्ग दा नाम जो मायदे प पर वावतों परे है एड़ा उच्चा है कि इस विच जुड़न वाला भी उच्ची आत्मिक अवस्ता वाला हो जानदा है पर एगल ताहीं समझ वे चांदी है जिव कोई मन इस नो मान लवी बिना मन्यां बिना समझ यां ये समझनी पेंदी के नावच की ताकत है किना उच अकालपुर्क आप माया रहत है इंजी ही जो मन अकालपुर्क नो समझ दा है उस नाले एक हुंदा है ओवी फिर माया रहत को जानदा है अते माया मन तो लाया ही जिन्दगी दे रस्ते सोखे हुंदी हैं रस्ते दिया रुकावटा नो हल करन वाले बन पान दे हां नाम मान विच विसाया ही असल पात दा पता लगदा है अती सही रस्ता केड़ा है इस दा ग्यान भी मान नो नाम नो समझया ही रबनल जुड़ा ही हुँदा है तक गुरु से बिस पौड़ी दी आखरी पंक्ती अंदर फर्मान देहन के जे को मन जाने मन कोए याद रखे के पौड़ी दी आखरी पंक्ती आखरी नहीं भलके पहली पंक्ती पाव पौड़ी दा सार होंदी है जमें शब्द दा सार हाओ होंदा है यहीं पौड़ी दा सार आखरी पंक्ती दा गुरु से फर्मान देहन के अकाल पुर्गदा नाम जो मायदे प्रभावतों परे है एड़ा उच्चा है कि इस विज़ जोड़न वाला भी उच्ची आत्मिक अवस्था वाला हो जानदा है पर एक गालता ही समझ विचाऊंदी है जिके मुलोक अपने मान वेचे रभी नाम दी लगन पैदा कर ले चाह पैदा कर ले तज में पहलनी पोड़ी अंदर गुरु सेव ने सोनन वाले फरमाया कि सब तो पहला सोनना ठीक करना है पाव सुर्थ अंदर बाणे नू रभी नाम नू वसाना है जह सुर्थ विची गल जाएगी ताही मन इसनो मननवाला बनेगा जद मन सोनन वाला बन जाए ता फिर मननवाला भी बन ही जानदा है मनना की है नाम नाम किती है सारी गुर्बानी ही नाम है गुरु से अब दी बाणी नू पढ़ना समझना ही उसते नाम नू अकाल पुर्क नू जारना समझना है सो जिमे जिमे सी गुरु से अब दी बाणी नू विचारती जांदी है नाम वी जोड़ दे जान्दी हां, होकम नों समझ दे जान्दी हां, आते समझ यहां ही पता लगदा है, क्यों किड़ा वड़ा है, किड़ा महान है, आते जो मन सच्ची नाम ना जोड़ जान्दा है, ओवी वड़ा हो जान्दा है, माय दे प्रवावतु मुक्त हो जान्दा है पत वाला हो जानदा है, तरम वाला हो जानदा है, सत वाला हो जानदा है मन्ने पावे है, मोक दौार मोक पाव, मोक्ष, मुक्ती मोक दौार पाव, मुक्ती दरवाजा गुरु सहाफ फरमा दिहान कि जे मानवे चे रभी नाम दी लगन लग जाए तमनो के मुक्तिदारा लब लेंदा है पर मुक्त होना किस्तों है ओ है कि जिसने सानू बन्या होया है गुरु प्यारे गुरु सेमने बाड़ी अंदर बहुत वार फोर्माया है कि माननू जिनाने बन्या है जांग गुलाम बनाके रख्या है ओ हन विकार, माड़े विचार ओ विचार जो एकतों दूर करन ए ओगन ए माया ही साड़े गले चपई होई गलामी है जमें कि गुरु से फरमान दे हन के नानक ओगन जेत्रडे, तेते, गली, जंजीर जमें जमें ओगन वद दे जांदे हन उन्यें गले मिच जंजीरा पेंदियां जांदे हन जिन्ना वद असी अओगना नल पढ़ दे हन उन्हे होड़ जादा इओगना इस आनु गुलाम बनाके रख़दे हन इस करके जद अओगना नल जिऊंदे हन तब दुख पौन दे हं चिंता अंदर रहंदे हाँ, निंदग बन दे हाँ, करोधी बन दे हाँ, ए पैड सिर्फ इसलिए क्योंके गुलाम हाँ, आउगना दे, विकारा दे, पर गुरु से फिर्मान दे हन के इनातों अजात होया जा सकता है जे गुरुवानी नूँ, गुरुवानी रही नाम नो मन अंदर वसालिया जाएं, ता मन इनातों छोट जानता है, जाद मन अंदर गुर्ण होवन, ता अउगना दे जंजीरा अपने आप कटिया जानती हन, ता गुरु से अब इस पंक्ती रही फरमानती हन के, जे मन विच अकाल पुर्क दे नाम दी लगन लग जाए, ता मनो को अनंद, मन दा सुख, मन दा चैन, मन दा एक नल जुड़ना, ता इस तो बाद गुरु से अब किरपा करते हन के, मन परवार साधार, साधार तो पाव है, जो अधार सहत होए, जाँ जिमे कोई चीज किसी दे आसरे खड़ी होए, ता मन जो के रब दे आसरे है, वो आप ता एक नल एक होया ही है, अति जो उस नल जुड़िया होया परवार है, वो भी अकाल पुर्ख नल जुड़ ज़़ना है, गुरु प्यारों, जैसे ता आधार रब होए, उस दे सारे साधार भी एक नल अपने आप जुड़ते चले जान दे हन, फिर परवार पाव शरीर रख ह है, आत्मिक जा साधे ग्यान दे कर मिंदरे, जद मन ठीक हो जाए, मन पाव जिते सारे विचार रहें दे हन, जद मन कूड नल जुड़िया होंदा है तो उस दा परवार पाव विचार भी कूड हो जान दे हन, इसे गर कैसे उदों निंदक कामी लो बीजां करोधी आदी हो दे हा, जद कूड लगे मेंबर मान दे करे हो बन अते जद मन सच नल जुड़ दा है, नाम न जुड़ दा है, अपने आपनो निरिंकार नल जोड के गुना नल पढ़ दा है ता फिर नाल उस दा पूरा परिवार भी सही हो जान दा है, फिर ऐसे निंदक नही रहें दे, सच वाले दिया वाले तरम वाले ता मान जद आप जुड़दा है ता मानना जुड़ए जिन्ने वी अंदरे परवारूप विच हुंदे हन ओवी तर जान दे हन फिर मान दा देखना सुनना बोलना पढ़ना सब ठीक हो ज़ंदा इसलिए गुरुपाशा इस तो कंदर फरमान दे ह है ता फिर ए परिवार्न वी तार दिन्दा है इस्तों बादो गुरुसा फरमा देहन के पाव गुर्व दी गुरु सुरूब सिख्या नू मान लय चार सत्काज ग्यासू आप संसार साकर तो तर जांदा है अधे गुरु सिख्या दे परसार दवारा धूरणा नो ही तार दिनदा है अधे गुरु सैफरमांद ehan कर दूझिया नू ही तारदा है जो आप तरिया होबे जिसने आप माल लिया होबे अधे इस दे उल्ट जे कोई सिर्फ सोन की जा कुछ पढ़के सिख्या सिखाया बोलता है तो उस था असर बाकी मनाते नहीं होंदा क्योंके उस दे बोल सिर्फ दिमाग विच्चो निकल ले हान उना अंदर जान नहीं है वजन नहीं है उना अंदर ना प्यार है ना नाम है इसले होर मना तक इना शब्दा दी पौँच नहीं होंदे अधे एक पास ओ मन होंदे हन जा तो अंदर तक रभी नाम नल गुरु सहब्दी बाणी नल जुड़े होंदे हन जिना ने सिर्फ पढ़या ही नहीं मन्या भी खोजिया भी पाया भी अतिफिरो जद बोल दे हन ताउं सिर्फ बोल ही नहीं होंदे बोला दे नाल मन जुड़या होंदा है एक एक अंग जुड़िया हुन्द है जो पूरी तरह नल जुड़ के अंग संग अकाल प्रुखनु जान के बोड़दा है कर्म करदा है तो उसता असर दुझे मनाते जिरूर हुन्दा है क्यों? क्योंके इनाम बोला पिछे होमे नहीं है लूब नहीं है ग्यान दा हंकार भी बोला पिछे बास प्यार है नाम है हुक्म है इसलिए मन जद पूरी तरह नल जुड़ के मन के चलता है तो गुरु से फरमादेहन के वह आप भी तरदा है अधे गुरु दी सिख्यानान होनन भी तारदा है बाक्यान भी संसार साकरतों पारला देंदा है तो इस तो बात अब पिक्याता गुरु से फरमादेहन के जो मन नाम वेच पतेज जाए हेनान को ओ मन फिर तिर तिर दी मुथाजी नहीं करते फिर दे ओ फिर टिक जान देहन जाद तक मन टिक दाने मन मन दाने उदों तक वाक वाक दराते जा जाके अपने दुखडे रूंदा है पर जो मन आते नंटा रोग है ओ मन ने ही ठीक करने है जो रोग असी ही ठीक करने हैं किसे खोर ने ना गुरु सेब सानु सिक्खा देहन के इर पाई माननु ठीक कर अते ठीक करना ले जो मन घोर्णी है इस्तर तिया फ्टब के सिखांदे वी ने के पाई इस तरह नल चल अगहन। पर जे मन गुरुबाणी नल चुड़या हुई, नाम नल चुड़या हुई ता मन इनातों उत्ते हो के खिड़दा है, उस दे विचा और उच्ची हुन्दी हैं, सोच उच्ची हुन्दी है, मत उच्ची हुन्दी है, उस सोच दा है, जो आना है, उसने आना ही है, जी सदकी आ अतिया से इतिहास विच बढ़िया है के गुरू सहबान दे जीवन विच भी किन्य सारे दुख खाए किन्या सारे तकलीफ आईयां पर उना ने जी के सानू सिखाया के दुखानू केंजे निजिटना है पाव सुख दुख पेद पाव उच नेच उस्ततनिंदा आदे इना सब तो उता रहना है इना अंदर फसना नहीं अते सानू एवी सिखाया के उस एक नल जुड़े रहना है जिस नल जुड़के फिर किसे खोर दरते जान दी लोड नहीं रह जान दी क्योंके रबदादार एक ऐसा दर है जित्तों सब दाता मिल दी हान सारे आनंद मिल दी हान इसल सा नाम निरंजन होए पाव अकाल पुर्क दा नाम जो माया देव प्रवाव तो परे हैं एड़ा उच्चा है कि इस विच जुड़न वाले भी उच्चे जीवन वाली हो जाती हैं पर एकल ताहीं समझ विच आंदी है जो कि मन नाम नू मन ले मन्यां ही पता लगदा है कि मुक परवार नों जा हो रा नों संसारसा अगर तो पार हो उन बारे परियर्दा है आते नाम विच जुड़ियां ही मन दरदर ते जाना चाड़ता है जादों तक मन रबना ना जुड़े ओधो तक मन दरदर पटगता है आते तिक दा ओदों है ज़द गुरु सहब दी बाणी मन अंदर होंदी है ए बाणी ए नाम ही सानुहारपा से वस्ते राबदे दर्शन करवांदी है जिसनों देख के माने फिर टिकदा है एकदा हो जानदा है ता अंत विच गुरु सहीब फरमांदे हन के जे को मन जाने मन कोई अकाल पुरकदा नाम जो मायदे प्रभाव तो परे है एड़ा उच्चा है कि इस विच जुड़न वाला भी उच्चे जीवन वाला हो जानदा है पर एक गलता ही समझव चाउंदी है जिवके मनुक अपने मान विच रभी नाम दी लगन पैदा करे लगन पैदा कीतिया पाव मन निया ही पता लगदा है कि सच मुच इस नाम जीवन अनंदमाई हो जंदा है ता आओ गुरु प्यारों गुरु से अब दी बाणी नल चुड़िये बाणी पढ़िये समझिये त्या बाणी नू जीए ये बाणी ही नाम है अते नाम नू असी पढ़ना है समझना है जीना है तानवाद पंच परवान पंच परधान पंच पाव ओ मन जीनाने नाम नू सुनिया अते मन्या उसनू गुरु पाच्छा पंच कहरे हैं पंच बार यासी सारी जान दी हां के पिंडा में चासी इना नू आप चुन के पंच बनाउं दी हां पाव ओ इनसान जो साड़े तों जादा समझदार होवन साड़िया मुश्कला दा हल कर सकन वाली होवन अते पेंड़ दे विकास लिए उद्धम करने वाली होवन एहो जैनू पंच क्या जानदा है ते एहो जैनू पंच चुने जानदा है पंच तों पंचायत बनती है एन जद मन पंच बनता है जद मन समझदार होंता है बानी राही रभी नाम नो मन नंदर वसा के तोरता है ता ए शरीर दे सारे अंगा दे कम स्वार देंदा है इपंच होण दी पूरी पूम का निबाउंता है इंद्रिया नू चंगा देखन सुनन ते समझन वाली पासी ला ले इंज मन पंच बन के तन अति मन स्वार दिन्दा है ता गुरु सेव इस पंक्ति रही फिर्मांदी हैं के ए पंच मन जनादी सुर्थ नाम विच जुड़ी रहंदी है जनादी अंदर अकालपुर्ख वास्ते लगन बन जांदी है ओही मुनुक मन्ने परमन्ने पाव परवान ह अति ए पंच मन ही सब अंगादे अगु होंदी हैं परवान पाव रभी दरगाह विच परवान हो जांदी हैं इसनों गुरु सेव अगली पंक्ति अंदर थोड़ा होर खोल के फरमांदी हैं के पंचे पाव हैं दरग हैं मान एह पंच मन जनादी सुर्थ रबना लगी है ए दरगाह अंदर पाव अकाल पुरक दे दरबार अंदर आदर मान पाउंदी हैं गुरु प्यारो रभ किते हैं हर पासी ओहीता हैं उसते सिवा एथे हैं ही कौन एक उससे नालता सारा जहान चलता है अते जथे ओ आप हैं उते ही उसता दरबार है हर जीव अंदर उसती दरग अतिस दर्गें अंदर ऐसी मान पाना है, जह श्रमिंदा होना है, यह फ्यांसला साधी करमा दे ठीकिया होया है, तक गुरु सेफर मन दिहन की जो मन नामन सुन देते मन दिहन, अजीही पंच मन ही रभी द्रगाविच आदर सतकार पान दिहन, इस तो बाद गुरु सेफर मन द जो मन दिहन, उते ही संत महात्मा जा गुरु नुवी उच्चा स्थान दरभार अंदर दिता जन्दा से, जह से फैसले दी सारे कदर कर दे सन अते उना पंच पाव संत पुर्खांदा दरभार अंदर बैठन नल ही दरभार दी सोबा वदी जन्दी से, इन जीही गुरु इस दरभार अंदर पंच मन आदर मान पांदे हन, उससे ही दरभार पाव जो अकाल पुर्ख राजियां दावी राजा है, उससे दरभार अंदर ए पंच मन सोब दे हन, सोने लग दे हन, जमें बाग अंदर सोने सोने फुल होंदे हन, इन जीही यो मन हन जनाने नाम नु सोन पाव के इना पंच जनादी सुर्त दा निशाना केवल एक गुरू ही है पाव इना दी सुर्त गुरू शब्द वेच जुड़ी रेंदी है जमें गुरू दा हुकम है उए ही जिवन दे हन। गुरू दे हुकम वेच रहे के खाना, पीना, चलना, बोलना, सुनना आधी हुनदा है कोई भी कार्ज हुकम तो बार नहीं हुनदा। गुरू शब्द वेच जुड़े रेंदी है इना दा असल निशानना है, असल मकसद है क्योंकि जद मन इस अवस्ता तक पहुंचत है तम मन दा बहुत ज़ादा प्रोसा अपने गुरू ते गुरू शब्द ते बज़ जानदा है ए मन फिर एक पाल लेवी गुरू तो परे इसलिए गुरू से फर्मान देहन के इना पंचांदा निशानना जा त्यान सिर्फ गुरू अंदर ही हुंदा है इस तो बात गुरू से फर्मान देहन के जे को कहें करें वीचार करते कह करने नाही शुमार जाद कोई मन पंच अवस्ता तक पहुंचद है ंप जाद कोई उच्छी आतमक अवस्ता तक पुझदा है जाद हुकम समझन जोगा मन हो जानद है नामनो नुमनण वाला हो जानद है एनना सब कुछ पाके भी आय मना, ए पंच मनो, किसे भी गलता, कदे भी कोई हंकार ने करना, ना ग्यान दा हंकार, ना कोई ताकत दा हंकार, क्योंकि जिनना कोज होनता के जाने आए, एतना समुंदर दे, एक तुपके दे बराबर भी नहीं है, अजे ता बहुत जानना बाकी है, यह जो मालक दी कुदरत है, यह बड़ी महान ते वड़ी है, जिस अंदर करोड़ा ही गोन लोके होई हान, साड़े गोन ता कुछ भी नहीं हान, असी अजे सिर्फ उनना ही लब पाए हैं, जिननीक डूंगी छाल मारी है, पर पूरा अजे नहीं जाना पए, अकाल पुर वोई हिसाब नहीं, एक कुदरत बे हिसाब है, बे मिसाल है, इस तोंबात गुरु से फरमा देहन के, तौल तरम दया का पूत संतोख थाप रख्या जिन सूत, जाद कोई कुदरत नों समझन दी कोशिश करता है, ताब विसमात विच्चाउंदा है, कि वाह, एक कुदरत के नहीं महान है, आते नाल ही सोचदा है कि वाह, एक कुदरत चल दी कि में है, एटिकी कि में हुई है, ताब गुरु से फरमा देहन के ए तरम देहन है, जिसनों कोज लोग बल्द दे टिकी हुई तस्तिहन, पर असलवेच ए जगत ए तर्ती, आते ए मन तरम देटिक होया है, ए अकाल पुरुगदा तर्म रूपी बजवा नेम ही बल्द है। ए तर्म ही स्रिष्टी नूँ कायम राक रहा है। ए तर्म मालक ने आप चलाया है। आप दिया कीते है। गुरुप यहरों जैसे कुदरत नूँ समझना है ते मानवच तर्म रूणा होना बहुत जरूरी है। पर गुरुप सब ए वी नाली फिरमा देने के तर्म उत्ते ही पैदा हुन दै जित्ते दिया होए। दिया तो बिना तर्म पैदा नी हुन दा क्योंकि तर्म दिया दा पुत्तर है। अकाल पुर्क ने दिया करके तर्म रूपी नियम पैदा कीता। आते फिर तर्म ने अपनी मर्यादा उनसार संतोक नूँ जनम देता। गुरु प्यारू तर्मी होई है जैसे देमान विच दिया होई। आते संतोक हुए इस तो बाद गुरु से फरमान देहन के जे को बुझे है होई सच्यार। पाव जे कोई उपर दसी विचार नूँ चंगी तरह समझ ले। विचार ले मान अंदर वसा लेता उस सई अरत है विचे सच्यार हो जानदा है उस अंदर अकाल पुरु कदा प्रकाश हो जानदा है। सो विचार नूँ समझना बहुत चुरूरी है के कुदरत बनी कि में कि में चल दी है किस आसरी खड़ी है अतेस्ता करता कौन है। जो ये विचार समझ दे है वो फिर वैमा परमा दुवदावा जो बाहर निकलाओंदा हर गल तरह कनल करता है। जे कोई कही कि तरती तरम ते नहीं बल ते खड़ी है। ता पंच मान इसनों जवाब देंदा है के तवलाएं उपर केता पार के बलद एन्नी बड़ी ते पारी तरती दा पार कि में चुक सकता है। ये अपनी आवेच सोचन वाला विशा अते नहीं नहीं तरती होर परे होर होर तिस ते पार तलन कवन जूर अते सिर्फ पार किनना है ये ही नहीं बलकि ए भी विचारन वाली गल है के ओ बलद तरती ने चोक के खड़ा कि थे हैं। तर फिर उस तरती धल्ले कोण हैं। कुदरत सिर्फ तर्थिता कि नई टिकी यह हर पासे है, हर जगे है, साढ़े अंदर भी है, इस तुमबात गुरु से फरमा देहन के कुदरत अंदर की कोज़ है? जी, जात, रंगां के नाम, पाव के स्रिष्टी दे इस कुदरत अंदर कई तरह दे जीवान, पाद पान दे जीव हान, रंग बरंगे जीव हान, कई जातन दे जीव हान, कई नसला दे जीव हान, कई नावा दे जीव हान पाव कुदलत रंग बरंग जीवानाल परीपई है जमें तरती एक बगीचा होए थे इस अंदर सोने सोने फुलना रुपी जीव उगे होए होन इन जी ही जगत है जद सी जगत नो देख दे हां थे एक इनना सोना लगदा है कई सारे तारे कई सारे सूरज ए सारे रंग बरंगे फुलना दी तरे हन जो मालक दे बगीचे वे चिखड़े होई हन गुरु साहब इस तो बात फरमा दे हन के सबना लिखिया वड़ी कलाम वड़ी पाव चल दी जा वक दी गुरु साहब फरमा दे हन के जिनने वी जीव हन सबनादा एकतार चल दी कलम देनाल लेखा लिखा लिखा हुए है एदाने कोई कोई बेना किसे लेख तू इती है हर कोई इती रबी लेख लिखा की ही आया है गुरू प्यारो एक अकाल पर रुख दी एक बड़ी प्यारी खेड है जे असी इस खेड नू समझ लेए के सानू किसे कार्च ली पेज जाए साड़े लेख अंदर की लिखिया है ता साड़े रा बड़े सुखाले हो जादे है क्योंकि जे सराली पेज जाए जे उस ते तोर पर ये ता मन जलता कि मन अपने आप पुझ जादा है साड़े मुश्कल एह है कि सानू दूजे ते रस्ते ते तोरना चंगा लगदा है जेसे कारण असी दुखी होंदे हां कि उस खुल जुए मेरे को लोग के उन्हें पर असल विच हर किसे को लोग कुझ न कुझ होंदा है पर पशान दा कोई है पाल दा कोई कोई है तेंस्तो बाद गूरु सैफर मांदेहन के एह लेखा लेख जान कोई लेखा लेखिया केता होई पाल के यह जो लेखा रबने हर एक बारे लिखिया है इस लिखे नू समझन वाला कोई वरला ही होंदा है क्यों? क्योंकि जीव वद तो वद अपने बारी जान सकता है वो भी जे बहुत विचार करें बहुत अपने आपने बुझे जाने समझें पर पूरी कुद्रत बारे सारा कुछ नहीं जाने जा सकता लेखा लिखिया पाल जे कोई लेख लिखना भी चाए जे कोई दसना भी चाए विचार भी करनी चाए कि ए कुद्रत किनी वड़ी है की कुछ है ता ए लेखा लिखिया केता हो ये पाव ए लेखा केता हो जाएगा वद जाएगा जिन्ना जाना कि उन्ना होर बाकी रह जाएगा जिमें अकाल पुर्गदा कोई अन्त ने जी उस थी कुद्रत दावी कोई अन्त ने इस बारे जिन्ना जाना जाएगेए उन्ना होर बाकी रह जाएगा दा इसलिए पूरा लेखा था नहीं पर हां जिन्ना कोई गुण जरूर पाई जा सकती हैना जिन्दगी नों बहुत कोलों हो के कुदरत राहे समझे जरूर जा सकता है ताइस तो बाद गुरु से फरमा दिहान के केता तान स्वालियो रूप केती दात जाने कौन कूत पाव अकार पुरकता आप बेयंत है उसता तान पाव जोर बल किना है इसनों किसे भी माप वेच माप आनी जा सकता क्योंकि जिन्दी कुदरत इनी महान ते फैली होई है जद असी उसती कुदरत दा अंत नहीं पा सकते ता उसते जोर दा कित्वों पता लापा होंगे जिम्हें तान दा अंदाजा नहीं लाए जासकता इन जही रूप दा कि वो किन्ना सोना है इस था अंदाजा भी नहीं लाए जा सकता पाव उस्ती बनाई एक कुद्रत किन्नी सोनी है इसनों शब्दाना भी ब्यान कर पाना बड़ा ही होखा है इसना अंदाज़्ा भी किसी शब्दंदर नई लाया जा सकता अचि जैसने इस सोनी खुद्रत बनाई है वह आप गिन्ना सोना होगा इस बारे भी अंदाज़्ानी लाया जा सकता केती दात पाव जमें वो आप महान है इन जही उस दी हर एक दात भी महान है गुरू प्यारियो अकाल पुर्क ने सानु कन्या सारिया दाताना निवाजया होया है पर असी हर दात पोगते देहां पर कदे तानवाद ने कर दे पर जो मन पंच हो जानदे हैं ओ हर एक स्वासनल उस दात नोगल कर दे हैं जो अकाल पुरुक ने बेश कीमती दातानल सानु बक्षया है नवाज़या है तो इन दातानों जरक किसी पैसे अंतर तोलना होय komme किसी दे बराबर राके इस दा अंदाज़ळा लाना होई तांसी नहीं ला सकदे क्योंकि यह बहुत ही बाव मुलेक जाने हन जो हूर कोई नहीं दे सकदा. कौन जाने कूत पाव कोई भी रबदियां दातां दा अंदाज्जा नहीं ला सकदा के एक इन्नी महान ते किमती है गुरु प्यारो हर एक दात साटली पड़ी किमती है कोशिश करिए कैसी इन अंदातां दा काट तो काट तनवात जरूर कर सकी इस टुमात गुरु सफर मांद इहन के कीता पसाओं एको कवाओं तिस्ते होई लक दरियाओं गुरु सफर मांद इहन के इस सारे स्रिश्टी एक कुदरत दा पसारा अपने एक कवाओं एक वाग जा एक हुकम तो ही पैदा कर देता है पाव एक तों ही शिर्वात होई, एक तों ही ब्रहमंड बने लगे, अधे ए लगातार वद्दे ही चले जारे हन, इस एक तों ही लखां दर्या वैन लगे, दर्या लखां जीवां दे, लखां ब्रहमंडा दे, लखां ही तरां दे, केमती खजाने दे, ए जो भी कुछ बने आ, ये एक तों ही बढ़िया अथे ए निरंतर वद्धा ही चलता जा रहा है इस तो बाद गुरु सेफर मांदेहन के कुदरत कवण कहां वीचार वार्या ना जावां एक वार हे अकालपुर्ग जी तो हाड़ी कुदरत एनी वड़ी है अते निराली है कि मैं विचारा इस तों की वी आख्या कर सकता है पाव नहीं कर सकता मैं ता ता हतों एक वार वी वार्या नहीं जा सकता पाव मेरी पाया ता बहुत थोड़ी है गुरु प्यारी जमिसानों के बहुत प्यारा लगे था असी उस्तों वार वार सदके जांदे हैं बलहारी जांदे हैं पर गुरु से फर्मान देहन के मैं ऐसी कुदरत नों देख के इस पसारे नों देख के अन्ना अनन्दे था कि जी में वार वार भी वार ने जामा बलहारी जामा तामी एक वार भी बलहार नहीं जाए जा सकता इन्नी प्यारी ते महान अकाल पर रख दिये कुदरत है इस तो बाद आखरी पंक्ति अंदर गुरु सेफर मांदी हैं के जो तुद पावें साई पलीकार तुँ सदा सलामत निरंकार निरंकार दी बनाई कुदरत अंदर सानू रेन दा मोका मालक ने देता है अतिनाल ही बहुत सारीय दातानाल भक्षा है सानू किसे भी तरह दी कोई परिशानी नहीं आउन देती इस सब ले जिन्नावी तनवाद अकालपुर्क दखीता जावे उनना ही कट है जिननी वार वी अकालपुर्क तो बलहार जाए जाए उनना ही थोड़ा है इसलिए मैंनू ता ओही काम पड़ा लगदा है जो तुद पाव है, जो अकालपुर्ग जीओ, आप जीनों पावे, ओही कार मेरे लिए पली है, पाव हुकम अंदर चलना ही मैंनों पला लगदा है, चंगा लगदा है, हुकम अंदर चल के ही पता लगदा है, कि अकालपुर्ग आप अटल है, सलामत है, पाव सदा रहन वाला तंगुरु सेब इने पंक्तियानाई फर्मा देहन के ये निरंकार जो जो तेनू चंगा लगदा है वो ही काम पला है पाव तेरी रजा विच रहना ही ठीक है ये निरंकार तो सदा अटल रहन वाला है असंख जप असंख पाव पाव अकाल पुर्क दी कुद्रत बड़ी महान है ब्यंत पक्तानल परीपई है इस रचना अंदर आ संख संख तो पाव है संख या अथी असंख तो पाव है जो किसे संख अंदर ना आवे पाव अनगन ता गुरु से फर्मा देहन के असंख ही ऐसे लोग है जो रबदा जप क का रहे हैं गुरु प्यारों जप वी कई तरह दे हो रहे हैं कई बोली अंदर कई तरीके अनल हो रहे हैं पर गुरु से फर्मांदे हैं कि जप अंदर पाव है ता ओ जप सफल है पाव पाव प्यार जद असी जप का रहे हैं जए उस अंदर प्यार ना होए ता उस दासर मा कालपूरिक दी रचना वीच अनगिनित जीव जब कर दी हन अते ब्यंत जीव प्यारदा बरताव कारी हन, गुरु प्यार वो प्यार बहुत चिरूरी है। जित्थे प्यार होई उत्थे कदे भी नफरत नहीं होंदी जे नफरत है ता समझ लेना वो प्यार नहीं बस प्यार दी शकल विज़ कोई शैतान है रबनु मन्यन वाला था प्यार दी मूरत होंदा है उसता सारी मनुक्ता नल, सारी कुदरत नल एक कोजया प्यार होंदा है जब सूरज, चन, तारे, प्रमात्मा, इंजिता प्यार, एक द्रिष्टी वाला प्यार, एक कोजया वे भार होंदा है ता इस तो बाद गुरु से फर्मादे हैं के असंक पूजा, असंक तपताओ, अकाल पुर्ग दी कुदरत बड़ी ही सोनी ते महान हैं जैसे अंदर असंक का ही जीव पूजा का रहन, अते असंक ही तपसाद रहन गुरु प्यारों जद गुरुबानी पढ़िये ता पता लगदा है के असल जापताप की है कई जगाते गुरु सहीब ने जापताप नो कूडवी क्या है, किते क्या है, जिते जापताप अंदर हंकार है, लोब है, दिखावा है, उसनों व्यर्था क्या है, कूड़ा क्या है, अते जैसे जापताप अंदर रब है, प्यार है, संतोक, सबर, आधी गुनहन, वही जाप तप सफल है ता गुरु सहीब इस पंक्ती अंदर फर्मा रहे हन के असंख जीव पूजा का रहे हन अते अनगिनत ही तप साधर हन प्रमात्मानन लिव जोड़ रहे हन इस तो बात गुरु सहीब फर्मान दे हन के असंख ग्रंथ मुक्वेद पाठ जदों तो जगत बने हैं अते जगत उते लोग पैदा होई हन उदों तो तरम चल दे आरे हन हर एक उस तर्तिदे जिते लोग हन जीव हन उते तरम ही है अते हर तरम दी अपनी बोली है निशान हन, नियम हन, ग्रंथ हन पर निशानना, एक है रब नल एक होना, उसनों पचानना अपने आपनों जानना दा गुरु सा फरमा दी हन के ग्रंथ भी कोई एक नहीं है इस जगत अंदर, इस कुद्रत अंदर अनेका ही ग्रंथ हन कई सारे वेद, पुरान, कुरान, आदि हन जनादा हर वेले मूँ नल पाठ गिता जा रहा है, हर वेले पाठ नू पढ़िया जा रहा है, हर वेले कोई ना कोई पाठ चलदा ही रहेदा है एक कदे बादनी हुनदा है अत्याज ये भी देखी दा है क्योग सवाल कर दे हन कि जी एन Ching हो रहा है फिर उसमान अंदर बुराई अपने आप दूर हो जांदी है, इसलिए सिर्फ पढ़न तक ही नहीं रहना, इसनों सुनना भी है, इसनों समझना भी है, जद मान शब्द दी विचार करदा है, ताएं बदलदा है, बुराई तो दूर होंदा है, इसलिए गुरू प्यारों मिठ पानी दी नेर पावे हर कारकोलो लंग रही है, पर त्रे ओधी ही बुझ दी है, जिसने ये दा कोट बर्या है, ताएं गुरू सहब इस तो करएं बदेश जिंदी हैं के ब्यंत जीव वेदा अते होर तार्मेक पुस्तकांदी पाठ मोनाल कारे हैं, इस तो बाद गुरू सह हैं रबनल, अते अपने आपनल, पर रबनल उदों ही जुड़ा जा सकता है, जद मन उदास होए, उदास ता पाव निराश्ता नहीं है, उदासी नहीं है, उदास ता पाव है, विकारां तो उपराम हो जाना, जो मन संसार अंदर रहे के, संसार तो उपर रहे, विकारों न ते ना लगण देवे ओही उदासी है ताँ गुरू से अब इसमंक्ती रहें फर्वांदे हान के असंक ही ऐसे लोग हान जो जोग दे साधनन अपने मान तो माया वल्लो उपराम रहेंदे हां सो जोड ओही सकदा है जो माया तो टोट जाए उस तो उधास हो जाए बिना विकारण नों सड्या मन कदे वी जोट दाने इसलिए गुरू प्यारियों मान दा एकनल जो करवाना है तो कमल देफोल वांग खिड़ना पेना है मान नों उच्चा करना पेना है इस तो बाद कुछ होर बगतां बारे गुरू सेफर मन देहन के आसंख पगत गौन ग्यान वीचार रब्दी बनाई इस मन मोह कुदरत अंदर किन्ने ही पगतान हर देश अंदर हर राज अंदर हर बोली अंदर कई ऐसे बगतान जिना बारे सब नों पता है पर इस तो पर रब्दी असी जिनने वी नाम सुन देहां इस पगतान संता महात्मा नहीं देते हैं जवें जै किसने इस कुदरत अंदर उसनों देखिया तो उसनों सिर जनहार कह देता उसनों करता पुर कह देता अते जिसने हर पासे रम्या देखिया उसने राम कह देता जिसने दाता गुण देखे ओहो जे नाम रख देते ता गुरू से भी स्पंक्ति राई फिर्मां देहन के अकाल पुरक दे खुदरत विच और गिलत भगत हन जो अकाल पुरक दे गुणादी विचार कर रहे हन उना गुणा रही रभी कुदरत दा अनंद मा रहे हन अते रभी ज्याण दी बक्त विचार का रेहान, उसनों जी रेहान, इना वन्ट रेहान, इना दी विचार का रेहान एज अपने जीवन नू सफल का रेहान, इस तो बात गूरी सब करपा कर देहान के असंख सती, असंख दातार सती देथे पाव है सत कमाउन वाला, सच ते चलन वाला सच सिर्फ लिखन जा बोलन वाला ही नहीं, बलके सच ही उस्ता तर्म है सच देखना, सुनना, बोलना, लिखना ते सच तर्म नो कमाउन वाला सती है गुरु से फरमा दे हन कि इस संसार अंदर असंक ही सति हन, पाव अनगरत ही सत कमान वाले हन, साच दा जीवन जीवन वाले हन, अते असंक ही दातार भी हन गुरू प्यारो दातार भी कई तरह दे हुंदी हैं जमें कोई पैसी दादान करता है कोई कपड़ी दादान करता है कोई ग्यान दादान करता है कोई मदद करता है ता इस जगत अंदर असंग कही दातार हैं जो वाकवा का तरीक केना दान करते हैं पर जे सब तो वड़े दानी बारी जानना हो एक यो कौन है जो सब तो वड़ा दानी है ता ओ सिर्फ ते सिर्फ एक को ही है शिरी गुरू गोविंद सिंग जी महराज जिनानु सरबंस दानी पिता कहा जानदा इना तो बड़ा हो और कोई दानी इस जगत दे नहीं है इस तो बाद गुरु से फरमां देहन के असंख सूर मुह पाख सार सूर पाव सूर मा पाख सार पाव सार पकन वाले कैन तो पाव तलवारा दे वार से न वाले गुरु प्यारियो एथे गालते हान देन वाली है कि गुरु सहीब ने इस पोड़ी अंदर जाप करने वाली ताप करने वाली जो कमान वाली गरंतादी पाड़ते विचार करने वाली आधी पाकतादी गालत कीती है पर इसे ही पोड़ी अंदर गुरु सहीब ने सूर में बारे भी फरमाया पाव ओ सूर में जो हक साचली लड़ दे हन उनानुवी जपताप वाली श्रैणी अंदर रख्या है जेस्तों ये पता लगदा है कि जित्ते कोई मान संत है उते ही उसने लोड पैंते सिपाही वी बनना है ता गुरु सहीब इस पंकती रही फरमान दे हन के अकाल पुर्क दी रचना वेच ब्यंत सूर में हन ब्यंत सूर वी रहन जो मेदाने जंग वेच अपने मूँ उतेश हस्तरां दे वार सेंदे हन ये ऐसे सूर में हन जो कदेवी मेदान चठके नहीं पज़िदे ये ऐसे सूर में हन जो हक लई सच लई लड़दे हन अथे इस संत सिपाही वी जगत अंदर आसंख हन बहुत सारे हन इस वबाद गुरु से फर्मादे हन के असंख मोण लेवलाए तार अतिस कुदरत अंदर असंक ही मोनी हन जो एकरस पाव लगा था लिव जोड के बैठ रहे हन गुरु प्यारो जब जी सहब दे शिरुवात अंदर ही गुरु सहब ने चुप रैन बारे फर्मान दिता है कि चुप न हो वई जळाये रहाां लिवतार पाव उतों तो चुप कीता है मान चुप नहीं हो भाव सी असी के नियामी बिर्दिया को रोगा की बैठ इसलिए जबान दो चुप करोओं तो वाद जी ज़ूर की बैठ जितलों जिसने मान दो चुप करोके है गुरु सहभ इस तो कराही फर्मांदे हन के अकाल पुरक दी इस कुदरत अंदर अनेका मौनी हन जो एक रास बिरती जोड़ के बैठ रहे हन इस तो बाद गुरु सहभ किरपा कर दे हन के कुदरत कवन कहां वीचार वारया ना जावां एक वार पावकी में कुदरत दी की विचार करां यह जो जप करनवाले तप करनवाले सुर्मियादी जिन्ने भी तस्यान यह ता कुछ भी नहीं है ईहोजे हो और वी असंखा ही पगद्धन जिनावारे सिर्फ मालक ही जानता है उस्ते पगद उस्ती गुद्रत बहुत ही महान है बहुत बेहिसाब है, बाकमाल है मेरी की ताकत के मैं इस गुद्रती विचार कर सका ही अकाल पुर्ख जो मेरी यह नहीं हस्ती नहीं के पूरी विचार हो सके पर जिन्ना भी देखदा हां उसनों देख देख के मन शान थोंदा है मन विसमाद विचाउदा है मन विच गुद्रत दे नजारे देख के रभी पगता नों देख देख के मन खिड़दा है कि किन्ने सोने पक्तिदे फोल रबी बाग अंदर किड़े हुए हन मैताजी वार वार भी इस कुद्रत तो सदके जावा तावी काटा है असंक वार वार ने जावा तावी एक वार सदके नहीं होया जा सकता ऐसी महान कुद्रत है सच्चे पाथशादी इस तो बाद आखरी पंक्तियंद गुर सब करपा कर देहन के जो तुद्द पाव है साई पली कार तो सदा सलामत निरंकार हे अकालपुर्ग जीओ जो तहानू चंगा लगदा है साई पाव ओही कार पली है ओही कार्ज पला है पाव आप जीदी रजा विज़ चलना ही पला है इस अंदर ही आनन्द है गुरु प्यारो जे होकम नू रजा नू समझ लिया जाए फिर सानू जीवन जीड़दा वल ला जान्द है लोकानन मिलड़दा तरीका समझ आ जान्द है हर कोई उस तीर चाई खेड विच के में खेड रहा है कोई नाम जप रहा है कोई तब कर रहा है कोई सूर्मा है अते कही अंदर बुराई भी है बुराई अंदर फसे जीवादी विचार असी गुरु प्यारो अगली पौड़ी अंदर करांगे ता गुरु से अभी इन पंक्ति अंदर फर्मारिहन के हे अकाल पुर्ग जीव जो तेनु जंगा लगता है वो ही काम पला है पाव तेरे रदा विच चलना ही ठीक है हे नरंकार जीव तू सदा अटल रहन वाला है तू सदा सलामद है तू सदा सत है असंख मूरक अंध कोर मूरक दार्त होंदा है जो सिर्फ मूर अके घल करे जवें कई लोग बहुत बोल दे हन पर बोलना की है कुछ पता ने कुछ लोग खांदे बहुत हन पर की खाना है कुछ पता ने ना पता होन करन बहुत कुछ गल्द खाले जन्द है इन जी ही जो बिना सोचे समझे बोले गल करन लगया सिर्फ मुँ अगे रखके उसनों मुर्ख खा क्या गया है। गुरु से फर्मा दिया हन कि जिते इस गुदरत अंदर बहुत सारी चंगे लोख हन ओते ही बहुत सारे मुर्ख वी हन किन्ने मुर्ख अंद कूरपाव बहुत ही जादा मुर्ख बहुत ही वद अग्यानता दी हनेरे विच सफरकारे जीव हन उनना दी जीवन मेंच सिर्फ हने रहा है रोशनी दी कोई किर्ण उना दी जीवन वीच नजर नहीं हो दी ता गुरु सहब इस पंक्ति रहें फर्मा दी हान के अकाल पुर्यक दी कुजरत अंदर जिते बहुत सारे सोने सोने फुल केड़े हन ओथे ही इनानल कुज कंड़ी भी हन अथे एही ता गुदरत दी ख अबसूरती है ता इस पंक्ति अंदर गुरु सहब इक किर्पा कर दी हन कि इस जगत अंदर जिते बगत हन होते मुर्ख भी हन महा मुर्ख अंद कौर अंदर पढ़ करें जीव हन अज्ञानता दे हनेरे अंदर पढ़ करें जीव हन इस तो बात गुरु सहब फर्मा दी हन के असंख चोर हराम खोर गुरु से फरमाने हैं कि इस गुदरत अंदर असंख चोर वी हैं जो हराम खोर हैं बाव जो किसी खोर देतान पदार था तनों लुटके वर्त दे हैं ऐसे जीव जो आप कमाके ना खावन जो हलाल दे कमाई ना खावन बलके किसी खुर दे माल ताननौ तो केलाव बयमानी नन जा चोरी नन लुटके खानता है उसनों हराम खोर किया जानता है गुरु प्यार चोर भी कई तरह दे हुंदे हन। जमें कुछ लोग तानती चोरी करते हन। कई साहच चोरी करते हन। अजकल कई ओनलैन चोरी भी करते हन। कोई मनों चोर हैं, कोई तनों चोर हैं ता चोर भी इस कुदरत अंदर असंख ही हन। गुरु पाश्या इस पंक्ति रही फरमादे हैं कि इस कोदरत अंदर असंख पाव अनेका ही अनेगन थी चोर हन जो हराम पाव हो रहा दा तानमाल चोरी करके खान दे हैं इस तो मात गुरु से फरमादे हैं कि असंख अमर कर जाह जोर अमर देते पाव है Хुक्म पर हुक्म ता गृू प्यार भडा ही प्यारा शब्द है रभ दा हुक्म, गृू दा हुक्म पर जो हुक्म कोई मुनुख जबर्दस्टी मनवाईवे जल्म करके मनवावे ओ खुक्म नई हुन दा ओ जल्म है, ओ जबर है वो डरावा है अथी असी सब जाती हां कि जबरदस्ती लोकान्यों होका मनमानवाले पेला भी होए हैं अथी आज जी भी बहुत सारी हैं जो मन मर्जी दे होकम लोका ते थो पके लोकान्य जीवनों हो और मुश्कल बना रही हैं अते अपने जीपानु करम रखते हन। इना लोकानु लोक अत्याचारी वीकेंदी हन। जबरी वीकेंदी हन। अते गुरु पाशा नाल ही फरमादी हन। कि ऐ मना किन्ना भी तो हुकम चला ले। पर तो एते सदाली बैठे दानी रहना एक दिन तूँ ही रब्दे हुकमानों सार एतों टोर जाना है तेरा हुकम एते ही मिठी चितफन हो जाना है तेरे हाथ उठ के वी उदों उठना पानगे जिसे जीवनाल तो जोर जोर नाल बूलदा सी उस सदाली बंद हो जाएगी एमना फिर किस गल्दा हंकार एमना पुरा नाल बद सलुकी जवर दस्ती उननों डराना तमकाना एमना तो बंद कर दे जवर करना बंद कर दे प्यार करना सिक इस जगत अंदर हारे एकनों उनना ही जिवनादा हाक है जिनना तेरा है इसलिए जवर नाल बलके सबर ना प्यार ना दियाना इस जगत अंदर है तांग गुरू सहब इस बंकती रहे समझा रहे हन किस कुदरत अंदर असंग कही जी वैसे हन जो दूज्याँते होकमते बदेकिया कर करके अंतनू ऐसे संसारतू चले जान दे हन आते सिर्फ होकम चलाओन वाले ही नहीं कुछ होर लोग ही हन जिनना बारे गुरू सहब अगली बंकती अंदर फरमा दे हन के असंख गलवड हत्या कमा है गुरू प्यारू गुरू गुरबानी वीच बहुत वारा है के जीवते द्या करनी है जीवनू माडना नहीं है सानू एवी सोचना चाहिदा है के जो कले वड़ता है जो हत्या करता है उधा दिल कह होचे होईगा अते यह भी विचार नाल ही करनी है कि एक हथ्यार तरमी दे हत्य विच्वी है जो लोकादी रख्या करता है तरमी पामें डाक्टर है, जहां फौजी है जां कोई संत सिपाही ओजद्वी वार करनेगे जद्वी हत्यार चकनगे ता रोग ठीक करने चकनगे अते दुझे पासे अतर्मी है उस दे हाथ विच वी हाथ यारे पर ओजाद वी वार करनगे बेक सूरा नूं मारन ले करनगे जिस अंदर चंगे वी ते मारे वी सारे ही पीसे जानगे जमें बाबर बाने अंदर वी गुरु से हमने बड़ा सोना फर्माया है कि जद बाबर ने हमला कीता ता उस वेच सिर्फ हिंदो ही नहीं बलके मुस्लम भी बरबात होई उना दे पती भी मरे उना दे कर भी उजडे उना दे मंदर मसीत भी टाएगे ता गुरु प्यारो जुल्म करन वाली दे मन अंदर कोई द्यानी होंदी कोई प्यारनी होंदा सिर्फ अतर्म होंदा है कूड होंदा है विकार होंदा है इस लिए उलोकादी गलेनू वर्दा है गुरु सेब इस बंक तेरे फरमादे हैं कि इसकुदरत अंदर जिते दिया ते प्यार नल परे होई लोग हैं उते इस ते उल्ट बहुत सारे मनोग ऐसे भी हैं जो नफरत नल परे हैं जो जियांदा गालवड़के हत्यावरके पाप कमारे हैं एते ही बसने गुरु से बेस तुमगे भी फरमादे हैं के असंख पापी पाप कर जाएं अते अनेका ही पापी मनोग वी सकुदरत अंदर हैं जो पाप कमा कमा के तुर्दे चले जारे हैं गुरु प्यार यो पाप की होंता है पाप उस करम नो केंदे हन जो तरम दे उल्ट जाके कीता जाएं जवें डाक्टर दा कम है जान बचाना जो जान लेन तो पर जान लालची हो जाए ता ओ करम पाप है जवें को वकील है जो इनसाफ ना दवावे ता ओ पाप है जो को जाए ओपाप है अते एहोजे पापी नन समाज परया ही प्या है पावियाज दिगाल किती जाए जब बीते समेधी हर वेले एहोजे पापी होई हन जो हर रोज पाप कमाउं दे हन अते फिर इन पाप मा करन दुखी भी हुं दे हन काश असी गुरु से अधि बाने रही समझ सक है कि पाप कमाया नहीं बलके तर्म कमाया मन टिकता है तर्म कमाया पाव सच कमाया ही असी अपना ते समाजता पला कर चकते हैं पर हर कोई इस गाल नों अपने पल्ले नन नहीं बंदा इसे कारण कुरु से फरमादे हन कि जिते इस कुदरत अंदर सच कमाउं वाले हन उते ही इते पाप कमाउन वाले भी असंख ही हन जो पाप कमा कमा के तुर्दे चले जा रहे हन इस तो बाद कुर से फर्मा दे हन के असंख, कोडे आर, कोडे, फिराँ कोड तो पाव है चूट पाव अनिक का ही ऐसे जीव हन जो चूट मोलन वाले हन असंख ही ऐसे हन जो कूड कमारे हन कूड अंदर ही रुज्जी पई हन जवे कोई कां गांद वेचे रुज्जा होया है जवे की सूर गांद अंदर रुज्जा होया है इंजे ही जीव रुज्जी होया हन पर गुरुपियर जानवर तां गांद साफ करके समाज अंदरों गंदगी दी सफाई कर रहे हैं पर जो कूड कमांदे हैं जो मन चूट बोलता है वो चूट न लही चूंदा है वो समाज अंदर कूड फिलांदा जा रहा है और जगत अंदर गंदगी दे टेर लांदा चला जा रहा है इसलिए घुरु से वार वार गुर्बानियां दर फर्मान देहन के आपई सदा सचते तरम बोलिए कदे भी चूट ना बोलिए क्योंकि जी एक चूट बोला जाये ता ओ एक ऐसे बीज दी तरह है जो दिनाओ दिन वददा ही चाहेगा एक चूट बिच्चे हजारां जोर चूट बोलने पहनगे अते इस्तिफल वी सानों आप ही खाने पहनगे इसलिए मजली चूट ना बोलो, कमकडाउन ली चूट ना बोलो, कुझ लकाउन ले जब बच्यानल किसी तरह दा कोई वी चूट ना बोलो ये चूट वाली वादी पड़ी ही माड़ी है, गुरु सहेव इस पंकने हंदर फरमा दे हैं कि असंख जीव ऐसी हन, जो गूड नाल चूट नाल परेपई हन, आते ओ इस घूड अंधर ही रुजेरिंदी हन, इस दो वाद गुरु सहेव फरमा दे हन कि असंख मलेश मल पाक ख मिलेश ना पाव है मलीन मत वाला, खोटी बुद्धी वाला, पाव असंक ही ऐसे हन जिना दा खाना गंद मद है, ओ इसनों ही खाई चाहरे हन गुरु प्यारों, असी मिलेश नहीं बनना, पाव ऐसी मत वाले नहीं बनना, जिसनों ए ना पता होए कि मैं खाना की है, एदा नही कि जो मिलिया बस खाले है नई जिस खान नाल शरीर तंग होवे ओ पोजन बिलकुन निखाना चाईदा इसे तरह जिना विचारा ना दिमाग माड़े फुर्णी लैन लगपए ओ विचार भी ना खाओ माड़े खाने दिनाल अते माड़े विचारा दिनाल मत माड़ी हो जादी है अते जद मत माड़ी हो जाए फिर असी अंदरों अंदरी अपने आप माड़े हो जादी हन फिर साटे अंदरों चंगे विचार ने निकल दे माड़े विचार ही निकल दे हन इसलिए चंगा खाईए चंगा सुनिये, चंगा पढ़िये ता जो चंगी विचार मान अंदर बुद अंदर पैदा हो वन्ता गुरु सेब इस पंक तेरे फरमांदे हन के जित्थे इस कुदर्द अंदर असंक ही साफ पोजन ते विचार खान वाले जीव हन उत्ते ही असंख मलेश वी हन जो गांदमंद खाई जारे हन इस तो बाद गुरु सेब फरमांदे हन के असंख निंदक सिर करह पार अते असंख ही निंदक वी हन गुरु पयारो, निंद का नालवी संसार पर्या ही पिया हे। अज़ हर जगे निंदा चल दी है। ये चल दी इस लिए है क्योंकि अंदर रस बड़ा है। जो करदा है वो बहुत मजे नालव इससे नोускस पैदा है। ये इससे कारण निंदा करण थे सुननवाणे दे सिर्द बहुत पारी बोझ लदिया जानता है एप फ़ित in do shift नंदाद अपने आप पैदा हो जैका कि above ब nhấtरी इता कर दियून ने शाहर सिर्थ बहुत दोर तक नहीं चल सकते गुरू प्यार जो इससार समंदर नो पार करना है ता सिर्थों पार लाना ही प्रणा है ने तासी इससार समंदर अंदर ही डोप जावांगे तो निंदा दातिया करना है सच नल जूड़ना है निंदक नहीं बनना गुरुस्अब इस मँधे समझादे हां कि जित्थे एसeen कु नानक नीज कह वीचार वार्या नान चामा एक वार एपंक्ती अपने आविच बहुत ही महान पंक्ती है गुरु सैमने पहला जोवे कुदरत अंदरले जीवन दी वीचार कीती है जवें एते कहो कहो जे लोग हन उते नाल ही फरमाया कि इस वीचार नल में यह साबत करने कोशिश नहीं की थी कि मैं बहुत महान हां आथ यह सब नीच हैं बुरी हैं नई यह ता अकाल पुरक दी कुद्रत है आथ मैं नानक था नीच है पाप मैं तो बहुत थल्ले तरची था गुरु प्यारो एवाग जो गुरु सहीब ने तरच की था इसनों कथन कर प्यार ते बहुत सारे गुन्हारर परह होई घृहर दे दि मालक हैं गुरु सहय अपना अकाल पुरक दी मूर। नहीं को गुरु नइचThis कुद्रती की विचार कर सकता हैं जो वी वी उस मालक तो वारने चाहा, वी कट है, वार वार वारने चाह के वी एक वार वार या नहीं चाह सकता, ऐसा वो आप है, अच्छे ऐसी उस्तीक उत्रत है, आखरी पंक्ते अंदर कुर्च से फर्मांदेहन के, जो तुद्ध पावे, साई, पली कार, तुं सदा, सलामत, निरं कार, पाव ही अकाल पुर्च जीओ, जो तेनु चंगा लगता है, वही काम पला है, पाव तेरी रजा विच ही रहना ठीक है, गुरु प्यारों ये जो भी कुछ गुद्रत अंदर जीवान, ये सब उस दी खिड है, एक गुद्रत बहुत ही महान ते बेहिसाब है, असीता इ इसने बनाया है, उसनल एक जरूर होया जा सकता है, एक हो के गुद्रता अनंद जरूर माने जा सकता है, अकाल पुर्च दी रजावे चल के हर एक अंदर चल दे, उस दी हुकम नो पशाने जरूर जा सकता है, उस दी जोद नो जाने जरूर जा सकता है, तो गुरु सैब, इ एक खुले दर्यादी तरह हैं जिस तो लगां दर्या होर वैतुरे अते लगातार ए फैलते ही जारे हैं ए ब्रहमंड फैलता ही जारे हैं एक कुदरत वद्दी ही चली जारी है इस अंदर बहुत कुछ है जिस एक चलक इस पौड़ी अंदर कुरु सेमने पेश कीती है असंख नाम असंख थाव अकालपुर्ग दी कुदरत अकालपुर्ग वांगी महान है बहुत ही फैली होई है इस ते पसारेदा कोई अंत नहीं जिते तक देखो उते कुदरत हाजर है हर पासे नूर ही नूर है अते जिते जिते मालक दी कुदरत है उते उते कई सारे हन कई लोग हन कई सूरज हन कई तर्तिं हन कई जीवादी हन अते गुरु से फर माद हनके असंक नाम वी हन पावकुदृत अंधर जीवद दे पदार्थां दे ग्रहाअ दे अतों तके खुद अकाल पुर्क देवी बक्षो वक्ष नाम हन अनगिनित नाम हन असंख नाम हन आते सिर्फ नाम ही असंख नहीं उना दे रैन वाले टिकाने भी असंख हन रैन बसेरे भी असंख हन एहो जी महान कुदरत है मालक दी इस्ते नालही गुरु प्यारो जी अकाल पुरुख दीकाल करिये ता उमालक भी हर जगा वस्या होया है जवें अकाल पुरुख दे नाम दा कोई अंत नहीं इंज उससे टिकानिया दा भी कोई अंत नहीं उता हर थात हैं, हर जगे हजर हैं ता इस पहली पंक्ती वच गुरु से अब मालक दीकुदरद नहीं देखके फरमादे हन के असंक नाम हन, अते असंक थाम भी हन पुरु पाव टिकाने भी असंक हन, इस तो बाद गुरु से अफरमादे हन के अगम, अगम, असंक लो अगम तो पाव है जिते पहुँची हान जासके, लोग तो पाव लोग पवन आते लोग भी असंग गुरुस्या फर्मान्दे हन के निरंकार्दी कुदरत अंदर असंखां ही लोग हन। पर हन करोड़ां मील दूर करोड़ां साल दूर जित्थे जापना इंसान लिया जे बहुत ओकायता है इस पंक्ती रही गुरुस्या फर्मान्दे हन के असंख ही लोग हन जो अगम हन पाव बहुत दूर हन उते पहुंचेया नहीं जा सकता अगालपर्ग दी ऐसी सोनी कुदरत तुनों देख के मनवार वार बलहार जांदा है अते इस तो अगली पंक्ती विच गुरुस्या फर्मान्दे हन के असंख क्या है सिर पार होए गुरुब्यार्यों पिछलिया पौड़ी आंदर असी असंख शब्द काफी वार पढ़िया विचार्या पर गुरुस्या फोन ये पर्मान्दे हन के निर्णकार दी कुद्रत अनी महान है कि उसके असंख शब्द वी थोटा पैचांदा है। समझ जरूर जा सकता है अटे समझाया भी जरूर जा सकता है इसलिए इस महान कुदुरत नो जे असंख कही है ता ये ता पता लगदा है कि इस ता कुई यंत नहीं पर जे असंख तों भी बाद गुरु प्यारो जी कोई शब्द होंदा वो भी बोल ले जान दा, उस दी चर्चा भी हुंदी, ता उस बोलनों भी जे विचारी ये तक किन्ना को बोल ले जाना से, उस दने मी इस कुदरत अगे एक दिन चोटा रह जाना सी, इसलिए गुरु सहब इस तो करें फरमा दे हन के, जो मनुख रभी कुदरत लेखा कर ले, जैसनों समझन ले, असंक शब्द आगे दे हन, उना दे से उरुत भी पार हुंदा है, पाव वो भी पूल कर दे हन, क्योंकि असंक शब्द भी कुदरत ले बियान करन ले, काफी नहीं है, इस तो बाद गुरु सह फरमा दे हन के, अखरी नाम, अखरी साला, पामे के कोई भ शब्द कुदरत नों पूरी तरह नाल समझा नी सगदा, पर फिर भी कुदरत नों समझा ले, कुछ शब्दां दी लोड पेंदी ही है, इसलिए मनोक नों अखरा दा सहारा लेना पेंदा है, गुरु सह फरमा दे हन के, अखरा नाल ही, इंसान दूजे इंसान नाल मिल्दा ह अखरा नाल ही मनोको होरा बारे जारा बारे जान दा है, गुरु प्यारों जी अकाल पुरक बारे वी जानना है, तब पहलना अखरा राही ही जानने जानना है, पर उस बारे जी जानना है, ता शब्दा राही ही जानने जानना है, शब्दा राही ही पढ़या गाया समझा द कि अकरि नाम पाव के अकाल प्रुकरता नाम अकरा दे राहे ही ले जा सकता है С nowadays उससे सिफ्ट शित शिलाव यह अकरा दे राहें チखी किती जा सकती है इस तो बाध गौुण से अचlingen मांद्ध गीत कुन गाह।। पाव। अकतेर राँ ही ग्यान प्राप्त किता जांदा है। अकतेर, अख्रे नाल ही और गीता अणी तो ग जनदु है। ऐख्रा नाल ही मानों से नाल, एक हो पांदा है, उसनो जान पांदा है, उसे रस्तेते तोर पांदा है, तहां अक हिरा भारी अक्राणू शकल सूरत दिती ता फिर जो बोल याद कीती होई सनु उनानू लिखन दा कम शुरू किता पर उना विच बहुस सारे बोल जाता पुलगे जां बोला अंदर अशुद ता आगे पर जदो अक्रादी इंसाननू समझाए ते जद उस विले दे संता महात्मा ने जो वितार में गरंत लिखे ओ आज उमें दे उवें मिल दे हन पाव कि जद अक्रादी समझ पई अक्रादा ज्यान होया ता उना अक्रादी वेच रब्भी बाणी नूमें लिख्या गया हर तरह दा ग्यान लिखा गया अति ओ ग्यान आज उमेंदाव में साननू मिल दा है ता गुरु से फर्मादी हन के बाण पाव बाणी अक्राद वारा ही बाणी दा लिखन बोलन रूपी ग्यान प्राप्त होंदा है अक्रा अंदर ही बाणी लिखी के अक्रा अंदर ही सारा ग्यान है अक्र सिर्फ उपरों देखन जा पड़न लिखन वाले शब्द ने कुरू प्यार हो बलकि इना अंदर भी बड़ी डुंगाई हुंदी है इस बारे कुरू से बगली पंक्ति अंदर फर्मा देहन के अक्रा सेर संजोग वखान मितर त पैदा हो धी है साड़ी बोल ही किसे नो साड़ी नेडे कार दिन देहन अधेस ते उल्ट जे साड़ी शब्दा अंदर कुडत तन होय जा मैल होय ता बणे होय रिष्टे वे दूर हो जान देहन इसले अक्र जद चंगी होवन कास कर कि जी साढ़े मानो तरे गुर्वधी बानी दे अखर शप होज ता गुरू प्यारो रभ नाल वी मानदा संजोग बन जांदा है इसले ही गुरू सेयल फुर्मादेः कि जगत नाल गुरू नाल अगरू नाल जो ज़ो जुड़ना है वो अक्रा रही ही है पाव शब्दा अंदर ही हर चीज, पदारत, जीव, आधीता लेखा हो जाता है एक उदर्द भी किसी अगम्मी शब्द राही ही चल रही है जे असी साइंस्तान दी नजरना देखे था इते अखर तो इलावा कुछ भी नहीं है साइंस्तान इस ब्रहमंड नुमी अखरा दे अंदर लेखते हन ओता खाली स्पेस नुमी अखरा नल माप लेंदे हन दूर दूर दे तारे भी अखरा रही माप दे हन कियो किन्नी दूर हन अते उते की की है अते कुछ ऐसे तरह दे ही कई खोजी अखरा रही मालक नुमी जानर दी कोशिश कर दे हन पर गुरु प्यारे हो ओ लेखा बनाउन वाला जरूर है पर ओ आप हर एक लेख तूं हर एक अखर तूं हर एक शब्द तूं उता है उता किसे लेख अंदर अंदा हिल है गुरु साह फरमा दे हन के जिस अकाल पुर्ग ने संजोग दे ए अकर लिखे हन उसते सिर उते कोई लेख नहीं है पर कोई मुनुक उस अकाल पुर्ग ने लेखा नहीं कर सकता अकाल पुर्ग ना कुई लेखा है अते नाहीं किसे दाऊ सोते हुकम चल सकता है जद कि हरे एक जीव पदार्त हर शएं उसते हुकम हंदर है गुरु साह फरमा दे हन के जेस जेस तरह ओ अकालपुर्क हुकम करदा है जिव जिव फुर्माए उससी तरह जीव संजोग पोगदा है गुरु प्यारो हुकम हरेक होती है पर जो हुकम नो समझ लेंदा है उसनो ता हुकम प्यारा लगण लगजानदा है मिठा लगन लग जंदा है वो आए दोखत कलीफ नूँ दोखनी बलके उस दी दात समझ की पोगदा है आते जो होकम नूँ नहीं समझ पांदे उनना नूँ छोटे छोटे दोखवी पाड़ावर की लग दिहान इस तो बाद गुरु से फर्मांदिहान के जेता, किता, टेता, नाव, विन, नावै, नाही, कोठाओ गुरु पाशा फर्मांदिहान के यह जिन्नामि दिस्ता अंदिस्ता जगत है यह सारे दा सारा अकालपुर्क नहीं आप बनाया है अते बना के वो आप हर पासे वस्या होया है वो जगत उस दा रूप है जेता कीता जिन नावी उसने पैदा कीता है तेता नाव ओते ओते ओ आप समाया हुए है अते विर्ण नावे पाव अकाल परिक तो बिना जा नाम तो बिना कोई भी जगे नहीं है जित्ते ओ आप नहीं है कोई था अकाल पुरक दे शुरूप तो खाली ने पावजेडी था देखिए जा कोई पदार्त वेखिए जित्ते वी देखिए ओ ही अकाल पुरक दा सुरूप देशता है सिरिष्टी दा जर्रा जर्रा अकाल पुरक दा सुरूप है इस सारा को जो आप हीता है उस तो सिवाय थे कौन है जे कोई चंगा है तो उस दी कुदरत अंदर है जे कोई पैड़ा है वो भी इस दी कुदरत अंदर है इस कुदरत अंदर की की है इसनों पूरा पूरा जान पाना था सोखानी पर हाँ जिन्ना जान दे जाएगे उनने खिर जानते हैं, हर विकार तुम उपर उठके सबनों एक नजर नाल देखन वाली बन जानते हैं, रभी रूप बन जानते हैं, इस तो बाद गुरु से फरमा देहन के, कुदरत कवन कहां विचार वार या ना जावा एक वार, पाव के मेरी की ताकत के मैं रभी इस कुदरत दी विचार कर सकां, इता रभी वांग बड़ी ही ताजा हैं, बड़ी ही महान हैं, बहुत सारे रंगा नाल परी हैं, हे अकाल पुर्क जीओ, मैं ता जे वार वार भी वा एनी महान है के मैं उसते सामने बहुत तो शहां, आप जी बहुत महान हो, आप दी कुदरत बहुत महान है, इस तो बाद जो आखरी पंक्ति हान हो, असे वज़ गुरु से फर्मादे हान के जो तुद पाम है साई पली कार, तुँ सदा, सलामत निरंकार पाम के सकुदरत अंदर बड़े ही तरादे रांग हान, जीव हान, पदार थान जिते असंक चंगे हान ओते असंक पापी हान जिते असंक जबी तबी हान ओते असंक चोरते निंदक ही हान जिते असंक ही जीव हान ओते ही असंक ही जीमाली थाम वी हन टिकाने वी हन पर जो जो भी है जित्ते जित्ते वी जो कुछ है हर कोई उसते हुकम हंदर है कोई उसते हुकम तो बार नहीं अते हे निरंकार जीओ जो तहानू चंगा लगदा है ओही कोज हुंदा है कैन तो पाव उसती रजा विच रेना ही चंगा है उसती रजा होकम मंदर चलने नाल ही है, साड़ी गुरु सहभाने अपने जीवन अंदर ये सब कुछ करकी भी दिखाया है, अते जो भी मन होकम तो उल्ट चलता है, उस दे हाथ पर ले, कुछ नहीं आंदा, गुरु सहभानत बिच फरमा दिहान के, हे निरंगकार जी ओ, तुसी सदा सलाम हो, सदा रहन वाले हो, पर ये हाथ पैर तान देह, पानी तोतें उतरस खेह, पर ये पाव पर जाना गंदा हो जाना, जे हाथ पैर जान श्रीर ता कोई भी हिस्सा के नाल पाव तूड गर्द मिटी आधी नाल पर जाए, मैला हो जाएता ओ आंग, पानी चे तोतें साफ हो जान दा है, पाव थोड़ी बहुती गंदगी जे सानू लग वी जायता हो, सिरुफ पानी नाल तोतें साफ हो जान दी है, पर जे गंदगी जादा होए, ता उस बारे गुरु सब एक होर उधारन पहली उधारन दे नाल चोड़ दे हो, फरमान दे हान के, मूत पलीती कपड होए, दे साबुन लई है, ओ तोई, गुरु से बड़ी ही सोखीते सब्दे समझ आजान वाली उधारन साथे सामने रखते हैं के, जमें थोड़ी मेल पानी नाल साफ हो जान दी है, इन जी ही जद मेल जादा होए, जद शरीर नों जा किसे कपड़े नों जादा मेल लग जा करके तोना पहिन दा है, साबन उस मेल नों ला दिन्दा है, इंज पाणी जे साबन नाल सक्त मेल भी तोटी जा सकती है, गंदा होया कपड़ा भी साबन नाही तोटा जा सकता है, तक गुरु से ब इना दो सोखियां उधारना तों, बात फरमा दिहान के, जमें मेला तन पर ये पाव पर जाना गंदा हो जाना की गंदा हो जाना मत जद मत मेली हो जाए किस नल मेली हो जाए पापा कै संग पाव पापा देनाल माडे विचारा देनाल साधी मत मेली हो जाना गंदा है गुरु प्यारो जमें साधा शरीर कनदा हो जाए ता असी इशनान करके इसनो साफ कर लेंदा है क्योंके मेला शरीर सानो खुद नो बड़ातां कर देनाल अधे जे मेल कपड़ें ते लगे फिर ता असी ओ कपड़े विला देन दे हां क्योंके उना कपड़ें नो पाके सानो बड़ी काल महसूस होंदी है अधे उनानो फिरसी सर्फ जा साफ नौ तो रखना जरूरी है ओमें ही माननो भी साफ रखना जरूरी है सो साड़े मैले कुचैले माननू साफ करन बारी गुरु से फर्मान दिया है कि जबें तन पाणी नल तो बदा है कपड़ा साब नल तो बदा है इंज मन नाम नल तो बदा है ओ तो पै नाम है कै रंग रंग दा पाव प्यार नाम नल जद प्रीद पेंदी है ता मन साफ हो जानदा है मन पापा वाले पास से तो हट के नाम वाले पास से सज वाले पास से लग जानदा है कदों जदों नाम विच मन रंग जाए जब कपडे ते साबुन लगदा है तक कपड़ा साफ होंदा है गुरु प्यारो इन्ट टुकांदर गुर्ट से फर्मान दे हनके पापाते गुनाहानल मेले होई माननो नाम दे प्यारनल तो उता जा सकता है गुरु प्यारो जब शरीर लिए पानी जिरूरी है इन्ज मानली बानी जरूरी है हर रोज जरूरी है जवे रोज शरीर नों साफ रखना जरूरी है इन्ज माननों ही हर रोज साफ रखना जरूरी है अते ये साफ हुंदा है गुरू दी बानी नाल इस तो बाद गुरु से अब एक हो और बहुत प्यारी सिख्या दे के समझा दे हैं के पुन्नी पापी आखन ना है कार कार करना लिख लै जा अक्सर ही ऐसी देख दे हैं के जे कोई थोड़ा जातार्मिक हो जानदा है उसनों बाकी दुणिया पापी नजरान लाग पेंदी है ओ दूजय दे कमियां लबन लाग पेंदा है जद के ऐसी दूजय नू उना दे कमियां नहीं उस दिया कूबियां दसने हन भई तेरे अंदर ऐ गुण हन इस गुणनाल चलेगा तेरा जीवन सफल हो सकता है जद कूबियां दे कमियां अपने आप दूर हो जान दे हन पर साड़े विच्छों बहुत ऐसी हन जो आखन पाव आख दे हन केंदे हन की केंदे हन के ए पापी है ए पुन्नी है ए चंगा है ए माडा है ए बुरा है ए चंगा है तो गुरु से फरमा दे हन के साड़े कैन नल कारिक और जो जो कर्म हाथानाल करांगे चंग इप मारे कर्म जेह कर्म करते चले जानंगे ऊसे तरह तरह दिन फितन UHा खाण जामाडए काओ अंदर मारे काए चंग शादू है और हो जाद जीवन बंदा चावेगाओ धरू जीवन जवे आप पे बीज आप पे ही खाँ नानक हुकमी आउं जाओ पाव के जो आप बीज्या है उसनों आप ही खाना पेगा की बीज्या है चंगे जा मारे विचार किते बीज्या है मान दे जमीन दे मान उत्ते जो चंगे मारे ख्याल पाए हन ओ बीज हन ओही ख्याल खोली खोली वड़े हों दे हन अथे ओही ख्याल सोच सानों चंगे जा मन दे पासे प्रेर दे हन अथे उना तो मिरन वाला फल है दुख अते सुख गुरू से फर्मादे हैं कि जे हो जे है बीज बीजेगा ओहु जे फल काएगा जे चंगा बीज बोया है जे गुरू दे शब्द दा मन अंदर बीज बोया है ता मन अनंद विच रहेगा सुख वला फल खाएगा जी दुख भी आई तो दुखानों भी कुझ ना जानेगा हर अंकड नो हर मसीबत नो हस्दी हस्दी हल कर जावेगा आते जे बीज बुरे कर्मा वला वोया है माड़े विचारा वला वोया है जे मन अंदर कूड कबाड़ा परिया है ता फिर फल सवाए दुखतों कुझ ना लेके आएगा इसलिए चंगे बीज बुए रबे नाम दे बीज मनते बुए ता जो चंगे फल मिल सकना ते आनते वज़े गुरु से फरमा दिया हर के हुकमी दे हुकम नाल हर एक जीव आउंदा है ते जानदा है गुरु प्यारे जो जन्मिया है चाहिए कोई भी शे होए उसने एक नाएक दिन जाना ही है यह सचाई है वड़े वड़े राजे, महराजे, चान, सितारे सूरज भी ते सदा नहीं जगदे रहने एवी अन्त मेट जानती है अकाल पुरुख दे हुकम नाल ही कोई याउंदा है अधि उससे हुकम अनुसारी फिर जीव उससे एक विच समा जानता है इसलिए उससे हुकम विच तो नहीं सानुख अब्दा है गुरुप्यार गुरुख सैब ने जब जी सैब जी शुरू तो लेकी होन तक सानुखॐ भारे वार वार समझा है के आएमान तु खुमी देपाव अकाल पुरुख दे हुकम नो समझ जे हुकम समझ आजाए ता जिन्दगी बदल जादी है जो हुकम समझ आजाए ता हूं में दूर हो जादी है जो हुकम समझ आजाए ता जिन्दगे नो देखने ते जी उन दा तरीका ही बदल जादा है जैमें चन्ड, तारे, सूरज, सारे ग्रह हुकम अंदर चल रही हैं ऐ मना तूम इह खुगम नो समझ हुकम विच तोरियां दोख भी दोख नहीं बलके मालक दी दात लगदा है इसलिए हुकम नू समझ उस अनुसार जी जी असी हुकम तो बार जान दी कोशिश करांगे तै एक कोशिश है ता वियर्थ अते जिननी कोशिश करांगे उन्हें होर दुकी होँआगे इसलिए हुकम तो बार वर जायां सवाए दोखतों गुरु प्यारो कुझ नहीं मिलदा फिर ता बस उलाम में ही मिलदे हन फिर ता छोटी छोटी दोख भी पाड़ा वर गी जावदे हन हुकम नो समझियां ही पता लगदा है कि हर एक जीव उस्ता हुकम नाल ही आउंदा है ती जानदा है अते हर एक जीव अपने अपने करमा दा बीजे होई क्याला दा करमा दा फलकान गुरु गेर जिस दा जीवन विकारी बन जाए उस दा रोज मरन होंदा है पल पल मरता है पर जो एक नल एक हो जाए उस दा रोज रोज दा जमना मरना मुक जानदा है उस दा हुक्म अंदर चल के उस दा ही रूप हो जानदा है तो गुरु साह बिना आकरी पंक्त के अंदर फ पिर नाम दे बीज बोई ये ता फिर सब सोजी पहचांदी है फिर जनम बरन दे चक्कर मुख जांदी हैं फिर जम ये बाग की रहे चन तारे हावा सोरच अपने अपने कार्ज होकम अंदर रहके कर रहे हैं मानमी उमें अपने अंदर जोट नो जगा के खोरा दिया पिर नवाद तीरत तप दया दत दान जे को पाम है तिन का मान अक्सर ही देख देहां जद असी किसी तार्मिकस्तान ते तीरत थादी ते जांदेहां ता आ के गवांडियानों भी दस्देहां के असी दर्शन करके आएं यहां ता अग्वों चवा बंदा है के बड़े कहांब वाले हो, तहा गुरु पियारो तीरति जाना, तब करना , जा जीवाति धया करनी, अति दान देना , इस सब करम करके जो फल मिलता है , जो वड़ियाई्य मिलती है गुरु से फरमाद है , यह दा फल,, मान , तेल जिना होंदा है जे को पाव है तिल का मान पाव जो इतार में करम करके मान सम्मान बिल दे है वो सिर्फ एक तिल जिनना ही हुंदा है तिल गुरुप यह बहुत चोटा अनाज़ देक दाना है ता जद सी दान कर देहां द्या कर देहां ता मन खुश हुंदा है कुछ पल मन अनन्द विचाउंदा है पर अगले ही पल से फिर शैतान बन जान दे हाँ फिर विकारा मिज़ फास जान दे हाँ पर जो अनन्द तीरते जाया जाद्यादी करके कड़ी पल लई मिल दा है ये अनन्द जे सदाली बन जए ये अनन्द सदाले भी गुरु प्यारों बन सकता है उसलिए गुरु से फर्मादिहान के तीरत जाना है पर अपने अंदर दे तीरत जाना है अंदर दे तीरत इश्रान करना पैना है गुरु से फर्मादिहान के सोनेया, मन्या, मन कीता पाऊ, अंतर गत, तीरत, मल नाओ बारला मान सतकार पाउंड ली इनसान बार हाथ पैर मार दे है पर जद अंदर सतकार पाउंड दी गाल हुए था अपने आपनू, अपने अंतर नू स्वारना पेंदा है इसलिए गुरु से हम सानो एक बड़ा ही वदिया रादस दी हान जिसरे असी मान दा इश्नान करवा सकते हां, उस दी मैं ला सकते हां, उसनो स्वार सकते हां ओक में उस बारे गुरु से फर्मा दी हान के सुने आ, मन्या, मन कीता पाव पाव जिसने रभी नाम नू गुरु दी बानी रही मान करके सुने आ है फिर सुन के उसनो मन्या है, अते मन्या भी पूरा पाव नल है पाव प्यार नल जिसने रभी गोन गुरु दिया सिख्यावा नू मान दर वसाया है समझो उसने अपने अंतरगत पाव अंदर ले तीरते मल मल की इश्नान कर लिया है गुरु प्यारो जद मन उते गुरुदा शब्द वर्द है ता मन दी सारी मैल आउगण तोप जान देहन, इस्तीरते नातियां, नाम नल तोतियां, मन साफ हो जान देहन, मन दरो मैल पाविकार दूर हो जान देहन ते जद मन दरो मैल दूर होवे, विकार दूर होवन, फिर की को भी होंदा है उस बारे गुरु से फरमा देहन के सब गुण तेरे मैं ना ही कोई वेन गुण कीते पगत ना होई, पगत दा पाव है पगते, जद गुरु दी किरपा नल मान दी मैं अल दूर होंदी है ता विचारा अंदर शुद दा आउंदी है, मान रभी गुणा नल पर पूर होंदा है पर मन प्राप्त की ते किसे भी गुन दा किसे भी ग्यान दा कोई हंकार नहीं करदा बलके मन दा निमरता अंदर रहेंदा है अते केंदा है के हे मेरे मालक इस सारे गुन आप जे दी हन जे में कमरे अंदर पैरी रोशनी मेरी ने सूरज दी है इस रोशनी था सूरज मालक है मैंने इस ही मेरे अंदर जो गुना दी रोशनी पैरी है और रोशनी मालक दी है एक गुन मालक दी हन मेरे नहीं मेरे अंदर रबी गुण आये हन ये रब दी किरपा है ये उसती रहमत है इसलिए है मेरे मालक सारे ही गुण आप दी हन मैं ना ही कोई मेरा कोई गुण ने गुण जिन्नेवी हन आप दी हन अधे एक गुण ही पक्ती दा मारेक हन गुण होवन ता ही पक्ती हो सकती यह पगता केंदे ही उसनु हन जेस अंदर गुण होँन गुरु से फर्मादे हन के बिना गुणा तो बक्ती नई हो सकती यसलिए है मेरी मालक मैंनू अपने गुण बक्षो अपना नाम बक्षो पर कदे वी गुणा दा हंकार ना होँन देना इस तो बाद गुरु से सत्त, सुखान, सदा, मन चाओ, सुआस्त पाव है, जय होए, तो सदा अटल है, आथ दा पाव है, माया, गुरु प्यारो जद मन रब्बी नाम अंदर पेजी जानदा है, निमरता अंदर अंदा है, ता मन दा अकाल पुर्खनाल, अते अकाल पुर्खदी, गुदरत नाल, अथा प्यार पैजन्द है, उसनों हर पासे बस ओही एक नजरी पेंदा है, तक गुरु से बिस पंक्तिराहीं फरमांदे हन के, हे निरंकार जीओ, तुसी ही हर पासे हो, तुह अड़ी सदा ही जय होवे, तुसी आप ही माया हो, आप ही बानी हो, आप ही ब्रह्मा हो, पाव, इस स्रिष्टी नू बनान वाले माया, बानी जा ब्रह्मा तातों वक्री हस्ती वाले नहीं हन, सब कुछ तुसी आप ही हो, आप ह सत्थ हो पाव सदा थिर रहन वाली हो सुहान पाव तुसी सोने हो तो अड़े मन विच सदा चाओ है खिडाओ है सो मन इंज मालक नूँ सलंद है शिफ्ट कर दें जो देख दें उसनों ब्यान दें इस तो बाद इस पोड़ी अंदर कुछ ऐसे स्वाल हन जो जगत दे निर्मा इतनों पूरा जानया नहीं जा सकता क्योंकि इस ता फैला बहुत जादा है अते साधियां बहुत चोटे हैं गुरु से फर्मा देहन के कवण सवेला, वक्त कवण, कवण थित, कवण वार, कवण सरुत्ती, माह कवण, जित होवा आकार कवण पाव केडा जा कोण गुरु से पहला स्वाल रग देहन जो आम ही हर मन अंदर उड़ देहन के और केड़ा वेला सी, और केड़ा वक्त सी, और केड़ी थेत सी, और केड़ा मीना सी, और केड़ा वार सी, और केड़ी रूत सी जदो ए सारा कार पैदा होया, जदो ए ब्रहमंड बनेया, और कदों ते किस दिन बनेया उस बारे इस्वाले गुरु प्यारो इस बारे वाकवा का लोका दी वाकवा का राय हो सकती है पर गुरु सब इस दे जवाब अंदर फरमांदेहन के वेल ना पाईया पंड़ती जै होवाई लेक पुरान अकालबूरुक ने ज़ादे सब अकार बनाया दुनिया नों वसाया इस बारी गुरुस BOY फर्मान देहार के जे गिसे नों पता हुनदा एक कदो बनिया ता ओ जरूर अपने किसे न किसे तार में ग्रंतंदर जरूर धार्ज करदा जवें वेल पाव वेला वेल ना पाईयां पंडती पाव पड़े लेकी विद्वानानू पंडतानू उस वेले दी सार्न पे जद अकार बनिया जे कोई गल पता होंदी ता उस वारे जरूर कोई ना कोई लेक पुराण आधी गरांत अंदर लिख्या होंदा इंज ही मुसलम बारे गुरु से फर्मा दिहान के वक्त ना पाईयों कादियां जे लिकन लेक कुराण पाव जी काल कुराण दी करिये ता गुरु से फर्मा दिहान के जिमें वेल पाव वेले दा समे दा पंडतानू ना पता लगा इंच वक्त दा, पाव वक्त दा, समय दा, कद आकार बनेया, उस बारे काजियों नों मी खबर ना लगे नहीं ता उना ने भी कोई ना कोई लेक इस बारे जरूर लेक देना सी, कोई ना कोई आयत जरूर कुरान अंदर लेक देने सी कि इस वार रोत जा समय अंदर यहा कार जांचगत बन्या इस तो बाद उस वेले दी जो तीजी तीर जोगी सन जो बहुत पहुंची होई सन उना बारे भी गुरु से फर्मा देहन के तित वार ना जोगी जाने रुत माह ना कोई पहला समय बारे गुरु ना दसा कोई नी जानदा वक्त बारे किसे नू नी पता उस तो बाद गुरु से फर्मा देहन के गुरु प्यारों जद जगत बनिया लगबग बहुं सारे तरमन दिहन के ए मालक ने बनाया पहली कालते ए मालक ने बनाया इसनों किसे आवाज जिसनों शब्द वाक्चा बिग बैंग भी किया जानदा है उत्षों जगत दी शुरुवात होई यह ही ता दस्या जा सकता है कि केंज शुरुवात होई पर कदों होई वो केड़ा देन सी वो केड़ी रोत सी वो केड़ा वार सी इस बारे कोई नहीं जानदा फिर वो कौन है जो सब जानदा है उस बारे गुरु से फर्मान दिहन के जा करता सिर्ठी को साजे आप पे जाने सोई गुरु सफर्मादियान किस बुजारत नो सिर्फ ते सिर्फ करता ही जानदा है पावो करता पुर्ख जिसने जगत नो बनाया जिसने सिर्ठी नो साजे जिसने इस जगत नो वाकवा करंगानल शिंगार्या है सिर्फ ओ सिर्जनहार ही जानदा है किसनों कदों साजिया है अप पे जाना सोई ओ ही जानदा है जिसने बनाया है होर कोई ता सिर्फ ता सिर्फ अंदाजे ही ला सकता है पर पूरा सा चता सचा मालक ही जानदा है इस तो बात गुरु सह फरमा दिहान के गुरु प्यार सूर चन तारे किने सारे फोल हरी परी गुदर्द इस जहान अंदर किना कुछ मालक ने दिता है पर इसनों वेखन दा समा सिर्फ ओही कड पूंदा है जा अनंद मानन दा समा ओही कड़ता है जिस अंदर उस दी लगन लग जाये जिसनों कुदरत अंदिर उस ते दिधार होने लग पैंडते जिसनों हर पासे ओ आप नज़री पैंदा है कि इस सारी कुदरत इस सारी कायनात इस सारा चकत ओ सबकुछ मालक आप ही है ओ मन फिर आप कै उटता है करभा मैं किवे तो हड़ी सिफ्ट कराँ मैं किस तरह अकाल पुर्गती वडियाई दसा, किस तरह अकाल पुर्गती सिफ्ट सला, गुन, गामा, किस तरह अकाल पुर्गती वडियाई दा वादन करा, अते किस तरह उस एक नू समझा, जो हर एक अंदर समाया होया है, जो हर एक पासी है, जिस ता वास हर एक अंदर है, इस स्वाल दा बड़ा ही सोना जवाब गुरु सेब नालही फरमादियान के, नानक आखन सब को आखें, एक दू एक सियाना। गुरु सेब फरमादियान के, कैननुता रोज रब्दियां सिफता हर जगा होंदिया हान। हर रोज दारमेखस्ताना ते अकालपुर्ख परमात्मादा गुनगान होंदा है। अति हर कुई एक दूजे तो वद के गयान दिनदा है, अपने आपनो वद तो वद स्याना समझ के अकालपुर्ख दे पेत दिनदा है। केंतु पाव के केंनु ता बहुत लुकाई निरंग कार बारे दस्ती है पर ओ दस के भी पूरा-पूरा दस नहीं सगदे क्योंकि एक मच्छी किंज दस्ते के समंदर किना वड़ा है एक निकाज एंसान के में ब्रह्मंडानु बनान वाले बारे पूरा-पूरा दस सगदा है वो सिर्फ उन्ना ही दस्ती का जिन्ना को अजे जाने है अते जिन्ना असी जाने है वो एक तिल जिन्ना भी नहीं है अकालपुर्क था बहुत ही महान है बहुत दूर दूर तक फैलिया है इसलिए उसने कदों जक्त मनाय उस बारे भी यो खुद ही जानदा है अतिव खुद किना वड़ा है उस बारे भी वो आप ही जानदा है जिवके गुरु साफरमा दिहान के वड़ा साहिब वड़ी नाई कीता जा का होएं अकालपुर्क थे रंग विच रंगया मनता यही कहन दा है कि उस साहिब वड़ा है सब तो वड़ा है उस सब द करता है उसते वड़ाई सब तो वड़ी है होड सारीं वडेंगया हो सगे फिक्क्यां पहेजान दीहान आते इसे जगत अंदर जो भी कुछ हो रहे है उसे हुकम अंदर हो रहे है उसना कीटा हो रहे है आसी कही वार कैद दिहां के रभ ने एक अंडे क्यों बनाये रोख क्यों बनाए जा पैड़े लोग क्यों बनाए कोई चीज वड़ी जा छोटी क्यों बनाई पर गुरु प्यार हर एक दाइच्थे होनदा कोई ना कोई कारण होनदा है ओ कारण सानू हुकम अंदर चल्लिया ही पता लगदा है ता अंत विच गुरु से फरमादियान के नानक जे को अपू जाने अगे गया नासो है गुरु से बनत विच फरमादियान के मनोखनों कुदरत बारे जानना चाईदा है जिनना जानों चंगा है पर जी कोई कहे के मैं पूरा जान लिया है कदे आधर ने पांदा क्योंके गल पामें कुद्रत दी होवे जां कुद्रत नूँ पैदा करनवाले दी गल पामें ब्रैमंड दी होवे जांसुनू जनम देन वाले सिर जनहार अकालपुर्ख दी ना अकालपुर्ख दा कोई अंत पाया जा सकता है ना अकालपुर्ख वलु स जगद दा इंसान मुक जानदा है पर उस मालक दा कोई अंत नहीं उस दी कुदरत दा कोई अंत नहीं जिन्ना खोजोगे उन ना पाऊगे पर जे कोई कही के मानत पाले है तो उस बारे गुरु से फरमांदिहान के ये नानक जे कोई मनुक अपनी अकड़ दे आसरे दे दरते जाके आधर नहीं पांदा पातालां पाताल लख आगासां आगास गुरु प्यारों पिछलियां पोड़ी अंदर गुरु से हमने सनु रभी कुदरत दे बारे बहुत कोई विस्तार ना दस्या के एक कुदरत अकाल पुरिकती तरह बहुत ही वड़ी अति महान है इसनु ना मापया जा सकदा है ना गिनिया जा सकदा है अति मालक दी बहुरंगी कुदरत सामने हर तरह दा लेक छोटा पैजन्दा है हर कलम मोक जान्दी हर स्याई खत्म हो जान्दी है सब गिन्तियां मोक जान्दी है हन सब शब्द खत्म हो जान्दी हन पर अकाल पुरिकत अधि उसने बनाए जगत्दा अंद गदेविनी हुन्दा उस सदा बददा ति फैल तर रहनदा है कोज विद्वान केंदे हैं के जो सिर्दे उत्ते हैं उसनों अकाश किया जानदा है अथे जो अकाश पैरा वाले पासे हैं उसनों पाताल किया जानदा है इस दिनाली जे पुरातन गरंता दिखाल करिये था पाताल वी कई तरह दे हैं कई लोग सत तरह दे केंदे हैं अथे कई अठ तरह दे पर गुरु से फर्बान दे हैं के पाताल ना पाताल लख आगासा अगास पाव के पाताल जा अकाश एक ने बलके लखा ही आकाश दसे जार हन लखा ही पाताल दसे जारन जिते तरह तरह दा जीवन है अते गुरु प्यर इस पंक्ति तूं ऐसी सारे किते ए पुले खाना खा जाए कि ए विचार गुरु सेब दे रहे हन के अकाश लखान नहीं ए ता पहला तो चली आरी विचार नूं गुरु सेब ने साड़े सामने र प्रोड ने बलके असंक हन गिंतियां तो परे हन ता ऐधे गुरु सेब उचार खोजिया बारे फर्मारे हन जो लखा ही पताला दे अकाशा बारे दासरे हन आते उ होर्की की लब रे हन उना बारे गुरु सेब बगले पंक्तियां परमा दे हन के ओड़क आड़क पाल ठके वेद कहन एक वात पाम खोजी सिर्फ अकाश जा पताल नू लखा ने कहरे बलके खोजी जा रिशी मुनी जो मालिक दी कुदरत नू जानर दे चावान हान वो ता कुदरत न अंत पौण दियां बातावी कर दे हन वो अंत लब रे हन वो ता जगदे अखीरले हिस्से नू पाल रे हन पर औरक औरक पाल थके पर ओ पाल पाल के थक चुके हन हार चुके हन तोट चुके हन पर कुदरत न आखरी हिस्सा जा उस ता अंत वो लब ने पाए लबन मिता के में गुरु प्यारे हो अकाल पुर्ग दी कुदर दाता कोई अंत ही नहीं है नालही गुरु से फरमादे हन के वेद कहन एक वाद पाव वेद चार वेद भी एक अल फरमादे हन के बहुत सारे खोजी विदवान जो खोज का रहे हन बहुत लोग त्यान लाके समाधियां लाके भी उस्ता अंत लब रहे हन ते वार वार एक आख रहे हन के लखा ही आकाश हन लखा ही पताल हन ता गुरु से अब इस तुक रहें फरमादे हन के उस प्रभु दी कुदरत दा औरक हद बनना लब दे हो सारे ही ठाक रहे गए हन पर किसे नो औरक न लब या चारे वेद एक गल ही आख दे हन लखा आकाश हन लखा पताल हन गुरु प्यार गुरु से ब इन तुकामबारे अपने की विचार दे रहे हन इस बारे ता बाद विच गल करांगे सब तो पहला जो अगे वाले पंग दे हन उना नोसी समझ दे हन जिना विच एसी तरह दिया कुछ होर विचार हन जिवें के गुरु से फरमा दे हन के सहस अठारह कहन कतेबा असलु एक तात सहस ना पाव है हजार अठारह पाव अठारह हजार पाव एक मत ए कह रहा है के सत अकाश हन एक मत कह रहा है सी के लखा अकाश हन अठे एक होर मत वारे गुरु से फरमा दे हन के वो अठारह हजार आलम गिंदे हन अकाश गिंदे हन जगत गिंदे हन जिते वाकवाक तरह दा जीवन है कौन कह रहे हैं? कहन कतेबहां कतेबहां पाव इसाइमत अते इसलाम आदिक दियां चार तार्मे गरंत कुरान अंजील तोरेत अते जंबूर इना अंदर ब्रैमंड बारे कुछ विचारा मिल दिया हन जैसे विच अठारा हजार जहाना बारे जिकर है इस दिनाली गरु से फरमादे हन के पावे 18,000 आलम हन जहान हन पर इना सब दा असलू पाव मुड एक ताथ है पाव एक अकाल पुरुक है यह जिन्नावी संसार बनिया है यह एक तो बनिया है ता यह जो विचारा हन यह पहला खोजियां बारे विचारा दस्यां फिर वेदा बारे विचारा दस्यां फिर कतेबा बारे विचारा दस्यां इस तो बाद होन गुरु से अपनी विचार साथे सामने रख रहे हन जिस विच गुरु से फरमादे हन के लेखा होए ता लिखी है लेखा होए विनास गुरु से फरमादे हन के पर किमी इसनों लेक़् के अंदर लिकोगे। चोड़ शब्द की असंक शब्द भी छोटा पैजानदा है असंक दा पाव है जो चीज गिने ना जा सके अनगिनत जिस दी कोई गिन्ती नहीं हो सकती उसनों कदे भी गिन्ती अंदर दस्या नहीं जा सकता है इसलिए गुरु सफर मंधियान के अकाल पुरक दी कुद्रदा ल लेखा तदों ही लिक सकी दा है जे लेखा हो सके पावे लेखा ताँ हो ही facility बैठिया ता लेखा कर द्याकर्दे लेखी दा ही विनाश हो जानता है खार थ्माहो जान्द दा है गिन्ती वालिए टारा प 96. यह बहुत फऴि है इह लगातार वदधी ही चली जा रही है इसलिए Guru प्यारे कुद्रत नो किसी भी किंती अंदर लिखे आनी जा सकता इस तो बाद इस पोड़ी दी आखरी तो कंदर Guru करदे नानक वड्डा आखियें आप पे जाने आप। गुरू प्यारों जद कधी कोई विध्यानीये किसे नवई तरतीदी खोज BT तो उसनों किलना महान जा वड्डा किया जान्ध है। यही पहले हुशना नहीं खोज जया, उननों कहां वड्डा कह करतें। Потому प्रूप यह जिसने असंखा जक्त बनाए सोचो और आप किना वड्डा होएगा एक ते गुरु सब्सेब एवी फिर्मादेहन के साधे वड्डे कैनल ये वड्डा नहीं हो जानदा ते वड्डा ना कैनल अकालपृ कुछ छोटा नहीं हो जानदा वो जैहोजिया है वो हो जै ना छोटा केंटे चुरांगे ना किसे नों मारे बोल बोलांगे बस अपने राए तुर्दे रहांगे तो गुरु से फर्मादियान के हे नानक उस साहिब वड़ा है अते वड़ी है उस दी कुदरत जिस अंदर असंका ही ग्रह तारे मंडल लो कादिहन अते वो आप किना वड़ा है इस बारे सिर्फ वो आप ही जानदा है आप पे जानए आप वो आप ही जानदा है वो किना वड़ा है गुरु प्यारों होर कोई इस बारे दस भी नहीं सकता कि वो किना वड़ा है क्योंकि उस दे बराबर गुरू प्यारू इस पौड़ी दी विचार अंदर एक होर चोटी जी विचार जोड़ना चांदा है जमें के गुरू से हमने बाणी अंदर भी फर्माया है कि जो ब्रहमंडे सोई पिंडे जो ब्रहमंड दे अंदर है वो साड़े अंदर भी है जमें बार कई सारे अकाश हन पाताल हन इंज साड़े अंदर हजारा लखा अकाश पाव चंगे विचार हन लखा ही पैड़े विचार पाव पाताल भी हन इस्तिनाल ही हर रोज साड़े मन अंदर हजारा लख का विचार चल्दी ही रेंदिहान पर वेद पाव ग्यान वाली वात ये हैं कि जी एक तात नाल पाव एक अकाल पुर्ख नल जुड़िया जाए साड़ा मन सुदर जानदा है अंदर दी मैल दूर हो जानदी है आते जो भी माड़े लेख खांदा जो लेख साड़े बने हो इस सदा एकनू त्यांदा है उस एकनू जो साबतों वड़ा है जिस वर्गा होर कोई नहीं जो सब्दा दाता है जो सब्दा करता है करता पुर्ख है साला ही साला एती सुर्थ ना पाईया साला ही पाव जिस दी सिफ्थ सलाह किती जानदी है पाव अकाल पुर्ख जगदा दाता सिर्जनहार उस दी वड़ियाई उस दी सिफ्थ सलाह दिनरात होंदी है हर्था होंदी है उसनों वड़ा वड़ा कहके सलाया जानदा है उसने ग गवनाध्यदोन को करने लगता करने स्यफित्य अधर्व किया थैंठ्या। जा अकाल पुर्क नो याद करना वेरत है ता इस दे जवाब वेच गुर सब एक बड़ी ही प्यारी पंक्ति साटी नार साजी कर दो ही फिरमा दिहान के ठीक है कि उसनों पूरा नहीं जाने जा सकता ठीक है उस दा अंत नहीं पाए जा सकता ठीक है असी बहुत छोटी जई गागर वरगी हाँ अते अकाल पुरक एक डूंगी समुंदर दी तरह है ठीक है कि इस गागर अंदर समुंदर पूरा नहीं समा सकता पर समुंदर अंदर था गागर समा सकता पाव के गागर असी जे समुंदर अंदर पाद ये था उस अंदर भी उस दे अंचा जान दे हन समुंदर आ जान दा है कुझ एसी तरह दी उदा रणनल गुरु से बगे फर्मान दे हन के नदियां अते वाह पाव है समुंद ना जानिया है वाद पाव है वैन पाव नदी नाले गुरू प्यारो नदी नाले निकल दे समंदर अंदरो हन फिर काफी सफर तै कर दे हन अते इना दी मंजल एननी दूर तै करन तो बाद फिर समंदर ही हुंदी है समंदर विच पहुंच के ही इना दा सफर पूरा हुंदा है जो नदी नाल कि उसता ही रूप हो जाएदी है वो अपनी यह संती मिटा दिन्दि है उन्गुरु प्यार्यो नदिया जो सुमुंदर विच मिल दिया हान उस सुमुंदर दा अन्तान नहीं पासकती पर उस अंदर समा के उसता हिस्सा था हो सकती ऑसते होकमन्द रह के अनन्दता मान सकते हैं कुछ एसे तरह ही जो मानराब नो वड़ा वड़ा कहनदा है जो उसे अन्त बारे नहीं जान पानदा पर उसे दी कीती हुई कोई भी कोशिश बेकार नी जादने क्योंकि जिन्ना जादा मानराब वाले पास से लगदा है उन्होर अकालपुर्ग दे न अन्त नहीं पाया जा सकता पर अन्त विच समायत जा सकता है ठीक है चोटी जी गागर अंदर समंदर नो नहीं पाया जा सकता है पर समंदर अंदर अंदर नहीं पाया जा सकता है गागर ता पूरी पूरी समंदर नाल पर सकती है जमें के गुर्बानी अंदर विया है सर्वर मैं हनस है हनस मैं सागर हंस विछ पूरा सागर नहीं आ सकता पर सागर ता हनस वीच आ सकता है ज़़ो हंस सागर वीच समाब जानना त olduğ के चोती स्मुंदर वीच समुदर वच झापिछा है पर मिलन तो बाद उस समंदर तो वक्रे नहीं जाने जाने पाव नदिया नाले समंदर विच समा जाने हन उना दी वक्री होंद खत्म हो जाने है तिमेही सिफ्ता करन वाले मन अपने साई मेच एकमिक हो जाने हन उना अंदर फिर कोई पेज नहीं रहनदा वो भी उस्ता ही गुरूप हो जानदे हैं गुरूप यारो इस तो बाद एक हो और बड़ी ही प्यारी उधार नल गुरूप सहब समझारी हैं कि जो मन जो पगद पाव जो रब दा प्यारा रब नल एक में को हो जानदा है उसको किस तरह दी दौलत होंदी है उसको किस तरह दा खजाना होंदा है पर उस तो पहला गुरूप यारो दौलत विच भी फर्क होंदा है असी उसनों अमीर केंदे हैं जिसको बहुत पैसा हुए तान दोलत हुए पर गुरू सेब उसनों अमीर केंदे हैं जिसको गुना रूपी तान दोलत हुए खजाना हुए जिसको गुना रूपी तान दोलत हुए खजाना हुए जिसको रभी नाम दी दोलत हुए जरूरी नही कि उसकोल दुन्यावी पैसा है जा नहीं जे उसकोल नाम दा खजाना है तो उस वरगा होर कोई अमीर ने उसकोल जो खजाना है उसकोल जो खजाना है और दुन्या दे होर सब खजाने नालो मेंगा तेक कीमती है जो वरतेयां वददा है कदे करदाने इसलिए गुरु सेब इस फिर्मान रही करपा करदेहन के पावे कोई बहुत वड़ा अमीर होई किना अमीर एना अमीर के उस मुंदरादावी शाह होई मालक होई अथे एना अमीर के पहाड़ा जिननी उसको लगतान दोलत माल होई पर रहो जए शाद मन अंदर जे रब ने ताओ कंगाल है गुरु सेब इसलिए पहाड़ा जिड़ा तन माल खजाना है ओ उस पगत दे सामने कुछ भी नई जिस पगत दे मन विच्चों कदे रब ने पुलिया गुरु सेब कीड़ी दी उधारनाल समझा दिहन के कीड़ी तुल ना हो वड़ी जे तिस मनो ना विस रह पाव वड़े वड़े राजे महराजे जो समंदरा दे बाच्चा हन जना दे मेल दोलता नल परे हन ओ कीड़ी तुल ना हो वड़ी ओ एक निक्की जै कीड़ी दे तुल भी नही हन पाव उससे बराबर भी नहीं हैं जेकर हे अकाल परक जियो उस कीड़ी दे मान विचो तुसी ना विशरो गुरुप यारो कीड़ी दिया हो भी बहुत सारे उधार नाउं कुरुबानी अंदर रहें हैं कीड़ी दे मेंट कीड़ी दे निमरता हलीमी बारे बहुत कुछ जैगा है कीड़ी जिसता पार नादी बराबर होंदा है जो हवाद एक बुले नल उड़ जांदी है पर कीड़ी मेंटी होंदी है कीड़ी लीडर है अपने तो वद पार चोकिए अपने लई मेंट करती है कीड हलकी है इन जी ही पगत भी रब दा प्यारा भी हलका होंदा है पाव उस अंधर भी किसी तरह दा कोई विकार कोई बुराई खोब में हंकार आदी वाला पाव अउगना दा पार नहीं होंदा गुरु प्यारू एथे एक गल त्यान दिन वाली है जो असी कई वर देखी होएगी के वड़ी वड़ी अमीर लोग भी संता महात मामा दे पैरा विच आ बेंदी हन के सली बेंदी हन की संत पगत उना तु जा होंदा है जो साड़े को नहीं होंदा हो की है वह रब दा नाम उस तब प्यार उस दे नाम दी दोलत गुणा दी दोलत जिसनों जिनना वंडो उन्ने वड़ी है जिननी जादा उसकुल होंदी है वो उन्ना हूर अमीर होंदा है गुरु प्यारे उसकुल अमीरी होंदी है र कभी हुकम अंदर रेंदा है, कदे हंकार जाँ खुशाम अंदर नहीं होंदा, इसलिए गुरु सहाँ विस्तो करें फर्मादे हैं कि समुंदरा दे शावी, जिसकोल पहाणा जिननी दोलत है, ओ उस कीडी दे बरापनी, जिस कीडी दे मनो रब ना विसरे, जिस दे मनो कदे अ अकालपुर्ग ना विसरे, अंत ना सिफ्ती कहन ना अंत, सिफ्ती पाव सिफ्ता दा, गुरु प्यारु अकालपुर्ग नल एक होया मन देखदा है, कि अकालपुर्ग अंदर था ब्यंत ही सिफ्ता हैं, जिनना था कोई अंत ने, जिमें किसे इंसान दी जिए सिफ्त करनी ह पाव किसे भी इंसान दे सर्थ कुछ जोच इने मुक दे कोई वड़ा नी ते वही सथ करतार भी पाव उस कालपुर्क नो किना चंगा चंगा काओ वड़ा वड़ा काओ उस दे किने वी गुणची दे करो उस दे नाम नो याद करो ना ही उस दे नामा दा कोई अंत है ना ही उस दे सिफदा दा कोई अंत है अते ना ही अंत है कैन दा प गुरु दे शब्द नल जुड़िया रेंदा है तद दिन एहो जई भी फिरांदी हन जद दिन छोटी लगदी हन पर अब एद्धा लगदा है जब समा बहुत काटे दिन बड़ी थोड़े ने पर उस दी सिफ्त उस दा गुनगान उस दा नाम अज़े बहुत पे आए अज़े में बहुत पिछ्छिया मन करता है कि होर गुनगान करिए होर जानिए होर उस दा जुड़िये पर गुर से फरमादे हन के अकाल पुर्क दे गुना दा कोई हद बना नहीं है सिफ्ता करन नाल भी उस्ता नहीं पैसकदा कथनी द्वारा भी उस्ता नहीं पैसकदा क्योंकि उस्ते गुना अनन्त हन उस्ते असिफ्ता भी उन्त हन उस्ता नाम भी उन्त है ता इस तो अगे रबनल एक होया मन होर की कुछ देखता है उस बहुरिगुर से फरमादे हन के अन्त ना करन है देण ना अन्त जिस मानिदी लगन एक न लगी है जिसने अपने अंदर उस्ते गुना दा चानन कर लिया है और उस्ते कुदरत नो वेक वेक कहराण हों दै के वा मेरे साहब किन्ने खोब सूर्थ है आप दी कुदरत जिस्ता कोई अन्त ने इस कुदरत अंदर ना उस्ते नाम दा कोई अन्त है ना उस्ते पैदा किते जियां दा कोई अन्त है ना आकाशी तार्यां दा कोई अन्त है ना ही पैदा किते ग्रहां दा इना सब नो पाव इस कुदरत नो इस ब्रेमंड नूँ इना तार्या नूँ जिन्ना भी देखो उनने होर ज़्यादा देखो नूँ रहे जन्दे हन एतना खत्म होन वाली हन अधे सब तो खासकाल जो अकालपुर्ग अंदर है कि कोई भी ग्रै कोई भी जीव कोई रोक जा कोज भी पैदा करन तो पहला उथे उस अब कुछ पहला ही पैदा कर दिन्दा है जिसे दे सहारे ओ जीव जाओ पतार जिऊंदा रहे से कि जमें जियोले साह, हावा, पानी, खुराग आदी दाता अकालपुर्ग पैदा करदा है ता गुरु से फर्मा दे हन के अकालपुर्ग दी रचना दा कोई अंत ने अते ना ही उस तिया दाता दा कोई अंत ने है उस तिया दाता दा अनमूल हन उस वर्गिया ना मुकन वालियां दाता हैं जीव मौक जान दे हैं पर ओ देनों कदे पिछे नहीं हड़ता हूस दाता ने मुक दियां तैस तो बाद गुरु से फर्मा दे हैं के अंत ना वेखण सौनन ना अंत पाव ना वेख्या अकाल पुर्ग दा अंत पाया जा सकता है ना सुन के गुरु प्यारु रब दा प्याराँ जो रब ना एकमिक है जो उसता हिस्सा है जो समुंदुर दा हिस्सा हो चुका है ओ जान जान दा है कि मैं वेखण वी तक किन्ना को वेखण जिन्ना वेक दहां उता सारी कुदृत्त एक पृतिशत हिसे वनी उसी कुदृत्त इस्तो वी कही गुणा अपार है बेंत है भेंत हैं जिससा कोई अंतनी आते सुनने नाल भी कित्थे कानरज देहां सुन सुन के भी उस्ता अंत नहीं पेंदा बलकि उस बारे जिनना भी सुनो जिननी भी बारी कता आदी सुनो उनना खोड सुनन नो मान करता है ते रबी गुणगान भी था उस वरगा ही है ना मुक्न वाला कदे ना कतम होन वाला इसलिए गुरु से इस तो करहें फिरमान देहन के वेखन नाड जा सुनन नाड भी उसता अंत नहीं पाया जा सकता उता ब्यांत है इस तो बाद गुरु से फिरमान देहन के अंत ना जापैं क्या मन मन्त मन्त पावसला गुरु प्यारो एता सब जान देहन के वो जानन हार करत बार मना दिया जानता है साधे मना अंदर क्या हो जा विचार हम। उस तो lag भी वार क्या भी जानता है। कई अंधाज़े वह लाई जानता है करेगा कि वह वह किया करेगा। यहrese है। वो अकाल पुर्ख ही जानदा है वो कुझ करन लगया किसे दी सला नहीं लेंदा इसलिए गुरु साह फर्मादिहान के उस अकाल पुर्ख दे मनवेच केड़ी सला है इस गल्दा भी अंत नहीं पासकदा अंत कोई पावे वी तक कि में पावे इसलिए गुरु साह फर्मादिहान के अकाल पुर्ख ने कुझ भी बनाओन तो पहला किसे दी सला नहीं ले अकाल पुर्ख ने आप ही अपने सलाह नाल मन मनत नाल सब कीता अत अग्य वी जो करेगा उस ता पता सिर्फ उसनों ही है किसे खोर नहीं पाव उस ते मन अंदर की है इस अंत भारे वी कोई नी जानता है इस तो बाद गुरु साह फर्मादिहान के अंत ना जापैं कीता आकार अंत ना जापैं पारावार आज गल देखो नहें मिलदा है कि इक बरामांड किन नो को वड़ा ए, किनने को साल पहला बने है, इस नो लब हे आ जाता है पर होन तक जिन्ना को भी जाने है उतारेट दे एक कण जिन्ना भी रहें गुरु साहपता फरमा देहन कि उस्ते बनाएदा लेखा ता किता ही नहीं जा सकता मनुख जरूर अपने वलो केंदा है कि मैं जान लिया है पर जात होर अगे जानता है ता होर बहुत कुछ बनाएदा है जिन्ना लबो उन्ना होर बाकी रहे जानता है पावस्ते खुद्रत अपार है ब्यानता है बहुत दूर दूर तक फैली होई है तो गुरु साह फरमा देहन कि अकाल प्रुख ने जो जगत बनाया है इस ता अंत नहीं पहा जानता जो जगत साधिया अखा सामने है इस तो कई गुना होर जगत इस तो अगे विहान इसलिए उस ते सिर्जे दा कोई अंत नहीं अते नहीं अंत है उस ते पारावार दा पावना उस ते अकार दा अते नह उरार दा ते नह पार दा अंत पाया जा सकता है इस तो अगे गुरु ना पाए जा अक्सर देखा जान्द है कि बहुत लोग अकाल प्रुक दे अंतनु जानाना चौन देने उस्ती कुदरत दे अंतनु लबना चौन देने हर कोई अपने अपने तरीके नाल अंत दी पालवेच है पर अंत लबन वाले दे हाथ हो सकता है कि होर ता बहुत कुछ जे पर अंत उना दी हतने आनदा गुरो शह फरमा दे हन कि अंत लबन ले के ते पाव बहुत लोग बिला दे हन बिलिक दे हन तरले लें दे हन पर अंत लब्यांड़ाता की अंत पाव Actal prze Gd उस्ती हत बने लब्यांडबं़ितक कि में ना इस पार दा पता लगदा है ना उस पारदा तेरे किमें कोई अंत पासकेदा है गुरु सेब फिरमा देहन के एह अंत ना जाने कोई बहुता कहीं है बहुता हुए एह अंत पाव जो अंत मनोख लबना चोंदा है वो लब्या मीनी लब्दा ना वड़ा वड़ा क्या मिलदा है ना पाले मिलदा है ना हद बने दी पाल कीता है ना सिफ्थ कीता है गुरु सभड आ भी फिर्मा कि जीओं जेओं एक अलग आ कहीओं वड़ा ए कि वड़ा है ओक्ला वे शुप प्र हो वड़ा प्रतीजी खोंखियों अ-शंक ch admitted वारे कुछ हम उसक इस हांए इंज ही गुरु से फर्मादिहान के पामे बहुता बहुता के ये वड़ा वड़ा के ये पर हर वड़ी आई भी उसके छोटी है गुरु प्यारू असी सिर्फ उन्ना ही वड़ा उसनों वेक पामांगे जिनने को साड़ी अजे बुद्धी है उस तो वादनेन इसलिए पुरुकता साड़ी सोच समझतू किते वड़ा है किना वड़ा है उस बारे अग्ये गुरु से फर्मादिहान के वड़ा साहिब उचा थाओं उचे उपर उचा नाओं अकाल पुरुकते वड़पुने दांत उसती हद बने दांत उसती कुदरत दांत उसती गुना दांत न मालक सिर्फ आप ही वड़ा ने, बड़ा साहिब उच्चा था, पाव सिर्फ ओ आप ने, बलके उस ता टिकाना, उस ता थाओं, उस तों भी वड़ा है, उस तों भी उच्चा है, महान है, गुरु प्यारेो, उस दी कुजरतना, जगतना, कोई अंतने, उस सब तो महान थी पास करता है, यह वड़ाई, जगत बनाउन तो भी उच्ची है, आते एना ही नहीं, इस सब उच्चे तो भी कुछ होर उच्चा है, उक्ची है, उच्चे उपर उच्चा नाउं, पाव सब तों उच्चा है, उस ता नाउं, उस ती वड़ाई, उस ता नाम, उस ते गोन ज तो भी उच्चा है आते उस उच्चे तो भी उच्चा है उस ता नाउ इस तो बाद गुरु से फरमा देहन के ऐसा कौन है जो इस उच्चे नू जानन वाला होंदा है एवड उच्चा होएं कोई तिस उच्चे को जान सुई पाव इस उच्चे नू सिर्फ ओही समझ पांदा जा उही जानन वाला हो पांदाँ है, जे कोई उस जड़ा कोई वड़ा हूए, गुरू पयारू ऐसा होर कौन है जो इस तरह दे जगत नो बना सके, अधे बना के फिर आप अंदर वस सके, ऐसा कौन है जो लखा तरह दे जी पैदा कर सके, अधे उना लखा अंदर ही क्रोणा पातरा रांद रांग ग्रुप पैदा करें अते हर कोई एक दुझे तो वकरा होए पर सब वकरे हो के भी एक देनाल पुरो होना गुरुसया फर्मान देहन कि कोई ऐसा वड़ा ने उस दी वड़ा ईनो उस दी अन्त नो उस दी उचाई नो कोई नी जान सकता इसलिए पर दा कोई होए, पर उस वर गयता बस, वो ही है गुरुसर फरमा देहन के, जेवड आप जान आप आप, पाव के अकाल प्रुख सिर्फ आप ही जानदा है कि ओ किड़ा वड़ा है, किथे किथे उसता निवास है, किड़ा वड़ा उसता नाम है, उस समुंदर देख, तुपके जन्नावने जिस्ता कोई पारावार ने, फिर असी उस दह अंद किमी पा सकती है, पर हाँ, एक काम जो हर कोई कर सकता है, वे कि उस दे अंत लब्बन दे पिए ना पज़े, बलकि उस नाल एक हौन दे पिए पज़े, उस अंदर राच में चे ज लगे उसता हिस्सा हो जावा उसता अंग हो जावा एहोजी कर्मकरंद पिच्छे पज्जे क्यूंकि उस एक नल एक होया ही पता लगदा है कि अंत नो लब्भाता नहीं जा सकता पर अंत विच्छ समाया जरूर जा सकता है समंदर नो पूरा था पूरा मिन्या जा अपने अंदर पाया था नहीं जा सकता पर उस दे गुणा नो अपने जिन्दगी नल पार के थोड़ा बोथ समंदर दियां बूंदा नो मान अंदर वसाया जरूर जा सकता है उस ता हिस्सा होया जा सकता है तो अंत विच गुरु से फरमा दिहान के नानिक नदरी कर्मी दाद गुरु से फरमा दिहान के इसे पिछे ना पजो कि उस ता अंत पाले ये बलकि उस ती नदर साड़ेते हो जावे मेर हो जावे एह गरमा पिछे जाए ये पाव के सिर्फ एही ना करी जाए कि इस मुंदर पाव अकाल पर किन्ना वड़्ध है जिन्ना महान है जिन्ना धुंगा है बलके इस अंदर शलांग भी लएगे डुब की विलएए, बिना अंदर जाया माननू अराम ने मिलदा बिना अकाल पुरक नाल एक होया उस दे गुण अंदर ने बस दे उस दे अंदर जाया ही मनटिकदा है अनान द बैजदा है इसलिए गुरु साफ फर्मादेहन के हिना अनक हरे एक दात मेर दी नजर नाल अकाल पुरक दी बक्षिश नाल मिल दी है तो उस दी बक्षिश दे पारतर बनिये उस दे नाम नल जुडिये उस दे गुना नुमान अंदर वसाइए ता जो असी भी एक दिन उस एक नल एक होके जीवन मनुर्थनों पूरा कर सकिए तनवाद बहुता करम लिख्या ना चाए करम पाव बक्षिश गुरू प्यारू अकाल पुरक दे जे करम दी काल करिए बक्षिश दी काल करिए ता दुनिया ते ऐसा कोई ने जिस उत्ति उस दी बक्षिश ना होए हर कोई किसी करम नान निवाचय होया है हर एक जो उस दा करम है जिस दसना होए कि उस दा करम किन्ना है किन्ना आती है जा किन्ना महान है तन गुरू से फर्मादियान के बहुता करम पाव करम बहुत ही वड़ा है किन्ना वड़ा जा बहुता कि उसनों लिखन वेचे लियाता नहीं जाआ जाओ कि लेक अंदर लियाना वी चाओ ता नहीं लिख सकते नहीं दा सकते कि उसनी बक्षिश किन्नी महान है तो गुरू प्यारो ऐती एक सवाल भी पैदा होंदा है कि ओ अकाल बुर्ख जो सब तो वड़ा है जिस्ता करम वड़ा है जो सब नो दाता दिन्दा है कि ओ वी इंसाना मांग कुछ दे के कुछ वापस लेंदा लोब रखता है कि उस अंदर भी कोई इच्छा है ता गुरू से बिस्ति जवाब विच फरमा दिहन के वड़ा दाता तेल ना तमाए पाव के ओटा दाता है वड़ा दाता सब तुँ वड़ा दाता दातार अते उस अंदर तेल जिन्नावी तमाए पाव थोड़ा ज्यावी किसे तरा दावी कोई लालच नहीं है लालच कि मैं ज्येक किसे न्यों कुछ दे रहां तो उसने बदले विच मैं नूँ कुछ चाहिता है नहीं ओ साधी वांग नहीं है कि कुछ दे कि बदले विच कुछ मंगे गुरु पयारी ओ अकाल प्रुकता सब्दा दाता है जरा सोचो जो सब उनू सब कुछ दे रहा है जिस पासो सब कुछ आ रहा है जिस तो सब कुछ पैदा होया उसनू किसे चीज दा की लालच इसते उल्ट उसको लोता असी गोण लेने हन असी संतोक्त रहना सिकना है उसते दार्थों पता नहीं साडे वरगे किन्ने हर रोज किन्ना कुछ मंगते हन जिमके अगली पंगते हैं दर गुरु सहा फर्मां देहन के केते मंगेöß जोध अपार केते पाव कई जोध पाव योदे सूर में गुरू से फरमा धियान के अकाल पुर कोल केते पाव अंगिन्त जोधे दात मंग रहे हन योदे गुरू प्यारू की मंदेहन ओ योध शक्ती दी ताकत मंदेहन लड़ाई विचे जित होवे ऐसी कला मंग देहन के अन तो पाव कि जिसकुल बहुत ताकत है जिसने पिछे बहुत सैना है राज है सब कुछ है ओवी मालक देदर तो मंग देही रहें देहन अते सिर्फ योदे ही नहीं होर वी बहुत हन जो बहुत कुछ मंग देहन जमेके ईस देहन जो पिछे हैं जो सिर्फ मना अंदर हुदा है जो सिर्फ मालक जानदा है जहां उसको लो मंगन वाला ता गुरु प्यारी होन तक जो गुरु सेम ने समझाया वो एक एक दातार है जो बहुत कर्म वाला है बहुत बक्षिशाँ वाला है सबनों दातान दिन्दा है जिसता कोई अंतने अति उसको लो दातान लेड़ वाले वी ब्यांत हन कोई अंतने इसतो बाद होन उना बारे विचार है जो दातान प्राप्त कर रहे हैं पर उप्पो के में रहे हन उना बारे गुरु सेम बग्गे फरमान दे हन के केते खप तुटह वेकार खप पाव खपना खप तुटह पाव खप खप के नाश होना गुरु प्यारों एक गल याद रखे के दात रब सबनों दिन्दा है जिवन ले साग, कान ले पोजन, पीन ले पाणी इस तो इलावा जो भी कुछ है पाव जरूरत तो जादा जो भी को सानू मिलिया है उस तो साड़ी असल पर खुंदी है जिवन जे साड़ी कुल बहुत कुछ है चंगे पदार्थ हन, नाम है, हरशाय है ता इस हालात अंदर असी के में मौ विकारा तो दूर रह के मालक नाल जुड़े रहंदे हैं इस साड़ी पर खुंदी है जिवन के इस पंकते अंदर गुरु साफर मांदे हैं कि जीवने मंगिया बाव ते मिलिया भी बहुत हर एक शय मिली पर शय पाके हंकारी हो गया कुरुदी हो गया कामी हो गया ता उसनों जो मिलिया उस ता कोई लापता ना लासके आ उल्टा इना अंदर खपन लग पया विकारी बन गया गुरु साफर मांदे हैं कि कई जीव उस ते दातना वर्त वर्त के विकारां विचे ही खप खप के नाश होंदे हैं पावजोग जमिलिया उस अंदर ही खपन लग पय अते उस अकाल पर कुनों बोल गए इस उलावा होर वी जीवां बारे अग्ये गुरु साफर मांदे हैं जमिके केते लै लै मुकर पां है केते मूरक खां ही खां है पावब्यंत जीव ऐसी हैं जो अकाल परक्तों पदार्त प्राप्त करके खाई भी जान दे हैं पोगी भी जान दे हैं अते खा पे के मुकर भी जान दे हैं अते कई ऐसे मूर हैं जो सिर्व खाई ही जा रहे हैं उस्तियां दातानों वर्ती जा रहे हैं पर कदे शुकर विच आके ए नहीं आगते के हे मालक आपता बहुत तनवाद है जो आपने सानो इस सब भक्षिया गुरु प्यारो तानवाद करनाल ना असी छोटे हो जादे हाँ ना अकालपुर्क वड़ा हो जादा है उता है ही वड़ा उसनों किसे तरह दावी कोई लालच ने बलकि जद असी तानवाद कर दे हाँ शुकर कर दे हाँ शुकराना कर दे हाँ ता अंदरो निमरता नल पर दे हाँ हलीमी नल पर दे हाँ असी मालक दिया दातां दी कदर करन वाली बन जादे हाँ पानी बचाउन वाली बन दे हाँ हवा साफ रखन वाली कुदरत नों बचान वाली बन दे हाँ ना केस नो विकाडन वाले ता जो मन हर विले शुकर विचरेंदा है शुकराने विचरेंदा है ओ मन संतोकी हो जानदा है सबर वाला हो जानदा है अते जो बेसबरा है उस बारे गुर से फर्मान दियान के ओ मिलिया दाता नो पोगी वी जानदा है ते खापी के मुकरवी जानदा है तक गुरू प्यारो गुरू सहीब ने सानो उस मानवारी दसे जिसनो सब मिलिया हर एक दात मिली पर सब पा के मालक दतार नो ओप पुल गया अते नाल ही दातां पिछे लगके पदारतां दी बेकदरी केती अते खुद विकारी बन गया इस तो बात गुरू सहीब हर उस मानवारी फरमान देहन जैसनो कुछ भी ने मिलिया पर फिर भी शुकर विचा है जमें के गुरू सहीब फरमान देहन के केतियां, दूख, पूख, सद मार, ए, पी, दात, तेरी दातार पाव एक ओ मन हन जिराने दातां दी कदर न की थी अते दुझे पासे ओ हन जिरानों जरूरत तो इलावा होर कुछ भी नी मिलिया बलके जिन्दगी विच सदा दुख मिलिया, पूख मिली ती हमेशा जिन्दगी विच कोई ना कोई मार मिली ही कद़े कोई मार कद़े कोई पर उन्हानों एक चीज एक दाथ मिली उसी रब दानाम उसता प्यार जिस कारण उन्हानों दुक भी दुखना लग्या भलके उस्ती दाथ हे लग्यां उनानों पोकवी पोकणा लगी बलके उस्ती दाथ ही लगी असे इतिहास विच बहुत सारी इतिहास प्रसंग पड़ी हन जित्थे सिंगानों दुखवी चलने पे पोकवी चलने पे पर उनाने इसनों मालक दी दाथ समझयाग। गुरुप यारों साधे विचो बहुत ही ऐसी हन जिना कोल जद बहुता होए ता रब पोल जादी हन अते जी थोड़ा होए ता रब नू उलामेद जादी हन पर जिना नू समझ आ जादी है कि सुक दुखता जीवन दा अंग हन ये हरे एक त्यान हन ता ओ दुख सुक अंदर जा किसे भी हालात अंदर कदे भी रब नू नहीं पुल दे बलके दुख नू उसनी दाद समझ के चोली पौन दी हन जे पोख दिती है ता इसनू उसना होक्म समझ दी हन गुरुप यारों संसार अंदर वी ऐसीयां बहुत सारीयां उदार नहान जाद उना नू पहना जिन् रॉक्स लम देखा की अे दुक है अन्हा देखा की ऐवि दाद है औनह दुक नू दारू बना लिया धुक नू हथ्यार बनाके जिंदगी दी भाजी नू जित्याता गुरुसळण दी हन के कितने ही ऐसे जीवाण जनानू दुकते पोखmeter मार पेंदी है पर ऐसी मार नू ध रब्दी दात मन दे हन, रब्दी बक्षिश मन दे हन, साधा शुक्र विचरें दे हन, इस तो बाद कुरु से फरमा दे हन के, बंद, खलासी, पाने, होई, होर, आख, ना सकें, कोई, गुरु प्यारु दातां ता हरे एक नूं मिल दे हन, पर जित्थे कुछ ऐसी हन, जो लैल के, मुकर जान्दे हन, जा जय नहीं मिलिया, ता अनव में दिन्दे हन, उतится, ओ मानवी हन, जयरा नूं जय बहुता मिलिया, ताह भी शुक्र विचर विचर hadn सुक्र वीकराने, पर स्वाल यह नियू है, कि जो शुक्र विचर похож이죠, जो शुक्राने, विच विक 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 देता है इस स्वाल दे जवाब अंदर गुरु से फरमादे हन के ओ शुकराने विच इसलिए नहीं क्योंकि ओ बंदना विच हन विकारा विच हन लोब हो में हंकार आधि विच फास के दातार नो ही पोल गी हन पर जिनाने रब दे नाम नो उस दे गुणा नो मन अंदर वसाया जवे गुरु भियरु जद पंचुम पात्चा जिनु तत्ती तवी थे बठाया गया ता उते गुरु सेह ने उसनो दोखने किया ना ही कोई मसीबत बलके फरमाया के ये भी उस दापाना है अते तेरा पाना मीठा लागे ता जिसनु पाना समझा जाए पाव खुकम समझा उसली दोख पूक कवी उसली दापना है पर ये उसनों समझ हानदा है जो बंदना तो आजात हो जानदा है गुरु सेह फरमा देहान के विकारा दे बंदना तो खलासी शिर्फ अकानम परुक दे पाने विच्चतुरिया ही मिली है अते हुकम ये फैना पाने तो बेना खलास सिदा कोई हो तरीका कोई होर मिलुक नहीं दा सग्दा पाने विचे तरुंत विकारा दो श्रकाएंदा कोई खोर वसीला भी हो सकता है तो इस तो माद गुरू साहा फर्माद देहन कि यह कोई खायक कच्चा मन एदसनदा जतन करें कि विकारों तो चुटन दा कोई खोर रावी है तो ओ होर किसे नू कुछ दसे जाना पर आप एक जरूर जान लादा है कि मैं जो रस्ता चुनिया है ओ गल्त है इसवाई करमकार तो कुछ नहीं ओ जानदा है कि जितने आवी मैं रहां चुनिया हैं जिनना वी मैं चूट बोले हैं उसनाल मैंनों मूधी खाने पई पावशर मिंदगी चकने पई गुरू प्यारों असी वी आजकल बहुत देख देहां कि जे दुखा तो बचना है जै किसी वी रोग तो मार तो बचना है त बंदना तो चुटन दा रस्ता एक है वहाँ पाणा वहाँ होखम गुरू साप्यारों पाणा है जो बंदना तो चुटन दा होर रस्त दे हन उना नूं अंत मू दिखानी पेंदी है इस तो बात गुरू ? अपि जान अपि दे आख हैं से पि किय पाव की इस जकत अंदर सिर्फ ओही नहीं जो दाता लेके मुकर जांदी हैं ना शुकरी हो जाने हैं बलके इत्धे अक्ष हैं से पीपाव एगल अक्षण वाले भी केई के हन पाव बोत हन केड़ी गल कि उस दातार दा सदा सदा शुकराना है जो सानू दाता बख्षता है आप पे जाने ओ आप ही साधी हैं लोडानों जानदा है आप पे दे है आप ही भाता दे जाना है गृ privacy शर्जण हाता ऐसा सुजान है कि उस साड़ह जनम तो पेना साड़ह रैन ली तरती, जीनने, साथ खान पीले सब कुछ पैदा कर दिनना है होर ताँ होर साड़ह साथ ली बोछ सारे लोग वी दिनने द है ता इस तो बाद अंतलिया तुका अंदर गुरु से अब सब तो वड़ी दात बारे चानना पांदे हो फरमा दियान के जिस नो भक्षे सिफ्त सालाह नानिक पातशाही बातशाह गुरु कहरे उसानों जिन्दगी विच बहुत कुछ मिलता है बहुत दाता मिल दियान पर सब तो वड़ी दात की है कि जिसनों बहुत सारी दौलत मिली ओ दात वड़ी है जा कोई राजबाग मिलिया ओ दात वड़ी है जिसनों पोकदुक मिली ओ वड़ी दात है जा बहुत सुक मिलिया ओ वड़ी दात है नहीं, सब तो वड़ी दात है, उस्ते नाम दी दात गुरु सैफर मा दियान के हेलान के जिसनों अकालबुरक अपने शिफत सलादी दात भखषता है अपने गुन भखषता है, नाम है ओभी सब तो वड़ी दात है अते ओ मनोक समझो पाधशाहां दा पाधशाहा है गुरू प्यारियो इस दुनिया अंदर बहुत सारे पाधशाहां पर सब तो महान ओ है जिस्ते मन अंदर रब्ती सिफ्तसला है उस दा गुनगान है इस तो वटी होर कोई दात नहीं हो सकती अमुल गुन अमुल वापार पाव अकाल पुरुग दे गुन अमुल खन अमुल हन इना दा मुल नहीं पैसकता कोई वी चीज जा पदार्थ इस सामने रख के यह नहीं दस्या जा सकता कि इस चीज इस दे बराबर है जा एनने पैसे दा अकाल पुरुग दा कोई गुन है नही रब्भी गुणा दा किसे भी चीज पदार्थनल मुकाबला कीता ही नहीं जा सकता इससे लिगता जना दे पल्ले रब्भी गुण होंदी हन उनानू गुरु सैब अमीर कहन दी हन उना कुल होर कुछ होवे जाना पर जद अकाल पुरुग दा नाम उसते गुण जमें द्या, जरम, प्यार, मिठास, निर्वैरता, संतोग, सबर, सच, आद, होवन दा ओ राजी होंदी हन बादशा होंदी हन तो गुरु सैब फरमांदी हन के रब्भी गुण अमुल हन अते अमुल है इसता वापार, पर वापार करना किते हैं कितु गुण लेने हन, कितु मिल दी हन त लिसाए इही जवाप है कि वापार है गुण, आते गुणा अदा शाह है, गुरु जम्या के गुरु आदी हन बादिव पर्ढ़ के कमाना थेवी जवी गुरु सैब दी बादिनों समय दे जाने हाँ, पढ़ दे जाने हां, तर्यादी होले करके गुणा न Gen SoftDr पंक्ति अंदर फर्मान दे हन के अमुल हन अकाल पुर्ख दे गुन अते अमुल है वापार इस दे नाल ही गुरु से फर्मान दे हन के अमुल वापारिये अमुल पंडार पाव के वापार तां अमुल है ही पर ओवी अमुल हन जो इनादा वापार करदे हन पाव मन अंदर वसौंदे हन ओ नाम दे वापारी और अभी गुणा दे वापारी वी बड़े अनमुल हन अते नाल ही सच्छी पाशा फरमान दे हन के अमुल पंडार गुणा दे पंडार रभी नाम देखा जाने एवी अमुल हन गुरु प्यारो रब दाता एक एक गुण अमुल के बड़ाई कीमत तो परे है अते जरा सोच के देखो जिसकोल गुणा दा पंडार होए जिसकोल अमुल हन उस देखा जाने अकाल पुरक्ते गुणा दे पंडार इस तो बाद गुरु सफरमान दे हन के अमुल आवे हैं अमुल ले जा हैं पाव जो मन सद्गुरु को लो इना गुणा दा वपार करना हों दे हन ओ वपारी मन भी बड़े अमुल हन अते जो सिर्फ लैन ही नहीं आँदे बलके चोड़ी परके गुण लेके भी जानदे हन। ओवी अमुल हन। अमुल खन अदे इस तोक दे इस तरह वी अर्थ होंदे हन। जमें साड़े वर के कई जीविस हैं साहरं दरांदेने। चार दिन तर दिते रहनदेने खांदे पींदेने ते अंत्य स्वाः होके चले जानदे हने पाव बिना मनोर्थ पूरा कीते हैं तो चले जानदेने एह हो जा जीमा। व्यर्थ हैं पर जो अकाल पुरिग दे गुण कमानदे हन। जो रब नन एक होन ले आना अमल है सफला है गुरु प्यारु जो रब नन एक मिक होके जान दे हन जो जिन्दगी दा मनोर्थ पूरा करके जान दे हन गुन लेके कमान दे हन उनन दा आना भी सफला है गुरु प्यारु असी रोज देख देहां कि किन्ने लोग रोज मरते हन पर याद किसनों रखे जन्द है याद उसनों ही रखे जन्द है जिसने माननों एक नर जोड लिया है सच नर जोड लिया है रब नर जोड लिया है सिर्फ उसनों ही याद कीता जानदा है जिसने साचदी रात तोर के अपने जीवन नों सफल कीता है तां गुरु से बिस्तो करें फर्मान दे हन के अमुल कहन ओ जो गुणा दावा पार करन लियां दे हन गुरु प्यारो ओवी अमुल्य हन जो गुणानू रभी गुणानू सद्गूर्धी बाणीनू पड़दे हन अते ओवी अमुल्य हन जो सर्फ गुणानू पड़दे ही ने बलके मन अंदर बसंदे वी हन अथे उस तोंवी अमुल पाव अमुलक ओ हन जो अमुल पाए पाव जो प्राप्ट कीते गुनानू अथे जेसे देगुण हन अकाल पुर्क नू प्यार करनवाले हो जन्दी हन जो उससे प्रेम मेच रंग हन ओवी अमुल हन अथे जो उस अकाल पुर्क विचलीन हो गई हन, जो अपने आपनों उसंदर समाच चुकी हैं ओवी अमुलक खान इस्तो बाद रब दी एक होर अमुलक विदान बारे तरम बारे गुरु से फर्मादे हैं के अमुल तरम अमुल दीबान इते तरम दा पाव है नियम कनून अते दीबान दा पाव है कि चैरे जिते कनून राही फैसले होंदे हैं तां गुरु से फर्मादे हन के अकाल पुर्गदा तरम कानून भी अमोलक है अते अमोलक है रभी दरबार गुरु प्यारे हर ओ देश जित्थों दे लोग अते राज करने वाले राजे भी कानून दे कदर करन उसनों मन्रन तां ओ देश खुशखाल हो जान दे हन अते जिस द देश अंदर कनून कुछ ना समझा जाए ओदेश कदी तरक्य नहीं करदा इन्जी ही जो रभी कनून है यहर देश प्रांद ब्रहमंड चन्द सूरज एतोधा की हर एक मन उत्ते चलदा है पर इस जगद अंदर एक साड़े तो स्वाए हर एक चीज खंड ब्रहमंड पशू प देश आ रहे हां क्यों क्योंके ऐसी तरम तो उल्ट चल पेंदे हां थे उल्ट चलने हां जो फल मिल दे हां उस दे नतीजे साड़े अंदर ले दिवान अंदर नालो नाल ही मिले ज़ान दे हां सो गुरु से फर्मांद हैं कि जो शरीर रुपी खेत अंदर बूआँगे ए रबी दिवान दा अमुल तर्म है के उस बीजी होई दा फल आप ही खाना पेगा जवे शरीर नो माड़ा पोजन दिये ज़ा माड़े विचार दिये ता उस शरीर ज़ा मन विकड जन दा है बिवार हो जन दा है इसलिए आओ मन अंदर चंगे बीज बोईए रबी नाम बोईए ताजो सानों फल चंगे मिल से गंता गुरु से ब इस तो कराई फरमांदी हान के अमुल है अकाल पुरुगदा तर्म अते अमुल है अकाल पुरुगदा दिवान के चैरी नियादा कर तिनाल ही गुरु से फरमांदी हान के अमुल तुल अमुल परवान पिशली तो कुनों नाल जोड़दी हुई गुरु से फरमांदी हैं कि तरम अमुल है दिवान अमुल है अथि फैसला करनवाला तुल पावतुला तकडी वी अमुल है अथि तकडी च पैनवाला परमान पावतुलन वाले बट्टे वी अमुल है गुरु प्यारों साथियां तकडियां ताम विका आती ओधे वट्टे बड़े अमोलने उनानू कोई मैलने उस साड़े कीते होई कम्मानू नालो नाल तोली जांदेने उना दे तोलन अते फैंसले अंदर कदे उकाई नहीं आउंदी हो सकता है सानू कदे गदाएं लगे के रब दे फैंसले सही नहीं हन पर समालंगियां पता लगदा है कि उस दे फैंसले वेच कोई पोलने इसी साड़े कीते करम ही साड़े राधा रोडा बन गए जे साड़े राधा रोडा नहीं बने ता जो रा असी बने उस राधे तोरियां होर केंगया नू ठेड़े लगे इस विचारनू गुरु पयारे होर समझनते विचारन दिलोड है तक गुरु से फिर्मान दिहान के अमुल है तर्म अमुल है दिवान अते अमुल है तुल पावतक्रित अमुल है वट्टा परवान इस तोगे गुरु सेब करपा कर दिहान के अमुल बक्षीस अमुल नीसान गुरु प्यारु असी पिछली पोड़ी अंदर ब्य अते एमिल है निसान निसान दकाव निशान चिन जा कोई निशान गुरु पयरों जी देखना हुए है कि जूसे अत्ति कोई Zentनिशान निशानी है उस सब्सक्राइब ते शक्रेंछाइuben बलकि उस तदा गुंगान होंदा है, उस ती विचार होंदा है, उसता होक्म अंदर चलता है, गुणा न्ड़ी होंदा है, जिमें ओ चलाये, उवें चलता है, ये निशानी होंदी है, जिसते बक्षिष होंदी है, तो और स drainage फर्मादियान के, रबी बक्ष अमुल है अते अमुलक है उसते निशान जिस मन ते उसते नाम दा बक्ष शान दा निशान लग जाए ओवी अमुलक हो जानदा है इस तो बाद गुरु से फरमान देहन के अमुलकरम अमुल फुरमान करम दा शब्द जोड़ पावे तिन अकरादा है पर इस अंदर पूरा संसार समाया हुए जवे जब जी सहीब दे अंत वे जाके जद पांच खंडा बारे विचार आएगी तो उते साच खंड तो पहलना जो खंड आंदा है जो हिस्सा आंदा है ओ है कर्म खअट पाव जद रभ दा करम हुदा है ता मान रभ शांज चनाल एक हो पांदा है उस शांग पंदा है तक गुरू पहले जो चट्रकराई करम आइक होज कार्म ये से खंड शार अंदर चलिया ही रब दी, जिंदगी दी, अते अपने आप दी सोजी आंदी है, एह हुकम बड़ा ही प्यारा है, मिठा है तो गुरु साथ फर्मान देहां के, अमुल है उस्ता करम, अते अमुलक है उस्ता फर्मान, गुरु प्यारो करम भी उस्ते ही उन्दा है, जिसनों उस लाएं, जवें के जब जी से विच पहला असंख वाली पोड़ी आएंगा, जिते मालक नूँ उस्ती कुदरत नूँ असंखा क्या आते, अंत विच गुरु से वने फर्माया के, असंख, असंख क्या भी, उस्ती असंख ता था पेद नहीं पाया जा सकता, इन जी ही अंत न सिफ्ती वाली पोड़ी अंदर भी गुरु से वने फर्माया के, पामे कि उस्ती किसे भी वस्तूजा पता रदा कोई अंत नहीं, पर अंत अंत क्या भी, उस्ता अंत नहीं पाया जा सकता, इसे तरह अमुल पोड़ी अंदर भी गुरु से फर्मान देहन के पामे, ओ आप अ है। अमूल हन उस्ते गुण है उस्तह त्रम दवान फर्मान अदिशा हो और आप पर उसदी अमूल लगतानों आख आख के भी सारे स्याने, सारे ग्याने यांतनू खार जान दे हन, रै जान दे हन, पारो किनना अमूल है ये नहीं जान पान दे हुआ। किस किस स्याने ने रब्द अमुल पुणे नू जानन दी कुशिश कीती है आखह, वेद, पाठ, पुरान, आखह, पड़े, करह, वक्यान पाव अनिकात आर्मी गरंद जिमें वेद, पुरान, आधगांदे, पाठाराही, पंडद आखदे हन, उस्तियां बाता पांदे हन, गुणादी विचार कर दे हन पर विचारां करकर के वी उस दा अमुल पुणा नहीं लब्या जा सकता है इस तो इलावा आखह, पड़े, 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 लिखे, विदवान वी, व्याकरण समझन वाली वी रभी गुणादा वर्नन कर दे हन हर एक बोली इंद रुस्ति सिफ्ट कर दे हन, पर सब करकर के वी उक किनना अमुल है, इस दा अंदासा नहीं ला सके इस दे नाल ही गुरु से फरमांदे हन के विचार हन, पक्तिकार हन पर कोई भी ये जानने सकया कि वो किनना अमुल है, गुरु प्यारु कोई दसे भी ता किमें दसे, क्योंकि उस दे बराबर दा कोई होए, फिर कोई दसे कि वो अकाल पुर्क एनना अमुल है, पर उस वर्गाता होर कोई है ये उस वर्गाता अनेक का ही इसर पावशिव अते अंगिन दही से जोगी वी रब दे अमूल गुना दा वनन करते हैं इस्तों इलावा अकाल पुरिक दे पैदा कीती हुई ब्यन्त बुद्ध पाव महातमा बुद्ध वी उस्ते विडियाई आगते हैं उसने गुनादी बात पान दियान कि ओ किनना अमुल है उसने दाता किनिया अमुल खान उना बारे विचारा कर दियान पर ओ किनना अमुल है इस था अंत कोई जान नी पाया इस दे नाल ही गुरु सेब किरपा कर दियान के आखे हैं दानव आखे हैं देव आख्खे हैं सुरनर मोनजन सेव अई नहीं आख्खे हैं दानपाव बुरे विचाराँ वाले दानव मनवी जो कदे रबनू याद ने करदे ओवी एक दन था कहार के रब दे गुण याद करदे हैं उस दी विचार करदे हैं अते देव पाव जेसे अंदर रब्बी गुण हान ओवी अकाल पुरुग दे अमल गुणानू आख्थी हैं इस तो इलावा आख्खे हैं सुरनर पाव देवत्यां दे सुबाव वाले नार मनुक अते मोन जान पाव मनी लोग मनेश्वर लोग अते सेव पाव सेव के जान आधी अनेका ही तरह दे पकत आधी रब्बदा गुणान का रहन रब रब का रहन पर रब रब की त्यामी उस दा अंतनी पासगे ना ओ किना अमल है एदा सगे एन नही नहीं गुरुण सार्बगे फरमान दे हन के केते आखे हैं आखन पाहें केते कैं हैं उठ उठ जा हैं पाव उक्त मिसाला तो इलावा रब केते आखे पाव किन्मे होर जीव अन ते आख रहे हन इस तो इलावा आखन पाहें पाव किन्ने होर आखनना जतन कर दे हन अधे केते कै कै उठ उठ जाये पाव किन्ने होर आख आके उठी चले जारे हन संसार तो चले जान दे हन पाव किन्ने रब्दी गुनानों गागा के चले गए अधे किन्ने अजगारे हन अधे आउन वाले समय वेच भी किन्ने खूर अमुल गुनादी विचार करने पर कोई भी उस्ता अंत ना जान पाएगा कोई उस्ती अमुल लगतानों ना जान पाएगा क्यों क्यों कि इसी समुंदर दी एक बूंद वर गी हा अधे ओ एक वड़ा ब्रहमंडी समुंदर है एन नहीं एक होर बड़ा प्यारा विचार कूर सब नार ही फरमादी हान के एते कीते होर करेह तां आँख ना सकें केई के एते पाव जो एन्ने होन गिनाय संत महातमा देव दानम सोर नार पक्त आधी जिन्ने भी मालक ने पैदा केती है ते जे एन्ने अकाल बरक होर पैदा करदेवे एन्ने होर पैदा हो के तेरी सिफ्वतशला करण तेरी गुराण उयाद करण गुन-गान करण तां आख न सके पाव तावी उना कहियां विच्चों कोई भी उसकरतार दी अमुल्क तावाले गोन पूरी तरा आख के नहीं दसकेगा पामेज जिन्ना पहले से होन हन अते होर होन के उन्हें होर हो जान फेर भी मिलके सरजन हार बारे पूरा पूरा ना जान पान की तह अंत विज गुरु से अब स्वाल कर दे हन के फिर ऐसा कोन है जो उस दे अंत नो जान पाएगा इस सवाल दे जवाब विज गुरु से फरमा दे हन के जेवड पावें तेवड होए नानिक जाने साचा सुई पावस दे गुणा नूँ असी पूरा पूरा नहीं जान सकते क्योंकि साड़ी शाल बहुँ छोटी है तर्थित लागी तागी ती ग्रह तक है प आप ही जानदा है क्यों गुल जानदा है क्यों किन्न आमल्ह इस बारे खूर कोई नहीं जान सकता गुरु सेब। वो किन्ना वड्डा है किन्ना महान है किन्ना अमुल है यह सिर्फ वो सच्चा मालक आप ही जानदा है होर कोई इस बारे नहीं जान चकता ता एसी उपलिस वालदा जवाबते नाल ही गुरसा भी एक गल होर साफ कर दें कि जी कोई कहे कि मैं जानदा है क्यों किन्ना वड्डा ह महान है तो उस बारी गुर्विगार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्व गवारा शिर गवार लिखा जन्द है, जो अपने आपनों बड़ा चतर कहन दा है, जो कहन दा है कि मैं अकाल प्रिक्दा अंत जान लिया है, उसती खीमथ जान लिया है, उसनु गुरु साहब मूर खा करी हैं, गवारा सिर गवारा करी हैं सो दर किहा, सो कार किहा, जित बह सर्ब समाले समाले पाव समालना, सो दर किहा पाव ओ दर कैसा है गुरु प्यारु ये सवाल वाला किहा नहीं, अस्चर्च वाला किहा है हैरानी वाला किहा है, कि हे मेरे प्यारे अकाल पुर्क जीओ, वाह कैसा सोना आप जीदा दर है किना प्यारा मन मोहक आप जीदा कर रहा है जित बैह जिते बैठके है मेरे पाशा सर्ब समाले सारणू संबाल रहे हो सब देख रे कर रहे हो गुरु प्यारो रबदा कर किते हैं गुरु सेब दिवाने सानो वार वार समझा दी है कि उस मालक दाकारता हर पासी है जिते देखो उते है अते जह साड़ी वेखन वाली आका है ता देखो अपने अंदर ही देखो उसना असल कार उसना मंदर साड़े अपने मनदे मंदर है जमेकर गुरु स्बूर्बान अंदर फर्मा देहने के काया महल मंदर कर हर का जिस इस महराख की जोत अपार पाव के काया ये महल है मंदर है, हर्दा, एक कर है, रवदा, इस अंदर ही उसने अपनी जोत रखी है, कैन तो पाव जो भी शरीर मालिक ने बनाया, पावे मनोक, पावे कोई भी जीव, ग्रै, कांड, ब्रैमन, सब अंदर उस दा वास है, ता उस दा कार, ता हर पासी है, हर मन्च है, पर साननों पावे दिखना ने यहुदा, ना देख पान कारनी जिंदगी पारी दुक बनी होई है, अति जैसे लो देखना आजाए, ओ अनन्द नल पर जयनदा है, ओफिर हर मन अंदर उसनों वस्ता देख लेंदा है, उस दा कर हरस्था बैजरी पई जयन दा है, ति जैस लो देखना वाजे नाद अनेक असंखा केत आवन हारी केते राग परीश्यों कहियन केते गावन हारी गुरु सब किर्पा कर दे हन के जमें अकालपुर्क आप बहुत वड़ा ते महान है यह उसता दर्वी महान है उसता करवी वड़ा है जिते एक नहीं के ते पाव अनेका ही तरह देवाजी नाद राग ते रागनियां वजरेंगे हन अते असंका ही इननु वावन हार पाव वजावन वाले हन संगीत कर हन अते सिर्फ संगीत खार ही नहीं वावन हार ही नहीं गावन हारे वी हन पाव राग सयत गावन वाले रागी वी हन रब्दी उस्तत अंदर नाद गावन वाले शब्द गावन वाले रब्दी उस्तती करन अक्रिंवी दोफिए इंद आ हैं पर ये सारी गान्वाली कोण हैं उन्हां बारे अग्षे विचार ज Öyle परने पानी भैसंतर राजॆ लिख जाजने हैं लिकर लिख तर्म वीचारी कवißt很好 जैंद में अग्रो गुरू पियारियो गाणदार तर तो सेर्फ संगीत न अलगानों ही नही पाँ पावज़न नदे भिंत है। 100 जमें गवंध। हमझें गानदानों है ultimate चलताई गुरू पयारि व फिंतzlichण। सारे खुकम अंधर हन उसे गोंगा रे हन जि में गावय है पावन पाव हवा पाणी बैसंद्र पाव अगनी वी तोह न पावकाल पुरकनों गारे हन उससे खुकम अंधर चल रहे हन हवा पाणी अगcription पदार्थनाली सारा संसार चलता है, एक तों तक इस शरीर भी इस सहारी चलता है, जी इस सारे मूल तात ही, हुकम तो पठक जान, ता सारा चक्त मुख सकता है, पर इस चलते हन, हुकम अंदर चलते हन, इक गौंदे हन, अते इंज ही है मेरे दाता, तेरे द्वारे थे, तर्म अते चित गुप्त जो एक लेखा लिखता है तो दुझा तर्व अनुसार फैंसले करता है इस सारे ही मालक ते तरते खड़े गाउंदे हन उस दा गुनगान करते हन गुरु प्यारों गुरु सहीब ने बहुती साफ साफ फरमाया कि जिसनों असी वड़े वड़े करके जान दे हैं बड़े उच्चे करके जान दे हैं ओवी सबतों उच्चे सिरजनहार अकाल पर अगे हत जोड़ी खड़ी हन इसलिए गुरु सहीब सानों सिद्धा सिद्धा अकाल पर खनल ऐस स्वारे गावें इंद। इन्दासन बैठे देवतयां दर नाले पावे आकालपुर्क जी देवियां शीवत कि ब्रह्मा जो तेरे सवारे हुई हन वह व्य प्रवी तानो ही का रहे ह Clin camarya andjem नहीं कई इंद्र इंदासना inventory पाव हैं इंदर दा आसन तक्त ता इंदर दीवता समेट आसन दे बैट तो हड़ी दारते तो अनो सला रहा है पाव बैठे किती हैं पर मन अंदर सिफ्त सला है मन अंदर करनो पशान के अकाल पुर्गदी सिफ्त सला हो रही है पाव जो भी कुछ बैदा कीता है जो सवार्या है जै जिसनों बनाया है उस सारी दे सारी ही अकाल पुर्गदी ही सिफ्त सला कर दी है पाव वड़ा सिर्फ निरंकार है बाके निरंकार दी बनाई रचना उस तो छोटी है सब अउंदी चांदी रेंदिहन पर उस सदा स्थेर है उस सदा अटल है उस सदा रेनवाला है उस सब तु उच्चा है इसलिए उस उच्चे नाल जुनना है इस तो बादकुरी से फरमा दिहन के गावे हैं सिद्ध समाधी अंदर गावन साध विचारे गावन जती सती संतो की गावे हैं वीर करारे पाव के सिर्जिन हार नो हर कोई गार्या है सिद्वी गार्या हैं पर सिद्धा दी गांदा टंग है समाधी उस समाधियाना के रभी गुन कार्या हैं अतिसाद जन्वी कार्या हैं उन्हादा गांदा टंग है विचार उन्हाने रभी गुणादी विचार करकर की अपने आपनों साध लिया है, सुधार लिया है, एक एक इंद्रेनों अकाल पुर्क दे होकम विच्चरना सिखा दिता है, इसे नारही गावन जती, जती पाव जिसने अपने अंगा ते इंद्रेयां ते काबु पाले है, जो अखा पाव सत कमान वाला वन, जा दाने मनुक, जा उच्चे आचरन वाला, इस सती वी उस अकाल पुर्क दे ही गुन गारे हैं, इस तो बाद गुर्ष्या फर्मा दे हैं के, गावन पंडित पड़न रखी सर जुग जुग वेदा नाले, गावह मोहणियां मन मोहण सुर्गा मच प्याले, जुगा जुगंत्रा तो पंड़त अते रखी सर पावरीशी मुनी आदवी गारे हन, के में गारे हन, वेदा नो पड़ पड़ के, विचार विचार के, समझ समझ के गारे हन, विचारे हन, अते गावना किसली अकाल पुर्क नल चुड़ने, ता गुरु से फर्मांदे हन के पंड़त रखी सर वी इकदी ही सिफ्तसला कारे हन, अते गावे हन, मोहनिया, पाव माया, मनानों मोलैन वाली मोनी, जिसनु इस्तरियां वी क्या गया है, इसनु सुर्गा, पाव सुर्ग, मच पाव मात लोग, पेयाले, पाव पाताल लोग वी इसने सब्समे हन, मोन वालिया, मोन या वी अकाल पुरुक दे, गुनद गांदियाँ गुरु प्यारे, जिसनों कोई मोंदी मोले, कोई माया मोले, और पावे किसे दो, लोग विच हो बी उसनों पंड नहीं किया जा सकता, क्योंकि पंड विकारा तो उताया हुंदा है, माया तो नलेप होंदा है ते दुझे पासे जो सबनों मौंदी है पाव माया ए पावे सबनों मौंदी है मौ लेंदी है पर ए अकाल पुरुगत है नजरा मुचे बुरी नहीं क्यों क्योंकि ए खुकम अंदर है जमें सब अंदर जैर है ता एक कोई बुराई नहीं यह उसी पशान है यह उस अंदर मालक ने पाया है अधि अज उसे जैर तो लखा लोक का दिया जाना मी पच्छ दिया हैं तो यह जो माया है उस ते हुकम अंदर है यह तो ओ ही काम कर दी है जो मालक ने हुकम किता है पर असी उस ते हुकम तो बागी हो गए है इसलिए ओ काम कर कर दो बाद गुरु से फरमा देहन के गावन रतन उपाए तेरे अट सट तेरत नाले गावह जोद महाबल सूरा गावह खानी चारे रतन पाव केमति बदारत जा रतन उसनों भी कहा है जो देवत्याने 14 रतन कड़े था रतन उसनों भी कहा जांदा है जो हीरे मोति जा बहुत केमति बदारत होन पर इन्हाश सबनों पेदा करने वाला अकाल पुर्क है गुरु से फरमा देहन के रतन जो आप जी दे हुपाई हुए हां पेदा कीती हुए हैं आथे नाल ही ऐढ़ात तीरत आवह आप दे चलाए चल रहे हैं आप दे बनाए पैदा होए हैं एवी आप दे हुकम मंदर हन इस तो इलावा जो दे महामवली सूर में आदेवी आप जी दे ही गुनकारे हन एन नहीं नहीं खानी चारे पाव अंडा जियोर मुडका अते अपने आप उग जानवाली जीव जन्तु दे सारी कुदरत जो चारे खानीयों तो पैदा हुई है इस सारी रच तस अनु लगता है कि हर कोई आप उपना जीवन जी रहे हैं कोई माडा है कोई चंग है पर जाद गुरु पाशा जगद नो देखते हैं तस सारे ही उसते हुकम अदर चल दे देखते हैं कोई उस तो बार नजर नहीं आउनदा इसलिए गुरु सफरमादी हैं कि ना कोई उ हो गया पर पगद हमेशा होकम अंदर रहके आनंदनाल पर्यार एंदा है इस तो बाद गुरु सफर करपकर देहन के गाव हैं खांड मंडल वरपंडा कार कार रखे तारे से तुद नो गाव हैं जो तुद पावन अरते तेरे पगद रसाले गुरु सफरमादी हैं कि मंडल ते वरपंडा पावसारी श्रिष्टी जो आपती बनाई होई रचना है इस सब वी आपनों ही कारी है आप देही हुकम दीप पारना कारी है नालही गुरु से बिस पोड़ी दी एक बहुत प्यारी सिख्या साठी नाल साजी कारे हैं कि गौन नू ता हर कोई कार्या है खांड, मंडल, वरपंडा, पाउन, पाने, बिसंतर, सिद, साध, पंड़द, इसर, ब्रह्म, इंदिर, आद, सब गाता बहुत रहे हैं पर गौना उनादा ही सबल है जो अकाल पुर्क नू पाज है अपने पाने ता हर कोई सियाना है पर है अकाल पुर्क जो असल विच्ता ओहो तो आडे प्रेम विचरते पगद हन जो तहानू गौन दे हन पाव उनादा ही गाना सफल है जो अकाल पुर्क नू चंगे लग जान दे हन जो अकाल पुर्क नू पाज आन दे हन उनादा ही गाना सफल है उनादा ही आना सफल है इस तो बात गूर साब एवी नाल ही फर पाव एक गणिया नहीं जा सकता कि अकाल प्रिक नू गान वाले त्यान वाले कि विचार कर सकता गुरु प्यारियो एक पाच्छा जिदी हलीमी है निमरता है जो एवाग फर्मारिहान इस तो बाद गुरु से फर्मा देहन के सोई सोई सदा सच्च साहिब सच्चा सच्ची नाई है पी होसी जाए नजासी रचना जिन रचाई सोई पाव ओ ही ओ अकाल पुर्क ओ निरंकार ओ जो सदा सच्च है सदा सच्चा है साहिब सदा सच्चा है सदा थे रहे अते साच्ची नाई पाव ओ आप सच्चा है उसी वड़्याई भी सच्ची है सदा अटल है अते अकाल प्रुक जिसने रचना नो रचया, जिसने जगत नो बना के आप उस अंदर वासा गीता, उस जगत बनन तो पहलना पाव जद कोई ने सी, ओधम वी ओ है सी, हो सी, पाव ओधन वी मजूद है ते सदा रहेगा, इस तो इलावा जाए नजासी पाव ना वो जमदा है नाव मर्दा है, उता सदा से, जह सदा रेगा, इसलिए जो सदा रहन वाला है, उस्ते ही गुणगाने हैं, उस्ते ही सिफ्टसलाह करनी है अते उस्ता दर एन्ना प्यारत सुन्दर है, जो कदे खत्म होन वाला नहीं है, उसते बनाए जीव, उसते दर ते पाव सारी जगत अंदर उस्ता गुनगान करे हन, किड़े-किड़े जीव हन, गुरु से अब अगली पंक्ति अंदर फर्मादे हन के, रंगी, रंगी, पांती, कर-कर जिन सी माया, जिन उपाई, कर-कर वेखें, कीत आपना, जीव, तेसे दीवडे आई, अकालपुर्ग दि माया, देखो, उसते जपन वाले भी उसते बनाए हन, वकवक तरानाल, वकवकरंगानाल, वक्वक पांती, पावकिसमानाल, किछी जिन सा उसने पैदा कीते हैं ते सिरlift सबनों पैदा ही नहीं कीता, बल्यकि पैदा करके सबनों, अकालपुर्ग संबालदा है उधर कैसा है तागरू सहाफ हमां देहान की उधर बड़ा ही सोना है इस सारा जगत ही उस्ता कर है रंगा-ै दे जीव पांती पांती दे जीव क्यी तरह दे जिंसा जगत अंदर पाव उस्तिक र अंद्रघार्ण जेते बैट Academy 222 असा उनुण संभाल दा जिस अंदर सारा जकत आ जानदा है वो वड़े तो वड़े खड़ अंदर भी है अते निक्के तो निक्के जीव अंदर भी इसलिए उस ती सिफ्त सला जिन्नी कीती जाए थोड़ी है ता आखरी पंकते अंदर गुड़ सा फरमा देहन के जो तिस पाव है सोई करसी हुकम ना करना चाहिए सो पात शाह शाह पात साहिब नानक रहन रजाए पाव जिन्ना भी कुछ बैदा कीता है सब उस ते हुकम अंदर है इंज नहीं हो सकता कि कोई उस ते हुकम तो उपर हो जाए जा कोई अपना हुकम चला के कहे के मैं ही सब कु तो ठीक नहीं कीता इंज नहीं इंज कर नहीं गुरु से फर्मादियार के जो अकालपुर्ग नो पौंदा है वो ओह ही करेगा अते किसे जीव पासों अकालपुर्ग अग्गे होकम नहीं कीता जा सकता उसनों यह नहीं किया जा सकता के इंज नहीं कर इंज कर पाव ओह ही करे का उस अक्य की सिधा होकम ने चल्दा वो अकालपर्क पात्षा है पात्षावां दावी पात्षा है नानक जीवानों उस ते राजा विच रहना है फबदा है मुंदा, संतोख, सिरम, पत, चोली, त्यान की करें, विपूत, कानविच मुंदरियां जोगी लोगता की अचकल बहुत सारे नोजवन में बड़े शौक नलपांदेहन सोने दिसले पर जे स्वहपण ते सियान पहार शिंगार चलोगी होंदी ता अच जहार कोई सोना ते सियाना होंदा पर गुरु से फरमादेहन के असल जो मुंदर है ओ किसे पदार दिने बलके संतोख दी है जे इस गोण रोपी मुंदरी नोँ पावसंतोख नो मन अंदर पाया जाए ता मन की तन की पूरी जिंदगी ही सोनी बन जाएगी क्योंकि साड़ा असल शिंगार ही गुनहान ओ गोण जो सत गुरु जी दी बानी रही मन ग्रैन करदा है गुरुसया फरमा दियान की जोगी तु कण चथा मुंदरा पालीया पर मन ऐ मंदरा तो सखना रहे गया पहला मन नों संतोख दी मुंदर पुआ लदे सरम पत चोली पत पाव पतर tentan जो जोगी हाथ चफड़ता है आ तो चोली जो गालips पाकरि पूदा है दर दरते जानदा है गुरु से फरमा द्यान के तू क्यों दर दरते पटगदा है क्यों एकदा दर ने मलदा क्यों तू उस एक नो मन अंद्रवसा के सच्चे रबनान नी चुटदा ऐ पाई अकाल पुरकनेता किर्थ करनी दसी है पिख्या मंगनी नहीं इसलिए असल पातर जा चोली जो गल्च पाई है वो कपड़े दी जा खपर दी नहीं बलके मेनती होनी चाहिए दी है सर्म पाव मेनत नू चोली बना सर्म नू पातर बना अते त्यान की करे विपूत विपूत पाव राक जो जो जोगी लोग पिंडे ते मलदे हैं ए राक जा पसम जादा तर शम्शाना विचो लई चाहिए इस ते बहुत सारे करन हैं जमें आले दो आले दी बुराई तो जो पसम जा विपूत त्यान दी विपूत किसता त्यान तर अकाल पुर्खता उसते गुना में चे त्यान ला उसती शिफ्त सला मन अंधर टिका जिनना वद त्यान इस पास से वान लगेगा उनना जल्दी मन विकारातों बुराईतों दूर हुंदा जाएगा जद एक वार त् लोड नई रहाचांधी ते गुरुस्या फरमा दिहा न के हे जोगी तु संतोखनू अपनियों मुंद्रा बना, मेनत नू खपपरते चोड़ी बना, अधे अकाल पुर्खत त्याननू, श्वाबना, अधे स्त्याननू मन अते मल एन नही नही नाल ही गुरुस्या फरमा दि खिन्था पाव गोधड़ी, जोगी चुपाटी पुराणी कपड़े श्री इर्थिपांदी है, उसनोग गोधड़ी आखया जान्दा है, गुरु से फर्मानति हैं कि जोगी बनना सोखा नी, जे कान चे मुंदर, हाथ चे पातर, गाल चे चोली, तान ते खिन्था पागी जो वी मौत याद रहन दी है काल याद रहन दा है ओ पोलक एभी माड़ा का मनी कर दा आते वो सदा अकाल नल पाव अकाल पुरख नल जुढ़े रहन दा है कोवारी, काया, जुगत पाव जोंक मौन दी जुगती की मनी जान दी है ताननों शोद रखना किसी दा हाथ ना लग जाए किसी दा जूठा न खादा जाए पाव खान, पेन, रैन, सैन, आद वेच पवितर ता रखनी एवी जोग दी एक जुगत है पर गुरु से फरमादियान के शरीर नो जिन्ना मरजी साफ रखो इसनों ता रोज मैल चड़नी ही चड़नी है शरीर साफ कित्या कदे पवितर नहीं हो जादा हाँ, मन जरूर पवितर खो सकता है हत किसे नो शोहे ना एपवितर दाने बलके हत माड़ा काम ना करन एपवितर दाने जीब माड़ा ना बोले, कन बुरा ना सुरन एप मानदी पवितरता है ता इंज शरीर नो कुवारा रखना है पाव मान नो विकारा तो बजा के रखना है ता गुरु सहीब फरमादेहर के शरीर नो विकारा तो बजा के रखना तेरे लिए जोगदी रहत होवे, जगद होवे, अति डंडा केड़ा होवे परतीत दा परतीत तो पाव परोसा विश्वाश अकार प्रक उत्ते अटुट विश्वाश रखना है असल डंडा है ता गुरु सहब इस्तोक्राइं फर्मादेहर के मौत दा पाव तेरी गोदड़ी होवे शरीर नो विकारा तो पचा के रखना तेरे लिए जोग दी रैत होवे अते शर्दा जे डंडा बनावे ता राबदेनान जोग हो सकता है फिर जोगी बने जा सकता है गुरु प्यारे जोग दा पाव है जुड़ना ते जोगी ओ ही है जो रब नन जुड़ जाए गुरु से फर्मादेहन के जोगी ओ है जो हर विले जाग गया रे विकारा वलो सुचेट रहे अते साच नन जुड़ जुड़ आ रे एहुजा जोगी मेरे मन नो पांदा है अन देने जागे सच लिव लावे सो जोगी मेरे मन पावे इस तो अगली तो कंदर गुर से फर्मादेहन के आई पंथी सगल जमाती मन जीता है जग जीत गुरु पेर जोगी आदे बारा पंथ फिरकी हन जेवे सत्यानात पंथ, तरमनात पंथ, राम पंथ, नटेश्वरी पंथ, आई पंथ आदीता है इना वे जो आई पंथ नो जबत उच्चा गिने गया है गुरु पेर हर एक पंथ ता अपना अपना तरम है, सिधान ता है गुरु पाश्या फरमा देहन के तरम जब पंथ न ओ है, जो सारी जगत नो अपनी गलवक्डी वेच लेलवे, जो तरम नदी बन के समंदर निरंकार ना मिले, ओ फिर कादा तरम, कादा पंथ, तक गुरु से फरमा देहन के साड़े ले याई पंथ है, सगल, जमाती, जमें सगल पाव सार्या नो अपना जमाती समझदा है, अपना समझदा है, किसे न भी प्राया नी समझदा, ओ ही असल विच, आई पाव सब्तों उच्छे पंथ वाला है, पर सार्या नो अपना समझ लेना, ये कोई छोटी गाल नहीं, साड़ ता पैर पैर देवायर है, हर तरम, देश, राज, एतों तक के गवाण तक साड़ा वैर होंदा है, फिर सारे अपने किंज लगन, तक गुरू से फर्मा दिहान के मान अंदरों वैर दूर कर ले, माननों समझा ले, माननों जितल ले, ते माननों जितन दा तरीका है, गुरू दी बारी नार जुड़ना, जो जो गुरू दी माननों समझा दा है, ता फिर मानन अफरत दूर करके अंदर पाई चारा पर लेंदा है, हलीमी पर लेंदा है, प्यार पर लेंदा है, जो माननों वासर करता है, मानन दे जित प्राप्त कर लेंदा है, गुरू से फर्मा दिहान समझो, उसने जग जित लिया, संस पर इस ओक की जांग विच वी जित्या जा सकता है जिए मान दे हात विच गुरु दे ग्यान दा खंडा होई जद मान रभी गुणान अपना के मैदान विच उत्रेत इस दी जित्य जरूर हुंदी है तो गुरु से विस्तोकराई फर्मान दे हान के जो मनोक सारी स्रिष्टी दे जीवान अपना सज्जन मित्र समझदा है असर विच ओही आई पंत वाला है अते जी अपना मान जित्या ज है तसारा जगत ही जित्य जंद है पाफ फिर जगती माया अकाल प्रक्तों का दे विचोड नहीं सकती इस तो बाद जो आकरी तो कहान उना अंदर गुरु सेब करपा कर देहन के आदेश तिसें आदेश आद अनील अनाद अनाहत जुग जुग एको विस गुरु सेब कर दे है पाई सच नल जुड एक रब नल जुड उस एक नूहीं आदेश कर अदेश तो पाव है नमस्कार प्रणाम जिसे पाव उस अकाल पुर्ख नूहीं नमस्कार है प्रणाम है किस अकाल पुरु जो सब्दा आध है पाव जो सब्दा मुड है सब्दा मूल है अते जो अनील नील पावर रंग्या होया अनील पावर अंग्रेज जैसे किसे विकारत रंग नाचड़े जो पवित्र है उह है अकाल पुर्ह अनील अते अनाद अन आद अम्या आध तो को मद त नहीं शाि बता चन दाता है सबता मुढ है पर उस था कोई जनम दाता नहीं उसनों कोई बढान वाला नहीं वो था अपने आप तो बढ़े हैं इसलेए उस अकाल पुर्क अग्ये आदेश है जो अनात है जो अनाहत है पाव जो नाश रहत है जो एक रंग है उस अग्ये नमस्कार है उस दाते नू प्रणाम है जो जुगा जुगां तो इक कुझ या है जो कदे बद्रयानी इंज नही कि किसी जुग अंदर कुझ होर सी ते अज कुझ होर होवे नहीं उज जै हो जिया पहला सी हुन्वी हो ज़ा ही है उस था वेश रूप कदे नहीं बदलता ऐसे सिर्जनहर नू, ऐसे नाथ नू, ऐसे निरंकर नू, ऐसे जोगी नू, ऐसे पालनहर नू, सदा नमस्कार है, सदा प्रणाम है गुरु प्यारों क्या जानदा है कि जोगी जो किसे एक नाथ देचे ले हुंदे हन जो भी मांग के डेरेते लियांदे हन उस तो फिर मिला के चूरमा त्यार किता जानदा है पाव पंडारा त्यार किता जानदा है अति त्यार करन तो बाद वरताओं ले रख दिता जानदा है इसनों वरताओं वाले पाव पंडारन जद नादी वजाओं दे हन संगी में जांदे हन उस तों बाद ही पोजन पाव पोगत चूरमा वंड़ की शकायच जानदा है तो गुरु से फरमा दे हन के तान दी खुराक लेता बहुत उद्धम गीते पर असल उद्धम जवें के पिछली पोड़ी अंदर गुरु से अबने फरमाया असल उद्धम मेनत है सरम करके खाना है मेहनत करके खाना है मांग के नहीं पर इस पोड़ी अंदर गुरु से फरमारे हन के पोगत ग्यान पोगत पाव चूरमा शरीर लेता बहुत तरह दे चूरमे हन कई तरह दे पदार्थ हन जिनानों खाके शरीर दी पोग मिट दी है एन जही मन लेई वी अनिक का तरह दी पंडारे हन खाने हन जो मन दी पोग मिटान दी हन ओ पंडारे हन ओ खाने हन विचार ख्याल गोण चंगे विचार मन खावे ता मन संतोकी हो जान दाए सबर वाला हो जान्द है पर जे माड़े विचार खावे ता कदे भी माने रजदानी इसनों खोर खोर माड़े फुरने आदे चस्की पैरें दिहन ए मन विकारी हो जान्द है ता गुरु से फर्मान दिहन के आपाई तेरा पुगत पाव तेरा चूरमा तेरी असल खोराग होनी चाहिए है ग्यान पुगत ग्यान माननों ग्यान दी खोराग देनी है अथे ग्यान वी ओ जो रब नल जोड़े पाव सत्गुरु दा ग्यान ही माननों देना चाहिए है अथ गुरु प्यारों जे कुछ वंड़ना हुए ता मन अंदर द्या होनी बहुत जरूरी है बिना द्या तो दान नहीं कीता जा सकता जिस मन अंदर द्या हुए ओही दूजिया वारे सोचता है अति जिस अंदर ग्यान हुए रभी ग्यान ओता चौंदा है कि जिवे मेरा मन शांत ह जवे मैंनू साच देखन वाली आख मिली जवे मेरे अंदर अनन्द बजया इंज ए अनन्द ए दौलत ए मन दा सकून ए गोण सब नू मिलन हर कोई इस रभी दात नू पावे ऐसे लगी गुरुपाशा फर्मा देहन किया जोगी पंडारा पावपुगत बना ग्यान नू ते पंडारन बना द्यानू ताके जो भी ग्यान प्राप्त होया है उसनो अग्ये वंडिया जा सके अते जिन्ना असी रभी ग्यान नू सद्कुर्ज दे ग्यान वंड़ देहां ता ए ग्यान रूपी सोदा वा पार होर वददा जान्दा है एक कदे कटदाने अते जिन्ना वद ग्ञान होंदा छला जानद है उनने असे अंद्रों हलकी होंदे जानदे हां मानिते विकार मुखदे जानदे हां फिर हर मन अंदर ओ ओ मालक नजर आनदा है पाव एक गल समझ जाहन दी है कि हर एक अंदर ओ आप ही वर्त रहा है पाव में कोई बुरा है जा चंगा वो हर एक अंदर है उस दी जोत हर एक अंदर है गुरु प्यारों की बुरा सिर्फ इसलिए है क्योंकि उसने संजोग माया नार चोड़ लिया है अति जो माया तो मुक्त है वो चंगा बन जानदा है पगत बन जानदा है गुरु सेभ फरमा दियान के काट काट वाज़ है नाद पाव हर एक काट अंदर हर एक मन अंदर हर एक दिल अंदर जो शब्द है जो नाद है जो नूर है उसे दाही है उस अकाल पुर्गदा है उस दाही प्रकाश हर एक मन अंदर है तक गुरु सेब इस तोकरे फिरमा देहर के साडेली ता चूरमा है ग्यानदा पंडारन है दिया अति हर एक कट अंदर जिंदगी दे जो राओ चल रही है जो नाद वज़रे है वो ही साडेली नादी है वो ही साडेली सिंगी है इस तो बाद गुरु सेब फिरमा देहर के जिस सिद अवरा साद जोगी अंदर एक नात होंदा है ते बाकी सा बुस्ते चेले ता गुरु से फरमा दियान कि ऐ जोगी जे किते तो हरे एक दे मन अंदर वस्तन वाले अकाल पर्ख नो पशान लवे जे असल नात नो पशान लवे जिस दे वास वेच समुच्चा जगत है जिस दी नाती विच सारा संसार है ता प्राप्त गीतियां रिद्धियां सिद्धियां में अवरा साद लग दिया हैं पाव जद निरंकार दे प्यारदा रंग चड़ जाए जद उस्ता रस माननों आ जाए फिर बाकी सारे स्वाद फिके लगन लग जादी हैं गुरू प्यारियों जोगियां कोल रिद्धियां सिद्धियां इमेहन जमें अमीरा कोल पैसा कारोबर जाना ता जद सी गुर्बानी पढ़ दे हैं सद गुर्दी उपदेश समझ दी हैं ता सानो एक अलवी पता लग दी है कि कोई भी नाम पदार्त, पद, कोई रिद्धि, सिद्धि, अकाल पुरुख दे नाम तों वड़ी नहीं होंदी उसना नाम ही सब तूचा है गुरू पेर इस्तिनाली एकल होर के किसी कोल पामें बहुत कुछ है नाम तन, दौलत, रिद्धि, सिद्धि, ताकता आधी थां एस सब पदार्त कदे माड़े जां चंगे नहीं होंदे पदार्त थां सिर्फ जाद साड़े पले गोण ना होँआण चंगी सोच न होवे थां उना चीजां दी वर्तों माड़ी करनाल असी माड़े हो जांदे हां विकारी हो जांदे हां लोबी हो जांदे हां हंकारी हो जांदे हां जो जोग सादना ना रिद्धि, सिद्धि नो नाम तो उपर समझन लग पेंदे हां जो ताकता नो करा माता नो सब कुछ समझन लग पेंदे हां ओवी विकारी हो जान दे हन साच दी था कूड नर जोड़के जीवन बरबाद कर लें दे हन एहंकार ही होना नो मार जान दा है कि मेरे पल्ले बहुत कुछ है मैं बहुत स्याना है मेरे अंदर बहुत ताकत है इसलिए गुरु सहब फर्माद दे हन के असल जोगी हो है जो नाम नो उच्छा जाने अकाल पुर्क नो उच्छा जाने दातार नो उच्छा जाने ना के दाता नो ना के रिद्या सुद्यानो ताक गुरु सहब इस तो करें फर्माद दे हन के है जोगी जे तेरा नाथ आप अकाल पुर्क होए जस्ते वास विच सारी स्रिष्टी है तो अकूर दी कांद तेरे अंदरों टोट के परमात्मा नानू तेरे वेत्थ मेट सकती है जोग साधना दे रहा ही प्राप्त होई है रिद्यां सिद्यां ता अवरा स्वाध है पाव ए स्वाध नाम दे स्वाध के फिक्का पैजन दा है उस दा हो जाना उस दे होकम नो समझ के चलना है सबतों वड़े रिद्य सिद्य है बाकी रिद्यां सिद्यां दा स्वाध ता बहुत फिक्का है अवरा है ता इस तो अग्गे गुरु सैब एक होर विचार साथे सबने सामने रखते हुए फरमा दिहान के संजोग विजोग दो एक कार चलाम हैं लेखे आवें पाग संजोग पाव जोग मिलना ते विजोग पाव विछोडा गुरु फ्यारे संजोग विजोग हर एक दे जिन्दगी विच लगातार चलता ही रहना है असे किसे एक नड़ मिल दे हां ते किसे खोर तो विचड़ रहुंदे हां ता ए मिरना विच्ड़ना सारी जिन्दगी चलता ही रहना है साफर्माद्यान के अकाल पुरुक दी संजोग सत्ता ते विजोग सत्ता दो वे मिल कि इस सार्दी कारणू चला रहे हैं पर जो रब दे हुकम नो जो इस कारणू समझे ही ना ओक इसे किसे दे मिलन देता बहुत खुश हुन दै पर जद कोई विचुड़ दा है, विजोग हुन दा है, ता विरलाप करता है, पर जो हुकमनों जान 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 दा है, उसलिए कुछ मेल जाना वी उसती दात है, तक कुछ चले जाना, जब विचुड़ जाना वी उसती ही दात है, उसने ही दात दित्ती सी, उसने ही वापस ले ली है ए पगद दी सोच हुंदी है उससी सोच हुंदी है जो अगम नों समझ लेंदा है गुरु प्यारों इस तर संसारीतात है पर रुहानी पाव मान दे तालते भी संजोग विजोग हुंदी हन राब नल जुड़ जाना ए संजोग है तोस्तों विचड़ना विजोग होने साड़े उत्ते हैं कि असी रबनाल संजोग बनाने हन जहां विजोग की रहना है। गुरु प्यारों साड़े सामने गुरु पास्चाज दी अनमोल वानी है। असी गुरु से अब दी बानी नल मिलके रबनाल जुड़ना है। संजोग बनाने हन ते विकारा मलों विजोग करके अपने लेख ते पाग चंगी बनाने हन। अथे गुरू से अप दी बानिनों छाड़गे साचनल विजोग नहीं पाना। इसलिए जुड़ना सदा सच नल है, सदा बानी नल जुड़ना है, विकार नल कदे भी संजोग नहीं बनाना, जदों चूठ नल संजोग करांगे ता लेख भी कूड ही होनगे, ता साड़े पाग भी कूड पाव मारे हो जानगे ता आओ, असी अपने पाग जगाईए, गुर गुरू सही इस तो करहीं फिरमा देहन के मिरणा ते उच्ण ना इस सड़े संसार दि कार चला रहे हन, चुध जों कि अंगे ता सुड़े ग्रे कि मारे हो जगांगे ता ता श reject lesson गुरू सही अपनी लेख बना लेंदा है, अंगे अपनी करंगे जगं कार बना लेंदा है अ आदेस जिसे आदेस आद अनील अनाद अनाहत जुग जुग एक को विस आदेस हैं सिजदा हैं नमस्कार है तिसे पाव अकाल पुर्क देगे नमस्कार है आदेस है जो आद है पाव जो सारे जगदा मूल है उसनों आदेस है नमस्कार है जो आद है जो अनील है अनील पाव जो बेदाग है उस निरंकार अगे नमस्कार है जो आनाद है पाव जिसता कोई मोड नहीं जिसता कोई जिनम दाता नहीं उसनाद अगे आदेस है उस सिजदाइं जो आनाहत है पाव अभिनासी है जो नास रेक है ऊसक्य सिजदाइं परणाम है जो जुग-जुग एकवेस है पाव ओिनिरंकार असल जगद दानात हमेशा तो एकवेस वाला है और कदे वेस ने बदलना कम उसके हमेशने परमाद्छी मिरिमा करना थमके अग् निरंग कार अगे नमस्कार है आदेस हैं जो सब्दा मूल है रूप रंग तो रहत है आद तो रहत है नाश तो रहत है अते जुगा जुगा तो जो इकको विस वाला है उसनों नमस्कार है ऐसे सिर्जनहार नो ऐसे निरंग कार नो जो सब्दा मूल है उसनों नमस्कार है सदा प्रणाम है सदा सिजदा है एक का माई जुगत व्याई तेन चेले परवान एक का पाव इकली माई तो पाव माया जुगती पाव किसे जुगती नाल कें तो पाव सब तो पहलना एक इकली माई माया किसी जुगती नाल व्याही के केसे जुक्ती नाल केसे तरीके नाल इस बारे वाकवा पुराने गरंता अंदर वाकवा कराई है पर ओ माई जिसनों महा माई जा आधी शक्ती भी कहा गया है और किसे जुक्ती नाल विया ही गई किसे जुक्ती नाल मा भी बनी आते उसे दे कुझ चेले भी पैदा हुए पाव जो माई तो पुत्तर पैदा हुई ओ परवान ने विगे कैन तो पाव के पारदे कुछ हिस्से अंदर अधे जोगियाने में इस गाल नो परवान कीता के हाँ इस जगत नो बनावन दी जो शरुवात है ओ इंज ही हुई के एक माई किसे दरीके नल आप ही पैदा हुई अधे उस रहें फिर किसे जुकती नल तेन पुत्तर पैदा हुई जेना तो जगत दी शरुवात हुई ओ चेले पाव पुत्तर कौन हन की उना दे नाम हन ओ के कुछ कर दे हन जोगिये ना बारे की कहन दे हन उस बारे गुरसा ब बर्मन्ने गये औउ कौन सट उनाबारी गुर से फरमा दे हन के एक सी संसारी पाव जो संसार मों बणावनवाला बनिया जिसने जीवानूर केता ओह बर्मा जिसनों संसारी भी कहा गया जो सिर्फ पैदा करनदा जा रचना करनदा कार्ज करदा है दूसरा है पंडारी जमें एक नूँ पैदा करनदी ताकत दिती ता दूजे नूँ पालन पोशन दी जिम्मेदारी दिती जैसे जगत अंदर जैसे किसे नूँ जो भी कुछ चाहीदा है ओ उथे चीज पहुंचानदा है पाव दाता दिन दा है ता दूसरा जो है पंडारी जिसनों विशनु किया गया है एक पैदा कीत्या नूँ रिस्क दिन दा है अधि तीसरा है महेश पाव शिव जो एक लाए द जीवान पाव जो दरबार कचेरी रहुंदा है जीवा दा हिसाब कताब करदा है ता पैदा करन दा कम है ब्रह्मा दा उस्तों बाद दाता देन दा कम है विशनु दा अते अंत दा मोत पावकाल दा कम है शिव जी दा सो ए जो गथावा सन ए जगत अंदर पर चलत सन जोगी वी इनानू मंदेसन के जीव जमदा खांदा दे चला जनदा है पर गुरु प्यारों बाणी नू पढ़न वाले जान दी हन के जगत नू बनाउन वाला चलाउन वाला मिटाउन वाला कोई होर ने बलके एक को ही है ओ है अकालपुर्क जमें के गुरु सेहव सुही दी वार दी पहली ही पोड़ी अंदर फरमांदिहान के पोड़ी आप पे तक्त रचायों आकास बताला हुकमें तरती साजियन सच्ची तरमसाला आप उपाए खपाएंदा सच्ची दीन देयाला सबन रिज्क संभाहिदा तेरा हुकम निराला आप पे आप वर्तदा आपे प्रतपाला गुरु सहब साफ साफ फरमांदिहान के अकाश पताल नो बनाउन वाला ओ आप अकाल पुर्ख हैं उसते हुकम विच ही तरतीयाद बने ओ आप इही जियान अपाउंदा भी है पाव पैदा भी करदा है अधे नास भी आप ही करदा है ते आप इही सबना नो रिज्क भी दे इसनो खोर साफ कर दे हुए फरमांदिहान के जिव तिस पाव है तेवे चलाव है जिव होए फरमान पाव पर चल लेता एह है कि किसे तरीके नल कोई माई पर सूथ हुई फिर उसतों तिन पुत्तर पैदा हुई ओ जगतनों चलाउन लाग पई एक पैदा करने वाला जग खदम करने वाला बने पर गुरु से फरमांदिहान के असल गलता यह है कि जिव तिस पावे पाव जिवे अकाल पुर्खन पाउंदा है तिवे चलावे ओवे ही ओ संसार्दी कारनों चलाउन दा है गुरु प्यारों असी पिछे भी समझाए है कि निरंग कार्दा जो म मानपाव असी सारे अते जिन्ने ही इतनी देवता तो इलावा होर वी देवतिहान जा पीर पेगंबर आदीहन जा जो वी इस जगत अंदर पैता होया चोटे जीव तो लैके वड़े तो वड़े ब्रयमन्द तक सारे ही उससी होकम मंदर चल दीहन इसलेए इस संसार्दू च श्व एत तियन कुणन हो जिसनों त्रय Collins केंद रहन पावर जो तमन्षाट तो केंदिा हन जो के हरे एक दे अंदर खुंदे हन पर गुरू सभि सह बिना कुणा बार वहार वहार गुरpruchान अंदर फर्मांद चकीं का इन अधर फ़सना नहीं है मलके शब्द नल जोड़के माननु ताक्त वर बनाके चोथे पद तक पहुंचना है जिते तेन गोन ना पहुंच सकना है अते उस अकाल पुरुख नल एक होना है उस नल मिलिया ही जीवन मनौर्थ पूरा होनदा है तक गुरुख से अब स्तुक्रें फिरमा दियान कि किसे दे हत कुछ नहीं है इस संसार नो बनाउन वाला पाब पैदा करन वाला दांता देन वाला जा अंत मिटाउन वाला कोई खोर नहीं बलके एक ही है अकाल परक उस ते होकम नाल ही सब कुछ हो रहा है गुरुप यारियो जो इस बजारतनों बुझ लेंदा है कि ओही सब कुछ करनवाला है उसता ही हुकम चल रहे है अते सानों भी उसते हुकम विच रहना फ़बदा है और फिर हर किसे विच उसनों वस्ता देखलेंदा है अते ये वेख वेख के हैरान भी हुनदा है कि कैसी अजीब कल है कि ओ हर्वेले नाल सी ओ हर्वेले नाल है सब देखदा है पर जीव सुत्ता होन करके माया विच खुबा होन करके नाल वस्ते रबनों ना देख पांदा है ते ना जान पांदा है अगली तो कंदर गुरु से फर्मादेहन के केड़ा गुतख के ओ विक है पाव ओ अकालपुरुक सब जीवानों अंदर बैठा वेख रहा है पर उना नदर नहाव है पर जीवानों अकालपुरुक नहीं देशता एप बड़ा अचरज गौतख है गुरु पयारो सद्कूरु नानिक जी ने साड़ली एक किन्नी असानी कर अपने आप दी सोजी हो जाए ता सारा संसार ही उसता रूप लगता है वही हरता दिसता है उसतो सिवा दूजा कोई होः नहीं दिसता है अच्छ जिसनु हरता सत करतार नजरी पहन्ता है फिर वार वार निरंग कारदा तनवाद करदा है उसतो सदगे जा़ जान्ता है उसतो वार नहीं जान्ता है जमक simplemente इस पोडी दी आख्रियां तुकांदर गुरु से फरमा देहन के आदेश तिसे आदेश आद अनील अनाद अनाहत जुग जुग एको विस अदेश है पाव नमसकार है तिसे आदेश उस अकाल पर रुखन नमसकार है जो सब्दा आद है जो सब्दा मोड है आदेश है जो अनील है पाव जो बेदाग है जिस उत्ते होर किसे दा कोई रंग नी चरदा जो अनाद है पाव जिसता कोई आद ने जिसता कोई मोड नहीं अते आदेश है जो अनाहद है पाव जो नाश रहत है उसनों सदा नमस्कार है सदा प्रणाम है अते सेजदा है उसनों जो जोग जोग एक को है जो कदे नहीं बदलिया जो जिमेदा काल सचा सी आज जवी ओह जया है जो कदे बनावटी वेशनी बनावदा उसनों नमस्कार है उसनों प्रणाम है उसनों सदा सेजदा है असन लोए लोए पंडार लोए पाव लोग लोए लोए पाव हरे एक लोग तां गुरु सहीब गिर्पा कर देहां कि अकालपर्क जो के आप ही जगते जीवानों पैदा करने मला है आप ही दाता मंडेने मला है अते आप ही हर एक लोग विच, हर एक जगत विच, हर एक मन विच आसनला के भी बैठा होया है गुरु प्यारों एक कौत तक सर्जिन हार ही कर सकता है जो जियानों, लोकानों, ब्रामंडानों बना भी रहा है अते बना के उस अंदर आसनला के भी बैठा होया है जमेके सोदर पोड़ी अंदर भी जाने असी के अकाल पुर्गदा असल कारदार केड़ा है इस पंक्ति अंदर भी कुरू से बड़ा साफसा फर्मान दिहान के अकाल पुर्गदा कार आसन हरेक थाती है हरेक कार अंदर है जिते जिते उस्ती कुदरत है जिते जिते उस्ती रचना है जी हन लोक हन ओथे ओथे उसदा आसन भी है अते कल्ला आसन ही नहीं हरे एक लोक अंदर उस्ती पंडारे भी हन पंडारे पाव पंडारे पैदा करन वाला भी हो ही है अते पंडारे आनो बंडन वाला भी ओ आप ही ह कैन तो पावदाता देन वाला वी ओ मालक आप ही है कोई होड़ दातार नहीं ता गुरु सहीब इस चानन भी कर रहे हैं कि सिर्जनहार निरंकार ने जिते अनेका पवण त्यार कीते ओथे ही हर एक पवण अंदर पंडारे भी पादेते जमें हवा पाणी अथे हर एक तात जो जिस ग्रैली लडीन दा है ओ ते ओ हो जे पंडारे पादेते गुरु प्यारे हो किसी होर लोग ते क्या हो जे पंडारे हैं ओ ता मालक आप ही जानदा है पर जे इस तरती दी गल करिए जहां असी अपनी ही गल कर लिए ता साड़े जिवन ले मालक ने हर एक चीज पैदा कर है पर मिल दे उसनों ही है जो अपने आपनों गुरु सहब दी बाने रही खोज दा है गुरु प्यारो जे माननों वी तरती दे वांग खोज जाए पाले जाए ता सानों अपने अंदर ही मालक दे अनमोल कीमती खजाने मिलनें अ ऐसे खजाने हैं जो कदे खत्म होन वाले न हैं इस तो बाद गुरुस्या फर्मा देहन के जो किछ पाया सं एक का वार अथे जो पंडारे कालपुर्क ने हरे एक लोग दे अंदर पाई हैं उना अंदर जो कुछ पाया पावपरया है वो एको वरी पाया है अथे उस एको वार विच नेरंगार ने एना कुछ पाद देता कि उसनों अज तक सारे जीव वर्त दे आरे हन पर उपंडारे का दे नाम के जे तरती दिखाले करिये था इत्थे जदों कुछ जीव सं उदोंवी इस तरती अंदर जो मिलता सी उसनों खान दे पीन दे ते वर्त दे सं अज लखा साल बाद भी ओही तरती है ओही पंडारे ह पर अज जीवां दी गिंती कई गुनावद है इंसान दी गिंती भी क्रोडा अर्वा है पर कमाल दी गाल देखो सब नूँ खमाउन लई किसे होर ग्रहते नहीं जाना पाइंदा हर एक पदार्थ इसे ही तरते तो मिलता जा रहा है अकाल पुर्ग दे पंडारे उस दे पदार हन सची पाष्णा जी ते जो आज मिल रहे हन अत्य जिस्ते खञान ने पंडारे परे पैहन कदेने मुक्त त सढ़ सेजिदा करना जाएदा है सढ़ा आदेश करनी चाहिदी है सो गुरू बर जे में पदार्थ आ दे खञाने जा होर कई तरह दे खजाने मालक ने इस तरती ते हर एक ग्रैते वक्वाक पाए होई हान इनजी ही साड़े मनांदर भी रब ने खजाने रखे हान रबी गुणा दे खजाने पर मिल दे उसनों ही हान जो खोज था है जे खोजी तर्ती खोजियां आज वी केमती बदार्त मिल दे हन इनजी ही मानने दी तरती ते वी असंखा गुणा रूपी खजाने हन जे खोजी तम मिल दे हना ते खजाने कदे खत्म होन वाले नहीं पावे हर रोज खोजो सालो साल को जो ए अकालपुर्गदी रहमत है किरपा है उसना कौदक है कि उसने जो कुछ कीता जो कुछ पाया एक को वार पाया ऐसा पाया कि दुबारा फिर उना पंडार्त पर रहन दी लोडने पर इता ए अकालपुर्गदी स्यानप है समझ है इसे लिए उसनों अपोल कह केंदे हैं सब तो स्याना केंदे हैं अते संभाल करन वाला वी केंदे हैं जमें के अगली पंक्ति अंदर गुरु से फर्मा देहन के कार कार वेक है सेर जन हार गुरु प्यारू पहली पंक्ति अंदर लोए लोए शब्दाया एथे कार कार शब्दो वर है एथे कार तो पाव ह करनवाला पाव पैदा करनवाला जा बनाउन वाला ता गुरु पाश्या फर्मान्द %. ऑप नहीं भी नहीं ते पंडारहं नोय है बना बना के उस नों वेखता भी है इन जो कि बना दिता लुक्ते विखट नहीं आई पौर संबाल duyуч । जिते जैहुजी लोड है उते उस मताबक पंडारे भी पार देंदा है अते पर्दा सिर्फ एक वार है परुस्ती वर्तों कई साल क्रोडा साल पावे वर्ती चाओं कदे खतम नहीं हों दिता गुरु सेब किरपा कर देहन के अकाल पुरक सब कुछ बनाउन वाला भी है पावस अंदर देन वाला वर्तान वाला भी ओ आप है ता ऐसीया दाता वंड़ता है दातार जो ना मुक्ण वालियां हन जीव खतम हो जान देहन पर उस दिते पंडारे विचो दाता कदे नहीं मुक दिया हां एक अलाड़े के अज कुछ लोबियाने मालक दे पंडारे नों जिंद देरे अंदर बंद करके मान चंदे पाला के तरतिते गरीबी पैदा कर देती है जातके इस कुद्रत ने सानु सब कुछ सारे खजाने मुफ्त दिते पर असी उस दी कलत वर्तों करन लग पे हैं जिसते नतीजे अज प्यानक हैं स्वाज लोड है गुरुनारक पाशाजी दे सिख्या थे अमल करके चलन दी के किर्थ करनी है जवें गुरुनारक सहीव ने वी कीती किर्थ करो पर बंद नावी सिखो इमान दारी दी कमाई करना सिखो अते नाल रब्दा नाम चपो उस दे गुण गाओ उदे दिते पंडारयानू आप भी वर्तों अते होरान वी इस त अधियरागुन सची मालक दा गुरु सहब समझारे हैं कि है नानक उस सच्चे दी हर एक कार हर एक कर्म उस वांग सच्चा है पावस ने जो पैदा किता उस सच्च है उस अंदर रताजिन्नामी चूट नहीं उसने जो बनाया पूरा बनाया उस अंदर कोई भी कमी नहीं है गुर्वी प्यारू गुरू स्यम ने समझाये कि रव ने जो बनाया पूरा बनाया जूराय कोई पोल ने कि Thank you कि एवे होना चाहिएदा शीपर स्याने केंदे 기본 जवाब yelled इंदी लोडने क्योंकि उस मालक ने जो बनाया सब सही बनाया पूरा ते सच पैदा गीता अते साड़े जे मुर्खान वी उदों ही समझाओं दी है जद उमर भीत जांदी है उमर टल देया पता लगदा है कि मैं ही मुर्ख सी जो उस दे बनाई विचो नुक्स करदा सी जद क काम सत है उस दी कार सत है उस दा कर्म सत है उसने जो बनाया सच बनाया पूरा बनाया उसने जो बनाया उसंदर पूरे पंडारे पर के पाए होई हान आते ऐसे सरजनहार नो जो सच्चा है जिस दी कार सची है उसनों जिनने वार भी सिजदा किता जावे काट है ऐसे निरंका सदा आदेश है, आदेश जिसे आद, अनील, अनाद, अनाहत, जुग, जुग, एको, वीश, आदेश है, पावनमस्कार है, सिज्दा है, परणाम है, तिसे उस निरंकार नो जिस्ता बनाया हरे कम सच्चा तीपूरा है। जिस दे पंडारे नाम होकन वाले हैं जिसता परबंद बहुत ही कमालदा है गुरू प्यारों जे असी कोई निकाजय करपरवार ले कोई परबंद करना होई तो उस अंदर भी कई कमिया रहे चांदिया हैं पर देखो एनले वड़े ब्रहमंद नो कैसा सोना बनाया हैं कैसा सो बदा मुड हैं जो आद हैं उसनो वार वार नमशकार हैं जो बेदाक हैं जो अनील हैं जो अनाद हैं जो अनाद हैं पाव जो शुद्ध सुरूप हैं जिसता कोई मुड़ नी लब सकता जो नास रहत हैं जो जो जोग जोग पाव सदा सदा ही एक को जा रहनदा हैं कदे वे इसने बिदलता जो कल भी सचसी, अज भी है, अच्छे सदा रहेगा, उस अकाल पुर्ख नो सदा अदिस है, सदा नमस्कार है, सदा सुझधा है लख लख गेड़ा आकिया हैं एक नाम जगदीस जगदीस ता पावे जगद दा इस पावे जगद दा मालक अकालपुर्ग ता जो वी लख जी बहान जी उना नल अकालपुर्ग दा नाम जप्या जाए एक वार नहीं भी लख जी बानाल जे एक एक लख वार भी एक नाम जगदी स्वाव एक अकाल पुर्ग दे नाम नो जप्या जाए तावी ना ता उस अकाल पुर्ग दा अंत पाया जा सकता है अते ना ही इंज उस तक अपड़िया जा सकता है गुरु प्यारो ज़दो एक कामाई वाली पौडी पड़ी ता पहली यां दो तुका अंदर लगया कि गुरु सही अब जगत नो चलाओन वेचे तिन दिवान दा हत्थ मन दी हन पर मातमा दा हुकम बारे दस्या कि एजगत असल वेच चल के में रहा है एथे तेन ने बलके एक दा हुकम चलता है एक अकाल पुर्क चलादा है ता इस पौडी अंदर भी पहले यां दो तुका तो लगदा है कि शैद लखा जा करोडावार एक नाम जपनल अकाल पुर्क नल मिलाप हो चांता है पर असल वेच एथे कुछ ऐसे मना दी बात हैं जो कूड ना जुड़ी होई हैं जो अग्गे चलके सन पता लगेगे गुरुप्यारों जमें बहुत सारे आपो बने संत बाबे रोज किन्ना नाम चपती हैं अजारा लखा संगतानों रबदा नाम चपत हैं बड़ा सात संग भी होंदा है यह बाबे रबदा रूप भी लग दी हैं अधियासी भी ऐसे कई पंडाल देखे हो उनके जननों देखके किया हो एका के वह किन्ना सात संग है पर ओही संत बाबे हैं दी कुछ दिना बात खबर आउं दी है कि ओता चोर निकलिया ओता मार रूह सबान के दिखाऊं देखन ऐहँ यह ओकोड मान सिर्फ नकल करनी ही जान देख और नकल ही ओस्यल्विकर आत्यों उसर्थ उत्तों उत्तुों पकतां दी है गुरू सेबाना दी कर देखन और जनना जाई बोल बोल देहन उना वर्गे कपड़े पान D पाव बारू उना वर्गी दिशनलागपान दीहन्, पर अंदरों ओ कूडे ही रहन्दीहन्, चूठे ही रहन्द आन गुरॉपियारों रब दे सची सेवकता रब नन् एक मिक सान्, ओ जो अंदरों सन्, ओ ही बारू पर कूडे पाव चूठे बाबी, सिर्φ बारों ही साव सु असल मिलाब की है उस बारी अगली तो कंद्र गुरु सब्सक्राइब फर्मान देहन के एत राह पत पवडियां चड़ियें होए 21 असल मिलाब दिये वस्ताबारी गुरु सब्सक्राइब कर देहन के सिर्फ जपन नल ने बलके जो जपया है जिस बारे सोनियां है पड़या है उसनों मरणामी है उस दे गुण अंदरतार्न करके आप पाव त्या के ही अकाल पुर्खनाल 21 होया जा सकता है 21 पाव 1 एक और एक और नाल एक मिखता कीची जा सकती है ताँ गुरु से फ़रमा दिया नके एतराह पाव ए जो मिलाब दा राः है उस बारे फरमा। पतप पवडिया पवडिया प्वडिया पतपव पतई अकाल पुरिकनल मिलाब वालिया पॉडिया जकीधा है। ज़ contrat scribus 2018 मिलाब दी अवस्ता बंदी मिलाबी अवश्ता तक पहूंचन तहुनोंा एक होर कार्जबागी है। जिस पारे गुरु सहीब अंतली तोकंदर विचार देंगे, पर पहला एक होर विचार जो गुरु सहीब दे रहे हन, उना मना बारे जो नकल कर दे हन, जो रीस कर दे हन, उना बारे गुरु पाशा फरमा दे हन के, सोन गला आकाश की, किता आई रीस. जो गुरु सहीब गिर्पा कर दे हन के, जिमें ओ मन जो रबनल 21 वाली अवस्ता तक पुझे हन, जो मनो अकाश तक पुझे हन, जिनादी मन दी अवस्ता बहुत उच्ची है, जो कमल देवांग विकारा तो उता हन, उनादी वडियाई तेक के, बहुत सारे होर संत बाबे उठ पई हन, जिनादा मन रब नन एकमिक नहीं है, पर कपड़ी जरूरोओचे पाले हन, बोलोओचे जरूर बोलने लग पी हन, नाम जपान लग पी हन, वड़ी तुवड़ी सेवा करण लग पी हन, बिलकुल हंस वर्गी बन गी हन, पर अंद्रो भगुले ही रहे, अंद्रो ग पर कोड़ था कोड़ी से उना था पाज एक दिन खुली गया तो गुरु से फर्मादे हैं कि जे रब नल एकमेक नहीं होए जे उसनल मिलन नहीं आप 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 आवदा त्याग नहीं कीता जे जो पड़े हैं उसनों मन्याई नहीं जे सचता रूप होए नहीं तब बाकी सब दम एवे हन जेवें अकास्तियां गल्ला सुनके कीडियां नुवी ए रीस आगई कि यसी भी अकास्तिय अपड़ जाईए कीट भी रीस करन लग पेंदे हन उना दी जो बहुत उच्छी अवस्ता तक पहुंची होई हन पर रीस कीतियां लोकानन मिलापता बनाए जा सकता है पर महात्मा ननने लोकाननों दम मूर्क बनाए जा सकता है पर अकाल पुर्खनों नहीं जो खुद एक तो टुटे हन उपावें लख तरह दिया रीसां करके नकला करके एक होन दावा करन पर ओनाने कूड दे कूड ही रहना है गुरु प्यारों सानू सच्छी गुरुदी स मौश समझ वनीन चाहिए अतीश दी समझ वी ओदो आन दी जाद मान समय तार ओजाए जाद मन मुरुक होजा जाद मन गुरु न लभिया क rif今 शाद मान गुरुन जुड़या था उननहों सच्ची गुरु दी समझ लोग के सच्छा गुरु कून है उनाने जद सच्ची नो लब्या तबाकी सारे कूड़ लोका दे पाज अपने आपी उगड़ गए था अंतली पंक्ति अंदर गुरु से फर्मान दे हनके नानक नदरी पाई ये कूड़ी कूड़े ठीस पाव हे नानक अकाल पुर्क दी द्या द्रिश्टी ते ग्यान रूप नजर नाल ही रभी मैल नुपाईदा है रभी नजर तो बिना उस मैल विच पाउंचना कूड़े मनोक दी कूड़ी का पवांगाई गुरु प्यारो जद सानू कोई कम दिन दे है असी उसनों कर दे हैं बड़ी मेंत नाल प्यार नाल जहां विकार नाल किसे भी तरीके नाल दिते हुए काम नों जड़ा सी पूरा कर दे हैं ता अपने कीतों ही काम नों आसी ता सलाम दे हैं कि ए मैं काम कीता है ए वदिया कीता है चंगा कीता है पर साड़े वदिया वदिय या कैन नाल कम वदिया नहीं हो जाना जदों तक जैसने सानों जड़ा कम दिता हैं जड़ा कार्च जिता हैं जड़ा कार्च जिता हैं जड़ा असी उसके रखदे हैं तक कीता होया कम उधी नजर अंदर आउंदा है जानाई उधी मताब कार्च होया जानाई यह उस ते जद उस मालक दे नजर अंदर आ जाए गुरुब्यारों जद सी पांच खंडा वारी जाना गी ता पहरना तर्म खंड चासी जाना है फिर ग्यान फिर सरम फिर चोथी जो अवस्ता है साच खंड तो पहला वह कर्म खंड पाव पाव पाविया सी बहुत तर्मी हां बड़े ग् मांगे फिर ही साच खंड जापा मांगे जमें पिशली पंक्ते अंदर एक कनल एक होन बारे जाना के अंत्री जो पोड़ी है मिलाप दी ओ केड़ी है ओ है साच दा हिस्सा होन दी पर मिलाप उदों ही हुंदा है जादो उस दी नदर होवे बक्षीश होवे गुरु से फरमा संद्ध करें हैं मैं बड़ा पक्त हैं बड़ा संत हां बड़ा घ्यानि हाँ साधी कैल नाल साधे कारजा नाल साधे स्रम नाल जे रब पायाँ जान दा तो बड़ी सोकी क्योशी पर साधे कम ओ व्मावी नदर SHAT होने बड़े जरूरी हां महीं तछावा है दिखावा है पूड़ेने सची बढ़िये कप्टी जा चूठेने जे मनों जुड़ांगे फिर ही उसती नदर दे पातर बन पावांगे तनवाद पिशली पूड़ी दे अंतरी तोक्सी के नाने के नदरी पाईए अकाल पर रिकती नदर नाल ही उसनों पाया जाज़कता है पावर अभी मिलाब दे पूड़ी दे आखरी डंडे तक पहुंचना है ता उसती नदर दे पातर बनना पहुंच चुरूरी है आते जेसनों नदर यह समझ जा जाए उस अंदर फिर कुछ रहा जा जा जांदा पाव और फिर सिर्फ दे शिर्फ जोत होंदा है घुड़ कुज नहीं उस अंदर बाकि सारे विकार वैं परम सारा कूर दूर हो जा जादा है अते जो बज़दा है ओह सच्च ओह रब 0.0现在 हमान फिर समझ शब्दा अंदर बोल के लिख के विचार के पूरी तर्ण दस्या नहीं जा सकता इस रूँ सिर्फ मानिया जा सकता है जी जा सकता है तक गुरु पाशा नदर अंदर आए मानबारे फरमाधियान के आखण जोर पाव कदों की आखणा है की बोलना है कदों बोलना है किना बोलना है इस ते भी होण मेरा जोर नहीं रिया कदों जदों नदर दी समझे जमें के गुरु साहब कर्म खंड विच फर्मा दियान के कर्म खंड की बानी जोर तित्थ है होर ना कोई होर पाव इस अवस्ताव तक जो पुझदा है उते होर कोई दूज्या खुंदा ही नहीं है जद मेरा मालक चौंदा है मेरे तो ओ बोल बलवा लेंदा है जैवे के सुक्मनी साहब अंदर भी गुरु साहब फर्मा दियान के जो किछ कहना सो आपे कहे जो कुछ कहना है ओढ़ आपे ही कहला है मैं तब विच्चू हट गया है मैं ता रह यह नहीं किया मेरा ना तब बोलन विच जोर है ना ही कुप्रेण विच मेरा मालक आप ही बोल बलवावी लेंदा है अतरह आप ही जद चुप्रेण हो कहे तो चुप रह नहीं गुरु प्यारों जिया सी अपनी जिद्दगी देखे तासी जद अपनी मर्जी कर दिया अपने जोर नाल बोल दिया तब बहोत क कुझ ऐज़ा बोल जान दिगां जिस रण साड़ा तान मन मैला हो जान दै पर जो मन हुकम नू समझ दा है नदर नू समझ दा है और फिर ओही बोल दा है जो मालक बलाओं दा है तैस्टो अग्ये गुर्शा फरमा दिया हैं के सिर्फ बोलर दे चो परेण वेची नहीं बलके जोर ना मंगन देन ना जोर। नहीं कर दा अति जटाइवी अकाल पृग ता रोप हो ले तूर देहां पाव जटाइवी गूरु से अब दी बानी राही माननो ऽोना बड़ाँदेहां माननो गुरबानी दा रूप बना लन देहां तक की मंगना है तक की देना है इसंदर वी साठी भरची फिर नहीं रह जा पिर जब भी अकाल पुर्ग दें उसता हुक्म हुन्दे था मनगावी लें थे हुक्म हुन्दे था दानपाव हो रा दी सेवा अंदर भी आप हिला ना गुरू प्यारों, जड मालक दी हुक्म नो समझ गी सेवा वेच लग दी हां ता फिर कार्ज पूरे नहीं होंदे, भलके समर जान देने, सोनी हो जान देने, सो जद नदर अंदर मन आउंदा है, जद इस पौड़ी ते मन होंदा है, ता मंगना अपने आप सुदर जान दा है, फिर मंगा भी अपना जोर नहीं मनते पासक दिया, ना कोई विकार जोर पास संसार चल रहे हैं जद उसनों ही अपना आप हवाले कर दिता फिर असी का तुन जोर लाना एक गाल होर गुरु प्यारो जड़े इस अवस्ता तक नहीं पुझी ओ इंजी भी सोच दी हैं कि यह ता आलिस पुन है कि कुछ नहीं करना जद होकम होएगा तो कुछ करना है पर जो नदर कर्म नो पचान दयाए गुरु प्यारो उधा था जा हर दिनी संगर्चनल पर रहे हो दयाए क्योंकि हुक्पम वाली रहा खंडेत या जवें आसी सारे गुरु सह्थ बादे जीवननों देखे केत नहीं हैं अपा गुरू गुबिन सिंग्जी दे जीवन नू देखे, जिन्दगी दे सारे दे सारे दिन मुश्क्रा नल परे हन। पर कदे भी कोई मश्कल गुरू सहीब दारा नहीं रोक सकी। क्यों? क्योंके ओ खुक्म अंदर हन। नदर अंदर सन। जिवें हुक्म होया, उन्जे ही कारज कीते हैं। इस जगत अंदर एक गुरू सहीब हन। जिरान। इस जगत दा सब तो वड़ा, दाता सब तो वड़ा, दान करनवाला कहन दी हन। सरबंस दानी कहन दी हन। नहीं तक कौन अपने पुत्रान। इंजे शेहिती ले पीजता है। इस जो भी होया, खुक्म अ कारज करता है, वो कारज भी सारे कर लेंदे हैं। पर उस दा चेरा हमीशा खड़ा रेंदे हैं। कदे कोई रोस नहीं, कदे कोई गुसा नहीं। क्यों? क्योंके जोर अपना नहीं मालक दा है। ता गुरू सही फर्मान देहान कि जिसते उदी नदर हो चाएं। जो नदर देड़ा चाया, वो मेरे हातों दान कर वाले आता, जोर ना भोलन विच है, ना चोपरेण विच, ना मंगण विच, ना दान देन विच, अते नाण ही गुरू से फर्मान दिया हन के, जोर ना जीवन, मरण, ना जोरू प्यारूं इस जिंदगी किन्नी केमती है, अन्मोल है इस ता अंदज्जा सानु सारी उम्र नहीं लगदा अचीता पलपल इन्नु लाम में देंदे रहंदी हां कि एक कहुजी जिंदगी मालक नहीं दे देती है इस से नालोता नाई मिल देता चंगासी पर जो अकाल पुरकनल एकमिक होनवाली वस्ता तक पहुंचिया है जो नदर पुरकने सानु जनम रूपी केमती सौगात दिती इसलिए जिसनु करम दी समझ है वो जानता है कि जनम ते मौत ते वी साड़ा कोई जोर नहीं अतिस साड़े विच्चों कहीं ये वी सोच दिहान के जो बड़ी तार्मिक ने उना दी उमर बड़ी लंबी यूंदी है उनना जनम मौत जल्दी नहीं आदी पर इंजनी होंदा जो मालक दी नदर अंदर है वो जानता है कि इस अंदर भी साड़ा जोर नहीं तार्मिक होना जा ना होना इसलिए उमर दा सबंदनी ऐसे बहुत पगत हन जो छोटी उमरे ही उमर पोग के रब्दे प्यारी होगे अधे कही जो बहुत लम्य उमर पोग के वी के ता जिस ते कर्म होवे उही जानता है कि जनम ते मौत ते साड़ा जोर नहीं इता मालक दी दात है उदा तोफ है सानो इस तोफे नू उस ते होकम अनसार बिताना है जो हकम नो समझ के जूंद है और जनम में सफल कर जानता है ते मौत व विच अते ना मरें विच अपना जोर चल सकता है जिवे उस ता जोर है उवे ही ऐसी चलना है तो इस तो बाद कुरू सह फरमा दे हैं के जोर ना राज माल मन सोर मनोखते मन अंदर बड़े तरादी सोर पावशोर हन अजकल जो सब तो वद मन अंदर शोर है उह है राज दा माल दा पैसे दा इस सोर इना वद है जिनना मिल जाए काट लगता है जिनना की वद पैसे वाला हो जाना है उनना वद होर शोर मन अंदर पैदा हो जान दा है ता इस शोर नो काट कर रण जह खफम करने वाले पास्हिं जाया त्यान बहुत क्यांट он जिस्ता नीटान मन दे शोर नो काट करन वाल जानद है वो ही गुरू दे वानिला उब कि फवाले, ऐस मन नूश शांत कर लेंद जग काई बना देवे यह उसता हुक्म है इस अंदर मेरा कोई जोर नहीं पर हाँ जैसे भी हालात अंदर अकाल परकर रखके उस अंदर मन बड़ी खुशी नल बड़ी उत्शार नल रहना है कि शुकरे दाता जी तुसी मैंनो इस हालात अंदर रखके अपने नाम नल जोड़ रहता है नाल ही यह जाद रखता है के मानन देवेच के जो राजमालदा शोर जातान समध्तियाद शोर है एक अपने जोर नल दोर नहीं होंटा बलके उससे जोर समझे आए इस ही जोर नासुरती ग्यान वीचार जो मन नदर ना पातर बंद है जो उसते करम अंदर आउंद है वो मन समझ पांद है कि मैं नाम नहीं जप रहा है मैं कûrica करने का रही है ज़े तक में हां ओदो तक कोई विचार हो भी नहीं सकते फिर ता मैं मेरी ही है गुरु पियार उस ता कर्म होया है ता विचार होई है उस ता कर्म होया है ता सुरती लग रही है त्यान लग रहा है ज्ञान विचार हो devil कोई जोर नहींड से भेस्ट उक्राइं फिर मद्या अनके सुर्थ जोड़न विच्ट ग् जबता है तक कीता होया कर्म थाएं पैजन्द है इस वग्या गुरु सब किरपा कर दिया हैं के जोर ना जुगती छुटाएं संसार संसार तो छुटन ले कही तरह दिये जुगतियां मन लवंदा है कि इस संसार तो मान दे माने दे संसारतों माने दे विकारां तो मुक्त हो ले बंदना तो अजाद हो ले कई सारी जुकतियां मन लांदा है पर सिर्फ जुकता लाल लाल माने नहीं छुड़ता जे इंज हुंदा था असी अपने आप ही हरे एक बंदन तो छोट जाना सी पर जद तक फरमान दे हैं कि जिस जुकतिनल संसार तो शुटकारा हो सकता है उस ते कमान वेच वी साड़ा जोर नहीं चाल सकता फिर किस ता जोर चलता है कौन है जिस ते जोर्नल सारा संसार चलता है कौन है जिस ते जोर्नल हर तरह दा ग्यान मिलता पर आए जिस्ते जोरनल चरम मरन हो रहे है उस बारे गुरु सेब अगली तोकंदर फरमान देहन के जिस हत जोर कारविक है सोई सो जो मान मिलाब वाली पौड़ी तक पुझता है जो करम खाड़ तक पुझता है उस समझ पांदा है कि इस जगद अंदर साड़ा कोई जोर नहीं जिस हाथ पाव जिस अकाल प्रक देहाथ विछ जोर है जिस दे जोरनल सारा जगद चलता है ओही रचना रच रच के कर करक के विख्या पाव समभाल रहा है ओही रच भी रहा है संभाल भी रहा है दाता मी दे रहा है नाम भी चपा रहा है गुरू प्यारो जिस माननू एह हुक्म समझ आ जाए कि इती सिर्फ एकदा ही जोर है एकदा ही हुक्म है और फिर होर होर जोर लाउंडी था एकदा हो जान्द है जद एकदा हो जान्द है तो ओवी इस कुदरता हिस्सा हो जन्द है जिमें बाकी सारे जीव, सारे पदार्त उसे हुकम अंदर चल दी हन इन जी ही मन भी चलना लग पन्द है जिस वैन विच मालक ले जन्द है उस विच वैत उरता है तक गुरु सहब इस पावन पंक्ति अंदर फर्मान दे हन कि ओही अकाल पर करचना राच के उस दी हर परकार संबाल करता है जिस दी हाथ विच जोर है, समरता है ता गुरु प्यारो इस रात तुरियां उसमान नो ये ता समझ पैंदी है कि इस संसार अंदर एक दा जोर है हते नार ही इस रात तुरियां उस नो जिन्दगी दे बहुत अन मुले राच भी पता चल दे हन जिना विच वैक है कि उस दे जोर अंदर रियां ही जिन्दगी सोनी बन दी है जीवन हमेशा ताजा ते अनंद पर पूर रहन दे है इस दे नार ही एक होर विचार जो समझ आंदी है उस बारे अंत वारी तुकंदर गुरु से फरमा दे हन के नानक उत्तम नीच ना कोई सो जिस मान नो ये समझ पैंजा है कि मेरा किसे ते कोई जोर नहीं कि अकाल प्रक्ते जोर नहीं सारा जगत चल रहे है फिर उस मन अंदर कोई टेर मेर कोई पेदपाव कोई ऊचनीच नहीं रह जादी उसलिए ता हर कोई उसता ही रूप है हर एक अंदर उस दे जोत है उसलिए कोई माड़ा नहीं कोई चंगा नहीं उसलिए सारे बराबनार गुरु से फर्मा दियान के हे नान के अकाल पुर्ख ते जोर नो समझिया है उसलिए करम दे पातर बढ़या ही पता लगता है कि इत्थे ना कोई उच्चाए ना कोई नीव है बलके सारे बराबने सारे उसलिए जोतने हर एक अंदर अकाल पुर्ख ने कुछ ना कुछ पाया है बस लोड़ है तो उसनों गुरू से बाली रही पशानड़ दी अपने आपनों जाना ही अपनी ते अकाल पुर्ख दी समझाँ दी है एक नल एक होया ही पता लगदा है कि हर एक उते एक दाही जोर है हर कोई एक देही रूँ है यह थे कोई वड़ा जा छोटा ने बलके हर कोई बराबर है गुरू प्यारेओ साधी नजर अंदर कोई छोटा वड़ा हो सकता है क्यों क्योंके ऐसी विकारी एंड का लाके इस जगत नों देखती है अपने जोरनाल जगत नों देखती है पर जो अकाल पुरक नों अंग संग जान दें जो इस ती नदर दा पातर है उस लोई हर कोई बराबर है इसलोई ओ अवह हर किसिय नाल एक को जोह जेनव व daha ठाहर करदा है हर किसिय नों उसतारूप जानके नमश्कार करता है हर किसे नों वस्ताही रूप चानद है गरातिं गुरुतिं तित्तिं वार गुरुप यहरो हर रोज दिन ते रात हुन्दी है जे एक कोज दिन ने बंद हो जाए तो सोचू इस तर्थीदा की हाल होवेगा साड़ा की हाल होवेगा जवें के करोना इपामे कोज दिन रात रुक जावे पाव जे सूरज कोज दिन ले रोशनी ना देवे जा तर्थी अपना कुम्णा बंद कर देवे ता सोच के देखो इस तर्थी उत्ते फिर कैह हो जा जीवन होवेगा जे तुसी डॉकुमेंटरिस देखती हो ता पता होवेगा के तर्थी जा सूरज जद अपना नियम जड़ देवे ता संसार दी हालत बहुत तरस जोग हो जाएगे एक पासा गर्म होके तपन लग पाएगा अते दूजा ठंडा होके जम जाएगा जीव जांतवां ते भी बहुत असर पेगा अते असी भी खुदनों संभाल नहीं पावागे पर इंज हुंदा नहीं है क्यों क्योंके तर्थी सूरज हवा पाणी इस सारे नियम अंदर बज्जी हान इस सारे तरम ने बारे हन तरमदार्त है नियम फर्ज अते तरमदा एक निया भी है पाव के असी अपने हर एक कर्म अंदर निया रखे पाव जो भी कर्म कर रहे हां उसनों पूरी तान देही नानले बाये ता गुरु पाशा पहली आते ने तुका अंदर तरमदी शिर्वात बारे फर्मादे हन के जिवे राता हन रुता हन थित्ता हन हफते दे यह अपने नियम कमारे हन तरमनी बारे हन समय सेर चल दे जान दे हन अते नाल ही गुरु से फर्मादे हन के पावण पाणी अगनी पाताल पाव हवा पाणी अग ते पाताल यह सारे वी नियम अंतर हन तरमनी बारे हन गुरु प्यारु हवा पाणी आद ना होण तर प्दारदि तर्थी तर्थी ते प्रमार किती है अथि हर एक प्दारद उते निरंकार ने नीम ला दिता है अथि ए नीम सिर्फ तत्ता ते प्दारद उते नहीं बलके साडे टेवी लागू है। हमान में पान इनले में आभी पएन हीां अहे विचार कर दिंदे के नियम कारतीं पताल सारे ही उस्ते नियम अंदर चल दी हन, तरम अंदर चल दी हन, इंज असीवी चलना है, अति नाल ही गुरु से फर्मान दी हन के, तेस वेच तरती थाप रखी तरम साल, ता जो उपर दसी हन, ये सारे पदारत, सारे तत इकठे करके तरती थे, अकाल पुर्क ने थाप द तरती नो तरम कमाउन दा अस्थान बना के टिकाँ दिता, तरम सालदा पाव है, तरम कमाउन दी था, तरम ते अतरम दी विचार करनवालीता गुरु प्यारो, तरम किमें न वाउना है, किमें रभी नीम नो समझना है, ये किते होर जान दी लोड ने, इस गुदलत नो हवा पानी ये सारे दिसारे तात हर कोई उस्ते तर्म अंदर विचर रहे हैं ये सारे कदेवी तर्म तो बार नहीं चांदे सदा उस्ते नेम अंदर बज्जी रहें हैं गुरू प्यारो एक गल होर इत्ते सांजी करता चलना कि जदो पंचा खंडा दी विचार हों दी है ता देब कोई तर्म अंदर रह वंदा है तो केंद है कि बस होण काणी खतम होन मैंत अर मीं हो गया नहीं जो तर्म अंदर रहुआंता है उस दीता अथ्टो नवे जिमन दी एक नवी शुरु अधुध शुरू हों दिया सो तरम नो गुरू- सामने शुरूआत हि आहा है तर्म कमाउन वाली था अधे असी इस कुद्रत नो देख के सारे तता नो वेक के सिकना है के तर्म अंदर के में रहना है गुरु प्यारो एन्या सारिया ताकता वाले जीव एतात एपदारत एचान तारे सूरज अधे तर्धी उते वी जिनने सारे जीव हन तर्म अंदर रहना है तर्ती थे जीवन काहिम रखता है तर्म दे करण ही तर्ती थे हर यावल बची है अधे जे असी भी आत्मे के तालते जीवन दे रहना है जा शरीर के तोरते इस तर्ती नो जीवन दे रहना होएगा हर वर्ग, हर देश, हर कनून ए चौनदा के उसते नेमदा पालन कीता जाए ताँ जो एक सोना ते सुकत महौल एस संसार अंदर बनाया जा सके ताँ जो एते हर किसे नों बराबरता दा हक मिन सके ताँ जो एते बुराई कटे सो बराबरता के में होई इस बारे वे अगे तर्म खांड विच फर्मान है के तेस विच जी जुगत के रंग सो जद बराबरता दी गल होंदी है ताँ गुरु साहब एते एक बड़ी ही प्यारी उदारन दें देहन के वक्को वाक तर्म हन अते हर एक तर्म वाला सिर्फ अपने ही तर्म दे लोकाना ने करदा है अते बाक्यानों एनी तर्जी नहीं दिन दा पर तर्ती जो के तर्म साल है मालक दे निये मंदर है इत्थों सिखो के तर्म की है बराबरता की है गुरु साहब फर्मान देहन के अते पामे की हरे एक जीव दी जुकत पाव रेन सेन खान पीन सवा आदी जुकत पामे सब दी वखो वख हैं पर हन इस सारे नियम अंदर अनेकता अंदर भी एकता काम करदा है तर्म जवे स्कूल दी उदारनलो जग इसे होर अधारे दी जद एक संस्ता जिमें पंजाब स्कूल सिख्या बोट दे कई सारे स्कूल हन पर हर स्कूल अंदर एक ही तरह दी कताब जान दी है इलाके वक्षवाक हन पढ़ान वाले वक्ष पढ़न वाले वक्षवाक पर किताब एक है नियम एक है सिख्या एक है तर्म एक है ता जी पामे पोट हन जुगता मी पामे वक्षवाक हन पर तर्म एक है पाव जिस नियम अंदर किसे नो रहना दस्या है उसे अंदर रहना है जब अग दा काम है गर्मी देना तर्ती नो श वी पैदा नहीं हो सकता इते नाई जीवन दी आस कीती जा सकती है। ता गुरु से फ़रमाते हैं के इस तरती उत्ते कये जोगतियां अते रंगा दे जीव अनते नाल ही फरमाते हैं के तेन के नाम अनेक अनन्द कैसा सोना अकालपुर्क ने इस सारा समा सिर जाए एस संसार सिर जाए कि हर कोई निय मंदर है एसे लीता कुदरत दी हर चीज खुपसोत रख दी है हर किसे नो अपने अपने तरम बारे पता है की खाणा है की नहीं खाणा रोक खड़े खड़े ही सारे पदार्त पालें दी हन पंची चोगा चुके जी childcare हन तरती साफ रख दी हन कीडे, पौरे, आदी, फल, फूल, पैदा करेंच, सहाता करती हैं, उनादारा से जोचती हैं, तर्म नी बहुंदी हैं पाव जीव आदी नूँ जेसे नियम अंदर रखे हैं, वो कदे उसनों नहीं पुल दे इसलिए जमें, वो हजारा साल पहला सान, अजवी हैं तान गुरु से पहला से जीव अनेका हान, जगता अनेक हान, नाम अनेक हान, पर यह सब तर्म अंधर हान जे ए तर्म नूँ छट दिन, तफिर की हुन दा है, उस भार्यदगे गुरु से पहला से फ़रमान दे हैं करमी, करमी, होये, वीचार सो जे तरम अंदर चली है ता हर जीव हर हालाद अंदरो बड़ा हस के भार आ जन्द है पर जिसनों तरम दे समझ नहीं थी जो देख के भी नहीं सिग दा जो नियम दे उल्ट चल पेंदा è जो नई खाना गो में खाता है क्योंकि ए तर्थी है ही एहो जही कि जह हो जह कर्म जीव करता है उस ते नतीजे उस ते फल अपने आप नाल दे नाल मिल दे चले जान दे हन सो कर्मी कर्मी पाव आप पो अपने कर्मा उनसार विचार होंदी है नबेडा होंदा है अते नबेडा इंज नहीं कि आज जा कल पाव अकालबुर्क आप सच्च है उस्ता तरम सच्च है उस्ता नियम होकम न्या सच्चा है अते सच्चा है उस्ता तरबार जो हर पासे है हर मनच है हर किसे विच है जानदा है। सही गुरु से अब दी बाणी वार वार मननों समोधन कर दी है कि ऐ मन नाम जब ऐ मना बाणी पड ऐ मेरी मना विकार शड ऐ मेरी मना जोतनु पशान सो गुरु पाशा तर्म खंड रही फरमा दिहान कि उस सची अकाल प्रुक ने जो वी बनाया सच बनाया उस दा दरबार वी सचाय दिथे करमादा नबेडा हुन्दा है जिवे सारे कुदरत सारे जीव सारे तत सारे पदार्त आदी तर्म अंदरहन इंज असी वी हाँ अते जो वी तर्म अंदरहन रहनदा है ओ जीव जाती बजी रहनदी है तर्तिदे रहनदी है अते जो अतर्मी हो जावन ओ अपना विनाश्त कारण आप ही बन दे हैं तैस्तो बाद गुरु सेब अगले तोकंदर फरमांदे हैं के तित्थ हैं सोहन पंच प्रवान पंच पारी असी पहला विचार चुके हां के पंच मन ओ है जो पंजा विकारनों अपने ते हावी नहीं होन दे पाव संत जान पगद जान रब्दे प्यारे जो कमल वांग संसार अंदर वी हन ते संसार तो उतावी अते सौहन दा पाव है सोब दे हन जो के अगली पंगते अंदर गुरुशव किर्पा कर दे हन के नदरी, कर्म, पावे, नीसान पंच मनादी विडियाई ही जग अंदर होंदी है गुरू प्यारू जो मन पंच बने हैं पाव जो मन कमल वांग खिड़ी हैं उनानू देख के होर वी नकले कमल खिड़ पेंदी हैं फिर के में पिशान कीती जाए के कौन असली हैं आते कौन नगली ता गुरू प्यारू इस दी पिशान ता निसान ही होंदी है जवें के इस तुक अंदर गुरू से फरमा दिहान के नदरी पाव अकाल पुरुकदी करम नाल पंच जनादे मत्य ते वडियाईदा निसान पे जानदा है जवें गुसा करिये ता मत्य तो पता लग जानदा है लोब करिये जा वाशना सब मत्य तो पता लग जानदा है मत्य दिया त्यूडियां सब दासे दिन दिया हन मत्य दा पसीना सब दास दिन्दा है कि इस अंदर की है इस अंदर विकार हन जब प्यार है सो जही पांच मनादे मत्य तो भी पता लग जन्दा है कि इस दे राबदी बक्षिश है उस्ता मत्था मुश्कल समय वेच भी पसीने ना नहीं पिजदा ना ही वाशना जां विकारा करके तियोडियां पांदा है ता उस्ता मत्था जम किता है सदा खेड़िया रहें ता गुरु प्यारो ये निसान है पर एह हो जे निसान ता नकली संता ते भी हुनदा है पर एह उना दे उदों तक ही हुनदा है जदों तक इनानों कोई छेड़े ना जेओं ही इनानों कोई स्वाल पुछ ले जावे कि उखारा पुछ ले जाए ता चाट मत्थे ते गुसे दे त्योड़ी आजा दिये जो दासे दिन दी है कि ए नकली है जरा जिनी साट नाल ये मत्थे ते त्योड़ी पालेंदे असल संत जनादा मत्था था हमेशा चमक पेंदा है कदे कबरांदा ने सदा हुकमन्दा रहेंदा ता गुरु सहाफ फरमान दियान के मेर दी नजर करनवाली अकाल पुरुकती बाक्शिश नाल उना संत जनादे मत्थे उत्थे वड़्याई दा निशान चमक पेंदा है इस दे नाल ही कौन कच्चा है कौन पक्या उस बारे अगली तो कंदर कुरु सहब किरपा कर दियान के कच्च पकाई उत्था पाए कच्च पाव कच्चा कच्याई वाला कून है पक्या होया कून है इस दा निरना उत्थे पाव सच्च दिदर बार अंदर पाए पाव पाई जन्दी है उस दिदर बार अंदर पता लगदा है कि कौन सच्चा है तो कौन पका जेवे की बाबा फरीज जी अपने शब्द अंदर फर्मान देहन के दिलों महब्बत जिन से सच्चिया जिन मन खोर मकोर सकांडे कच्या पाव सच्ची उह हन जो रभी प्यार विच पक्य हुए हन जो दिलों सच्ची अकाल पुर्खनल महब्बत कर दी हन ओ पक्य हन ओ सच्ची हन अतिकच्य उह हन जो केंदी हन कि असी भी अकाल पुर्खनल प पर ये प्यार शिर्फ दिखावा है उत्तो हो ना दे मन अंदर कुछ ही हुद़ा ता जो अंदर उ कुछ होटे बारव कुछ होड़ हान और पर गुरु प्यार उ कच्छे पके दा निरने कौन करेगा गुरु ता कर सकता है अकौल पर्रुकasis कर सकता है पर असी तुसी ने क्यों? क्योंकि अक्सर देखा गया है कि जिसनों असी माडा चंगा बोल देंदे हैं केई बार ओही अग्गे जाके साड़े तो भी अगां पोंचिया होंता है जो अज नशी करता है, कल गुरु दा वजीर बनिया होंता है तो साड़ा निरणा कदे भी सही नहीं हो सकता पर गुरु ओवी देख सकता है, जो असी नहीं देख सकती इसलिए गुरु सहब फरमा दिया हनके कच्ची पक्के दा पता उससे दिर्बार अंदर लगता है ओ दिर्बार जो हर एक अंदर है उत्ती ही नबेड़े होंती हन इस तोकनों गुरु सहब अंतली तोकनल मिलांदो है विचार दे रहे हनके नानक गया जापै जाय सो असल विच कौन पका है, कौन कच्चा ए तरमखंड विच ही पता लग जानदा है सारे नबेड़े इत्ती हो जानदी हन हर एक दिमान अंदर जो दरबार है, जो हर पासी है, वो न्या करदा है गुरु प्यारु असी तुसी न्या नहीं कर सकते क्योंकि इस जगत अंदर बहुत सारे लोग तरमदे लिबास अंदर अतरमी बढ़े बैठी हन सानू लग दा है कि ओ बोद तरमी हन, बड़ा तरम कमारी हन पर अंदर ओ कहो जी हन, एक गुरू ही जानदा है अकाल पुरु कही जानदा है कि की ओ सच्ची रब्बी रंगे विचे रंगे होय हन जा फिर अंदर ओ कच्ची हन, सो कौन कच्चा है, कौन पका है इस बार गर्वादी ओधा पाव मन अंदर जो रब दी दिर्गाव है जिते साधी हर सोच दा फैसला होंदा है जितों सानों पता लगदा है कि पता लगदा है कि एमान सच मुचछदा संत है जह संत दे रूब विच मुखोटा पाया कोई कच्चा जया मन ता तरम खंड विच सिर्फ तरम बारे पता है नहीं लगदा बलकि कौन तरम निबारे हैं कोन नहीं इस ता निरने मी हुंदा है अते सिर्फ निरने ही नहीं हुंदा जो तरम नू निबाउंदा है जो नीमा नो मनता है उस ते मत्यते रब्भी वडियाई दा निसान पैजनता है उस ते दरबार विच प्रवान हो जनता है उही पक्का मने जनता है ता यह तर्मकंड जित्तों सच खंड दी शिर्वात होंदी है सब तो पहला नियम ही है नियम अंदर चलना तर्म अंदर चलना जो इस रस्तेते तोड़ता है वो ही अगले पढ़ाते पुझता है जिसती विचार अगली वीडियो रही गुरु से अब दी किरपनान करांगे तर्म खंड का एहो तर्म सो ग्यान खंड दी शुरुवात विच सब तो पहला गुरु से अब साननों फिर तो समझा दे हैं कि जो तर्म खंड दा तर्म है जो नियम है ओ यह हुई है जो पहला पाव पिछली पौड़ी अंदर दस्या है कि रभी तर्म अंदर चलना है जिस अंदर सारा ब्रैमंड चल र है रंग वाख नसल बोली जुगत नाम पावेवकोवकान पर अंदरों एक जोट हन उसनु पशान जिमें हर कोई उस दे तर्म अंदर जी रहा है कोई उस तो बागी नहीं एमना तूवी तर्मी बन तर्म कमा नियमदा पाबंद बन अपने फर्ज पशान ता जो तू मालक द नदर दा पात्र बन सकें तहें इस तो बाद गुरु से भी ज्यान खंड दी शुरुवात विच फर्मांदे हन के ग्यान खंड का आखों करम पाव के होन ग्यान खंड दा करम आखन लगा हां पाव होन ग्यान दी विचार करन लगा हां गुरु प्यारो इस दुनिया ते बे में ही सिख है पाव सिखना सारी अमर सिखना है सिखना बांदनी करना जिन्न जीन वी लिया जाबी काठ है गुरु-पियार पावजे से मन अंदर गुरुदे ग्यान दा, जा आत्म का ग्यान दा प्रकाश हो जाए, चानन हो जाए, उत्थे अग्यान दा, दूर हो जान्दी है, हनेरा मिट जान्दा है, ता ग्यान दा कम ही, यह होंदा है कि हनेरे नुदूर करना, ग्यान गुरुप्यार सूरज दी तर विकार पाप आधी सब धूर हो जांदे हन पर इते त्यान देन जो गाल एवी है कि अजदे जुग अंदर ग्यान दी कोई काटनी अजकल ता ग्यान दी परमार है हर किसी कोल हर तरह दा ग्यान है पर कमाल दी गाल देखो ग्यान ता बड़ है हर किसी कोल है पर एन्ने ग्यान व असलिव जैसे सांडे कोल ग्यान नितोड़ी बहुत सिर्फ जानकरी है। व भी उदारी, किसी तो मंगी होई, सुनी-सुनाई, रटी होई जैसी सचमुच ग्याननु कमाया हुंदा, जानया हुंदा, मन अंदर उतारया हुंदा ता मन अंदर विकार नहीं भलके मन संतोकी होना सी मन अंदर सबर, दया, प्यार, तरम, पाई चरह, मिठास आदी होना सी पर इंसान, अज, पढ़ लिख के भी कोरा अनपड है उस दा मन पूरे दा पूरा अग्यान नल पर आपया है, मन वैम अदी नल पर आपया है, इसलिए गुरु सहब किरपा कर दियान के ऐ मना तरमी हो जाना काफी नहीं, ग्यान भी ले, ताहीं अग्ये चल पाएंगा, अज, ता सफर तेरा बड़ा लंबा है, जे इत्ते ही रोक ग जयाता रस्ते वेच ही दम तोड़ जाएंगा, इसलिए एम ना चल ज्यान ले, ज्यान रभी ज्यान, सत्गुर्दा ज्यान, तत ज्यान ता जो मन स्याना हो सकी, समझदार हो सकी, अग्यान ते माया तू दूर हो सकी ता गुरु सहब ज्यान खंड दी अकली तो कंदर फर्मा दियान के, केते, पावन, पाणी, वैसंतर, केते, काण, महेश, पाव अकाल पुर्ग दिरचना, वच्छे कई तरह दी पावन है, कई तरह दा पानी है, कई तरह दी अग है, जमें पेट अंदर जो अग है, ओ है जठरा अगनी, समंदर अंदर जो अग है, ओ है बरड़ा गुष्यू प्यारों नियाली तरती मैं सब्सक्राइब करने हैं जर्णूरा फीकारा हो उतना फली। बन जौन होके जीना करूंजिए सब्सक्राइब करके अजाएं करन नवे जो बड़ी असानी हो जादी है तां जिस मानननू एक ख़बर हो जाए के मेरे अंदर की नुक्स है किते किते मैं फसें को यहां केड़े मेरे अंदर रोग हन तां ओ मन फिर अपने आपनो ठेक करन दा हिला करदा है अपनी हवा पानी अग सारे तात जो मन अंदर कद्रत नू देख जिते ब्यंत तराधी हवा है पानी है अग है अते केते कान महीज पाव कई सारे कृष्ण विहन ते कई सारे शेव भी अकाल प्रुगति कुदरत अंदर हन तक ज्यान खंड अंदर पहुंचे होया मन ये जान पांदा है के ते पाउन एक तरह दी नहीं है कई तरह दी है जल एक तरह दा नहीं है इसते कई हो रूप हन अग भी कोई एक तरह दी नहीं इसते वी अनिक का ही रूप हन इंजही क्रिशन ते शिव भी एक नहीं इना देवी कई हो रूपन जो जो मन अकालपुर्ग्दी पक्ति करके उसता रूप हो जानदा है ओ ये पद्वियां पालनदा है ता मन होर की की बंदा है जा की की जानदा है उस बर्याग के विचार है जमें के केते बर्मे काडत कडिये है रूप रंग के वेश केते पाव कही बर्मे पाव ब्रह्मे काडत कडिये पाव पैदा कीते जारे गुरू प्यारो ज्यान खंड अंदर आया मन हर तरह ज्यान हासल करता है ना सिर्फ शरीर बारे ना सिर्फ मन बारे बलके गुना बारे द्रै गुन बारे वी ग्यान हासिल करता है जमें के बहुत सारे विद्वान एवी मन्दे हन के एजू देवती हन एक गुण हन जमें ब्रह्मा विश्न महेश ए तिन गुण हन ए ब्रह्मा जो के पैदा करने वाला गुण है जो रजो गुण है एक गुण हर उस मन अंदर है जो कुछ न कु जो पैदा करदा है नमीखोज करदा है जयमें ग्यान खन अंद्र पुज़िया माने देखता है कि इथे के बर्मेपाव इथे कई सारे ब्रह्मिहान कोई नमिया की चेजान दे खोज कर रिया है कोई पन्ची बन आढ़ना बना रहा है की नमय-द Admvé ग्रुपाशा फरमांदेहन के, केतियां कर्म पूम्मी मेर केते, केते तू उपदेश, ग्यान खंड अंदर पहुंचे मान ना सिर्फ मन बारे गुना बारे बलकि होर कर्म पूमियां आधी बारे भी ग्यान पाउंदा है, जम्य के गुरु साह फरमांदेहन के अकाल पुर्ख इस कुदरत अंदर केतियां कर्म पूमी पाव एते अनिकां ही कर्म पूमियां हन, जिते जीव कर्म करदा है, ओ पूमी, ओ लोक, ओ तर्थियां बे अंत हन, बहुत सारी हन, आते मेर केते पाव किन्ने ही मेर परवत भी हन, एते कोई एक परवत नहीं है, इस जगत अंदर अक त्रू पक्त नहीं बलके अकाल पुरक नल प्यार करने वाले बेयंत ही इस जगत अंदर त्रू हन जो सदार अब नल चुड़ी हन। जनादे मन अंदर अधा प्यार है, सची पक्ती है, अते सिर्फ त्रू ही नहीं। उसनों उपदेश करनवाला नारत गुरू ओ वी इस जगत अंदर कैई सारे हन। इस तो बाद गुरू से फ़र मांदे हन के सिर्फ कर्म पुमी जब परवत ही केते नहीं बलके चन, सूरज, आदी यह भी बहुत सारे हन। जवें के अगली तुक अंदर गुरू से फ़र मांदे हन के केते इंद चंद सूर केते, केते मंडल देश, केते इंद पाव बेंद इंद देवते वी इस रचना अंदर हन, पाव बेंद बदल हन, बेंद तरह दा मी हैं गुरू प्यारेों। जद मी दी कालांदी हन ता इस जगत अंदर ऐसे भी ग्रेहन जिते पाणी नहीं बलके गैसा दा मी पेंदा है। जो जग अंदर चानन कर रहे हन अथे ब्यांत देश वी हन, मंडल वी हन, ग्रेह वी हन, ब्रेह मंड वी हन, जना दा कोई अंतने। अधे गुरू प्यारू जमें बार अनिका चन, सूरज, ग्रेह आदी हन इंज ही ग्यान खंड विच पहुंचिया मन अपने अंदर वी ब्रेह मंड नू पांदा है। जिते कई तरा दे ग्यान दे मी वर रेहन, जिते कई चनना वरगी ठंड वर सरी है, जिते कई सूरज आ वरगा ग्यान, गुरू दा ग्यान प्रकाश हो रहा है, चानन दे रहा है, जो मना दे हने रानू दूर का रहसो, ग्यान खंड अंदर मांड दी अवस्ता बहुत के चानन होंदा है कि मेरे अंद्र की की ज्यान है किड लिटन है कड़ी कड़ी खजाने है इन दा में प् के थे र चानने आट अकल कुधिंधी कुद्रत अंद्र बेंथ थे सिध्ध यहां estas शिद्ध नाथ केते केते देवी वैंस ठाब अकाल पुरक दी कुदर्त अंत्र बैंत सिध्ध हन जिनहों को लुके तरद्य सिध्ध्या हन अते कई सारे बुद्ध हन पाप ब्यंत ऐसी हन जो द्याधि सों में हन जो बुद्ध हो चुकी हन अते ब्यंत नात हन ब्यंत जोगी हन ब्यंत देवियामी हन अते उनादे ब्यंत वेश भी हन सो गुरु प्यारु जमें बार दी तरती थे अनेका सिद्ध हन बुद्ध हन इंज मान दी तरती थे वी ग्यान खंड विच पूंचे होया मन बहुत सारे सिद्ध बुद्ध पौंदा है पाव मान अंदर बबेक बुद्ध प्राप्त करता है सिद्ध तो पाव है ग्यान नूँ सिद्ध करनवाला ग्यान सिर्फ पड़िया है नहीं बलके सिद्ध भी कीता जो पड़िया है उस अंदर सच भी है उस अंदर रब भी है उस अंदर सच्चे दी बुद्ध भी है अते ए सच्चा ग्यान ही माननू मान दा नात पाव मालक बनाऊदा है ए मान ही फिर दैवी गुना दे वेश्टारन करदा है जो माननू विकारां तो बचांदी हैं तां गुरू प्यारू एही मान पहला अग्यानी बनिया फिर दासी दानव पाव बुरा बनिया फिर दासी पर जद गुरू दे मत मिली गुरू दी बुद्ध मिली गुरू दा ग्यान मिलाता है इसनू रब्भी बुद्धाई सोद्धाई होशाई तैस्तो बाद गुरू सैफ गुरुपियारो देववी मन है ते दानवी मन है जो मन रभी गुणा दारनी हो जाए ओहुई देव है ओही पूजन जोग है अथे जो साचनु त्याग के चूठ नने लगजाए जो विकारण उसाती बनाले ओदानव पावविकारी है बोरा मन है तक गुरुसभ हर्मा दियार चुप करवार रख्या है, ऐसे कई मोनी हन, अते केते रतन, समुन्दपाव इस जगत रचना अंदर एक नहीं, बेयंत समुन्दर भी हन, जिना अंदर अंगिनत तरादे रतन हन, कसाने हन, गुरू-प्यारो", जवें बार समंदर है, इनज मन भी समंदर है, मन अंदर भी रतन ह पर इसनों वही लबब पनदा है जो मन दानवतों देव बन जए जो मन बुराई तूं सचाईवाले पास से आ जाए जो मन मौन तार लवे पाव, विकारावाले पास से तूं मौन हो जाए चुप हो जाए अतिसाद कुर्द ग्यान दा प्रकाश मन अंदर करे जिस ग्यान दी रोशनी नल मन अंदरों ही रबी नाम दे कजाने मिल जान दे हनता गुरू प्यारे हो गुरू से अपने कई वार बारी अंदर फरमाया है के मन नहीं असल तीरत है मन अंदर ही रतन हन मन अंदर ही कजाने हन पर पांदा उही है जो ग्यान दी रोशनी राल अपने आपनों खोज़दा है ता आओ अपने आपनों खोज़ज़ए अपने अंद्रू गुणानों खोज़गे अपने जीवन नों सोना बनाईए ता जो असी अकाल पुर्खनाल एक हो सकीए उसना ने मिल सके ता इस तो बाद गुरु सहब किरपा कर दी हन के केतियां खानी, केतियां बाणी, केते, पात, नरिंद केतियां खानी मन्या जान्दा है के चार तरादी खानी नाल जीव जर्म लेंदी हन जवें अंडज अंडे तो पैदा होनवाले जीव, जेरज पेड तो जेर तो पैदा होनवाले जीव, सेतज पाव पसीने जा गंद आत तो पैदा होनवाले जीव, अते उतबज पाव तरती तो पानी तो पैदा होनवाले जवेरोक पौदे आधी पर गुरु पाशा फुर्मान दी हन के अकाल पुर्क दी रचना अंदर चार नई बलके बेंत खाणिया हन अते बेंत ही बानिया भी हन पाव बेंत तरांदी बोली भी है पाशा भी है वक वक तरांदी लोक हन वक वक बोली बोलन वाली हन जो मन ग्यान खाड अंदर जानसे उसनों सोची होंदी है कि उस ते अपने अंदर भी, मन अंदर भी, इस ब्रैमन्ड अंदर भी, बियंत तरह दे जीव, पाप विचार, जर्म लेंदे हन, कुझ पैड़े, कुझ चंगे, हते उना विचारां दे कारण, जीव वाक वाक तरह दे बोली बोल दा है, जै हो जै विचार, वो हो जी पानी, पर जद ग्यान दा चानन होया, जद ग्यान खांड विच मन पहुंचयाता, ओ मन फिर चंगे विचान दा तारनी बनिया। पहला जो मन दर दर दा पिखारी सी, ओ ही मन फिर राजा बनिया, ओ ही मन फिर मन दा पातशाह बनिया। अद्धि जो अपने मन्दा राजा हो जानदा है और फिर कदे विकारा होत्तो लुट्यानी जानदा और फिर कदे किसे वैम परमडर आददा शिकार नहीं होंदा तो पद्ध wicked does read जानदा पूस्ट्याह को जानदा अकाल पृखधा रूप त्यान है जो सुर्थी जीव मन दोरा लंदा है अते ब्यंत तरांदे त्यान लाउन वाले सेवक मानवी हैं जो सदा अकाल पुर्ग अंदर सुर्थ लाई रख दे हैं अते अंत विच गुरु से फर्मादे हैं के नानक अंत नानक के है नानक जमें उस अकाल पुर्ग दा कोई अंत ने उस थी कुदरत दा कोई अंत ने इंज उस थी ग्यान दावी कोई अंत ने इंसान दा अंत हो जानदा है पर ग्यान कदे नहीं मुकदा इसनों जिन्ना खो जो उन्ना काटा है जिन्ना वर्तो उन्ना होर वाद जानदा है ता गुरू प्यारेो जो मन ग्यान खंड तक पहुँचता है ओ सेवक मन फिर अपनी सुर्ती सदा ग्यान वाल लांदा है रब्भी ग्यान वाल लांदा है जिसे ग्यान दा कोई अंत नहीं जिसे शब्द दा कोई अंत नहीं ता ग् संतों कद्यात्रमक निर्पैता आदिता मन एक गुन ग्यान नल पान्दा है Cities इभी जान पान्दा है कि पगतीई सिर्फ ते सिर्फ अकाल पुरकदी करनी है उसी पीदा कितं से जीव देव आदिता ईस ज्यकट अंदर कई हन ब्यांत हन इसलिए जुड़ना है ता उस एक नाल जो कईया दा समना दा जनम दाता है ता गुरू प्यारो जात कोई मान ग्यान खाण अंदर पूझ जानदा है ता फिर उस ता अगला सफर शुरू हो जानदा है वो कड़ा सफर है वो है सरम खड़दा पाव जो ग्यान प्राप्त कर लिया है और उदेते मेर्द करनी है सरम करना है जे पाए होई ग्यान ते मेर्द ना केती जे उसनों नहीं कमाया ता सब बेकार हो जानदा है फिर ग्यान भी अग्यान बन जानदा है जवें कही लोग समझ द्यान के ग्यान ही सब कुछ है ग्यान मिल गया सब मिल गया नहीं ग्यान आखरी पोड़ी नहीं बलके दूजी पोड़ी है इस अग्येवी जीवन है जो ग्यान मिले है उसनों कमोना जवें ग्यान कहनदा है के आलस ना कर मेनत कर ते जे असी एक ये के पाई मेनत करो मेनत करो पर आप मेनित ना करिए, तो समझो असी ज्ञान खंड अंदर की फस गे, सर्म खंड विच नहीं गे, सो सरम करना है, पाव मेनित करनी है, मेनित कीते हैं मन नवी उचाहियां ते पहुचता है, रब्बी मेन दी अवस्ता तक पुचता है तो गुरु पियारे वो, ज्ञान खंड नूँ पहलना समझो, जानो, ते फिर अग्गे चलो, सर्म खंड अंदर, ग्ञान खंड में हैं, ग्ञान परचंड, परचंड, पाव, तेज, प्रबल, बल्वान गुरु से, पिछली विचाहर नूँ नाल चोट दे होई, बड़ा ही सोना फरमान दे रहे हैं के ग्ञान खंड दी अवस्ता अंदर, ग्ञान ही परचंड हुंदा है, बल्वान होता है, ग्रूप यहरियों, जमें शीशे तपाई कटेनों साफ कीता जाएं, त Tech शीशे अंदरों सब कुछ साफ दिसन लग परेंदा है, इंजी ही ग्यान है, जद मन दे ग्यान दा चानन परेंदा है, ता मन दे सारी मैल ले जान दी है, मन साफ दे लग कर शार आप दे ला दि हनेरी-गैंगिए ग्यां दी लाट बल्दिय किस परचंड ग्यांदर सारी वैंभी ल Лएव शारञद 2017 है leverage और एक bog Mother को था रोगतों को रोगी ठीक हो जाए तन दर उस्त हो जाए तो उनों बाद विच किना सकून मिलताया किना अनध मिलताया ऐह जवर कि दो जादाया जवे नुच अनध जवम्यम्यर के नविज जिंद गाएने यह हो हाल अगली तोकंदर बढ़ा ही सोना गुरे से फ्रमान देहन के तित्थ है, नाद, बिनोद, कोड, अनंद नाद दा पाव है राग, ते नाद नो शब्द भी क्या गया है बिनोद दा पाव है तमाश है जया पर्म अनंद कोड थपव है को तक या करोड था गुरू सेफ ग्यान दी आनंद बारे फर्मान दियान के ग्यान अवस्ता वच पुजा मन क्या हूजा आनंद मानद है नाद जिया बिनाओत जागुरु प्यरों जद संगीत सुन्देयां, कोई नाद सुन्देयां, ज़ा कोई रंग तमाशा देखिये, कोई फिल्म देखिये ता मन किन्ना खुश हुन्दा है इस खुशी तों कई गुणा वद खुशी, आनन्द उधो मन अंदर परदाया, जद मन सतगुरु दी ज्यान नू सुन्दाया परदाया समझ देते मन अंदर वसांदा है फिर खुशी लबणी नहीं पेंदी मलके मन अपने आप अपने अंदरो ब्यंत खुशियां अनन्द अनल पर जांदा है नाद वांग, संगीत वांग मन अनन्द मांदा है बिनोद, कोड, पाव, रंग, तमाशा दा जो अनन्द मन वांदा है जो अनन्द कोई संगीत सुन के आउंदा है कोई नाटक देख के आउंदा है कोई तमाशा देख के आउंदा है एहो जाए सारे दे सारे अनन्द कार बैठियां बिना किते जाया, बिना कुछ सुनिया, अपने आप मन अंदर आ जान दे हन कदों, जदों, ग्यान मन अंदर आ जान दे है, जद सत्कुर्दा ग्यान आ जाए, ता दुनिया दा हर एक आनंद मन अंदर आ जान दे है, पर, गुरु प्यारो, सिर्फ ग्यान ले लेना ही काफी न नहीं जाना ज् memoir सlause सकdemins लेट बलगा अग्यत तुरनहे ज्ञानखंड वी iterations बैठनी जाना जो ग्यान पाया हैं जो ग्यान समझिया है तो ते होन मेमित भी करनी है इस रहन है प्लब कर आफसरम खंड अंतर जाना है स्रण म करांगे है hmm is श्रम खंड बारे किरपा कर दे हुए फरमा देहन के सरम खंड की बाणी रूप श्रम तो पाव है श्रम पाव मेनत उद्धम अते बाणी तो इते पाव है बनावट जविए से कहन देहां सिक पंत दा बाणी कोण है गुरु नानिक पाशा सो बाणी जा बाणी दाथे पाव है बनावट गुरु पाशा फरमा देहन के सरम अवस्ता दी बनावट रूप है पाव सोनी है गुरु पाशा जीने किन्ने प्यारे बोल दर्च कीते हैं के जदमन ग्यान अवस्ता दे रुगदा नहीं बलके अग्ये वददा है जो जो ग्या ग्यान ते मेनत की थी लकड नो अकार दिता उस दे दिर्वाजे बारिया बनाया ता मन आनंद नल पर गया उसनो अपने होनर दा गुणा दा पता लगया इंज जद मन ग्यान लेके सरम करता है मन अंदर लगी वादू लकड पत्थर पाव विकार वैम दुवदा माया आदे न मन खुदनों गुरू दी बानिनाल तराशदा है ता मन अपने आपनों बड़ा सोना कड लेंदा है अते कड़े होई मानते फिर रभी रूप चड़दा है ओ निकर जान दा है इस अंदर रभी गुण वैतोर देहन जो इस दे जीवन दी अगवाई कर देहन तो गुरू से फ किरपा करते हैं फरमान देहन के तित्थें काड़त कड़ी हैं बहुत अनूप तित्थें पाव इस अवस्ता अंदर सरम खंड अंदर जद मान दी नमें सेरे तो काड़त कड़ी जान दी हैं ता मन बहुत अनूप पाव मन बहुत सोना कड़या जान दा है मन निकर जान दा है जमें किसे पत्थर नो कारीगर तराश के मूरती बना दिन्दा है इन जही मन जद ग्यान ते मेनद करद है ता अपने उत्ते पएवाद दू बुरे विचारा नो ला दिन्दा है ता इस तो बाद मान ते जो बचद है उह होंदा है सच, प्यार, द्या, तरम, ग्यान, सवर, न मरता आधी रभी गोण जो माननू सूना बणाओं दी हन ता गुरू प्यारो मान जो कि पहला बेटंगा ते बद सूरत सी क्यों क्योंके बेकार विकारा नल परिया सी बुरे ख्याला नल मन लद्धी फिर्दा सी पाप, विकार, निन्दा, चुगली, हंकार, लोब, पई सारे विकार उतर गई, मन दे सारे बंदन तोट गई, मन दा हनेरा, सत्गुरू दे ग्यान नल दूर हो गया, ता मन हौला हो गया, मन ताजा हो गया, तंदरुस्त हो गया, अनंदनल पार गया, ते मन दा रूप निकर गया, ऐसे मन दी अवस्ता, एहो जी प्यारी हो जा दी है कि इस बारे शब्दा अंदर दस्या नहीं जा सकता इता ओहीं जानदा है जो ग्यान लाएके सर्म करदा है अते इस अनंद रसनों मांदा है जमें कि अगली तोकंदर गुरु सहब किरपा करदे हैं कि ता किया गल्ला कथिया ना जा पाव जो मानते रूप चड़िया है म इस अवस्ता दिया गल्ला गुरु पाश्या फर्मा दियान के ब्यान नहीं कीतिया जा सकते हैं कहिए नहीं जा सकते हैं गुरु प्यारियो जादु कोई सानों कोई गोण देवे कोई काम सिखावे कोई चंगा राद दिखावे ता असी उसे दे किन्ने शुक्र गजार हों कि तुसी सानु पले का मिलाया चंगी राद सी इन जी ही जो स्रम खंड वाला राह है जो ए अवस्ता है इस ते चल के इंसान सच दी राह ते अकाल पुर्क दी राह ते होकम ते चल दा है इस ते चल के मन सोना बन दा है ना सिर्फ मन बलके पूरी दी पूरी जिंदगी सोनी बन जो है सरम खंड दी अवस्ता ये ब्यान तो परे हैं इस बारे जन्नावी किया जाए काट है क्योंकि इस खंड विच जा कि मन अपने असल रूप अंदर आउंदा है अपने मूल नू पशांदा है इसलिए ना ता इस अवस्ता बारे शम्दा अंदर ब्यान कीता जा सकता है अत जे ना ही इस अवस्ता अंदर पुझे मान बारे कुछ किया जा सकता है पर जे कोई क्याड़ा चाए जे कोई दसना चाए जे कोई अपना दमाग लाकि इस बारे दसना चाए कि मैं दस सकता हां कि ए अवस्ता क्या हो जी है ता उस बारे अगली तो कंदर गुरु से फरमा दे है क्योंकि ये ब्यान करन दे आसमरत है गुरुप यारियो जो मनुक अकाल पुर्खनल एक में कहोन वाली पॉड़ी दे चड़िया ही नहीं वो किवेदा सकता है कि पॉड़ी दे तीजी पॉड़ी दे चड़के की अनंद आ रहा है जो अजे तरम जा घ्यान खांड तक पुज ही नहीं वो किवेदा सकता है कि सरम खंड अंदर की अनंद है कैसा इसता रूप है कहो जया ओ मन हो जांदा गुरुप यारियो मान दी उचाई तो बड़ी दूर दी गाल है अज का लोक ता उस अंसान बारे वी सही अंदाजे नहीं ला पांदे जो किसे उचाई ते किन्ज पुझा उते क्या हुजया अनंद है इसलिए ओ वक वक गल्ना करती हैं जिवें के एता कल तक साड़े तो नीवा से अज उचा हो गया है एक कोई वड़ी गाल नहीं जा क्यान के एक पहुंचता गया है पर टिके गाल नहीं जा क्यान के एक चापलोसी करके इठी तक पुझा है केंद तुपाव जो जिस उचाही ते जिसे रुत्बेत हुनता है और रही उस दिय मत जान दाए दुजा नहीं दूजधा नहीं पया भी आत और लो सनेो सपने उस अनन धातना के जो सरमखंड दी अवस्ता तक पहुंच दा है जहां सरमखंड दी जो अवस्ता है उसनों किसे भी शब्दनल ब्यान नहीं केता जा सकता जे कोई कतन करना भी चाहे ताम बाद विच पश्टानदा है इस तो बाद कुर से फर्मान देहन के सरमखंड अंदर की की होर कड़े जानदा है इस बारे अगली तो कंदर गुर से फर्मान देहन के तिथें कड़ियें सुरत मात मान बुद्ध तिथें पाव सरमखंड अंदर मेनत वाली अवस्ता अंदर मनोकदी सुरत ते मात कड़ी जानदी है मान ते बुद्ध कड़ी जान्द है गुरु पेर सुर्थ जैसनों चित भी किया जान्द है सोका समझना होई ता चित दा कम है चितर बनावना पाव जो साड़े हाथ प्यार कर दे हन जो अक्का देख दे हन जो कान सुन दे हन सुर्थ उसनों स्टोर कर दी है सु सुर्थ जो देखदी है चेते रखदी है अति उस अनसार फिर मत विहार करदी है मत दा कम है संकल्प मत जड़ दुनिया वाली होवे फिर जो देखदी है उधी अनसार आसालालंदी है इसलिए मत नू ममतावी कें दी है पर जद मन सरम खड अंदर आउँदा हैं जद ग्यान ते मेरत करदा है ता सुर्त फिर चंगे चितर बनाऊंदी है, रब्भी गुणान मन अंदर वसांदी है, जिसकारण चेतता अकाल प्रक्नु चेते करदा ही है, चेतता साच वाले पासे लगदा ही है, मत वी उच्छी हो जान्दी है, सुर्त वी उच्छी हो है जिस दा कम है विचार पैदा करना रोज मन पता ने किन्ने विचार बनाऊंदा मिटाऊंदा है पर सरम खंड अंदर पहुंचे मन कोई बुरा विचार कोई माड़ा विचार कोई विकारनल पर्यावचार ने बना मन फिर रभी बाणी सत गुरुदी बाणी और सारी विचार बनाऊंदा है गुरू-प्यारों जद मन कुल सत्गृता ग्यान ना होई उदों तक मन मैला रहें दे हैं मन माड्य विचारणा परिया रहें दे पर जद ग्यान लेके सरं करदा है जो बाणी पड़ी है ज़ादा सुनों समझता है ज़ादा सुनों जोंदा है फिर मान दी मैन दूर होंदी है अते सिर्फ मान ही नहीं सुधर दा बुद्ध भी सुधर जान दी है बुद्ध दा कम होंदा है चंगे मारे दी पिशान करना ववेक राहे सही पिशान करना की सही है तक की गल्द है इस बारे माननों समझाओ ना पर जे मान ही कमला हुए जे बुद्धी ही मारी हुए ता मान फिर विकड जानता है जीवन पेड़ा बन जानता है मेला बन जानता है तां गुरू से फर्मादियान के सर्म खंड अंदर पुझे मान दी सुर्थ मत मन ते बुद्ध बड़ी सोनी कड़ी जान दी है जिसती काड़त गुरबानी वांग उजली हो जान दी है उच्ची हो जान दी है गुरू से फर्मादियान के समेनत वाली अवास्ता वेचे मनोख दी सुर्थ ते मत कड़ी जान दी है पाव सुर्थ ते मत उच्ची हो जान दी है ते मान वेचे जागरत पैदा हो जान दी है अते जद मान नीवा ते मत उच्ची हो जाए मान रभी कुणा नाल पर जाए दीव वेक नल पर जाये फिर मान दी कहो जी सुद हुंदी है उस बारी अगली तो कंदर पाव इस पोड़ी दी आखरी तो कंदर अंदर गूर से फरमा दी हन के तित्थे कड़ी है सुरा सिद्धा की सुद्ध सुर्धा पाव देवतात सुर राग ताल नूवी कहन दी हन तित्थे पावसरम कड़ी अवस्ता विज मान सुर अंदर आ जान दा है उस दा डग मगाना चोट जान दा है और टिक जान दा है मान सदाले सतनाल अकाल पुरुक नाल साचनाल एकमिक हो जान दा है जद मन विकारी होंदा है पांच खंडा तो दूर होंदा है ता सुर्त मत बुद्ध विकड जान दी है जिन्दगी दी सारी तानी ही उल्च जान्दी है उल्च जान्दी है उल्च जान्दी है उल्च जान्दी है दुवधा जपिया मन बंदना जपिया मन दानव बन जान्दी है पापांच रज जान्दी है विकारी हो जान्दी है पर ओही मन जदर गुरू दी बानी नल जुड़ सचाहए और फिर पाव देवता बढ़ जाद जाद आए सद्दह ब सबस Comes home बैठ्षियां गुरू देल लग्र यां स्वनन जांदी है और मन ऑन सूणня और स्याणं बन कर्म खंड की बाणि जोर गुरु से फिरमादेहन के कर्म खंड दी जो बनावट है बाणि है उह है जोर पाव यह बड़े जोर वाला, बड़े बल वाला, बड़े ताकत वाला खंड है जमें पिछली हिसी अंदर, पिछली खंड अंदर गूरु से हमने फरमाया के सरमकंड दे बनावत है रूप, इस अंदर मंदा रूप सोना बंदा हैdown कोई विकार हावी नहीं हो सकता गुरूप यारियो जे शरीर दी गल करिये ता शरीरक तोर ते बहुत सारे ताक्तवर इनसान हन, पैसे दी गल करिये ता पैसे करके भी बहुत सारे ताक्तवर इनसान हन पर, गुरूप यार जो शरीर तो ताक्तवर है, वो कदे ना कदे हार भी उसनों कोई भी विकार, पाप, माया आदी हरा नहीं सकती तक गुरू से फरमादेहन के कर्म खंड दी अवस्था उसी बनावट बड़े जोर वाली है इस अंदर पुझ्या मन बड़ी ताकत वाला हो चांदा है अते नाल ही गुरू से फरमादेहन के तिथे होर ना कोई होर मन हुन एहना जोर वाला है कि हुन कोई भी विकार मानते जोर नहीं पा सकता कोई मन नों हरा नहीं सकता है इसलिए हुन मन को जो बचया है ओ है सिर्फ ते सिर्फ अकालपुर्क उस्था तरम ग्यान हुकम गुन ताक गुरू से बिस्तोकंदर बड़ा ही प्यारा सुनेहा देरिहन के तिथ है पाव इस अवस्ता अंदर अकाल पुर्क तो बिना कोई दूज़ा उक्का ही ने रिंदा दूज़ा पाव ही मुक्चांद है दूज़ा कोई रिंद ही नहीं क्योंके दूज़ा कुछ है ही नहीं जो वी है अकालपुर्ग है, ये माया ही सी जो दूजे नाल, दूजे पाव नाल, विकारा नाल, दू विदावा अंदर सानू फसाही रख दी सी पर जद मन इस ख़ंड़ अंदर पुझिया तब पाया कि ये सब ता एक परदा सी, जद माया दा परदा मन तो लठया, ता पता गया कि एठे कोई होर दूजा है ही नहीं कोई होर नहीं बलकि सिर्फ ते सिर्फ एक ही है एक अकाल पुर कही है इस तो बाद गुरु से फर्मा दियान कि किन्ना को जोर मन अंदर इस अवस्ता वे चांदा है क्या हो जया जोर महा बल सूर करम खंड दे बनावट पावर अब्बी रहमत मन अंदर जोर पैदा करती है क्या हो जया जोर महा बलिया वर्गा सूर्मिया वर्गा जमें इस जगते वड़े वड़े महा वली हन योदे हन इन जही इनसान में मनों योदा बंदा है अंदरों सूर गुरु प्यारियो असी सारी उमर अपने अंदर नू सुधारंते ला देंदे हां पर ए विकार रुपी वैरी हमेशा सानू टाई रख देंदे हां एक कदे साधे तो दब देने पर जद मन गुरु दी बानी नाल कर्म खंड अंदर पुझदा है तम मन ताकत वाला बनदा है ज दूसिया फर्मा दिहान के तिथ है पाव इस अवस्था अंदर इस हिस्सी अंदर मन जोद पाव योद्धा बनदा है जो ताननों जेतलांदा है महाबल पाव महाबली बनदा है जो मननों जेतलांदा है सूर पाव सूरमा बनदा है ता मन अंदर एहो जया जोर आ जानदा है जिते सारे जगतनों हरान वाली माया भी बुरे विचार भी पाव भी इस गिहार जान दे हन अधि इस अवस्ता दा हिस्सा होया मन फिर सदाली रब नल जुड़िया रहना है सदाली इसलिए क्योंकि होन कोई विकार इस से नेड़े नहीं आउंदा गुरु से फरमा दे हन के तिन मैं है राम रहया परपूर पाव जो मन कर्मकन अंदर पुझे हन जो महामली बने हन जो सूर में बने हन तिन मैं है उना दे रोम रोम अंदर राम रमिया होया है अकाल पुर्क पर पूर है गुरुपिया रूजमें अकाल पुर्क ता पहला ही हर एक दे अंदर है हर किसे विच्वास रहा है पर उसनों पशानदा कोई कोई है कोई कोई ही इस अवस्ता तक पुझदा है जिते आके बन महसूस कर पौँदा है कि हाँ वो नाल है अंदर है हर पासे है इंज ही जे करम धी गल करिये तक करम भी हर किसे ते हो रहा है पर साधी हालत देखो असी उस ते करम नो पैसे नल जोड़ देता और देनल जोड़ देता कि जिस कुल कुझ है उस ते ही रब्दा करम है जिस कुल कुझ नहीं उस ते रब्दा करम नहीं नहीं इंज नहीं होंदा गुरू प्यारे जो असल दौलत है उता मालक ने हर एक नो बक्षी है उदोलत की है उँ है उस दी जोद उस दा साथ उस दा नाम उस दी गुण जो हर एक अंदर हन ये जो कर्म है ये जो बक्षिश है ये ता हर एक दी है पर मुश्कल ये है कि इसनों पशानदा कोई कोई ही अपने अंदर इसनों पाल की इसनों पाउंदा है ता जो वी मन इस खज अपने अंद्रों गुरु सेब दी बानी तेश सरम करके पशानदा है ओही करम दा पातर बन पाउंदा है ता गुरु सेब इस तो कंदर फर्मादे हैं कि जो मन इस अवस्ता अंदर हैं उन्हादा मन सदा एक नल जुड़िया रेंदा है उन्हाद अंदर सदा अकाल पुरक वस्या रेंदा है सदा अकाल पुरक दाउनाते करम रेंदा है इस तो बाद गुरु सेब किरपा करते हैं कि गुरु प्यर्व एथिये शब्द सीटा नहीं बलके सीटा आया है अते सीटा एक वार नहीं बलके दो वार सीटो सीटा पावचंगी तरह नल सीटा होया कि सीटा होया? मन किस नल सीटा होया? रब नाल रबी मेमा नल वडियाई नल पूरी तरह नल सीता होया ता एहो जई अवस्ता अंदर पुज्या मन हर पल उस नल सीता होया रेंदा है हर पल उस दा गुनगान करदा है रबी गुनगान अंदरों ही मन हर तरह दा अनंद लब पानदा है सो जो मन कर्मखंड अवस्ता तक पुजिया है वो पूरी तरानन अकाल पुरुगदी महमा अंदर सीता जानदा है जो फिर कदे उस्तों वाकनी होंदा सदा रभी महमा अंदर सिफ्त सालाह अंदर विचार अंदर जुड़िया रहनदा है इस तो बाद गुरु से फर्मा देहन के जो रभी महमा अंदर सीता होया है उस्ता रूप कैन तो परे है उस्ते नूर नो किसे भी शब्द अंदर बियान नहीं किचा जा सकता गुरु से फर्मा देहन के ता के रूप ना कथने जा है पाव ता के उना दे रूप कथन नहीं कीते जा सकदे उना दे सोने बढ़े मन दे रूप दा वार्णन नहीं कीता जा सकदा गुरु प्यारियों कड़या होया मन जोर वाला मन रब्वे रंग वे चरंगे होई मानदा रूप बड़ा ही निकर क्या हूंदा है ये ऐसा नूर है ऐहो जे रूप है ऐहो जे सूरज वरगी चमक है जो किसे दुख नल कटती नहीं जो किसी मुश्किल नल हलकी नहीं पेंदी बलके सक्त हलाता अंदर खोर चमक दी है तो गुरु से फरमा देहन के ऐहो जहे मान दे सोने रूप दा कथन बिल्कुल वे नहीं कीचा जा सकता इसा रूप बेयान तो परे है इस देनाल ही गुरु से फरमा देहन के जिस दा रूप निखर जानदा है ओ फिर ना ता मरता है अते ना ही कदे ठग्या जानदा है ना ओहो मरह ना ठग्य जाह पाव जो इस अवस्ता मिचमन पुजदा है उस दा रोज रोज दा मरना मुक जानदा है गुरु प्यारियों जे असी अपनी होन दी हाल दीखिए तकी जेख दी हां कि असी ता रोज मर दी हां पल पल मर दी हां कदे लोब हत्थों कदे एरका हत्थों कदे निंदा हत्थों कदे गुसे हत्थों मर दी रहें दी हां ये रोज रोज दा मरना पल पल दा मरना इस खंड निच्पाँच निए हैं, रुक जानता है, खत्म हो जानता है, क्यों? क्योंके रबी रह्मत वाली अवस्ता अंदर मन, जोर वाला हो जानता है जिसते कोई विकार जोर नहीं पासकता कोई बराई इसनों ठग नहीं सकती इसलिए गुरु पाशा किरपा कर देहान के इस अवस्ता विच मन ना आत्मिक मौते मरदा है अते ना ही ठग गया जानदा है इस तो बाद गुरु से अफर्मा देहान के मन क्यों ठग गया नहीं जानता क्यों नहीं मरदा क्योंके जिन के राम वसें मन मा है गुरु प्यारियों असी गुरुबानी अंदर वार वार पड़िया है कि अकाल पुर्ख हरेक मन अंदर वस्ता है कोई भी उस्तों वाकने पर इस गुरु वाकनों मन दा कोई कोई है जो मन जानदा है उससे अंदरों फिर वितकरा मुक जानदा है वैर मुक जानदा है इरखा मुक जानदी है और फिर कदे किसे माड़े विचार अंदर नहीं फस्ता ओ इना विचारा तो इना विकारा तो मुक तरेंदा है सदा जियोंदा हमेशा जागदा हमे वो सदा अकाल पुर्खनाल एक में करेंदा है। देखना वाली आख माननों उदो मिल दी है जाद मन अपने अंदर उसनों वस्या होया। महसूस करदा है। इस दे नाल ही गुरु से फर्मादेहन के तित्थ हैं पगत वस्या के लोग। लोग का अंदर जित्थे जीवन है जित्थे जीव है उते उसे पगद जनवी वस्या हन गुरु प्यारो इसे नाल ही। यह भी समझिए कि जमें बार ब्रहमंड है इंच साड़ा श्रीर वी ब्रहमंड है। जित्थे ब्यंत लोग हन पाव अनेका दनादे विचार हन पर जद मन रभी रांग विच्चे रंगदा है। जद कर्म घंड अंदर अउंधा है ता इस तो हरेक पवण हरेक लोग हरेक विचार हरेक इंदरा एक ता ही गुनगान करदा है एक नाल ही जुडे रहनदा है एक देही पगदी करदा है इसलिए हरेक पवण अंदर होन उसつे ही पगद जन वस्ति हन जमेकी इस तोकंदर गुरु पाश्या फर्मान दे हन के तित्थे पाव इस अवस्ता विच्च कई पवना दे पगद जन वस्ति हन अते ए पगद जन गेंज वस्ति हन इस बारे करमखंड दी आकरी तोकंदर गुरु पाश्या फर्मान दे हन के करह, अनन्द, सच्चा, मन, सोय कर्मकण अंदर पुझे, पक्त जन, रब दे प्यारे सदा खिड़े रेंदे हन सदा अनन्द विचे रेंदे हन क्यों? क्योंके ए सदा एक नल जुड़े होई हन ए सदा सच्चे अकाल पुर्क नल जुड़े रेंदे हन बे अंत पापक मांदे हन पर कर्मकण ते पुझे मन कदे उसनों नजर अंदाज ने करदा उता हमेशा उसनों अंग संग समझदा है जिस कारण इस रहमत वाली अवस्तांदर कर्म दी अवस्तांदर मान पक्त जन सदा अनन्द अंदर रेंदे हन सदा खिड़े रेंदे हन सदा रबन मान च वसाई रख दे हन साच खांड वसाई निरंकार साच खांड पाप पंजबी अवस्ता जिसनों मनजल भी कह सकते हैं पाव मानदा तरम तो हुन्दे होई साच तक बुझना मानदी मनजल है मानदा इस सफर लंबा है पर ते अउंदे अउंदे अपने पिछले सारे परदी लाउंदा है हर विकार हर विचार जो साच तो तोड़धा सी ओ बोट पिछे चाड़धा है ते जित्थे होण मान पोँचदा है ओ है सच दा हिस्सा होण वाली अवस्ता गुरु सहब इसनो सच खंड़ दा नाम दिन देहन इस दी बनावट कह हो जी है गुरु पेरो जमें सर्म खंड़ दी बनावट रूप सी जिते मानदा रूप त्यार होंदा है ते कर्म खंड़ दी बनावट जोर सी जिते आके मन जोर वाला हो जानदा है जिते होन कोई पाप विकार उस ते नेड़े नी टुकदा इंजी सच खंड़ दी बनावट की है उ है निरंग कार पाव इते आके मन उस ताही रूप हो जानदा है कैन तो पाव के जिस बारे होन तक सुनिया उसनो मन महसूस कर पांदा है सुन पांदा है उसनाल एक हो पांदा है गुरू प्यारियो कैन नो इस सफर छूटा लगदा होईगा पर इसनो बहुत समा लगदा है होली होली मन सुदर दा है पौडी तर पौडी चलता है अते अंत इस आवस्टा तक पुझता है जो के सच खंड़ है परिकुरू सहिब इस तक अंदर फरमांदेहन के सच खंड़ विच्च पाव अकालपुर्क नल एक रूप होन वाली अवास्ता विच्च मान दे अंदर ओ अकालपुर्क आप ही वस्दा है जिते होन दूज्जा कोई रिया ही नहीं होन ता बस सिर्फ ते सिर्फ निरंकार ही है इस संसार अंदर जो वी है वो आप ही है अपने अंदर जो है वो वी वो आप ही है हर पासी जो है वो सिर्फ ते सिर्फ अकालपुर्क परमात्मा आप है इस तो बाद गुरु सहब अगली तोक अंदर फरमादेहन के कार कार वेख है नादर निहाल होन मान जिस अवस्ता विच पुझ्जा है एति होन दुझ्जा कुछ हो रता है ही नहीं जो है अकाल पुर्ख है गुरिशाय फिर्मान दिहान के कार कार वेख है जवें अकाल पुर्ख जगतनों राच राच की वेखदा है संबालदा है मेर दी नजरनल संबालदा है निहाल करदा है इंज दी ही मन दी अवस्ता हो जांती है होन मन जो करदा है जो बोलदा है जो कार्ज करदा है ओ एक नमे जगत वरगा होंदा है पाव, नरोवा, ताजा जिस पिछे निरंकार आप होंदा है मन अंदर होन जो विचार पैदा होंदे हन ये नमे जगती तरह होंदे हन जिसनों रचन वाला पावदीन वाला भी अकाल पुरुक आप है अथे आप ही उसते चलन दी सोजी बक्सता है जो जो कारज उक करवांदा है उसनों उदेखदा भी आप है संबालदा भी आप है नदर भी अपने रगता है अते मान दी हालत एस सब करके क्या हो ज़े होंदी है आनंद वाली खुशी वाली जिए मैं असी कुछ नमा त्यार करिये जा कुछ नमा करिदी तरह सानूं किन्ने खुशी होंदी है कि मैं कुछ अपना बनाया है इंज मान जद नमे विचार, सुचज्जे विचार, सज्जरे विचार प्राप्त करता है उनाते चलता है, कर्म करता है ता निहाल हो जाता है ता गुरु से अब इस पंक्ति अंदर करपा करते हैं कि ओ निरंकार स्रिष्टी नों पैदा करकर के वेखता है अते अपने स्रिष्टी नों सबनों कृतार्त विचार ये इनज ये इस अवस्ता अंदर कुझे मन दी नवे विचार, पैदा करकर के पाव उचार के उस दी संबाल भी करता है क्योंकि बोल उस दे नहीं हन, निरंकार दे हन ताही इना बोलना ते मालक दी नदर हुन्दी है जिस अंदर जान हुन्दी है जिसनों जदों भी पढ़या जाए नवे लगती है जिसनों पढ़ के मन आपता निहाल हुन्दा ही है जो भी ऐसी रब्बी बानी नड जुड़ता है वो भी निहाल हुजानता है देस्तो अगली तोक्त निर्गूर से फर्मांदे हैं के तित्थे खांड मंडल वरपंड तित्थे पाव सच खांड अंदर मन इस अकाल पुरकनाल एक रूप होणवाली अवस्ता अंदर की कोज देखता है एक खांड मंडल की हैं एक ताँ खांड हैं जमें तरतिदे कई खांड हैं कई पाग हैं इस तो इलावा जमें सूर जी परवारं अंदर कैं सारे खांड हैं उसनों भी खांड क्या जानता है फिर इस तो इलावा अध्यात्मिक तादी काल करी इतना इस अंदर भी केई सारे खंड हन, हिस्सी हन, जो सानु साच खंड तक लेके आंदे हन, इस तो बाद है मंडल, जे में हिंदी जे कहन दे हन, सौर मंडल, पाव सूर जी परवार, जे संदर तरती आधक ग्रह हन दे हन, इ जिते कई सूर्ज, चन, तारे, तरतियां आधा हन ता इस अवस्ता अंदर, जिते मन ये देखता है कि निरंकार्दी इस स्रिष्टी अंदर बेयंत, खंड, मंडल ते ब्रहमंड हन, इंज ही गुरूप यहरो मान कोल वी बेयंत विचार हन दे हन, कुछ छोटे छोटे विचा है, ये विचार एहोची हन जिसनों वाकवाक करके भी देख्या जाए, ता कई सारी अर्थ निकलाउंदी हन, अते जिकठा समझे जाए, ता फिर गाल लही कुछ होर हन दी है, पर इसनों समझन लई, उच्ची अवस्ता दिलोड है, पाव मन, शान्त होवे, मन, विकारा तो फिर ही इना मंडल रूपी विचारा अंदर मन, डुब की लापांदा है, अते वरवंड है, छोटे वड़े विचारां दा समझे जमें गुरू से अमने बानी नों इकठा कीता, ये हैं साडली ब्रहमंड, इस अंदर जो शब्द हन, बानिया हन, इस मंडल हन, अजे ऐसे वि अकवा करंगा दे, क्याला दे विचारां दे खंड, विचारां दे खंड, जिना अंदर वी प्रमात्मा आप होंदा है, जिना अंदर वी सच होंदा है, ता मन इस अवस्ता अंदर जिते मालक दी बनाई कुदरतनु जानदा है, देखदा है, के ते ब्यांत कंड मंडल अते यह मान्न वी देग दा है कि मान्न दे जगत अंदर वी ब्यांत कंड मंडल ते ब्रह मान्न हन जैस्ती परतर परतनों मान्न साच खंड अंदर पोच़के लिए देख पांदा है, समझ पांदा है इस्तों बाद कुर से फर्वान दे हनके जे को कथे हैं ता अंत न अंत पाव जे कोई मनों के इना खंड मंडलते वर पंड़ दा कथन करे ता उना दा अंत ओर नहीं पासकदा पाव उना दी ओड़क नहीं पैसकदी गुरु प्यारियों जो पिछली तुक अंदर विचार होई इसनों पूरा पूरा कैपाना बहुत ओकासी अति ओका है क्योंकि असी पामे किन्नेवी शब्द जोड के इस अवस्था बारे इना खंडा बारे इना विचारा बारे विचार करिए साड़ी हर विचार इस अवस्था गे बाणी रह जांदी है जमें असी गुरु महराज बारे गल करिए उता सारे ही सच खंड तक पहुंची होई हन अकाल पुर्क नल एक मिक हन गुरु प्यरु गुरु सहब जो कहन दे हन उचार दे हन उना विचारानों असी समझ के पूरा पूरा समझ नहीं सकते क्यों क्योंकि गुरु सहब जिस अवस्था अंदर जाके विचार दे रहे हन वो बहुत उच्छी अवस्था है अते असी जो विचार कर दे हैं वो अपने अवस्था उनसार कर दे हैं पर एक बाणी दा गुन देखो एक किन्ने महान है जै हो जै अवस्था रख के अर्थ करिए उस्set तरह दे अर्थ उस अंदरों बढ़ जांदे हन पाव इस ब्रहमणी बानी दे पामे किन्ने महीं खंड कर के विचार करिए हर खंड अंदर उन्हाही रस होंदा है अनंध होंदा है आनंध होंदा है गुरु प्यारो इस तुक रही गुरु शैव फर्मान दे हान के जे कोई मनोख इस खंड मंडल वर पंड दा कतन करन लगे ता उना दे उड़क नहीं पैसकदे अन्त नहीं पासकदे इस तो बाद गुरु शैव अगली तोक अंदर फर्मान दे हान के तित्थय लो लो आकार त पावसाच खंड अंदर पहुंचे होई मान दी इस अवस्ता अंदर बेयंत पवण दे आकार दिस्थी हन गुरु प्यारो लो दा पाव लोक भी हुंता है प्रकाश भी पवण मी ता इस तुक अंदर जित्थे मन निरंकार दी बनाई श्रिष्टी नो देखता है जित्थे बेयंत लोक हन जिनादेवक्ष वक आकार हन ओते ही ओ मान दे जगत अंदर भी बेयंत लोक देखता है गुरु प्यारो जाद तक साधे कोल सिर्फ साधी नजर हुंदी है तै ओ नजर भी अपनी नहीं बल्के इस अंदर गल किसे होड़ी होई सोजी किसे होड़ी होई था अस आपतों अगे जाके सिर्फ ते सिर्फ उस एक अकाल पुर्खनों सुनना है जो साड़े अंद्र निवास करता है जिस दे इशारेते सारा जगत चलदा है जद मन उस दी सुनदा है उस एक दी मनदा है जद ओ रब्बी तर्म अनुसार चलदा है उस दे होकम नो समझ के कार विहार करदा है ता मन बेयंत लोकानू अपने अंदर ही देख पानदा है पावमान अंदर जो निका तो निका लोक है जो निका तो निका क्याल है और अभी गुणदा आकार ले लेंदा है इस दा हर एक बोल एन्ना मेंगा हो जानदा है जिमें पानी दी बूंद, जिमें सूरज दी किर्ण, जिमें चमक दी तारी अते ब्रहमंद सु गुरु सैब इस अवस्ता अंदिर पुजी मन बारे फरमांदे हैं के इस अवस्ता विच बेयनत पवनते, आकार जिसे हानिस्तो बाद कुरु सैब फरमांदे हैं के जिव जिव हुकम तिवै तिवकार जो मन सचदा हिस्सा हो जान्दा है जो अकाल पुरक विश अपयद हो जान्दा है उस दाहर क्याल ब्रेमंड जिया है जो वो कीमती है पर ख्याल रहे के क्याल जा विचार HORN इसदा नहीं है जद पाविचार साड़ा हो जावे फिर इस अवास्ता विच रेन वाला ही नहीं रेगा क्योंकि इत्थे साच खंड विच मैं ता हुन्दी नहीं सिर्फ तो ही तो हुन्दा है सिर्फ ओ ही कुछ हुन्दा है जो उस दा हुक्म हुन्दा है जे अकालपुर्क ने तखते बाद दिता तावी मन उस्ती रजा विच है जे उ मुश्किलांच पादे वे सदा दुख तिकलीफा दी मार पवे तावी उस्ती हुक्म अंदर मन रहनदा है पानी अंदर रहनदा है जिसता पाना माननों बड़ा ही प्यारा लगदा है ता माननों सिर्फ ख्यालना दे अकार ही नहीं मिल दे बल्कि उस्ते चलनदी शक्ती भी मिल दी है जिसते पैंडे कोई सोखे नहीं हुंदे हर दिन एक नमी जग्त वर्गा हुंदा है जिते कई कुछ उपजदा है ते कई कुछ बिरस्ता भी है ता गुरु सहब इस्तोकरे फर्मान दे हन के जाना मिनी चौंदा क्यूंक्छ ऋपत पैस्ता इस अवस्तां दिर मन उस्ती थरा चलदा है जिवें जिवें हुक्म होंदा है पाव हुक्म नो पूरी तरानाल समझने वाला मन हो जानदा है इस तो बाद कुरु सा फर्मान देहन के विख है विगस है कर वीचार सो सचकंदी अवस्ता अंदर पुजया मन जो अकाल पुर्क नो अपने अंग संग जानदा है महसूस करदा है जो उस ते हुक्म अंदर ही चलदा है उस ते एक कार विहार विख है निरंग कार उस ते कार जुनु विखता है अते विचार करके खुच होनदा है गरू प्यारो अज़िए ऐता यह नहीं लेना के जो हुकम अंदर नहीं है उसे मालक निराज हो गया नहीं मालक ने बड़ा ही प्यारा इस चयकत अंदर दरम ला दिता दो कानून ला दिता के जो जय हो जय करम करदा है ओहो जया फल नालो नाल मिली जानदा है सो अकाल पुर्क दी किसे नल कोई नराजगी नहीं पर हाँ जे मन हुकम नो समझ लेंदा है जो हुकम अंदर जियूंदा है उसनो ओहो जया फल मिल जानदा है ओ मालक दी नदर दा पातर बन जानदा है खुशीता पातर बन जनना है क्योंकि जिवें के गुरू सहाब ने भी सानू पंच खंडादी विचारती के समझाया कि मान ने इस अवस्था तक पुजना है ता जो मान एत्य होन दा असल मकसद जान सके ओ उच्चा होके इस जगत नो साफ साफ देख सके ओ देख सके कि मालक दा क्या हो जा जगत है क्या हो जा एत्य होकम है मैं कैंज जीना है कि में जगत नो उस ता रूप समझ के चलना है ता जो मन साफ जखंड अंदर पुजदा है जो होकम अनुसार कार विहार करदा है गुरू सहब इस तोकरें फिरमान दिहन के अकाल पुर्क उस ते करम वेक वेक के विकिस्ता है अते गुरू प्यारों जी मान दे तालते देखिए ता मान वी होकम अंदर रह के विकिस्ता है खुछ हुंदा है अते विचार पाव जद गुणा दी विचार नाल जींदा है जद गुणानों अमली जमा दिन्दा है ता मान दी खुशी दा कोई ठिकाना नहीं रहनदा क्योंकि उसनों ओ दोलत मिली जो किसे को नहीं रभी गुणा दी दोलत उसनों ओ जमीन मिली जो किसे को नहीं रभी रहमत दी जमीन उस दे ख्याला दा जगत ता मन जद रबी गुणानू, क्यालानू, ना सिर्फ संबालदा, बल्कि उस ते कर्म करदा है, विचार करदा है, उसनों जियोंदा है, ता मन आनंद नाल बाच जानदा है, मन विगस्ता है, ता अंत विच्च सच खंडी अंतली पौडी वच गुरु से फरमा देहन के, नानक कथना, करडा, सार, पाव ही नानक इस अवस्ता नू कथना बड़ा ही योखा है, इस दा कथन इंज है, जमें लोहे नू दंदानल चबाना, गुरु प्यारियों, सच खंड पौडी दा एक एक शब्द बहुत लंबी विचार मंगता है, पर उस तुमी जादा ए पौडी, मा इस नू कथन करना बहुत योख है, इसलिए इस दी विचार नू जिनने वार भी दोहराया जाए, जिनने वार भी इस दी विचार कीती जाए, जिनना वाद तो वाद ज्यान लेके कथिया जाए, हर कथन सच खंड अवस्ता के छोटा रह जान दा है, ये पद भी अवस्ता ब जी इशार फिर वी ओचाह दूझे नू समझा नहीं पाएगा कि इस अवस्ता अंतर की की है क्योंकि इस पद्वी नूझ जी एवस्ता बियानने कीती जासकती शुच्यौन कै कीती जा सकती है इसनों सिर्फ मानया जा सकता है इसनों सिर्फ जीविया जा सकता है जत पहारा तेरज सुन्यार जे माननों कीमती बनोना है जे मान अंदर गुरु शब्द रही अमरित परना है ता सब्तों पहला जमेके सेवी दुकाननों चलाऊनली विश्वाश, इमानदारी, निमर्ता आधी गुण जरूरी हन इन जही मानले सब्तों जरूरी जो दो गुण हन उना जोए कहा है जात ते दूचा है तीरज जात पाव अपनिया इंद्रियानों सही रखना, कान सही सुनन, बोड जंगी बोलगी, पैर सही पासे तुरन, हात किर्थ करन, पाव हरे एक इंद्रिय साच वाले पासे, रब वाले पासे चले एक जात मानकुल होना बहुत जरूरी है ते इस जात नूँ ऐ मना तू दुचान समझ, सुने आ रहे थी दुचान, गुरुप यारों जिसकोल एक गोण ने, समझो उसकोल एक बड़ी कीमती दुचान है, जिसता दुचान दर है तीरज पाव सबर, जो ठरम्मे वाला है, हौंसले वाला है, जो काला नी पेंदा हो है सुनार गुरुप यारों, जमें कोई दुचान चलानी होवे, ता ओदे लई सबर्दा होना बड़ा जरूरी होंद है, इन जी ही जिन्दगी अंदर भी जदसी चंगी रात तुरिये, जे गुनाब पर पूर जिन्दगी जीविये, सच बोलिये, निंदाना करिये, ता ही करपन्द है, जेदे कोल सबर होवे, तीरिज होवे, सो सबर वाला मन ही कीमती शब्दनू मानंदर टिकान वाला होनदा है, जिन्दगी नू सवारन वाला होनदा है ता गुरु सहब इस्तो कराईम फर्मान देहन के, जात पहारा इंद्रियां ते काबू पाउन लई, शु एरन, मत, वेद, हथियार, एरन तो पाव है सुनार जिस लोहे दिरा के गर्म होई सोने नू हथोड़ी दिना पतला अकार दिता जान्दा है, ओ है एरन, गुरु भेरों अजकल ता मशीन नावी इसकाम ले आगे गया हन, के गर्म लोहे जा सोने आ दिनू पतले तो पतला अक इना मशीना रही देता जा सकता है, पर अजेवी बहुतांत लोग एरन दाई इस्तवाल करते हन, ठंडे जगर्म सोने नू साट मार के सिद्धा जा कोई आकार देन दे, ता साधी शरीर अंदर जा मन अंदरों केडा अंग है, जो एरन दा कम करता है, ओ है मत, पाव अकल, जाने बनाऊली दो वार सोने नू अक चु लंगना पैंदा है, एक वार शोद सोने नू पिगला के उस चो सोने दे शोद रूपन बार कड़ना, ते फिर एरन ते रखना, हथोडे नाल ओदे ते वार करके निका पाव उस सोने नू कठा करते ना, ता साधा मन, जान जीवन, जद गुरू दे शब्दनल जुड़दा है, ता सब्तों पहला शब्द भी एही कार्च करते है, वो एह के साधे अंदर सारी मैल, गुरू दा शब्द, गुरू दा ग्यान ला दिन दे, अशुद मननू शुद कर दिन दे, अते फिर उस नू एरन ते रखना जन दे, अते उ अंदर ग्यान होंदा है, ता मात फिर एदर उदर नहीं पटकती, बलके साचनाल जोड़ जांदी है, रबनल जोड़ जांदी है, ता जदमान रबनल जोड़ जांदी है, सिफ्त सला करदा है, ता मन अपने असल रूप अंदर आउना शुरू हो जांदा है, इस दी काड़त पाव कला अगन तपताव पांच खंडा दी विचार अंदर जाने सी के पहला मानने तरमनू समझना है फिर ज्ञान लेना है ति फिर जो समझा है उसते सर्म करना है पाव मेहनत करनी है ता इत्थे भी मन उस पढ़ा तक पुझा है जिते मेहनत करनी है जीवननों स्वारना है जसनों गुरु से बिस्तोक अंदर तप ताव फर्मारे हैं पाव तपा नल तपना काल कालनी सो महनत वाली आग मान अंदर बालनी है गुरु प्यारों जद सर्म कर दे हां महनत कर दे हां फिर ही असियोस्ती किरपा दे पातर बन दे हां फिर ही साड़ा मन जोतनाल एक हो पांदा है सो जिवें सुने आरा सोने नों शुद करन ली अगदा से एक दिन दे ताव नाल नाल खल पाव एक निकेज पाइप फूक निनल फूक मार के आगनों पखांदा भी रहं ताम मान लेई ओ खला की है ओ है पाव अकाल पुरक दा पै किस तरह दा पै जांडर एक ढर हुंदा है जिसनल प्यार करदा हो उसनल मैं किते तो खा ना कर जावां किते उस्ते केन तो बार ना चला जावाँ यह पैय है कि कोई काम ऐसा ना करां जैसे नाल मेरी अकाल परकतों दोरी पैजाए सो ए डर मन दा खला दा फूकनी दा कम करता है कद जद मन मेनत करता है जद कमाई होई गुणाते मन चलता है तपता है गुरु प्यारों अक्सर ही यह सब होंदा है कि जदा सी धेर सारियां ओक्डा खडियां हो जादिया हन ते जे पआज ना होए जे रभी पैय ना होए ता मन चाठ साच वाला राजच झाठा जाड़ा है पर जेस अंदर रभी पैय है वो कदे यह रानी सर्दा अति उस सदा तपता है ते तप तप के होर सिद्ख जे पका हो जानदा अकाल पुरिखता डर तौंकनी होए ते काल कमाई अग होए इस्तो बाद गूर से फरमान दे हन के पांडा, पाव, अमरित, तित, डाल पांडा पाव जेस पांड़े अंदर सोने नो पा के अग नन शुद गिता जान्दा है वो पांडा होए पावो दा पाव दा पाव है प्यार प्रेम ज़द पाणडा प्यार वाला होँए फिर ही उस अंदर त्यार होया सोनना पाव अम्रत को लाए जान्ता है गुरू प्यारो जवे शरीर नो बनाऊँ ले ज़ज़ शरीर नो बने रैली बहुत सारी कालणा कालणी पैंदी है शरीर नो तपाना पेंदा है इंजी ही माननों भी कालना कालनी पेंदी है जद मन बाणी अंदर जुड़दा है ता इस दी मैल लेंदी है बुरे विचारा तो मन दूर रेंदा है पर मैल लाउन लईवी रोज मेनत दी लोड पेंदी है रोज तपना पेंदा है रोज बाणी नल जोड़ना पैंदा है, रोज सोने वांग अक्ज सड़ना पैंदा है जद मन तो सोने वांग मैल ले जन्दी है तो जिवे सोना खरा हो जन्दा है, शुद्ध हो जन्दा है इंज मन भी खरा हो जन्दा है तो गुरु पेर पाणडा पाओ पांड़ा होए प्यार था प्यार होएगा था गुण टिकन के प्यार होएगा था रब मिलेगा अधे प्यार पै बिना नहीं मिलता ते पै ताँ पैदा होएगा जे वेद पाव ग्यान होए पर ग्यान भी ताँ ही टिकेगा जे मन कोल तीरज होए और ये दिर जिविताद आद ही मिलेगा जिपन जातवाला होए, तो पाओ अंदर ही गोण समांदेने, जिते प्यार नहोई उत्थे गोण नहीं रिंदे गुरु से फर्मा देहन के प्यार ओ पांडा है जिस अंदर अमरित तर टालिया जानता है रभी नाम दा अमरित अमरित रस नाम ए प्यार उपी पांडे अंदर ही ठेक देहन इस तो बाद गुरु से फर्मा देहन के कडियें, शब्द, सच्ची, टकसाल सुने आरे दी दुकान देता कुझ को गयने त्यार हुन देने, पर वड़ियां वड़ियां फैक्ट के अंदर रोज पतानी किन्ने गयने सुने तूं त्यार केते जान देहन इन जी ही पुराने समय अंदर टकसाल हुन देसन जिते सोना कड़के उसते सरकारी मोर लाती जान दी सी ता इथे टकसाल है शब्द दी जो मन अगजतापके एरंत चड़के ग्यान हथोड़े नल कड़के आया है उसते फिर शब्द दी पक्की मोर लाग जान दी है मन सोनने दी तरह पवित्र हो जान दा है सो कड़ी है शब्द शब्द कड़ले जात तीरज मत ग्यान रभी प्यान सक्त मेन द आते उसते प्यार दा पुरा कार खनना टकसाल होई फिर मन दी काड़त कड़ी जान दी है फिर सफल जीवन निर्वाले उच्चा आचरन कड़या जान दा है जमें पत्थर नू कड़यां सोनी मूरती बन दी है लकड नू कड़यां कई तरह दा फरनीचर त्यार उन दा है सोने नू कड़यां गैने त्यार उन दने इंज मान शब्द द्वारा जद कड़या जान दा ह सत्क्रास को नदर करम तिन कार醒 गुरु से भर मारें के जन को नदर कर्म तिनकार करमतों बिना नदर तो बेना कोई भी कारज सफल नहीं हो सकता जमें के गुरुनानक पाशा जी ने भी वार वार बानी अंदर दोहराया कि जद मन किसे मुकामते पुजद है ताक कदे ए ना कए कि ए मैं की तै मेरे कारण ए होया कदे भी ऐस तरह दा हंकार ना करिये कदे मैं मेरी चना आये बलके कहिए के हे मालक ए आप जीदा ही कारज सी आप जीदी ही करपानल होया जमें के एत्वी गुरु सेब इस तो करें फिर्मारिहन के जिना उत्ते सिर्जनहार करतार दी करपा दरिष्टी होंदी है उसनों अजीहा आदर्ष आचरन करणदी सच्ची कारप रप्त होंदी है सो एक कारज अकाल पुरुकती करपानल ही मन करपानदा है साड़े ते भी रब्दी करपा हो जाए उसलिए असीवी रोज अरदास कर दिया कि है सच्ची पाश्या मेर कर, किरपा कर, अपनी नदर कर सानू अपनी नदर हीट रहा क्योंकि जमें किसे वड़े दी नजर किसे दे पै जावे ता उस दा कद अपने आप वड़ा हो जानदा है सो मन जिस उते मालक दी नदर हो जाए किरपा हो जाए, ओवी वड़ा हो जानता है, ओवी ओक के कारजनों, सवारन वाला हो जानता था गुरु प्यारो इस तों बाद अठत्ति में पौड़ी दी आखरी तुक अंदर गुरु से फर्मा दे हनके नानक नदरी नदर निहाल जेवे के पांच खंड अंदर जाने है के पहला तर्मी होना है, कुद्रदे तरम अंदर जियोना सिखना है, अते ग्यान खंड सद्कुरु तो ग्यान पराप्त करना है, चंगे माड़े दी परक करनी है, फिर जो ग्यान पाया है, उस ते चरना है, सरम करनी है, मेनत करनी है, तो चोथा पड़ा जो कि है कर्मखंड़ा एक कर्म मिल्दा ही उदों है जादमान तरम ग्यान ते सरम जो हो ग्यान तै इन जी ही यहते भी गुरु से फर्मान देहन के पहला मान मर्यादा, तरम समझे फिर वीध पाव ग्यान लवे ते फिर सरम करे, अपने आपनों तपाए, ते जो एक कालना कालदा है, जो मन अपनी सोनित कालत करदा है, ओ मालक दी किरपादा, पातर बन दा है, तो गुरु से बिस्तो करें, फिर मंद्यान के जिस उत्ते बक्षिश हुंदी है ये नानक, ओ मन अकाल पुर्ख दी किरपाद निहाल हो जानदा है, निहाल पाव आनन्दित हो जानदा है, खुश हो जानदा है, उस अंदर सदा किड़ा बने रहनदा है, ओ मन सदा निहाल निहाल रहनदा है, गुरु प्यारों गुरु से अपने दो शब्द बड़े चड़दी कलावले बक्षिश हैं, एक आनन्द, द निहाल मन जद भी कोurg ज़्चा शबद जया कथा है यह ही कहन दो कि आनंद आ गया मन निहाल हो गया ता जो मन दी काड़त कड़न दी काल कमाई कर दै उस दूर ना सिर्फ मन बल्कि पूरी दा पूरा जीवन ही निहाल हो जान्दा है आनंद नल पर जान्दा है ता आओ असीवी निहाल हो ये गुरुपे अरो एते हर मान खोशे रहना जान्दा है पर खोशी ता ही मिलेगी जे मान सही होएगा जे मन कड़या होएगा जे मन शुद्ध पवित्र होएगा जे मन गुणा नल पड़या होएगा ताही यो निहाल हो पाएगा अनन्द नल पर पाएगा ता आओ मन नूं गुरुदे शब्द नल कड़के सोना बना लेगे जिन्दिगी नों आनंदित बना लेए निहाल कर रहे ता इस तो कराही गुरु से अफरमा दिहान के जिस्ते बक्षिश हुंदी है हिनानक ओमन अकाल पुर्ग दिकर प्रणादिश्टी नाल निहाल हो जाना है सलोक पवन गुरु पाणी पिता माता तर्त महत पवन गुरु बारे बहुत सारे विद्वाना दी वाकवा कराये है कई सारियां विचाराहन पर असी सिर्फ ओही विचार लेंदी हां जो प्रभैसर साप सिंग जिन्दिन लई के जिवें गुरु मनाली जिरूरी है जिवें गुरु तो बिना मन दी मोत है जमें गुरू तो बिना मन बे अकल रहनदा है मेला रहनदा है मर्या होया रहनदा है इंज हवा है पवन है पवन तो बिना शरीर मार जान दी हैं तो पवन इस तो बिना इंसान जी नहीं सकता इंसान ता कि इस तो बिना ये ब्रहमंड भी कुछ नहीं है गुरू से हमने बाड़ी अंदर बड़ा ही प्यारा फरमाया है के पवन जो के इस ब्रह्मंड दा सपतों पहला तत है उसनों अकाल पुर्ख ने सपतों पहला बनाया साच्य ते पवना पया पवने ते जल होए पाव अकाल पुरक तो पवन आये ते फिर पवन तो जल बनेया सो हवा बिना संसार नहीं हवा बिना कोई शब्द नहीं सुनिया जा सकता हवा बिना सा नहीं लिया जा सकता हवा पाव गैसा तो ही पाव बनके फिर पानी बनेया इसलिए गुरु सहब जिते पवण नू गुरु फरमा रहान उते पाणी नू पिता क्योंकि पिता तो ही पैदावार होई पाणी नाल ही हर्यावल होई पहला पाणी जीव है जित हर्या सब कोई सो पाणी तो ही हर्यावल है हर जी अंदर जान है यही सब्तों पहली अकाल पुर्ख ने पैदा कीतु है पैदावार है यही जरूरी तातहन अज संसार अंदर गुरु प्यारों खराब हवा कारण, खराब पानी कारण, खराब तर्थी कारण लखा लोग हर साल मरदी हन, क्यों? क्योंकि इसनों परदूशत असी सारे ने रलके कीता है, जे असी सारे आपो अपनी जिम्मेदारी अज भी समझ जाईए, ता हवा, पानी ते तर्थी नों बचाया जा सकता है, पर ए तद ही बचनगेज इना नों समझ जाए, कि इस साडेली किन्ने जरूरी हन, सो जिम्में गुरु मनाली जरूरी है, गुरु से फर्मादिहन इंज हवा शरीराली जरूरी है, अते पानी पिता सम है, इस ते नाल ही गुरु से फर्मादिहन के, देवस, रात, दोईदाई, दाया, खेलन, सगल, जगत, हवा, पानी ते तर्थी तो बाद जो अकालपुर्क ने जीवले सबतों प्यारी दाद दिती वसी सूरच, सूरच नाल ही पोद्या दीचे जान पेंदी है, रोशनी ना ही इनसान सो कामकार करदा है, अते सूरच ते तर्थी दे सुमेल नाल दिन ते रात बनिया, अते गुरु से अब दिन ते रात नो दाई ते दाया दा नाम ते रहन, जिमें दाया बच्चा नो खडाउंदी हन, इन्जी ही दिन ते रात हन जो जीवा नो खडाउंदी हन, दि इन्वले इंसान कामकार अंदर लगां रहेंदे कदे कोई कम कदे कोई कम एधाया इंज जीवाणू खडाउन दा रहेंदे अते रात विले जिमें दाई लोरी सुना के बच्चा स्वा दिन्दी है इन जही रात जीवा नुँ स्वा दिन्दी है ता जो स्वेर फिर तो इस जीव उठ के कामकार्च लग सकन एक नवी उमंग नल उठ सकन ता गुरू पाश्या इस्तोक्राई फरमा दे हन के दिन अते रा करित के बच्चा लग अगली तोक अंधर फरमा दे हन के के चंगेया इन बुरेया इन वाघ्चां तर्म अदूर अदूर अठ स्वा दह cuc पर नाल ही गुरु से फरमा देहन कि जो वी मालक ने दाद दिती है एप आई उसनों सोने तरीके नाल वर्त कुदरती चीजा नों संभाल के वर्त सहीं वर्तों कर अथे ये सब तां होईगा जे कर्म चंगी होनके जे सोच चंगी होगी इसलिए ऐ मना कर्म चंगी कर क्यों कि ज जे हो जे कर्म इनसान करता है उसता लिखा उसता नया नालो नाल हदूर अंदर पाव अपने आप दे अंदर हुंदा चला जानता है जे में कैसी पहला पांच खंडा अंदर तर्म बारे जानया कि तर्म की है कि में सारा ब्रहमंड तर्म अंदर चलता है कि में हर जीव उस अ अकाल पुर्क दे तर्म अंदर है। तोलदा है अधे नाल ही गुरु से फर्मा दियान के कर्मी आपो आपने के नेड़ा है के दूर अधे झ्जना विगाड गुरु से इन्सान अपने पैरांते आपको हाड़ी मारए है हावा पाणी नो बरबाद करके अपने आउन वाले बच्चा दे गाले कुट रहा तक गुरू से अब सानो सुधारन ले सानो समझान ले सानो सिद्धे रैपान ले फर्मादिहन के अब पाई कर्म चंगे कर पलाई कर चंगे आई कर खोद नो सुवार कुदरत नो बचा गुरू प्यारो उन जिता हर एक इनसान अजाद है जो मर्जी कर सकता है चंगा भी कर सकता है बुरा भी कर सकता है पर जो भी करेगा उस ता फल अंदर नालो नाल मिलदा चला जाएगा जे कर्म चंगे होनगे जे मन गुरू द्रासिफत सलार नल जुड्या होएगा जे मन रभी गुणाच जिवेगा ताए हो आपो अपने कीते होई क्रमा दे अनुशार कई जीव अकालपुर्ग दे दे नेड़े हो जाना हैं। मुझे आपको यह अकालपुर्ग तों दूर्ग अकालपुर्ग होने लिए सु दूर अकालपुर्ग नहीं होने के यह अ organise हैं। वापस परत, नाम नड़ चोड, रब नड़ चोड, होकम चेतोर जेवें के अगली तोकंदर गुरु से अपकिरपा कर दे हैं के, जिन्नी नाम तयाया, गये मशक्कत काल, जिन्नी पाव जिनाने नाम नू तयाया है, जिनाने अकालपर्क नो शिम्रया है, जिनाने उस्ते गुनानों जीवेआ हैं, और अपनी मेनत सफल कर गए हैं, गुरु प्यारो मेनत सिरम एक करना ही पेने, जे में कुछ पान लई अन तक मेंद करनी पेंदी है इन जही जे मनने सफल होना है पवजल तो पार जाना है साचता हिस्सा होना है ता मननों में मेंद करनी पेंदी है रोज मेंद करनी पेंदी है मन ते लगए विकार दूर करनी पेंदी हैं गुरुदी बानी नाल मन अंधर ग्यान दा चानन करना पेंदी जिननी जादा मेंद करेंगा उनना वद दो खिड़ेंगा। उनना वद और अनंद न परेगा उनना वद सकूँच रहेगा उनना वद उस दा मन अकालपुर्ख न जुड़ेगा था गुरु सैव इस तोक के अंदर फर्मा दे हन के जिना मनुखा ने अकालपुर्ख दा नाम सिम रहा है ओ अपनी मेनत सफल कर गे हन सु आओ मेन ती बनिये शरीर वल्लोवी मन वल्लोवी अधें जो मेनती हो ज़न्द आ जो प्राप्त कीते ग्यानते मेनत करदे जो बालिनों विचार के उस अनुस्वार जून्द है ओ आपता मुक्त हुंदा ही है नालो खोरा नूँ इतार देंदा है जम्एक के गुरु साइब इस सलोक दे अंत अंदर फरमा दे हन के नानक ते मुख उजले के ते चुटी नाल चुटी पाव मुख तो होगे सो गुरु साइब किरपा कर दे हन के जो अकाल पूर कदे नाम नाल चुडे हन जिना ने एक ओंकार नो गाया, सुनेया ते मन्या है जिसने मन दे मैल नू नाम नाल तोया है जिसने तरम, ग्यान, सरम, करम ते सच खंड दे रानू पशानिया है जिना ने मन अंदर ले कूर दी पारदूर कीती है उना दे मुक उजली हो जान दी हन रबी नाम दे चानन नल चमक पेंदे हान उना दे मन अनन्द नल पर जान दे हान अते ओ मन कल्ले मुक्त नहीं हुंदे जो वी होर मन उना दे संगत चाऊंदे हान ओ वी मुक्त हो जान दे हान उना दी कूड़ दी कंद भी टै जान्दी है, ओवी विकारां तो मुक्त हो जान्दी हैं, तो जो जब जी सहब दी बानी नू पढ़दा है, समझ दा है, मन अंदर वसाँदा है, ओव सिर्फ अपना ही पलाली करदा, ओव सिर्फ अपना आप ही ने स्वारदा, बलके खोरां अंदर वी चानन पैदा कर देंदा है, खोरां नू वी ब्रयाईतों अजाद कर देंदा है, सो आओ, असी सारे ही सत्गुरू दी बानी नल चुड़िये, नाम नल चुड़िये, ताँ जो असी वी विकारां तो मुक्त ह के उस सच्ची दे दरवार अंदर हदूर अंदर मुक उजले करके जा सकीए, असी वी जिंदे जी रभी जो दे दिदार कर सकीए, जिस दा ए जगत है, उस नो उस ते जगत अंदर देख सकीए, जो गुण मालक ने बक्षिहान उना नो जी सकीए अते जिंदगी दे सफर नो जीवन मनोरत नों पूरा करके जासे के इंज ना होए के लोग मरन ते कैन के पूरा हो गया नहीं जिवन दे जी पूरन होई है जिवन दे जी सच खंड़ दा हिस्सा बनिये ताही सा डाउना सफल है तां अंतले तोक नों एक वर फिर समझ दे हां जिस विच गुरु सहा फरमा दे हन के है नानक जिनाने अकाल पुर्खता नाम सिम्रिया है ओ अकाल पुर्खते दरते उजल मुख वाले हन होर वी कई जीव उना दे संगत विचरै के कोड़ दे पाल टा के माय दे मंदनातों अजाद हो जान दे हन ता एसी जबजी सहब्दे सलोग दी संग के विचार गुरु प्यारो गुरु सहब्दे बानी अन्ने महान है कि इस अंदर जिनना डुंगा जाईए उन्ही होर समझ मिल दी है उन्हा होर मन तकडाते समझ वाला होंदा है जिनने को चाल सत्कुर्दी किरपा ना लगी उन्हीं के विचार आप सब्दे सामने रखी है आते मैं जान दा है कि ए विचार कोई पूरण विचार नहीं है इस अंदर बेंत कलती है हन उन्हा है हन जिसनो सत्कुर्दी सची पाशाजी जान दी हन अते ओ मन जान दी हन जो जाग दी हन मेरी ता सद्गरु शीरी ग्रुर्ण सहाब जगी अर्दास है कि ग्रु महाराज अगे तूं होर समत्बक्षो होर गुना ना बन नो शिंगारो ता जो जबजी सहाब नो अते होर बाणे नो होर सोखे तरिके नाल मन समझ सके ना सिर्भ समझ सके बलके उसनों जीवे ता जो मन साचदा हिस्सा हो सके ता जो मन नाम नुत्या सके ता जो मन एक नल एक हो सके ता इस पूरी विचार अंदर जो जो गलते हो यह उसलिए मैं शिरी गुरु गुरान सहीब जीतूं अते आप सब तो के मादा जा चखां अते सथ गुरु जी दा वार वार तनवाद भी करदा हां जो गुरु सहीब ने इस सेवा करन दा मोका देता बाल देता अते अन्य प्यारी बानी रबी पानी पढ़न समझन ते जी होंदा मोका देता तनवाद अते आप सब गुरु प्यार दो इस विचार नों सुना लिए बहुत बहुत तरवात हो या पूलना चकान दिकिमा वाही गुरुजी का खालसा वाही गुरुजी की फते